यह वीडियो इतना लंबा है आखिर इस वीडियो में ऐसा है क्या रोटेशनल डानेमिक्स मेरा फेब्लेट चैप्टर वह करता था लेकिन वो था तेरा साल पहले और मैं तब से रोटेशनल डानेमिक्स पड़ी नहीं है मैं सब कुछ भूल चुका हूं तो मैंने चाहर दिन पहले फिर से पढ़ना शुरू किया एकदम बेसिक्स लेवल से और मैंने यह वीडियो इस तरीके से डिजाइन किया कि आपको कुछ भी नहीं आता होगा वह हमें एकदम बेसिक्स से शुरू करेंगे और एकदम एक्सपर्ट लेवल तक जाएंगे सारी की सारी थयोरी सारे की सारे डिमोंस्ट्रेशन्स सारे नुमेरिकल्स इस एक सिंगल वीडियो में फिर अर्द बहुत सारी लोगों को डिर घंप पहला कि इसमें बहुत सारी नई टर्म्स आ जाती ही मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या है टॉक क्या है और दूसरा कि चैप्टर है बहुत लंबा बहुत ही लेंदी इसकी बुक देख लो तो यहीं वीडियो एक बार ऑल देख लो दो बार में तो हंड़ेट परसंट हंड़ेट प नियुमेकल भी करेंगे इस चैप्टर के नोट्स को डाउनलोड करने का लिंक डिस्रिप्शन में है वहां से आप नोट्स को डाउनलोड कर सकते हो हम शुरू करने जा रहे हो वन शॉर्ट वीडियो एक वीडियो में पूरा का पूरा रोटेशनल डाइनमेक्स मैं हूँ वि यह बादि कि इस इसको इसको मैं अगर मोडने की कोशिश करूँ गा तो मैं इसमोड नहीं पाउंगा ये है रिजट बॉडी जो रिजट नहीं है वो जैसे कि माग सकती है तो इन दोनों का कुछ वजन है लेकिन इन में अंतर यह अपने कुछ इंटरनल फोर्स लगा सकते है मैं इसे मोडने की कोशिश करूँगा तो यह internally opposite direction में force लगालेगी और बलेगे मुझे नहीं मोड़ना इसके पास वह capacity नहीं है यह इधर-दर मोड सकते हैं मैं इसे मोड़ने की कोशिश करूँगा internal forces नहीं लग सकते जैसे इस point और इस point का distance हमेशा constant होगा अगर मैं उसे compress करने की कोशिश करूँ उस distance को कम करने की कोशिश करूँ तो कुछ internal forces लगेंगे opposite direction में और मैं उसे कम नहीं कर पाऊंगा तो ideal rigid body के किसी भी दो point के बीच का distance कभी नहीं बदलता कभी भी नहीं क्या घंडिया acting है anyway types of motion motion तीन तरह के हो सकते हैं जैसे अभी तक हमने पढ़ा था translational motion तो इसमें कोई object सीदे स्टेट लाइन में जाती थी हम उसकी calculations कर चुके हैं motion in one dimension या फिर motion in two dimensions में पॉइंट जाता था इस तरीके से parabolic motion करता था वहाँ पर हम हर एक object को point object मांदे देखो कोई भी point घूम नहीं सकता क्योंकि point का कोई dimension ही नहीं होता उसको कुछ radius नहीं होता अगर आप उसको छोटा point समझो ball समझो सोचो कि वो इस तरीके से घूमता हुआ जा रहा है क्या point घूम ही नहीं सकता point ऐसी चीजी नहीं कि आप उसे खुमा पाओ तो एक point हमेशा translational motion करता है वो कभी rotational motion कर नहीं सकता तो मानलो हमारे पास एक car है जो इस तरीके से आगे जा रही है यह हो गया है translational motion अब यहाँ पर क्या होता है pure translation अगर है तो इसके हर एक point की same velocity होगी देखो मानलो अगर हम इसके top वाले point की बात करें तो वो same velocity से इधर आ रहोगा इसकी headlight same velocity से इधर आएगी इसका यह शीशा same velocity से इधर आएगा इसके पहियों को छोड़ दो क्योंकि पहिये घूम रहे होते हैं वो rotation भी कर रहे होते हो उनकी बात हम बात में करेंगे लेकिन पूरी की पूरी कार के सभी points same velocity से move रहते हैं यह है pure translational motion अगर हम इसे इस तरीके से cup को उपर फेक दें और यह बिना घूमे हुए इस तरीके से जा रहा है तो यह भी 2D plane में motion कर रहा है लेकिन यह pure translation ही है इसमें rotation नहीं हो रहा है कुछ यह घूमता हुआ नहीं जा रहा है तो यह भी एक pure translational motion है इसमें भी आप देखोगी कि body के किसी भी point particle पे same velocity अभी सारी की सारी velocity इस तरफ थी फिस सारे की सारे points एक parabolic motion कर रहे हैं सबकी velocity सेम है circular motion क्या होता है देखो यह है股 circular motion और rotational motion क्या होता है सब्सक्राइब क्या है अब बोलेगा यह rotational motion है तो यह circular motion और rotational motion में अन्दर क्या है इसे समझना बहुत असान है मानो मैं इसको ऐसे पकड़ो और इस तरीके से गुमाओ ठीक है तो इस तरीके से जब मैं इसे घुमा रहा हूँ देखो इसका एंगल नहीं बदल रहा है हमेशा इसका एंगल इस तरफ है तो इसका एंगल नहीं बदल रहा है मतलब यह rotation नहीं कर रहा है यह जिर्फ circle में घूम रहा है तो यह circular motion हो गया और अगर मैं इसको fix कर दो rigid कर दो कि यह ऐसे घुमेगा अब इसका एंगल भी बदल रहा है मानलो अभी पूरी coffee नीचे गया जाएगी फिर अब पूरी coffee वापस से इसमें भर जाएगी तो अब यहाँ पर इसका एंगल भी बदल रहा है यह circular motion भी कर रहा है और यह rotation भी कर रहा है तो वो एक combination of motion हो गया pure rotational motion क्या होता है मानलो यह कहीं इदर अदर नहीं घुम रहा है एक axis के about ऐसे ऐसे घुम रहा है यह हो गया pure rotational motion तो rotational motion कभी भी point object का नहीं होता है point object में आप ऐसे कुछ पकड़ के घुमाई नहीं सकते है वो इतना चोटा है उसके कोई length कोई उसकी height width है ही नहीं क्या बगड़ के घुमाऊंगे अगर हम इस ferry's wheel या डूलर को देखे तो इसमें जो outer rim है वो तो इस तरीके से rotational motion कर देए वो पूरा उसका angle घुमता है लेकिन उसके अंदर जो छोटे छोटे चोटे compartment बने होते हैं जिसमें हम बैठते हैं वो सिर्फ circular motion करते हैं वो कभी उल्टे नहीं होते है वो मानलो ऐसे जा रहे हैं तो ऐसे नीचे आते हैं अगर वो उल्टे हो जाएंगे और भाईया आगे भी जा रहा है तो यहां पर हमारे पास एक combination हो गया यहां पर rotation भी हो रहा है और translation भी हो रहा है और इससे हम बोलते हैं pure rolling इसके बारे पर हम पढ़ेंगे आराम से लेकिन इस तरीके के combinations हम motion के बना सकते हैं अब लेते हैं एक overview rotational motion का इस rotational motion में होने क्या वाल है देखो हमने पहले translational motion पढ़ा था उसको analyze कर लेते translational motion में हमारे पास position होती थी position को हम लिखते थे x या फिर x y x y z अभी हम one dimensional motion की बात करते हैं position को हम लिखते थे x जो meters में होती थी displacement होता था हमारा delta x तो यह delta x यह भी meters में होता था velocity होती थी displacement per unit time तो से हम लिख सकते हैं delta x divided by delta t यह होती थी meter per second meter per second acceleration होता था delta v upon delta t delta v upon delta t यह होता था meter per second square mass या फिर inertia अब inertia क्या होता है हम किसी भी object पर force लगाते हैं तो वो motion में कुछ resist करती है वो चाहती है कि मैं तुरंत अपनी velocity बदलू नहीं तो जितना ज्यादा mass होता था हम बोलते थे उतना ज्यादा उसका inertia है इनर्शिया mass mass कौम लिखते थे m वो होता था kg में momentum mass times velocity तो वो हो जाता था mv यह होता था kg meter per second जो भी unit आ रही है ऐसा ही में force होता था f is equal to mass times acceleration यह newton में होता था kinetic energy होती थी half mv square half mv square जो की जूल में होती है यह सब हमारे translational motion के parameters है यह सब आपको अच्छी तरह से पता है अब इन ही सब का एक angular analog हम देख सकते हैं मतलब अगर translational में चीज़ें इस तरीके से होती है तो angular में चीज़ें किस तरीके से होती होंगी इसके लिए मुझ घुमाने के लिए चीज़ें कहा है angular quantities को समझने के लिए हम कोई भी चीज़े सकते हैं तो आप इससे समझ सकते हो या फिर यह fidget spinner है इससे समझ सकते हो लेकिन मैं थोड़ी एक बड़ी चीज़ेता हूं तो कि आपको देखने में आसानी हो अभी हमारे पास एक अबजेक्ट है जो इस तरीके से रोटेट कर सकती है तो हम इस पॉइंट को अपना इंट्रेस्ट पॉइंट ऑफ इंट्रेस्ट समझते इसके बारे में इसके motion को study करना जाते है अगर मैं इस तरीके से घुमाता हूं तो इसका एंगल बदल रहा है लेकिन कहां से बदल रहा है एक reference frame तो हमें लेना पड़ेगा जैसे हम x is equal to 0 किसी चीज़ को मानते थे हम इसके लिए भी एक access मान लेंगे कि ये इस जब ने बोल दिया कि ये है theta is equal to 0 या फिर चलो इसे मान लेते हैं ये है theta is equal to 0 इसके बाद मैं इसे घुमाओंगा तो इसका देखो angle बढ़ता जा रहा है भी इसका angle बढ़ता जा रहा है बढ़ता जा रहा है बढ़ता जा रहा है तो इसने पूरा चक्कर घुम लिया यानि कि 2 pi radians या फिर 360 degree इसका angular displacement हो angular displacement हो जाता है डिल्टा एकसी तरह डिल्टा थीटा ये भी आ जाएगा radians में angular velocity को हम लिखते हैं omega से ये w जासे symbol है और इसकी value होती है डिल्टा थीटा angular displacement per unit time और इसकी ऐसा unit आ जाती है radian per second अब acceleration की तरह angular acceleration भी हो सकता है कितनी तेजी तेजी से इसकी angular velocity बदल रही है angular acceleration को लिखा जाता है alpha से ये जैसा sony alpha camera आता याद है इससे हम लिखते है डिल्टा ओमेगा चेंचिन angular velocity अपॉन डिल्टा टी इसकी unit आ जाएगी क्या है कि यहां आती थी देखो मीटर पर second square यहां पर आजाएगी radian per second square एकदम सिमिलर चल रहा है translational motion में हमारे पास होता था mass जिसे हम inertia भी बोलते हैं inertia मतलब हम force लगा रहे हैं तो वो एकदम जल्दी से अपना motion की state नहीं बदलेगी यानि अपनी velocity बदलने में थोड़ा रेजिस्ट करती है ऐसी केस होता है angular quantities में angular motion में इस पे अगर मैं कुछ इस तरफ घुमने वाला force लगा रहा हूं जो की angular force होता उसको हम बोलते हैं torque तो यह भी बड़ी आसानी से नहीं होंते है भी थोड़ा अपने motion को यानि अपने rotation को resist करने की कोशिश करती है और वो अलग-अलग होता है देखो अगर मैं इसे इस तरीके से गुमाँ बड़ी आसानी से गुमा सकता हूं यह experiment में कर रहा हूं आप छाते के साथ जरूर करके देखना है इसे मैं इस तरीके से बड़ी आसानी से गुमा सकता हूं और इसको खोलने के बाद भी बजन इतने हैं लेकिन खोलने के बाद इसे घुमाना थोड़ा मुश्किल हो गया है यानि इसका जो resistance है जो यह थोड़ा हिच के चाहट है कि मैं तुरन से घुम जाओ वो बदल गई है एंगुलर इनर्शिया इसका बदल गया है या फिर हम कह स अग्यूर मास बोल दो इसको हम आई से डिनोट करते हैं इसकी जो यूनिट आती है वह आती है केजी मीटर स्कूर हम समझेंगे आगे कैसे बस अभी समझ लो एक अंगुलर महासिया मोमेंट ऑफ इनर्शिया टाइप की चीज होती है जो कि एंगुलर मोशन को रिजिस्ट कर करती है यह रिजिस्ट करती है ट्रांसलेशनल मोशन में हमारे पास होता था मोमेंटम जो होता था मास टाइम्स विलासिटी यानि की इनर्शिया टाइम्स विलासिटी हमारे पास यहां पर मोमेंटम आ जाता है और उसे हम बोलते हैं अंगुलर मोमेंटम और वहां पर भी हो की बात करें गए देखो मुमेंट ऑफ इनर्शिया मुमेंट ऑफ मुमेंट ऑफ आस्ट प्ल होता है अगर यहां पर विलासिटी था रहो तो ये इसके को जिस तरफ momentum होगा m times v और कितनी दूरी पर है उसके आपसे इसका momentum का moment या फिर angular momentum हो जाए तो इस तरीके से अगर mass यहाँ पर है तो इसकी वज़े से इसको घूमने में दिक्कत होगी तो वो inertia का moment है जब भी कोई चीज किसी distance पर होती है तो हम बोल देते moment of inertia, moment of momentum, moment of force बस बोलने का तरीका है क्यों बोलते है इसका उस पल वाले moment से कोई लेना देना नहीं है या फिर आप बोल सकते हो कि इस पल वो force मुझसे कितनी दूर है तो वो force का moment आगया technical details यार इसे मत जाओ, translational motion में हमारे पास होता था force, force की वज़े से body का inertia, अपनी state of motion बदलता था जैसे वो चल रहा था तो रुक जाता था या फिर रुका रहता था तो चलने लग जाता था यहां पर हमारे पास moment of force होता है उसे हम बोलते है torque उसे हम लिखते है इस तरीके से tau होता है, tau बोलो, torque बोलो और इसकी जो unit आ जाती है क्योंकि यह moment है तो एक distance पर force है तो force की होती है newton और किस distance पर है तो इसकी ऐसा unit आ जाती है newton meter कैसे आई आने वाले time में हम देखेंगे kinetic energy देखो हमारे पास होता था half mv square यहाँ पर देखो mass हो जाता है inertia और velocity है तो अगर इसकी हमें kinetic energy पता करनी है तो इसका inertia क्या है half into inertia वो हो जाता है moment of inertia angular inertia की बात कर रहे है into angular velocity का square यहाँ आ जाता है angular velocity का square half i omega square तो यही सब terms है पूरा का पूरा chapter बस इनी terms पर बेस्ट है हमें जो डर लगता है वो इसी लगता है क्योंकि हम इन terms को समझ नहीं पाते हैं तो एक बार इन terms को आराम से समझ लो आप और हमारा chapter खतम हो गया चलो मिलते हैं अगले वीडियो में मजा कर रहा था actually chapter में technical terms इतनी है अब problem के आती है कि हमें मानलो कोई object है तो हमें पहली बात यह नहीं पता चलती है किस axis पर rotate कर रहे हैं यहाँ भी rotate कर सकती है या फिर हो सकता है कि मैं यहाँ पर कुछ हिंज लगा दूँ और इसको इस तरीके से rotate करो force कितनी दूरी पर लग रहा है अगर यहाँ पर लग रहा है तो हमें यह वाला distance लेकर के moment of force यानि की torque पता करना है moment of inertia भी axis के हिसाब से बदल जाता है जैसे अगर मैं इस axis पर घुमा रहा हूं तो इसको घुमाना आसान है इसका moment of inertia कम है लेकिन इसे मैं इस axis पर घुमा रहा है जो हमें इस chapter में समझनी है बाखी तो exactly वैसे यह motion in one dimension उतना ही सिंपल है अगर हमें यह दो चीज़ा समझ में आ गई जो हम समझेंगे हम सब कुछ visualize करेंगे देखो मैंने सब कुछ बना के बैठा हूं इस पर दरफूर तो टूट गया दुबारा सभी करते हैं पर हां फोर्स वेक्टर विलॉसिटी वेक्टर सब दिखेगा अभी टॉर्प वेक्टर सब कुछ दिखा ही देगा सब विशुलाइज करेंगे चलते आँगे एक बार फिर से रिवाइस करते हैं कि एंगल डिवाइन किस तरीके दो ह दो कि फाता है मimeoter कोई पार्टिकलर सब्स कर रहा है कि संते इसकी इसकी इनिश्यल प् encantcía यहां से लेकर के यहां is equal to l divided by R. अब Theta की Dimension क्या हो गए देखो L बी एक L लेंथ है, Radius भी एक Length है, LN divided by Length ये Dimensionless Quantity आ गया, ये एक Ratio आ गया, कि हमने जो distance travel किया है, वो Radius की टर्मस में कितना है, Radius का दो गुना है, आधा गुना है, पांच गुना है, या 2 pi times है radius का, इस तरीके से हमने angle एक ratio बनाया, dimensionless होता है, angle की SI unit है radians, जिसे हम इस तरीके से लिखते है, already, उसकी dimensions हो जाते है, mass में 0, length में 0, और time में भी 0, dimensionless quantity है, angular displacement, अब angular displacement क्या हो गया, मानलो initially यह particle था, theta 1 पर, उसके बार यह थोड़ी दिर में चलके यहां तक आ गया, ठीक है, तो अब इसका angle बदल चुका है, अब यह इस वाले angle पर आ गया है, तो यह angle हम नापेंगे कहां से, जहांसे हमने initially नापा था, हमें यहीं से नापना पड़ेगा इतना पूरा, यह हो जाएगा theta 2, theta 2, theta 1 से बड़ा है, यानि angular displacement ज्यादा है, इस case में हम angular displacement, इसे हम लिख सकते हैं, delta theta is equal to theta 2 minus theta 1, अब यह theta 2 और theta 1 दोनों radian में थे, तो इसकी भी कुछ जो unit आएगी वो आजाएगी radians में, इसकी भी ऐसा unit radian हो जाती है, इसके भी dimension, mass में 0, length में 0, time में 0, यह भी dimension less है, angle को भी हम लिखते हैं, theta में, angular velocity, यानि कि यह जो theta change हो रहा है, यह किस rate से change हो रहा है, मतलब कुछ तो speed रही होगी, theta के change हो रहा है कि, वह हम पता करते है, angular velocity से, angular velocity को हम लिखते है, omega से, omega हो जाती है, delta theta divided by delta t, मानलो यह delta theta की value थी, दो radian और हमें, एक second में हमने उसको cover किया है, तो वो हो जाएगी, 2 divided by 1, 2 radian per second, इसकी ऐसा unit आ जाती है, radian per second, और इसके dimensions क्या हो जाएँगे, देखो, उपर है radian, dimensionless, नीचे है second, time, तो angular velocity के dimensions हो जाते हैं, mass में 0, length में भी 0, time में minus 1, angular acceleration, इसे हम लिखते हैं, alpha से, यह हो जाता है, delta omega divided by delta t, और इसके हमारे पास, जो dimension, ऐसा unit आ जाती हो जाती है, radian per second square, इसके dimensions क्या हो जाएँगे, अब इसमें फिर से हम time से divide करें देखो, उपर omega है, उसमें already time divided था, तो इसके dimensions हो जाएँगे, mass में 0, length में 0, time में minus 2, और यह हो गया हमारा angular acceleration, इनकी कुछ sample values देखते हैं, जैसे angle की एक sample value हो सकती है, 2 pi, 2 pi radian, delta theta यानि angular displacement हम बोल सकते हैं, कि pi radian का angular displacement हो है, angular velocity हम बोल सकते हैं, मानलो 3 radian per second, या फिर हम लिख सकते हैं, 2 pi radian per second, इस तरह की values होते हैं, और angular acceleration की भी इसी तरह की values हो सकते हैं, जैसे pi radian per second square, या फिर 2 radian per second square, इस तरह की कुछ sample values मैंने बता दी, मुश्किल तो नहीं लगाना, आसान था, अब देखो, सबसे आदा twisting चीज, जो हमारे out of syllabus है, लेकिन समझना बहुत ज़रूरी है, angles जो हम घुमाते हैं, कभी हम किसी चीज को rotate करते हैं, तो उसको एक direction होता है, जैसे मैं अभी इसे 90 degree घुमा रहा हूँ, 90 degree घुमा रहा हूँ, 90 degree घुमा रहा हूँ, लेकिन direction अभी ऐसे घुम रहा है, अभी इसका direction ऐसे, अभी इवे 90 degree घुमा रहा हूँ, अभी इवे 90 degree घुमा रहा हूँ, अभी इवे 90 degree घुमा रहा हूँ, यह देखो अगर मैं इसे ऐसे घुमा रहा हूँ तो अपने हाथ को भी ऐसे घुमा दो ऐसे घुमा दो तो यह जो अंगोठे का डिरेक्शन है ना वो हमारा डिरेक्शन ऑफ रोटेशन हो गया है लिखने के लिए तो अगर मैं इस तरीके से घुमा रहा हूँ तो हमारा रोटे अगर यह इस तरीके से घूम रही है तो किस तरफ घूम रही है इस तरफ तो अपने हाथ को ऐसे देखो ऐसे लो तो हमें पता चलता है कि यार यह देखो यह इस तरफ घूम रहा था और हमारा अंगुटा उपर की तरफ है तो इसका जो भी अंगुलर विलॉसिटी होगी वह उपर होगी वेक्टर हो उसका direction से उपर की साथ अगर मैं इसे घुमा दूंब ये उतनी रेट से गुंग रहा जबकिन उले direction में घुम रहा दो जाता है तो magnitude कैसे लिखेंगे ये जो length है वेक्टर है लेन्थ magnitude बताता अरर direction हमें पता चल जाता है तो अगर मैं इसे बहुत तेज घुमाऊँगा तो इसका angular velocity magnitude नीचे की तरह बहुत जादा होगा अगर मैं इसे घुमा देता हूँ तो अब उस तरफ angular velocity है यानि इस तरीके से घुम रहा है मुझे पता चल गया अगर मैं मैं गोलता हूँ इस तरफ angular velocity यानि कि राइट हंड से करना है अपने को लेफ्ट हंड से नहीं करना है उल्टा जाए खांसर राइट हंड से करना है हमने देखा कि rotation की या angular velocity का कुछ magnitude होता है और कुछ direction होता है तो क्या यह quantities जान flips नहीं क्या वंकि व्हक्टिक का भी magnitude होता है और direction होता है लेकिन हमारा यह ऐंगर एंग्र to 90 i-cap और b is equal to 90 j-cap पहले हम करते हैं a plus b red yellow इस तरीके से हम start करते हैं अब हम करते हैं पहले a plus b a क्या है 90 i-cap i-cap यह direction है इस direction में 90 degree घुमा दो देखो यह हमारा right hand rule से 90 degree ऐसे घुम जाना चाहिए फिर हम करते हैं b b हो जाता है 90 j-cap y direction इधर है 90 degree इस तरीके से घुमा दो घुमा दिया क्या मिला हमें blue मिला ठीक है तो यहां मैं लिख देता हूँ blue a cap plus b a plus b is equal to blue अब मैं करता हूँ b plus a पहले तो same initial position तक पहुंच जाओ initial position क्या थी आपके सामने red है उपर की तरफ yellow है same initial position पे आ गया अब मैं करता हूँ b plus है पहले हम 90 degree j-cap में घुमा देंगे इस तरीके से 90 degree j-cap में घुमेगा यह आ गया फिर हम 90 degree x-axis पे घुमा देंगे इस तरीके से तो यह आ जाता है yellow इसका मतलब vector a plus vector b is not equal to vector b plus vector है देखो यह condition satisfy नहीं होए यानि कि rotation का direction भी है magnitude भी है फिर भी वो vector नहीं है उसको हम vector नहीं consider कह सकते है angular velocity का क्या एंगुलर velocity में क्या होता है ना कि angular velocity में सब चीज़े एक साथ हो रही होती है जैसे अगर हम इसे i-cap plus j-cap बोले तो ऐसा नहीं होता पहले i-cap होगया फिर j-cap होगया वह सब एक साथ हो रहा होता है तो वहां पर यह वाली ordering वाली problem नहीं आती है तो angular velocity को हम vector consider कर सकते हैं इसी तरीके से angular acceleration को भी हम vector consider कर सकते हैं क्योंकि वो सब एक साथ हो रहे तो वहाँ ऐसा नहीं होता कि 5i cap प्लस 2j cap लिखी हुए तो पहले 5i cap होगे फिर 2j cap होगी वो 5i cap प्लस j cap की terms में एक साथ हो रही होती है लेकिन angular velocity के साथ एक दूसरी problem है उसमें क्या होता है mirror inversion देखो अगर हम vector है यह इस तरीके से घूम रहा है तो इसका direction इस तरफ है लेकिन मैं इसे कांच में देखूँगा mirror में देखूँगा तो मुझे उल्टी वो घूमती ही देखेगी और mirror में right hand thumb rule के साथ इसका direction उल्टी side हो जाता है तो mirror inversion में direction बदल गया इसका लेकिन velocity के case में देखो नहीं बदला इसलिए angular velocity भी एक pseudo vector है वो भी एक real vector नहीं है इसी तरीके से angular acceleration भी एक pseudo vector है वो भी असली वेक्टर नहीं है हो गए confused ठीक है यह सब हमारे किसी काम का नहीं है क्यों क्योंकि हमारे case में क्या होता है axis fix होता है ऐसा नहीं होता object अभी यहां घूम रहे है थोड़ी दिर बाद यहां घूम रहे होगी हमें जितने भी examples करने है सब में axis of rotation fix होगा हमारे लिए कोई भी object ऐसे घूमेगी कभी भी ऐसे घूमते घूमते ऐसे नहीं घूम जाए तो हमें angular velocity की दोई values हो सकती या तो positive होगी या negative होगी positive negative ऐसे axis नहीं चेंज होगा हमारे लिए कहीं axis चेंज होगा तो हम even rotation को भी rotation को भी हम vector मान सकते हमारी calculations के लिए class 11-12 की calculations के लिए हमारे लिए सब vector है तो यह सब सिर्फ आपकी information के लिए मैंने बताया था इसको tension लेने की ज़रूरत नहीं है आगे चलते है अरे यार यह kinematics और dynamics क्या होता है kinematics होता है कि motion की study motion को पढ़ते जाओ यह मत पूछो कि यह हो क्यों रहा है dynamics होता है motion के कारण को जानना motion क्या हो रहा है हमें नहीं पता मतलब पता होता है अचुली लेकिन हम पूछते हैं कि भाई तो मैंसा क्यों मूव कर रहे हैं वहां पर हमें forces, torque, moment of inertia, inertia, mass यह सब चीज़े से derive कर सकते हैं जैसे कि हमने chapter 2 था या 3 था चाप्टर 3 था चाहिए motion in one dimension में जो हमने calculations करी थी exactly same calculations यहां होती इनका derivation देखना है तो आप वो वीडियो देख सकते हो derivation आपसे कहीं कोई पूछेगा नहीं तो मैं भी आपको समझा नहीं रहा हूं मैं खाली analog बता रहा हूं कि अगर हमारा displacement होता था s is equal to ut plus half a t square तो इस case में हमारा angular displacement या फिर उसे मैं लिख सकता हूं delta theta is equal to initial angular velocity यानि omega i times t plus half acceleration का angular version क्या होता है alpha t square equation number one दूसरी equation थी v is equal to u plus a t यानि कि omega final final angular velocity is equal to initial velocity थी यहां पर तो हमारा आजाएगा omega initial plus acceleration की जगे आजाएगा angular acceleration तो यहां पर आजाता है alpha t यहां बहुत देखो यहां पर क्या हो जाएगा omega final का square is equal to omega initial का square plus two acceleration की जगे क्या आजाएगा alpha और s की जगे क्या आजाएगा delta theta translational motion में जब force uniform होता है तब हमारा acceleration uniform होता है तब यह सारी equations लगती है यहां पर हमारा torque uniform होगा तब जाकर के हम यह सब equations use कर पाएगे अगर हमारे torque uniform नहीं है या फिर angular acceleration alpha uniform नहीं है तो हमारे पास देखो यह जो दो equation आती थी ना वैसी की वैसी equation angular parameters के लिए भी आ जाएगी हम लिख सकते हैं omega vector तो नहीं लिखेंगे क्योंकि अब हम सिर्फ एक ही axis के थुरू बात करेंगे हम axis तो बदल नहीं रहे है vector हो नहीं हो हमें फर्क नहीं पड़ता तो omega is equal to d theta by dt और इसी तरीके से alpha हम लिख सकते हैं alpha is equal to d omega by dt बस यही हमारी equations है general motion की भी आगई uniform angular acceleration भाली भी आगई इसका एक example solve कर लेते हैं मानलो हमारा initial particle यहां पर है और हमें दे रखाए कि constant angular velocity यानि कि omega is equal to 3 radian per second और हमें बता दिया है कि time is equal to 2 second तो 2 second बात यह कहां पर होगा हम जानते हैं कि theta is equal to delta theta is equal to omega t acceleration तो कुछ है ही नहीं delta theta होता है theta 2 minus theta 1 is equal to omega की value कितनी है 3 radian per second 3 radian per second time की value है 2 second तो देखो यह second से second cancel और हमारा answer आजाता है theta 2 is equal to theta 1 plus 6 radian अब theta 1 क्या है अगर initially यह यहां पर था तो theta 1 की value तो 0 हो गई तो इस case में 0 आ जाएगा theta 2 की value आ जाती है 6 radian अब मुझे बताओ 6 radian कहां पर है 6 radian मतलब 6 radian 2 pi से थोड़ा छोटा होता है pi 2 pi की value कितनी होती है 2 pi is equal to 2 into 3.14 यानि कि 6.28 पूरा circle होता है 6.28 radian में तो हमारा तो सिर्फ 6 radian हुआ है तो हमारा particle लगभग यहां कहीं आया होगा इसकी position भी में mark कर सकता हूं finally यहां कहीं रहोगा और यह हमारा angle बन जाता है इसे हम बोल देंगे यह है theta is equal to 6 radian यह दा हमारा question बहुत यहां जान्दा इस बार हमें question में angular acceleration भी दे दिया है 2 radian per second square और हमसे पूचा गया है कि 2 second में change in angular velocity कितना होगा तो यहां पर हम वह equation use करेंगे v is equal to u plus 80 का angular version क्या होता है omega final is equal to omega initial plus alpha t omega final हमें पता करना है omega initial हमें दे रखी है कि initially थी 3 radian per second पर plus alpha की value है 2 radian per second times t t hat 2 तो यहां से हमारा answer आ जाता है 7 radian per second तो अगर यह इस तरीके से घूम रहा था और इसकी angular velocity बढ़ती जा रही थी इस acceleration से तो 2 second बाद इसकी angular velocity बढ़कर 7 radian per second तक हो जाएगी और एक example करते हैं हमारे पास एक wheel है जो इस तरीके से घूम रहा है उस पर मैंने इतर से कुछ अड़ाया तो यह धीर धीर इसकी प्रेक लगते हैं देखो पूरा नहीं रोका मैंने ठीक है तो क्वेश्चन में यह है कि हमारा जो पहिया है या फिजट स्पिनर है वो 30 radian per second से घूम रहा था उसको मैंने ब्रेक लगाये तो फिर वो 20 radian per second पर आ गया रुका नहीं पूरा नहीं रुक और इस दौरान जित्ती दिर हमने ब्रेक लगाये थे उस दौरान उसने 100 radian का angle भी cover कर लिया यानि कि उसका angular displacement 100 radian का हो गया अब हमें बताना है कि इसका जो ब्रेकिं final velocity दी है हमें final velocity दी है और हमें displacement भी दिया हुआ है अगर हम translational terms में सोचे तो तो हमें कौनसी equation यूज करनी चाहिए हमें चाहिए v square is equal to u square plus 2a s अब इसका angular version क्या होता है इसका angular version होता है omega final square is equal to omega initial का square plus 2 alpha delta थेटा यहां पर सारी values डाल दो देखो omega final की value कितनी है 20 square is equal to omega initial कितना है 30 square plus twice alpha हमें पता करना है delta theta कितना है 100 यहां से हमारा answer कितना जाता है 500 negative का is equal to 200 alpha यानि alpha is equal to minus 2.5 units radian per second square और यह हमारा answer आगा है इतने simple इसके questions होते हैं कुछ नहीं है बिल्कुल translational motion जाह सही है डेलने की ज़रूरत नहीं है आगे चलते हैं इस बार हमारे पास जो घूमते हुई object है उसकी initial velocity हमें दी गई है कुछ rpm यह rpm क्या होता है rotation per minute तो वहां से हम इस rotation per minute पर आ गए time लगा है 16 seconds हमें बताना है कि इस दौरान उसका acceleration कितना रहा होगा angular acceleration और उसने कितना angle cover किया होगा सबसे पहले rotation per minute को हम लेके आते हैं ऐसा unit में ठीक है तो यह 1200 rotation per minute तो rotation है यानि कि 20 seconds होते है 60 तो यहां से हमारा answer आता है देखो कुछ भी rpm हो rpm से हमें रेडियन पर सेकिंड में लाना तो हमें टूपाई वाई 60 से तो 3120 rotation एक rotation में होता है टूपाई रेडियन इतने रेडियन पर मिनिट आ गया इसको second में लाओ ते इसको 60 से डिवाइड करो यहां से हमारा answer आ जाता है 104 पाई रेडियन पर सेकिंड और इसकी वैल्यू है ओमेगा फाइनल में ओमेगा इनिशाल पता है हमें ओमेगा फाइनल पता है अब हम beim इसका इकला उस करेंगे हमारी पास जो फ्रॉबला था था वी इस एकल टूउ प्लस एडि अंगुलर वाला फॉर्म य्वाला इसका क्या बन जाएगा ओमेगा final is equal to omega initial plus alpha t तो यहां पर values रख दो यार 40 pi 104 pi इसको इस तरफ लेके आओगा तो मुझे value मिल जाएगी 64 pi is equal to alpha times t t है 16 second यहां से alpha की value आ जाती है alpha is equal to 4 pi radian per second square हमारा answer आगे अब हमें बताना है कि 16 second के दौरान उसने कितना angular displacement किया है displacement वाला formula कौन सा होता है angular terms में नहीं translational वाला बताओ वो होता है s is equal to ut plus half a t square यहां पर हमें values रखने है displacement की जगे आएगा angular displacement याण याण डिल्टा थीटा जो कि हमें पता करना है is equal to ut की जगे हो जाएगा omega initial t omega initial times t plus half acceleration की जगे हो जाएगा alpha तो यह हो जाता है alpha t square values put करो तो omega initial कितनी थी देखो 40 pi 40 pi t कितना था 16 second तो यह हो जाता है 16 plus half into alpha की value कितनी आएगा 4 pi radian per second square 4 pi radian per second times t square time की value है 16 second तो यहां से हम 16 square कर देंगे इसको solve करोगे तो हमारा answer आजाता है 640 pi plus 512 pi radian यानि की 1152 pi radian यानि की जो हमारी object घुम रही थी उसने 16 second में accelerate होते समय इतने radians cover कर लिए इसको हम number of rotations में भी transform कर सकते हैं ठीक है तो 115 2 pi radian इसका क्या मतलब वो एक rotation में 2 pi radians होते हैं तो इससे rotation पता करने के लिए हमें करना होगा 115 2 pi divided by 2 pi इतने rotations यानि की 576 rotations इतने rotations वो जो भी object थी उसने cover कर लिए अब समझते हैं की linear और translational motion में क्या relation है मानलो कोई भी object है वो इस तरीके से rotational motion कर रही है तो कुछ angle theta वो इस तरीके से cover करती है मानलो हमारा initially particle यहाँ पे था थोड़ी देर बाद वो इस तरीके से घुमेगा तो उसका angle change होगा final position पर उसने distance कितना travel किया distance वो circumference पर इस तरीके से चला होगा तो यह हो गया हमारा distance covered इसकी value आ जाती है r times theta distance की displacement ने displacement तो इन दोनों को joint करने वाली direct line होती है हम सिर्फ distance की बात कर रहे हैं अगर हम इस theta की जगे delta theta लेके मतलब तो चेंज है न वो initial theta से final theta पर हम गए है तो इसको हम लिख देते हैं delta theta तो यह चीज बन जाती है distance is equal to r times delta theta radius को delta theta से multiply कर दो displacement हमें नहीं पता वो हम पता नहीं कर सकते angular velocity क्या होती है मानलो इस motion में time लगा है delta t का तो angular velocity जिसे हम लिखते omega उसकी value क्या जाएगी delta theta divided by delta t angular acceleration मानलो अगर कुछ angular acceleration है तो हम लिख सकते हैं उसको delta omega divided by delta t यानि अगर angular velocity चेंज हो रही है तो हो सकता angular acceleration 0 अब देखो velocity sorry speed इस particle की कितनी होगी इस particle कितना लगा है इसको time लगा है delta t का तो यह आनी चाहिए इसकी speed अगर हम directions को consider ना करें तो मैं इसको लिख सकता हूँ V जो भी इसकी velocity थी उसका magnitude मानलो velocity vector का magnitude यह delta theta by delta t क्या है यहां से हमें पता चलता है वो है omega यानि की angular velocity तो इससे हमें पता चलता है r times omega is equal to speed future में जब हम vectors का use करेंगे तो हमें बहां से पता चलता है velocity vector is equal to omega cross r अभी cross क्या है एक तरीके का multiplication है जैसे हमने यहां पर सीधे सीधे multiply कर दिया था vectors में multiplication कुछ अलग तरीके से होता है कैसे होता आराम से सीखेंगे लेकिन बस यह लिखने का तरीका है इसे देख लो acceleration होता है acceleration is delta v upon delta t अब v की जगे अगर मैं यह लिख दूँ radius तो constant है तो यहां से हमें मिल जाता है radius times delta omega by delta t इसी को मैं लिख सकता हूं r times alpha और अगर हम vector notations में बात करें थो हम लिख सकते है acceleration is equal to alpha cross r again cross product है इसे बाद में समझेंगे लेकिन यह acceleration कौन सा acceleration है यह acceleration है इस direction में जो इसकी speed बढ़ा रहा है इसकी speed का magnitude बढ़ जाएगा इससे हम बोलेंगे tangential यह देखो circle पे एक tangent line है उस tangent के along यह acceleration है लेकिन यह इस तरफ घूम रहा था omega से तो इसका कुछ centripetal acceleration भी होगा जो इसकी velocity का direction बदल रहा है वो होगा इस तरफ तो यह हमारे पास किसी भी point के दो तरह के acceleration हो गए एक हो गया acceleration tangential यह वाला जो circle के tangent के direction में लग रहा है उसकी value क्या हो जाती है alpha times R और दूसरा हो गया a centripetal जो की center की तरफ होता है उसकी value आ जाती है omega square R हमारे पास यह disc है जो इस तरीके से rotate कर रही है और उसके उपर दो point है मारे पास point A and point B और अब हमें बताना है इनकी speed क्या होगी देखो किसी भी time T पर इन दूनों ने same angle इस तरीके से घुम है अगर कोई इंसान यह center में ओपर बैठा हुआ है तो अगर वो B particle को देखो या B particle को देखो वो इस तरीके से अपने मुंडी घुमा रहा होगा और इस मुंडी को घुमाने की speed है वह है angular velocity देखो इसके sir का angle बदल रहा है उस particle को देखने के लिए तो दोनों के लिए वह angular speed तो सेम है और rigid body में होता भी है हर एक particle की angular speed सेम होती है अब इस case में मान लो उसने किसी भी time interval में कुछ angle किया वह angle की value है मान लो theta तो यह जो ए particle है जो उसके करीब है उसने कौन सा distance travel किया है उसने यह वाला distance travel किया बी पार्टिकल ने कितना distance travel किया बी पार्टिकल ने ये वाला distance travel किया तो बी पार्टिकल ने ज्याधा distance travel כिया और बी उसकी वालू है 5 meter हमारे पास ओमेगा की वालू है 2 radian per second तो A की speed कितनी होगी velocity of A अभी सिर्फ उसका magnitude हम बात कर रहे है तो उसकी value आजाएगी omega times radius तो omega into ra omega की value है 2 radian per second, radius of a है 3 meter, तो इसकी value हो जाती है 6 meter per second velocity of b का magnitude velocity of b का magnitude यानि इसकी speed उसने ज्यादा distance travel किया है same time है तो उसकी speed ज्यादा आनी चाहिए यहाँ पर हमें मिल जाएगा omega into radius of b which is equal to omega की value कितनी है 2, radius of b कितना है 5 meter तो हमारा answer आजाता है 10 meter per second इतना simple था इनका acceleration कितना होगा वैसे disk constant omega से घुम रहे है तो इनका कोई भी tangential acceleration नहीं होगा मतलब इस direction में या इस direction में कोई भी tangential acceleration नहीं होगा लेकिन क्योंकि यह circle में घुम रहे है तो इनका centripetal acceleration जरूर होगा इस तरफ जो कि होता है तो acceleration of a इसका magnitude में पता करूँ तो वो हो जाता है omega square r a omega square की value कितनी है 4, radius of a वो है 3 तो acceleration of a का magnitude है जाता है 12 meter per second square इसका direction कि तरफ होगा यह होगा इस तरफ center कि तरफ, centripetal acceleration इसी तरीके से हम b के लिए भी centripetal acceleration पता कर सकते हैं वो हो जाएगा acceleration of b उसकी value omega square omega तो सब के लिए सेम है into radius of b यानि कि 4 into 5 यानि कि 20 meter per second square बहुत ही आसान था तो पूरा rotation इतना ही आसान है एक और example देखते हैं इस question में हमारे पास omega दी गई है 5 radian per second radius है 2 meter और alpha यानि angular acceleration है 2 radian per second square अच्छा अगर angular acceleration है इसका मतलब omega समय के साथ-साथ बढ़ते जाएगे लेकिन हम किसी particular point of time की किसी particular instant की बात कर रहे हैं जिस वक्त हमारे पास omega की value 5 दे हमें बताना है इसका acceleration कितना होगा इसके acceleration के दो component होगे एक होगा tangential acceleration और दूसरा होगा centripetal acceleration हमें दोनों ये acceleration निकालने हैं पहले कौन सा निकालने हैं पहले निकालते है ए टेंजेंशिल ए टेंजेंशिल की value होती है वो alpha के करण ये वाला जो alpha होता है उसके करण आता है तो उसकी value हो जाएगी alpha times r और इसकी value आजाती है alpha की value कितनी दे रखिये 2 into radius है 2 यानिकी 4 meter per second square बहुत आसान था acceleration centripetal भी इसका एक होगा जो कि इस तरफ है ये होता है omega square r उस वक्ग कुछ भी alpha उससे फर्क नहीं पढ़ता omega की value क्या है उससे फर्क पढ़ता है तो इसकी value आजाती है omega square r omega कितना है omega है हमारे पास 5 5 का square होता है 25 into radius की value है 2 तो इसकी value आजाती है 50 meter per second square हम इसका diagram भी बना सकते हैं vector वाला तो ये है हमारे पास 50 meter per second square वाला और हमारे पास centrimeter tangential acceleration है इस तरफ 4 meter per second square तो हमारे पास net acceleration आ जाएगा इन दोनों का vector addition कर दो ये ये हमारा net acceleration vector आ गया उसका magnitude अगर आपको निकालना है तो वो भी निकाल सकते हो under root of 50 का square plus 4 का square जो भी value है तो इस particle का net acceleration ये है बहुत ये आसान था आगे चलते है इस question में हमें omega दी गई है जो कि अपकी आप time का function है ये थोड़ा calculus वाला question आ गया और हमें बताया गया है कि इसकी speed और acceleration दुनों पता करने t is equal to 2 seconds पहले तो हमें सोचना है कि करना है और अगर समझ नहीं आ रहा है तो सबसे पहले diagram बना लो तो हम diagram बना लेते हैं हमारा एक circle is में ये particle गुम रहा है इसकी कुछ omega होगी इस तरीके से गुमता होगा और omega time के साथ vary कर लिए अब omega vary कर लिए तो इसकी 2 acceleration आ सकते हैं एक हो सकता है इस तरफ जो कि centripetal acceleration होगा दूसरा इस तरफ हो सकता है जो कि tangential acceleration होगा पहली बात हम जो पता करना चाहेंगे हमें omega पता है तो इससे हम alpha निकाल सकते है translational motion में acceleration होता है dv by dt तो उसी तरीके से उसी तरीके से हमारा जो alpha होता है वो होता है d omega by dt तो अब इस omega को जो time का function है उससे differentiate कर देते d by dt of 1.6 plus 1.2 t अब यह 1.66 constant है तो उसका differentiation 0 हो जाएगा और यह 1.2 t का differentiation बचता है सिर्फ 1.2 radian per second square alpha की value 1.2 आगे यह time का function नहीं है यह तो constant है समय के साथ ही है नहीं बदल रहे है तो हम किसी भी time t पर t is equal to 2 second पर भी alpha की value यही होगी तो t is equal to 2 second पर हम पता कर सकते हैं कि acceleration tangential यह वाला जो acceleration है उसकी value हो जाएगी alpha times r alpha की value है 1.2 radius की value है 3 meter into 3 गल्दो इसकी value आजाती है 3.6 meter per second square अब हमें पता करना है acceleration centripetal t is equal to t पर हमें पता करना है omega square r omega t is equal to 2 पर कितनी है हमें नहीं पता हमें omega का function पता है इस function में हम value रख देते हैं तो omega at t is equal to 2 second हमें पता चल जाता है 1.6 plus 1.2 into 2 जिसकी value आजाती है 1.6 plus 2.4 यानि की 4 radian per second अब इस value को हम उठा करके यहाँ पर रख देंगे तो इसे हमारा answer आजाता है omega square यानि की 16 into radius की value है 3 तो इसका answer आजाता है 48 meter per second square इसका graphical representation हम देखते हैं यह मानलो हमारा particle है इस point पर जो particle था इसका acceleration एक component जो की इस तरीके से tangential component है उस tangential component की value है सिर्फ 3.6 meter per second square और इसी का एक centripetal component होगा centripetal component की value होगी देगो इस तरफ कितना बढ़ा जाएगा यह approximately इतना 48 meter per second square और इनका resultant अगर हम को बनाना है दोनों का यह है हमारा resultant acceleration is equal to 80 plus AC इतना असान था यह बहुत ही आसान है कौन बोलता है rotational mechanics कटिन सब्जेक्ट है आगे चलते हैं frequency क्या होती है अगर मैं दिन में 4 चॉकलेट खाता हूँ तो मेरी frequency क्या हो गई 4 चॉकलेट पर दे अगर कोई मुझे 10 थपड आके माल जाता है एक minute में तो frequency क्या हो गई 10 थपड पर minute तो frequency कुछ भी हो सकती है थपड की हो सकती है चॉकलेट की हो सकती है मैं दिन में 2 बार मुझे दवाई खानी है तो frequency क्या हो गई 2 दवाई पर दे तो frequency कुछ भी हो सकती है हमारी case में frequency मगर हो जाती है rotation की एक minute में इसने कितने चक्कर लगा है या फिर एक second में इसने कितने चक्कर लगा है यह हम frequency बोलते है तो यह हो जाती है per minute या per second या जो भी हम reference of time मानने per day per minute per second अगर ऐसा ही terms में बात करें standard terms में तो वो per second होनी चाहिए तो उसकी unit आजाती है है इसे define किया गया है hertz hertz hz उसे लिखा जाता है one hertz is equal to one per second वन थपड़ पर सेकेंड वन रोटेशन पर सेकेंड वन चॉकलेट पर सेकेंड वन लीटर वाटर पर सेकेंड कुछ भी या फिर मैं यहां से दोड़के वहां तक गया और वापेस आ गया तो इसे अगर मैं टो चक्कर पर सेकेंड कुछ भी वन पर सेकेंड इसके अगर हम डिमेंशन की बात करें तो वह हो जाता है mlt-1 क्योंकि पर सेकेंड है सम्धिंग पर सेकेंड हम इसका एक एग्जांपल देखते है मानलो हमाई पास frequency है 4 पर सेकेंड 4 पर सेकेंड का मतलब यह object चार रोटेशन काट रही सेकेड यानिकि 1 अपां फौर सेकेंड यानिकि 0.25 सेकेंड इसको एक रोटेशन में 0.25 सेकेंड लगा बहुत ही सिंपार है अच्छा अगर हम बूलते हैं 1 रोटेशन पर सेकेंड वन रोटेशन का मतलब क्या हुआ यह ले एक रोटेशन में 2 पाई रेडियन होता तो एक revolution म मुझे मिलता है 2 pi अगर इसको मैं 1 second तक गूमने दूँ तो इसने कितने चक्कर काट लिये जो इसकी frequency है तो हमें मिलता है frequency into 2 pi इतना हमने total angular displacement कर लिया तो theta is equal to delta theta is equal to f into 2 pi frequency थी कि कितने चकर लगते हैं और एक चकर में 2 pi radian तो net इसका angle मिल गया हमें 2 pi f कितना time लगा एक second था इसको divide कर दो delta t से जिसकी value है 1 second तो ये बन जाता है omega और इसको भी divide कर दो 1 से तो omega is equal to 2 pi f हमारे पास एक और formula आ गया इसी को देखो यहाँ पर लिखा हुआ है और इस formula को और इस formula को आप use करोगे तो इससे मिल जाता है t is equal to 2 pi by omega हमें तो बस एक ही चीज़ी याद रखनी है omega is equal to 2 pi f और t is equal to 2 pi by omega या फिर 1 by f बस इतना है इसका एक example देखते है मान लो एक motor है जो की 500 rpm से घूमती है हमें बताना है कि इसकी frequency कितनी है और इसकी angular velocity कितनी है बता तो सकते है 500 rpm यानि कि कितने rotation per second पहले बता करते है यानि कि 500 divided by 60 rotation per second इतने rotation per second यानि 500 upon 60 इसकी frequency आ गई यह है frequency लेकिन इसने angle कितना घूमा एक rotation में कितना घूमता है यह 2 pi तो इतने radian per second यह आ गई हमारी omega ओमेगा भी आ गई frequency भी आ गई time period पता करना है तो time period t हो जाता है 1 by f सारी values calculate कर सकते हैं यहां पर देको यह आ जाता है 50 pi by 3 radian per second हमारी angular velocity आ गई frequency कि वैल्यू कितनी आ जाते हैं तो आपने देखा हुआ कि hard disk के उपर लिखा रहता है 1 terabyte के hard disk है at 7200 rpm या फिर 5400 rpm इसका मतलब क्या है पता करने की कोशिश करते हैं hard disk के अंदर एक इस तरह की cd जैसी disk होती है वो इस तरीके से घूमती है वह जोर से घूमती है तो उसके उपर हम यहां पर एक ऐसे pen जैसा होता है head वो उसके उपर इस तरीके से move काता है इधर से तर इधर से तर तो इस pen के नीचे disk इस तरीके से घूम रही होती है और इस disk में data store होता है कैसे store होता है उसमें 01010100111 इस तरह की बहुत सारी values इसमें लिखी होती है और जितनी तेज इस head के नीचे से यह disk निकलती जाएगी उतनी जल्दी जल्दी हम 0101 जो भी sequence है उसे पढ़ते जाएगे और वो हमारा data reading की speed आ जाएगी अब मान लो यह disk इस तरीके से घूम रही है इस वक्त हमारा यह जो head है यह head देखो इधर भी move हो सकता था इधर भी move हो सकता था यहाँ पर अभी है ही से तो यह head अलग-अलग जगे move हो सकता है किसी particular instant of time पे हमें दिया गया है कि यह head 3 cm दूर है हमें बताया गया है कि जो घूम रही है disk यह जो भी disk हो 7200 rpm से घूम रही है 7200 rpm से और हमें बताना है कि data reading rate क्या है क्योंकि 1 bit save करने में जो एक 0 या 1 जो हम save करते हैं उसे बोलते हैं 1 bit उसको save करने के लिए हमें 0.5 micrometer की length चाहिए होती है हमें पता करना है कि reading speed कितनी होगी तो पहले सोचते हैं हमें करना क्या है देखो यह किसी rpm से घूम रहे है तो इसकी कुछ angular velocity होगी इसकी कुछ angular velocity होगी यानि इस head के नीचे से वो disk के सरकने की कुछ speed होगी अगर एक second में वो 0.5 mu m सरकती है तो उसको 1 bit पढ़ने को मिली अगर इसका double वो सरक जाती है तो उसे 2 bit पढ़ने को मिली तो इस तरीके से 2 bit per second 5 bit per second इस तरह की speeds हमें मिलती है हमें यह calculate करना है कि एक second के अंदर इस head के नीचे से कितनी disk नीचे से इस तरीके से निकल जाती है वो ही हमें calculate करना है तो वो value होगी r times omega radius की value कितनी है 3 cm 3 cm को पहले हम मीटर में लेके आएंगे तो वो जाता है 0.03 meter times omega हमें नहीं पता हमें दिया गया है rotation per minute तो उसे हमें radian per second में लेके आना उपड़ा होगा 7200 rotation per minute एक rotation में होता है 2 pi angle rotation per minute था यह अभी हमें per second करना है तो divided by 60 इसे solve करोगे तो यह आ जाता है 12 है और इसके answer आ जाता है 7.25 meter per second यानि उस head के नीचे से 7.25 meter की length निकल जा रही है एक second में इतनी length निकल जा रही है और हमारे पास 0.5 micrometer में हमें एक bit मिलती है तो हमें एक second में कितनी bit मिलेंगी 1 second में हमें मिलेगी 7.25 meter divided by 0.5 micrometer per bit यह bit उपर चला जाएगा meter से meter cancels से में मिल जाती है value 7.25 divided by 0.5 into 10 raise to the power minus 6 यह micro की वज़े से 10 raise to the power minus 6 है bits 1 second में यह हमारे पास speed आ गए इसे simplify करोगे तो इसकी value आ जाती है approximately 45 into 10 raise to the power 6 bits इसी को मैं लिख सकता हूं speed is equal to 45 into 10 raise to the power 6 क्या होता है million m तो m bits per second mbps 45 million bits per second mbps यह speed निकल के आ गई यह हमारा answer है अच्छा अगर यह reading head है यहाँ पर यह disc घूमती रही घूमती रही घूमती रही तो वो एक ही जगे दोबारा write कर देगा तो उसे धीरे धीरे move करना पड़ता है वो कभी इस point पर आ जाता है कभी इस point पर आ जाता है कभी इधर आ जाता है तो वो अलग-अलग circles को read करता है अभी यह इस circle को read कर रहा होगा थोड़ी दिर बाद इस circle को read कर रहा होगा तो थोड़ी दिर बाद इस circle को read कर रहा होगा अब उसका घूमने की rate तो fix है 7200 RPM तो radius बदल रहा है इसका मतलब हमारी ये वाली value बदलती जा रही है तो reading speed भी कम हो सकती है कभी ज्यादा हो सकती है 3 cm पर हमें 45 Mbps मिला था अगर हमारे पास 1 cm होता तो हमें कितना मिल जाता सिर्फ 15 Mbps same hard disk वो head अलग जाए पर है different reading speed मिल रही है angular velocity ये समझना बहुत important है क्योंकि ये समझ में आ गया तो आपको पूरा rotation ये समझ में आ जाएगा अगर ये गडबड हो गई तो आप देखते ही रहे जाओगा कौन सी चीज कहा हो रही है समझ में नहीं आएगा इसमें होने क्या वाला है बस वो जा रहा है अच्छा मालो मेरे सामने से कभी बस निकलती है तो मैं उसको ऐसे देखता हूँ देखता हूँ देखता हूँ देखता हूँ और वो उस तरफ निकल गई तो मेरे सर को घुमाने की कुछ speed होती है मैं अपने सर का angle बदलता हूँ तो मेरे सर की कुछ angular velocity है अगर बस बहुत दूर है तो मैं उसको देखूंगा आराम से बहुत देर बाद एक दो घंटे बाद एक दो मिनिट बाद वो बस उदर निकलेगी बहुत धीरे धीरे मैं अपना सर घुमारा हूँ अगर बस मेरे एक दम यही से निकलेगी तो मेरे को एक दम से ऐसे मूँ घुमाना पड़ेगा तो मेरी angular speed बहुत ज़्यादा हो जाती है बस ने अपनी speed नहीं चेंज करी क्योंकि मैं बस के पास यह दूर हूँ उसकी वज़े से मेरी angular velocity बदल रही है यही हम यहाँ पर देखते हैं प्रेकोई 2 meter per second से apple इस direction में जा रहा है अगर मैं यहाँ पर खड़ाओकर देखूँ जो की 1 meter की दूरी पर है 1 meter तो इस case में जो angular velocity होएगी omega is equal to velocity का perpendicular component यह जो apple है इसकी velocity का perpendicular component कौन से distance का perpendicular यह जो इसका distance है जिससे यह से जोड रहा है इसका perpendicular तो हम देखते हैं अभी तो पूरी की पूरी velocity perpendicular तो velocity का perpendicular component है 2 meter per second divided by distance वो हो जाता है r यानि की 1 meter तो 2 meter per second divided by 1 meter यानि की 2 वो radian per second हमारी omega for point number a omega a की value आगे इसको मैं लिख देता हूँ omega a is equal to 2 radian per second अब यहाँ पर दूसरा इंसान है b पर इसके लिए जो distance है वो है 2 meter इसके लिए omega कितनी होगी omega b देखो यह दूर है तो इसको जल्दी जल्दी अपना सर नहीं घुमाना पड़े यह आराम से भी देख सकता है इसके लिए omega b की value आ जाती है velocity का perpendicular component divided by radius radius कितना है? 2 meter velocity का perpendicular component पूरी की पूरी velocity perpendicular यहाँ पर भी देखो तो यह हो जाता है 2 by 2 यानि की 1 radian per second apple को पता भी नहीं है कि उसको दो अलग-अलग लोग देख रहे है अलग-अलग omega से apple अपना चलता जा रहा है 2 meter per second से लेकिन omega अलग-अलग आ रही है अलग-अलग point पर मान लो एक इंसान यहाँ पर है c इस इंसान को क्या देखेगा? यह इंसान देखेगा कि apple तो इसके लिए सीधा ही जाता जा रहा है न इसको apple को देखना के लिए अपनी गदन थोड़ी ना घुमानी पड़ेगी क्यों? क्योंकि apple की velocity का कोई perpendicular direction में component ही नहीं है apple दूर जाता जा रहा है बस तो इसके लिए omega c अगर हम देखें तो velocity का perpendicular component upon distance r velocity का कोई perpendicular component ही नहीं है तो वो 0 divided by distance r r is equal to 1 था तो 0 by 1 यानी की 0 इसके लिए omega 0 आ गई और हम देखते भी हैं अगर कोई गाड़ी exactly हमारी तरफ आ रही है तो हम उसे देखके डर जाते हैं लेकिन हमें अपनी सर थोड़ी ना गुमाना पड़ता है वह ही कैसे omega c is equal to 0 और एक case देखते हैं इस case में particle d यहां पर है और ये सारे distance 1 meter है तो हमारे पास एक square बन गया तो ये वाला जो distance है ये था 1 ये था 1 तो ये distance हाजाता है root 2 meter इसके लिए omega की value कितनी होगी omega d हमें पता करना है अब ये d point से जब particle उसे देखेगा उसको थोड़ा थोड़ा तो अपनी गर्दन घुमानी पड़ेगी ऐसा क्यों है क्योंकि इस velocity के देखा हम दो components कर सकते हैं इस velocity के दो component करेंगे एक करेंगे हम perpendicular direction में और दूसरा इस direction एक component तो ये आ जाता है और दूसरा component ये आ जाता है हमें चाहिए velocity perpendicular अच्छा ये angle है 45 degree तो ये वाला angle भी हो जाता है 45 degree सब symmetry जारे एंगल 45 degree के होगा तो अगर ये velocity थी 2 meter per second तो ये velocity का जो perpendicular component है उसकी value हो जाती है 2 cos 45 degree divided by radius radius की value किती है root 2 meter यहाँ पर भी divide कर देगे हैं root 2 से cos 45 की value किती होती है 1 by root 2 तो ये हो जाता है 2 into 1 by root 2 divided by root 2 यानि की 1 radian per second तो इस d वाले इंसान को भी इसकी जो angular velocity दिखाई देगी वो 1 radian per second दिखाई देगी बस यही हमें समझना था कि एक particle अगर जा रहा है अगर हम उसे अलग-अलग जगे से देखेंगे तो angular velocity अलग-अलग दिखाई दे सकती है और देती ही है अगर आपको ये समझ में आगे आपको rotational motion समझे में कोई दिक्कत नहीं होने बादी आगे चलते हैं कितना पड़ो गया है बीच-बीच में ब्रेक तो ले लिया गरो next is torque अब हम rotational motion के dynamics में आ रहे है dynamics यानि हम cause of rotational motion जानने की कोशिश करेंगे तो जैसे translation motion में हमारे पास force होता था जिसके कारण हमारा motion होता था हमारे पास rotational motion में torque होता है torque क्या होता है आप ऐसा समझो कि angular version of force है तो angular version में कोई भी चीज घुमाने के लिए torque लगता है जैसे इसे घुमाने के लिए मैंने लगाया तो ये लगाया मैंने force था पर इसे महसूस होगा torque torque को moment of force भी बोलते है moment क्या होता है जब भी चीज कोई दूरी पर होती है distance पर होती है तो इसे हम moment बोल देते है maybe उस moment पर वो बहां क्यों है ऐसा समझ लो मुझे नहीं पता moment नाम कहां से आया पर moment बोला जाता है तो moment of force इस moment पर force किस जगह पर अगर दूरी पर लगाया तो torque ज्यादा होगा अगर कम दूरी पर लगाया तो torque कम होगा अच्छे जब हमारा कई बार हमें कुछ nut bolt खोलना होता है वो काफी tight होता है तो हम उसे इस तरीके से खोल नहीं पाते हमारा torque उसको घुमाने के लिए उसे rotate कराने के लिए कम पढ़ जाता है हमें torque बढ़ाना पड़ता है अब force तो उतना है जितना हम लगा सकते हैं हमारी capacity तो बढ़ती नहीं है force लगाने की लेकिन हम distance बढ़ा सकते हैं जैसे कि हम इस तरह की चीजों का use करते हैं हमारा force तो नहीं है लेकिन distance बढ़ जाएगा मानलो मैं उसे इस तरीके से पकड़के ऐसे घुमाऊँगा तो यह distance बढ़ गया मेरा force उतना ही है distance बढ़ गया तो torque बढ़ जाएगा और यह खुल जाता है इसका example आप लोग रोज करते हो अपने घर पर जब आप दर्वाजा खोलते हो तो आप उसमें कुछ torque लगाते हो वो torque कैसे लगाते हैं उसे हम देखते हैं और इसे जरूर घर पर try करना तभी आपको पता चलेगा मालों यह हमारा दर्वाजा है और इस दर्वाजे में यहाँ पर hinge है यह hinge के about दर्वाजा इस तरीके से खुलता है, बंदोता है, खुलता है, बंदोता है इसमें अगर मैं force लगाओं यहां पर hinge के पास में तो हमें बहुत जादा force लगाना पड़ता है तब दर्वाजा खुलता है अगर हम एकदम दर्वाजे के दूसरे end पर फोर्स लगाकर दर्वाजा खोलने की कोशिश करेंगे तो हम दर्वाज़े को आसानी से खोल पाता है ऐसा क्यों है फोर्स था हम उतने ही लगा सकते है एचली यह डिस्टेंस बढ़ जाता है कितनी दूरी पर हमने फोर्स लगाया वह बढ़ जाता है इसलिए टॉर्क बढ़ जाता है और वो दर्वाजा आसानी से खोल जाता है अब दूरी पर भी जो फोर्स लगाया वह आप किसी भी अंगल भी नहीं लगा सकते मालो इस एंट पे मैं यह फोर्स लगाऊंगा तो इसकी वज़े से दर्वाजा नहीं खुलेगा आप ट्राय करके देखना या फिर मैं इसे इस डिरिक्शन में खीचूंगा तो दर्वाजा नहीं खुलेगा क्योंकि इसका टॉर्क जीर होता है वहीं अगर हम फोर्स इस तरह लगाते हैं इस तरह जो की पूरा का पूरा इस रेडियस के परपेंडिकुलर है तो टॉर्क मैक्सिमम होगा अगर हम कहीं एडियेट आंगल पर लगाएंगे तो इस फोर्स के हम दो कॉम्पोरेंट कर सकते हैं एक इस यौब रबूदीएंट की वजह से इस तरीकर काम करता है टॉर्क को हम लिखते हैं इस तरीके से, एक टॉक करके यह सिंबल हाता हम यह बना देते हैं, अच्छे टॉक कैलकुलेट करने की कोशिश करते हैं, मानलो हमारे पास एक यह पॉइंट है, जिसके अबाउट हम किसी रॉड को हमारे, यह हमारी रॉड है, और इस रॉड के एंड पर मैंने यहां पर इस तरीके से फोर्स लगा दिया, एफ, एफ की वैल्यू है, टू न्यूटन, इस रॉड का कुछ लेंथ होगी, वो लेंथ है, मानलो, थ्री मीटर, तो हम टॉर्क की वैल्यू लिख सकते हैं, इस केस में हमारा टॉर्क हो जाएगा, टॉर्क, इस इक्व क्योंकि एक था फोर्स, दूसरा था मीटर लेंथ, तो न्यूटन, मीटर हमारे पास इसकी यूनिट आ गई, ऐसा इविनिट, अगर मैं फोर्स इस डिरेक्शन में लगा था, टू न्यूटन का, उस केस में क्या हो था, टू न्यूटन के फोर्स को मैं दो कॉम्पोनेंट मे ब्रेक कर सकता हूँ, एक कॉम्पोनेंट यह होगा, एक कॉम्पोनेंट यह होगा, तो यहाँ पर हम देख सकते हैं, यह वाला जो कॉम्पोनेंट है, यह से इस तरीके से घुमाने में मदद करेगा, जबकि यह वाला जो कॉम्पोनेंट है, यह हमारे किसी काम का नहीं हो, उ इनके बीच में है ये वाला एंगल थीटा, तो हमें पता करना है इस force का magnitude कितना है, ये वाले component का, उसकी value आजाती है 2 times sin थीटा, यहां पर हमारे torque की value आजाएगी, torque is equal to 3 into 2 sin थीटा, अगर थीटा की value है 30 degree, तो हमारे पास value आजाती है 3 into 2 into sin 30 degree, 1 by 2, यानि कि 3 newton meter, same amount का force है, 2 newton का यह force पहले भी लग रहा था, 2 newton का force बाद में भी लग रहा है, लेकिन उसकी वज़क से torque बदल गया, क्योंकि हम कहां पर force लगाते हैं, और किस direction में force लगाते हैं, अभी उसका फर्क पढ़ने लगा है, आप इसको ऐसे करके भी देख सकते हो, इसको ऐसे दबाने की कोशिश करोगे, तो यह rotate कर जाएगा, इस पर उपर यह तरह force लगाओ, तो यह उपर खिंचने की ज़रूर tendency लेकिन घूमने की कोशिश नहीं करेगा, क्यों? क्योंकि उपर यह तरह force लगा रहा हूं, तो torque 0 है, इस तरह से नहीं घूमेगा, इस case में हम देखते हैं, कि torque is equal to force का perpendicular component times radius r, यह है force का perpendicular component, उसकी वज़े से यह इस तरह घूमने की कोशिश करेगा, और यह है हमारा radius r, कितनी दूरी पर हमने force लगा है, इसकी value आ जाती है, f r sin theta, क्योंकि यह angle theta है, तो यह f sin theta हो जाते है, ठीक है, अब इस वाले case में देखो, इसी force को, यह जो force लगा है, इसको देखने का दूसरा तरीका, यह force हमने लगा है, तो यह force इस radius के तो perpendicular नहीं है, लेकिन एक और radius है हमारे प तो अगर इस force का torque मुझे पता करना है, तो मैं इस distance के about भी पता कर सकता हूँ, इस distance r perpendicular की value कितनी होगी, अगर यह length है r, तो यह बन जाता है r sin theta, इस case में हम लिख सकते हैं, torque is equal to force, force तो पूरा का पूरा ही है, times radius का perpendicular component, यह जो direction of application of force है, उससे हमारा perpendicular distance कितना है, यह वो वाले distance से, इसकी value भी आ जाती है, fr sin theta, यहां देखो यह, यहां भी fr sin theta आ रहा है, और यहां भी fr sin theta आ रहा है, तो हम torque की value लिख सकते है, torque is equal to fr sin theta, यह फिर rf sin theta, अच्छा torque की unit क्या होगी, देखो, radius होता है, meter में, force होता है, Newton में, तो हमारे torque की unit आ जाती है, si unit is equal to Newton meter, torque की dimensions क्या होगे, torque है force time distance, force की dimension क्या होता है, Newton की dimensions होता है, m, l, t, minus 2, into meter, यहां यह एक length है, यहां पर l से multiply कर देंगे, तो torque के dimensions, dimensions of torque है, mass में 1, length में 2, और time में minus 2, यह आ गए torque के dimension, अब यहां पर एक question हमारे मन में उठता है, कि यही dimensions होते है, energy के या फिर work के, work done होता है, force into displacement, उसके भी dimension निकल के आते है, m, l2, t, minus 2, यह एक scalar quantity होती है, और, लेकिन इसके dimension तो same आ रहे है, dimensional analysis में हमें एक चीज़ जरू सिखाई जाती है, कि कोई भी दो physical quantities, उनके dimension same है, तो आप उने add या subtract कर सकते हो, लेकिन work done और torque के साथ ऐसा नहीं है, इसका reason क्या है, कोई बता सकता है, इसका कारण है कि torque में यह पूरी rotational, जितनी भी इस चीज़े हैं हमारी, सब में एक चीज़ common होती है, angle, angular displacement हो सकता है, वो per second होगा, per second square, तो यह जो radian था, हमारा angle था, उसको हम dimensionless मानते हैं, angle होता है, मा 0, L0, T0, लेकिन theta का direction जरूर होता है, तो क्योंकि हमने देखा था, इसको इधर rotate कर रहे है, इसको इधर rotate कर रहे है, theta का direction होता है, लेकिन dimension नहीं है, इसी की वज़े से कहीं कहीं, फिर theta की जो values निकल के आती है, theta की जगे, omega बनता है, उसमें भी direction होना चाहिए, उससे फिर हम अलफा निकलता है, उसमें भी direction होना चाहिए, alpha से हमारा torque related है, torque का भी direction होता है, यह work band का कोई direction नहीं होता है, तो अगर हम initially theta को कोई dimension assign कर देते हैं, मालो MLT, हमारे पास जो 7 base quantities हैं, उसकी जगे अगर theta को भी एक base quantity बनाते हैं, तो यह सारे जोल शायद नहीं होते, लेकिन अगली चीज आती है कि यह torque 0 कब हो सकता है, देखो torque होता है FR sin theta, अब या तो यह radius 0 हो जाए, मतलब मैं इसे घुमाना चाहता हूँ, लेकिन इसको एकदम center पर इस पर मैं force लगा रहा हूँ, तो यह नहीं घुम पाएगा, इस पर torque नहीं लगेगा, अगर मैं center से थोड़ा द torque 0 हो जाएगा, या फिर sin theta 0 हो जाए, मैं इसको ऐसे angle पर force लगा रहा हूँ, कि इसे घुम नहीं नहीं दे, मैं इसे उपर की तरफ खिंचूँगा, तो थोड़ी नहीं घुमेगा, घुमाने के लिए तो मझे इस तरफ force लगाना पड़ेगा, तो इसलिए sin theta की value 0 होगा, या हमारे पास एक दरवाजा है, उसके उपर हमें एक force लगाएंगे, force की value है 100 newton, और उसे दो अलग अलग जगे लगाएंगे, देखते हो उसका torque कितना आद है, अब torque नापते कैसे हैं, या देखो torque वगेरा हमेशा किसी rotational motion, या किसी rotation से related चीज़ है, तो rotation हमेशा होता है, एक axis क about, तो हमेशा एक axis ढूना पड़ेगा, जिस पर हम torque ना पेंगे, इस case में बहुत ही obvious है कि जिस axis के उपर वो दरवाजा इस तरीके से लगा हुआ है, वो axis उसके about हम torque देखेंगे, अगर मैं ये force भी लगाता हूँ तो इसकी वज़े से ये इस तरफ घूमने की इसमें tendency होगी और इसी direction में हमारा torque आएगा, जो इसको इस तरीके से गुमाने की कोशिश करेगा, छीक है, सबसे पहले हम ये वाला distance है, ये है हमारा 30 cm, ये वाला, और ये वाला distance है हमारा 90 cm, force A के कारण, force A के कारण कुछ torque लगेगा, उसे हम बोल देते हैं, torque A is equal to, देखो, दोनों forces perpendicular direction में लग रहे हैं, तो हमारा sin theta की value होगा न आ जाती है, और हमारे torque की value आ जाएगी, force into radius, force की value है, 100 N, radius की value है, 90 cm, इसको meter में convert करो, तो ये हो जाएगा, 0.9, multiply कर दो, और इसका answer आ जाता है, 90 Nm, ये A force की वज़ए से torque आया, अगर force A वहाँ पर नहीं है, तो torque B हमें पता चलेगा B force लग रहा है, यहाँ पर force का magnitude उतना ही है, 100 N, लेकिन इस पार distance कम हो गया, तो हमारा torque हो जाएगा, F into R, force की value है, 100 N, और distance इस पार है, 30 cm, यानि की 0.3, तो torque at B की value आ गई, 30 Nm, ये हमारा पास B का torque आ गई, अब मालों दोनों force एक साथ लग रहे है, दो लोग अलग अलग ध add हो जाएगा, हमारे पास net torque, torque net, उसकी value आ जाएगी, tau A plus tau B, और उसकी value आ जाती है, 90 plus 30, यानि की 120 Nm, इतना simple है, torque calculations, और एक example देखते हैं, इस सवाल को समझने की कोशिश करते हैं, ये जो force लग रहा है, और ये जो force लग रहा है, एक force इस तरव घुमाना चाता है, दूसरे से इस तरव घुमाना चाता है, तो हमारे torque की जो values आएंगी, एक positive होगी, एक negative होगी, किस value को positive माने, किसी को भी मान सकते थे, लेकिन हमारे पास एक rule है, right hand rule, तो अगर ये body इस तरव घुम रही है, मान लो इस तरव घुम रही है, right hand लो उसके सा torque negative हाएगा, तो हम पहले torque A पता करते हैं, जो कि force A की वजह से लग रहा है, torque A की value हो जाती है, distance इसका कितना है, 1 meter पे लग रहा है, 50 newton at 1 meter, यानि कि 50 newton meter का torque A की वजह से, positive है, अब हमारे पास एक force B है, वो भी 50 newton का है, लेकिन वो एक angle पे उसके 2 component हो जाएगे, तो हमें ये perpendicular वाला component चाहिए, ये वाला, FB perpendicular, उसकी value कितनी हो जाएगे, यहाँ पर cost 30 degree लेना है, हमेशा sine 30 degree मत कर देना, हमेशा sine theta नहीं होता है, हमें देखना पड़ेगा कि perpendicular component कितना है, तो FB perpendicular की value आ जाती है, 50 into cost 30 degree, is equal to 50 into cost 30 degree कि value कितनी होती है, वो होती है, root 3 by 2, तो into root 3 by 2, यानि कि 25 root 3 newton, हमारे पास ये वाला component आगे है, इस force का, इस force का एक ये वाला component होगा है, ये हमारे किसी काम कर नहीं है, इसकी value आ जाएगी ऐसे 25 newton, पर इसकी वज़े से कोई torque नहीं आने वाला, अब हम देखते है, torque due to force B, उसकी value हो जाती है, force of B perpendicular into radius of B, force of B perpendicular की value है, 25 root 3, radius B की value है, root 3, तो यहां से हमारा answer है, 75 newton meter, लेकिन ये उल्टे direction में उसे घुमाने की कोशिश कर रहा है, तो इसे हम negative बोलेगे, ये सभी values negative है, net torque, net torque हो जाएगा, torque due to A, plus torque due to B, यानि की 50, plus minus का 75, यानि की minus 25 newton meter, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब हमारा, अगर ये वाला rotation का direction positive था, तो हमारा ये वाला direction negative हो रहा है, यानि कि हमारी ये disk में, इस direction में, इस तरफ घुमाने की net tendency है, torque हमारा इस तरीके से घुमाने की कोशिश करेगा, torque दिखाई नहीं देता, तो बड़ी problem होती है, हमें समझने में मुश्किल आती है, इसलिए हम demonstration के जरीए अभी torque को देखेंगे भी, अच्छा, ये मैंने demonstration मना है, इसको मैं इस तरीके से घुमा सकता हूँ, और ये देखो, इससे मैं घुमाओंगा, तो अभी ये नीचे नहीं जा रहा है, क्योंकि इस पर static friction लग रहा है, जो ज़्यादा होता है, अगर मैं इसे घुमाता हूँ, तो वो kinetic friction लगता है, और ये जा जा दें भाई साब, ठीक है, तो इससे सबसे नीचे, इससे नीचे नहीं जाएगा, मैंने clip लगा रखे, अब ये दो तरीके से घुम सकती है, या तो ये ball ऐसे घुमेगी, या ये ball ऐसे घुमेगी, हमारा axis of rotation क्या है, ये हमारा axis of rotation है, इस ball को, अगर हम point object माने, तो इसक axis से डापेंगे, इस axis को मैं origin मान लूगा, इस point को, और इसका position vector होगा, कौन सा होगा, वो position vector, ये वाला, अभी इसका position vector ये है, इसकी मैं position change कर दो, तो अभी position vector ये हो जाएगा, और इस case में position vector ये है, लेकिन दिखाई नहीं दे रहा है, तो मैं या पर ball लगा देता हूँ, इ angular velocity या acceleration की जो vector होगा, वो right hand rule की वाज़े से इस direction में होगा, अगर ये उल्टे direction में घूमता है, तो हमारा angular acceleration या angular velocity अब right hand rule से देखेंगे, हम left hand का use नहीं करेंगे, तो वो नीचे की तरफ हो जाती है, ठीक है, अब मैं इसके उपर कुछ force लगाता हूँ, तो ये है मेरा force vector, म इस तरफ लगाँगा, इस जगर पे मैं force लगाँगे, तो इस तरफ लगाँगा, हमेशा इसके perpendicular force लगा रहा हूँ, तो ये देखो, ये होगया हमारा force vector, ये है radius vector, ये है force vector, torque होता है, torque is equal to rf sin theta, वही position vector और force vector के बीच का angle है, 90 degree, तो sin theta की value कितनी हो जाएगी, sin 90 आने की 1, त अच्छा, ये दो vector है, तो दो perpendicular vector से, अगर हम multiply करेंगे, तो हमें एक area मिलता है, ये area, और वो area ये रहा, ये देखो, ये मैंने area बनाया हुआ है, अब area का भी direction होता है, देखो, अभी आपको area दिखाई दे रहा है, अभी आपको area दिखाई नहीं देखा, तो area का basically direction होता है, इस area का जितना भी magnitude है, मानलो 10 square centimeter या 20 square centimeter, जो भी इसका magnitude है, उतना ही लंबा ये vector होगा, क्योंकि जो length होती है, वो magnitude बताती है, और direction तो हमें दिखी रहा है, उपर की तरफ, तो अगर इस पर मैं force लगाता हूँ, तो देखो, अभी वो जो torque vector होगा, position times force, वो है ये, ये है हमा पास देखो, इस तरीके से उपर की तरफ भी angular acceleration या angular velocities आएंगे, अब ज़रूरी नहीं है कि मैं force हमेशा perpendicular direction में लगाँ, हो सकता है, मैं force किसी और angle से लगा दो, मानलो इस बार मैं इस तरफ force लगाता हूँ, अब इस तरफ मैं force लगा रहा हो तो इस force का एक perpendicular component होगा, और हमारा force vector, इनको अगर हम multiply करते हैं, तो हमें मिलना चाहिए एक area जो की ये वाला area हो जाता है, देखो, ये क्या है, एक parallelogram है, यहाँ पर अगर हम देखें, demonstration में तो वो ये वाला area है, ये एक area है, ये parallelogram है, और इसका भी कुछ direction होगा, तो ये देखो direction है, ये हमारा area ऊपर की तरफ torque है, इस वाले force की वज़े से भी जब घूमने की tendency रखेगा, तो उसका देखो, angular acceleration उपर की तरफ आना चाहिए, angular velocity उपर की तरफ जाएगी, तो इस case में हमारा position, sorry, torque vector ये बन जाता है, पहले torque vector ये था, और direction दोनों के भले ही उपर की तरफ है, क्योंकि दोनों में ये इस तरीके से घूम रही थी, तो direction तो उपर की तरफ ये आना है, लेकिन दोनों का magnitude अलग अलग है, यहाँ पर देखो, इसका magnitude जादा दिखाई दे रहा है, इसका magnitude थोड़ा कम है, force का magnitude उतना ही था, तो यहाँ पर हमारे पास torque vectors किया गए, इसका magnitude जादा है, इसका magnitude थोड़ कम है, यह हो गया torque vector, लेकिन हर बार हमें इस तरीके से force और position vectors दिखाई नहीं देंगे, मतलब ये position vector है, ये force vector है, ऐसा हमें दिखाई नहीं देता है, उस case में हम कैसे पता करेंगे, मानलों ये हमारा position vector है, ये हमारा force vector है, तो force vector को पहले move करो, force vector को इसके ऊपर लिखिया हो, यहां पर ही है, यह है हमारा force vector, इस को रड़ा दो यहां से, अब हमारा जो torque होगा, torque की value होगी, यह वाला area, यह हमारा torque है, और इसका direction क्या होगा, इन दोरों के perpendicular, जैसे कि हमने इस case में देखा था, यह देखो एक trapezium आया है, trapezium नहीं, sorry, parallelogram, और इसके perpendicular हमारा torque vector, इसका magnitude हम कैसे पता कर सकते हैं, देखो, यह जो force vector है, इसको दो components में break करते हैं, एक component यह वाला हो जाएगा, और दूसरा component यह वाला हो जाएगा, यह वाला जो component है, इसकी value है, f sin theta, हमारा area क्या होता है, parallelogram के case में, base times height, तो base की value है, radius r का magnitude है, times, इसकी height कितनी है, force vector f times sin theta, यह वो ही आजाता है, rf sin theta, लेकिन इस बार हम torque को देख सकते हैं, अच्छा, इसी force को मैं direction अगर बदल दूँ, यह अब देखो, ultra direction में लग रहा है, ठीक है, तो इस case में क्या होगा, हमारा यहां पर देखो, यह force का vector change हो जाएगा, अब हमारा force vector, इस ultra direction में आ जाएगा, यह बन गया है हमारा force vector, इस case में जो हमारा torque होगा, torque का कुछ area होगा, वो यह वाले parallelogram का area होगा, और यहां पर हम देख सकते हैं कि, पहले हमारा angle यह था theta, अब हमारा angle यह हो जाता है, ठीक है, इस case में f sin theta की value यह आ जाती है, जो की ultra direction में negative है, तो हमारे पास इस बार torque भी negative आ गया है, अब अगर force और position vector इस तरीके से graphically हमें दिया गया है, तो हम torque निकाल सकते हैं, उनका बनने वाला area, लेकिन हमें force दिया जाता है, इस तरीके से 3i cap माइनस 4j cap प्लस 5k के कायम, और position vector किस जगे पे वो force लग रहा है, वो हमें इस तरीके से दे दिया जाता है, इस case में हम torque कैसे पता करेंगी, जो torque है, वो हम कैसे पता का सकते, उसके लिए हमें कुछ एक tool चाहिए, कोई एक ऐसा तरीका कि हम F और R के बीच का, दो vectors के बीच का area पता कर लें, और वो area हमें मिलता है cross product से, ऐसा हमने cross product define किया हुआ है, उसे देखते हैं, मानलो यह हमारा force vector है, और यह हमारा position vector है, vector R, अब हमारा torque क्या होना चाहिए, देखो, यहाँ पर origin है, origin से यहाँ तक गए, यह position vector R cross F, F इस तरफ है तो R cross F, और हमें उपर की तरफ torque मिल जाता है, हम F cross R नहीं का सकते हैं, क्योंकि F, मानलो हम F से start करें, F cross R, तो वो नीचे की तरफ हमें मिल जाता है, तो वो negative में value आ जाएगी, ठीक है, हमें करना है इन दो vectors का cross product, उसे करने का एक तरीका है, वो तरीका में बताने जा रहा हूँ, और उसे देखो यहाँ से, हम पहले एक determinant बनाते हैं, इस तरीके से, यहाँ पर लिख दो I cap, J cap, और K cap, हमारे जो torque vector आएगा, उसकी भी value कुछ होगी, I cap, J cap, और K cap में, यहाँ पर कुछ value आएगी 1, यहाँ पर कुछ value आएगी 2, यहाँ पर कुछ value आ सकती है, माइनस 3, हमें यह तीन values पता करने हैं, torque होता है, R cross F, तो पहले हमें लिखना है, R vector, फिर हमें लिखना है, F vector, उल्टा नहीं करेंगे, ऐसा नहीं लिखेंगे, पहले F लिख दिया, फिर R लिख रहें, नए, हम करेंगे, R cross F, तो यहाँ पर लिख दो, R vector कितना है, माइनस 2, I cap, I cap के नीचे, I cap वाली terms, यहाँ से देखो, यहाँ से R cross F, G cap वाली term है, सिर्फ 1, और K cap वाली term है, यहाँ पर minus 3, यहाँ हमने R vector लिख दिया, इसी तरीके से force vector के भी components लिख दो, यहाँ पर I cap में है 3, G cap में है minus 4, और K cap में है 5, यहाँ गया हमारे पास एक determinant, अब torque vector की जो भी value होगी, वो होगी something I cap, something J cap, और something K cap, हमें बस यह 3 values भरनी है, तो पहले I cap वाली value भरने की कोशिश करते हैं, I cap वाली component के लिए हम I cap पर, इस I cap पर एक line खीज़ देंगे, एक इस तरीके से, और एक इस तरीके से, अब हमारे पास दो values बच रही हैं, तो हम इन दोनों को multiply करेंगे, और इन दोनों को multiply करके subtract कर देंगे, तो 1 into 5, minus, minus 4 into, minus 3, इसकी value कितनी आती है, 5, minus 12, यानि की minus 7, यह minus 7 को I cap के आगे रखतो, minus 7, अब बारी है, G cap वाली terms पता करने की, G cap वाली terms के लिए हम, इस तरीके से line खीच देंगे, यह, अब हमारे पास कुछ values बच रही हैं, इन दोनों को multiply करो, और इन दोनों को multiply करो, minus करो, minus 2 into 5, minus 3 into minus 3, इसकी value कितनी आती है, minus 2 into 5 की value है, minus 10, minus, इसका multiplication करोगे तो वह जाता है, minus 9 यानि की, minus 1, इस minus 1 को, यहां पर रख दो, अब हमें पता करना है, के कैप वाली terms, के कैप वाली terms के लिए, हम के कैप के उपर line कीच देंगे, एक line इस तरीके से कीचेंगे, एक line इस तरीके से कीचेंगे, हमारे पास बच जाची है, चार वैल्यूज, अब हम इन दोनों को multiply करेंगे, फिर इन दोनों को multiply कर देंगे, तो हमें मिलता है, minus 2 into minus 4, minus 3 into 1, इसकी वैल्यू कितनी आजाती है, अब 4 into 2, 8 वो प्लस हो जाएगा, 8 minus 3 यानि की 5, तो हम यहाँ पर 5 रखतेंगे, तो यह determinant से हमारे पास 3 values आ गई है, i cap, j cap और k cap के लिए, अब हमें इनके उपर sign लगाना है, पहले एक बाद लगा दो plus, फिर लगा दो minus, फिर लगा दो plus, इस तरीके से हमारा torque vector आ गए, torque vector की value क्या आए, torque vector is equal to minus 7 i cap, plus j cap, plus 5 k cap, इस तरीके से हम torque vector पता कर सकते हैं, यहाँ पर ध्यान रखना है कि हम पहले plus लगाते हैं, बीच वाले में minus लगाते हैं, और फिर तीसरे में फिर इसे plus लगाते हैं, यह important step पे इसे बहुत लोग भूल जाते हैं, यह हम करते क्योंगे, यह determinant और यह सब यह इस तरीके से cross product define है, इसको question मत करना, यह बस तरीका इसे याद कर लो, इस value को मैं यहाँ रख देता हूँ, minus 7 i cap, plus j cap, plus 5 k cap, अच्छा अब हम देखते हैं कि हमने जो r cross f किया, उसकी जगे हम गलती से f cross r कर देते तो क्या आता है, उस cancer, negative आना चाहिए हमें पता है, लेकिन फिर भी test करते हैं, तो हम यहाँ पर फिर से अपना determinant बनाएंगे, यहाँ पर हम लिखेंगे, i cap, j cap, k cap, इस बार हमें करना है, f cross r, तो पहले हम लिखेंगे vector f, फिर हम लिखेंगे vector r, f के components क्या है, f के components है, 3, i cap में देखो, यहाँ से हमें देखना है, इस जगे से, 3, minus 4, 5, और r के जो components है, minus 2, 1, और minus 3, यह f cross r, जो भी vector होगा, वो हमें फिर से कुछ i cap, j cap, k cap की terms मिलेगा, सबसे पहले हम i cap वाली terms पता करने की कोशिश करते हैं, तो उसके लिए हम i cap पे, इस तरीके से block कर देंगे, और हमें मिल जाता है, minus 4 into 3, minus this, यानि की, minus 4 into minus 3, minus 1 into 5, इसकी value कितनी आती है, 12 minus 5, यानि की 7, तो यह 7 को, यहाँ पर रख दो 7, अब हम पता करते हैं, j cap वाली terms, उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें j cap के उपर line खीशनी पड़ेगी, यह हमने j cap के उपर line खीशते, this multiplied by this, minus this multiplied by this, यानि 3 into minus 3, minus minus 2 into 5, यानि की, minus 9 plus 10, यानि की 1, तो यहाँ पर हमने रिख दिया, 1, यह हो गया, एक line, यह हो गयी, दूसी line हमारे पास बचा क्या, हमारे पास बचा this minus this, यानि की 3 into 1, minus minus 2 into minus 4, इसकी value आ जाती है, 3 minus 8, यानि की minus 5, यहाँ पर हमने value रगती, minus 5, अब सबसे important पार, जहां पर गलती होती है, पहले हमाँ लगाना है sign plus का, second में हमें लगाना है minus का, f cross r की value आती है, plus 7 i cap, minus j cap, minus 5 k cap, यहाँ हम clearly देख सकते हैं, कि r cross f, और f cross r में सिर्फ, एक minus 1 से multiplication है, सिर्फ sign का अंतर, हमने देखा भी तक कि हमारा जो, r cross f बनता है वो यह होता है, और f cross r यह होता है, दुनों का magnitude same है, खाली direction opposite है, minus 1 से multiplied है, इसका हम magnitude भी पता कर सकते हैं, इसका magnitude यानि कि torque के जो area है, इसका magnitude कितना है, वो पता करने के लिए हम करेंगे, under root of 7 square, plus 1 square, plus 5 square, x, y और z के तीनों component को, add कर देना है square करके, इसकी value आ जाती है, under root of 49, plus 1, plus 25, यानि कि under root 75, 25, या फिर 5 root 3, r x f, खाली sign में अंतर है, magnitude सेम है, तो इसका भी answer आजाता है, 5 root 3, आप solve करके देख सकते हो, अच्छा, और एक बाद बताओ, हमने f dot r, हमने dot product भी तो सीखा हुआ है, तो इन दोनों का एक बाद dot product करते हैं, इन दोनों का dot product कर दो, f dot r की value आजाती है, 3 into minus 2, plus minus 4 into 1, plus 5 into minus 3, यानि कि, minus 6, minus 4, minus 15, इसका मतलब minus 25, इसी तरीके से हम, r dot f भी कर सकते हैं, और उसकी value भी यही आजाएगी, minus 2 into 3, plus 1 into minus 4, plus minus 3 into 5, और सेम आज़र आएगा, minus 25, अब हम एक बहुत ही important चीज़ डिसकस करेंगे, हमारे पास मान लो दो vector है, एक force vector है और एक position vector है, position vector एक length वाले vector होता है, हमने अभी देखा कि, r cross f is equal to torque, लेकिन क्या r dot f is equal to work हो सकता है, देखो, nature में, ऐसा नहीं हो सकता, torque किसी भी instant पे होता है, जैसे कि इस instant पे, position vector यह है, और उस पे force vector यह लगा है, तो r cross f से हमें torque vector मिलता है, work done क्या होता है, अगर मैंने इस पे force लगाया हुआ है, इस force की वज़े से, इसका कुछ motion होगा, maybe इस तरीके से ही चला जाए, वो displacement vector जो है, वो work done होता है, तो displacement vector work done का, यहां से वाँ जाने में थोड़ा time तो लगेगा, तो work done एक interval of time पे होता है, टॉर्क किसी भी instant पहोता है, इस वक्क क्या टॉर्क लग रहा है? इस वक्क कुछ और टॉर्क होगा, इस वक्क कुछ और टॉर्क होगा, जबकि work done, एक तो vector नहीं होता है, और वो over a time होता है, बनलों इस पे मैं फोर्स लगाये जा रहा हूं, लगाया जा रहा हूँ लगाया जा रहा हूँ तो एक सेकंड में मैंने कितना वर्क किया वो हो जाएगा F dot S यहाँ पे यह R position vector है वहाँ पर जो length वाला vector होता है वो displacement vector होता है तो यह work नहीं हो सकता work के लिए हमें करते है F dot S यहाँ पे displacement vector है यह position vector है दोनों का dimension length ही होता है लेकिन यह अंतर समझो अगर यहां पर यह particle इस तरीके से कुछ displacement कर जाता force के कारण तो force के दुवारा work done होता यहां पर torque हम calculate कर रहे है अगर यह हमारा axis है तो torque कुछ इस तरीके से उपर की तरफ यहां screen में देखोगे तो बाहर की तरफ हमें torque vector मिलेगा तो यह confuse मत करना अच्छा और nature ने ऐसे decide नहीं किया कि या इनसानों ने दो product बनाए dot product और एक cross product तो मैं एक काम करता हूँ दो vector को dot product करोगे तो work निकल जाएगा दो vector को cross product करोगे तो torque निकल जाएगा ऐसा नहीं होता क्योंकि हमें sin theta और cost theta वाली terms use करनी थी तो हमने dot product और cross product इस तरीके से define किया है कि उसकी value एक के समें work के बराबर आती है और दूसरे के समें torque के बराबर आती है अब हम rotational dynamic समझने के लिए तयार है मान लो ये इस तरीके से गूम रहा है इसके motion को मैं कैसे describe करूँ इसमें हर एक point के कुछ velocity है मान लो topmost point उसकी इस तरफ velocity होगी r times omega अगर कोई छोटी distance पे तो उसका radius छोटा होगा तो उसकी velocity कम होगी और इसे बहुत सारे छोटे छोटे particles है और सब की कुछ mass भी होगा सब की कुछ velocity भी होगी अगर मैं सबकी kinetic energy किसी भी instant of time पे पता करना चाहूँ तो मैं लिख सकता हूँ mv square दूसरे का m2v2 square तीसरे का m3v3 square इस तरहीगे से मैं kinetic energy सबकी फिर आड कर दो तो kinetic energy पता कर सकता हूँ लेकिन बहुत ही मुश्किल काम है पहली बाद तो मैं velocities नापने बैठोंगा radius नापने बैठोंगा बड़ी दिक्कत है उसकी बजह है मेरे पास rotational में एक बहुत ही आसान parameter है इसकी angular velocity वो calculate करना sorry measure करना उसको नाप पाना बहुत आसान है हम देख लेंगे कितने चक्कर लगा रहा है और वो हम नाप लेंगे उसकी terms में इसकी kinetic energy लिखना चाता हूँ यानि कि मैं kinetic energy as a function of omega angular velocity की terms में लिखना चाता हूँ क्योंकि ये मेरे practical काम का है लिखता मैं उस तरीके भी सकता हूँ छोटे-छोटे mass माद लो सबकी velocity नाप हो सबको half mv square करो सबको add करो फिर भी बता दोगे kinetic energy सेम आएगी लेकिन वो करना कौन चाता है हमें omega की terms में चाहिए ठीक है तो उसे omega की terms में निकालने की कोशिश करते है अब इसकी निकालने की कोशिश करेंगे तो थोड़ा मुश्किल हो जाएगा हम थोड़ा simple सा के सजियों करते हैं मानलो हमारे पास एक particle है ये छोटा सा particle वो एक rod से बंदा हुआ एक axis से जैसा कि हमने ये example देखा था कि देखो अरे तो ठीक है उसकी कुछ velocity है उपर की तरह हो फोर्स नहीं लग रहा उसकी पर फोर्स को भूल जाओ उसकी कुछ velocity है वी एक पार्टिकल जिसका मास है m velocity है वी उसकी kinetic energy कितने होगी उसकी kinetic energy हो जाती है k is equal to half m v square अब देखो मैंने लिख दिया k is equal to half m v square velocity क्या है इसकी कुछ angular omega होगी यहाँ पर angular velocity होगी ओमेगा की value हो जाती है यहाँ पर देखो पूरी की पूरी पर्पेंडिकल है रहे velocity इस radius के तो omega is equal to v upon r यहाँ से मुझे मिल जाता है v is equal to r omega इसको यहाँ पर इस formula में रख दो तो इससे मुझे kinetic energy की value के मिल जाएगी k is equal to half mass into r omega का square अब इस configuration के लिए मतलब यह जो mass लगा हुआ और इस तरीके से घूम रहा है इसके लिए mass भी constant है की radius भी constant है radius बदल नहीं रहा है ऐसा हमने define किया हुआ हूआ है तो kinetic energy को मैं लिख सकता हूँ half m r square omega square mass और radius constant है तो इसको क्या मैं ऐसा लिख सकता हूँ k is equal to half into something omega square यहां पर हम लिखते थे half m v square यह mass होता था inertia और यह होती थी translational velocity हमारे पास यह है angular velocity तो यहां पर जो भी चीज आएगी वह होती है angular inertia या फिर rotational inertia और इसी को बोलते है prince of persia moment of inertia वह है m r square यह m r square देखो यहां पर कानेटिक energy लिख सकता हूँ half m r square omega square यह m r square एक special चीज है यह थोड़ी दिर्में मैं पता चलेगा यह depend कर दिए कि mass की value कितनी है और axis से उस mass का distance कितना है अब एक और case देखते हैं इस बार हमारे पास एक particle है mass m का उसके उपर एक force लग रहा है f और उसकी वज़े से उसका कुछ acceleration होगा Newton second law से हमें पता है force is equal to mass times acceleration अच्छा बताओ torque क्या है इस center के अबाओ torque की value है r cross f इस case में तो हम सब direction को भूल जाओ सिर्फ मैं लिख सकता हूँ rf यानि कि मैं force को लिख सकता हूँ force is equal to torque divided by r और एक बात देखाओ अगर इसका इस direction में angular acceleration है alpha तो मैं इस direction में tangential acceleration पता कर सकता हूँ उस tangential acceleration की value क्या हो जाती है alpha times r radius अब इस value को और इस value को use करके इस equation में डाल दो तो यहां से हमें मिलता है f is equal to mass times acceleration force की जगे में लिख दूँगा torque divided by r is equal to mass times acceleration की value कितनी है alpha times r torque is equal to m r square alpha अच्छे small r capital r उसमें मत जाना यह कुछ वैसी equation आ गई f is equal to mass times acceleration यहां पर translational motion में हमारे पास force होता था कुछ inertia होता था जो की mass होता था inertia यहां पर लिखा हुआ है और translational acceleration है यहां पर हमारे पास rotational force है कुछ torque है यहां पर हमारे पास rotational acceleration है और बीच में एक term है वो ज़रूर rotational inertia होगी और वह हो जाती है moment of inertia यहां पर हम लिख सकते है torque is equal to i alpha i alpha i moment of inertia है या फिर mr square alpha अब देखो यहां भी mr square आ रहा था यहां भी mr square आ रहा था और यह mr square किसी भी system के लिए constant होगा mass constant है radius constant है तो mr square किसी भी system के लिए constant होता है उसी को हम बोलते है rotational inertia और बस इतना ही है moment of inertia इससे डिलने की ज़रूरत नहीं है moment क्यों बोला है इसे moment हम उन चीजों को बोलते है जब भी कोई चीज किसी distance पर होती है ना देखो इस case में यह mass एक hour distance पर तो इसका कुछ inertia होता है उस inertia का कुछ moment आ रहा है तो moment of inertia होगी नाम रख दिया बस आपको अगर डर लगता आप इसको कुछ भी नाम देखो है गुड्डू बोलतो किट्टू बोलतो आपकी मर्जी लेकिन use उसका यह है हमें बस यह समझना था आगे चलते है हमारे पास एक तीर है उस तीर को अगर आप सामने से देखोगे तो आपको क्या दिखाई क कोन आ जिसकर की कोन का फीचे से देखेंगे तो क्या दिखाई देखा हमें यह आपर एक इस तरह का cross दिखाई की बजह से तो अगर हमें कभी भी plane में बताना पड़ता है कि या plane के बाहर force आ रहा है बाहर आ रहा है मतब तीर इस तरफ आ रहा है तो हम इस तरीके से दिखाएंगे और अगर हमें बताना है कि इस plane के अंदर की तरफ force है तो हमें पीछे वाली वो cross दिखाई देगी तो हम इस तरीके से force को दिखाएंगे 3-dimensional चीते paper में कैसे बनाओंगे ऐसे ही बनाना पड़ेगा इसलिए इस तरीके से बनाया जाता है ये है हमारा एक system एक student ने कुछ project बनाया उसने कुछ इस तरीके mass लगा दिये जैसे मैंने एक mass लगाया था उसने यहाँ पर दो mass लगा दिया अब मैं एक को घुमाऊंगा तो वो दूसरा भी अपने आप घुमेगा कहां है कहां है हमारा mass अब ये जो अलग-अलग mass हैं उनमें एक mass के ओपर हमने force लगा दिया और उसकी वज़े से system पर कुछ torque होगा distance R2 R2 distance पर torque लग रहा है तो R2 ये आगया हमारा torque इतना simple है torque निकालना सिर्फ एक ही force लग रहा है अगर इस वाली object के उपर भी कुछ force लग रहा होता तो हम torque हों से add या subtract कर देते पर उसकी ज़रुदनिया भी एक ही force लग रहा है अब पता करते हैं इसकी वज़े से ये घूमने की कोशिश करेगा तो हम जानते F is equal to mass times acceleration इस case में angular बाते करेंगे तो हमें पता है torque is equal to something times alpha torque हमें पता चल गया, alpha हम पता करना चाहते हैं, अगर हम ये angular inertia पता कर लें तो हम इसका alpha निकाल पाएंगे तो चलो इसका angular inertia पता करने की कोशिश करते हैं अगर हमारे पास सिर्फ M2 mass होता है, ये M1 mass existing नहीं करता है, तो हम इसका angular inertia निकाल सकते हैं, जैसा कि हमने पिछले case में निकाला था I की value हो जाती M2 into R2 का square अगर हमारे पास सिर्फ ये M1 mass होता है, ये M2 mass नहीं होता है, तो हमारे I की value हो जाती उसको मैं बोल देता हूँ, I1 इसको बोलता है I2, उसकी value हो जाती M1 R1 square अब हमारे पास दोनों mass हैं दोनों mass हैं तो inertia बढ़ जाएगा, जैसे translational motion में अगर दो डबबे Q पर एक रगदो तो क्या हो जाता है, M1 plus M2, वैसे यहाँ पर भी हो जाएगा I1 plus I2, तो हमारा total moment of inertia इस system के लिए, उसकी value हो जाती है, M1 R1 square, plus M2 R2 square ये है moment of energy, और इस moment of inertia को अगर मैं रगदू equation में, tau is equal to I times alpha, तो उससे मुझे alpha की value पता चल जाएगी, अच्छे और एक बात देखो, मानले इस बार force नहीं लग रहा है, force लगी नहीं रहा, इस बार ये constant omega से घुम रहे थे, छीक है, constant omega से घुम रहे थे, इनकी कुछ velocities होंगी, sorry, speed होंगी, ये इस तरीके से घुम रहा है, दोनों particle की कुछ कुछ speed होगी, इस particle की speed कितनी होगी, इसकी speed होगी, v2 is equal to omega r2, जितनी तेज angular velocity और उससे वो घुम रहा है, जितनी दूर होगा, उतनी जाद उसकी speed होगी, इस particle की speed कितनी होगी, इसका radius है r1, लेकिन angular velocity, rigid body है, same angular velocity से घुम रहे होंगे, तो इसकी speed आ जाएगी, v1 is equal to omega r1, दोनों क केस में angular velocity सेम है, अब दोनों की kinetic energy लिखते है, kinetic energy is equal to half m1 v1 square, plus half m2 v2 square, हमें तो पता ही नहीं, हम उस instant पे देख रहे हैं, हमें rotation, rotation नहीं पता, वो एक इदर जा रहा था, एक इदर जा रहा था, दोनों का कुछ मास था, हम kinetic energy इस तरीके से लिख सकते है, v1 और v2 की values यह वाली रखतो, तो इस से हमारा answer जाता है, half m1 v1 की value कितनी है, omega r1, तो omega square r1 square, plus half m2, इसकी क्या है, omega square r2 square, देखो इन दोनों ही terms में, यह half common है, omega square common है, इन दोनों को बाहर निकाल दो, तो kinetic energy की value आ जाती है, half into something, m1 r1 square, plus m2 r2 square, times omega square, यह वैसे ही equation आ गई हमारे पास, कैसे ही equation आ गई, kinetic energy is equal to half m v2, यहाँ पर यह velocity होती थी, यह inertia होता था, यहाँ पर हमारे पास angular velocity है, और यह angular inertia है, यहाँ पर भी देखो angular inertia है, यह i की value angular inertia है, यही है moment of inertia, m1 r1 square, plus m2 r2 square, अगर हमारे पास मान लो, यहाँ पर तीसरा मास लगा होता, m3 at distance r3, तो हमारा i बन जाता उस case में, m1 r1 square, plus m2 r2 square, plus m3 r3 square, इतना simple है, अब और एक इस matrix डाले हैं, देखो, इस बार उस student ने कुछ ऐसा system मना दिया, यह इस तरीके से घुम सकता है, तो इसका फिर से कुछ rotational inertia होगा, लेकिन यहाँ पर एक बात important यह है, यहाँ पर जो m1 mass है, वो axis पर ही है, अच्छा है, इनको सबको point object मानना है न, तो अगर यह point object पर ही है, बिल्कुल axis पर ही है, तो m1 r1, उसमें r1 तो 0 होगया, तो इसका moment of inertia, 0 आ जाएगा, इस case में, inertia की value हो जाएगी, m2 r2 square, प्लस m1 r1 square, यह m1 r1 square 0 होगया, क्योंकि यह एकदम axis पर ही है, mass axis पर ही है, तो इस case में moment of inertia की value आ जाती है, सिर्फ m2 r2 square, mass पर भी depend करता है, moment of inertia, और इस बात पर भी depend करता है, कि axis से वो mass कितनी दूर है, हम देखते भी हैं यार, अगर मैं इसे इस तरीके से घुमाता हूँ, देखो पूरा mass axis के एकदम पास है, हमारा axis यह सारा mass axis के पास चिपका हुआ है, इसका rotational inertia काफी कम है, इसको मैं खोल और इसको इस तरीके से घुमाँ, बड़ी आसानी से घुमा लोगे, क्योंकि पूरा का पूरा mass axis of rotation के पास में है, उसको axis of rotation से दूर करो, इस तरीके से घुमा दो, अब उसे घुमाने की कोशिश करो, उसको घुमाना काफी मुश्किल हो जाता है, क्यों? क्योंकि mass, mass तो same है लेकिन वो axis से दूर चला गया, उसका angular inertia बढ़ गया, इसका कुछ और example देखते हैं, इस question में हम कोई numerical नहीं solve करेंगे, खाली concept समझेगे, हमारे पास कुछ mass है, और मुझे बताओ कि इसका moment of inertia कितना है, पहली बात, moment of inertia किसी rotation वाले system के लिए एक काम आता है, तो यहाँ पे rotation क इस axis के about हो रहा है, हमारे को पहले चाहिए एक axis, मान लो इस axis के about rotation हो रहा है, तो इस axis के about rotation कैसे होगा, उससे समझते हैं पहले, हो सकता है कि इस बार हमारे student ने कुछ ऐसा system मना दिया हो, और यह सभी mass इस तरीके से connected है, यह M1 है, तो यह R1 है, यह M2 है, तो यह R2 है, यह R5 ह होगा, इसका moment of inertia हो जाएगा, I is equal to M1 R1 square, plus M2 R2 square, plus M3 R3 square, जिसकी value 0 हो जाएगे, देखो, यह M3 एकदम axis पर ही है, plus M4 R4 square, plus M5 R5 square, आगे है moment of inertia, यही है rotational inertia, खतम, और कुछ नहीं का नाम है, इतना simple है, इसी से डर लगता है सबको, हम, थोड़ा twist लाते है सवाल में, देखो, क्या है ना, कि जो distances हम नापते हैं, वो axis से नाप जाते हैं, किसी भी axis पर जो घूम रहा है, उस से नाप जाते हैं, अगर मैं axis बदल दूँ, तो इसी system का moment of inertia भी बदल जाएगा, axis कैसे बदलते हैं, अब मैंने axis बदल दिया, अब यह इस तरीके से rotate कर सकता है, इस case में moment of inertia कितना होगा, उसको मैं बोल देता हूँ, i2, actually उसकी value calculate करोगे, तो यह ही आएगी, m1 r1 square, plus m2 r2 square, plus m3 r3 square, यही same value आने वाली, moment of inertia, लेकिन क्योंकि numerical distances बदल चुके हैं, तो moment of inertia बदल क्या होगा, इसका moment of inertia कुछ और आएगा, और ह चोटे-चोटे distances है, अगर यह हमारा axis है, तो हमारे पास distances काफी बड़े-बड़े, तो इस axis के अबाव हमारा moment of inertia ज्यादा आएगा, इसका example, इसको इस तरीके से घुमाने की कोशिश कर रहा हूँ, अब मैं mass distribution नहीं चेंज करूँगा, खाली axis बदल दूँगा, अब इसको ऐसे घुमाने की कोशिश करो, आपको लगेगा इसका खाल भई, angular inertia इसका बढ़ चुका है, इसकी जगे आप बड़ा सा बास होता है, वो लो, उसको इस तरीके से घुमाना, बड़े आराम से घुमेगा, और उसको ऐसे घुमाने की कोशिश करना, बड़ा मुश्किल हो जात किसी भी system of particle के लिए हम लिख सकते है, moment of inertia, जिसे हम i से denote करते है, is equal to, इस तरीके से m1, r1, square सबको add करते जाएंगे, add करते जाएंगे, add करते जाएंगे, और उसकी value आ जाती है, sum of mi, ri, square, i की value जाएगी, i is equal to 1 से लेकर n तक, जितने भी हमारे पास n है, object, mass, m1, m2, jitने भी पांच हदार हैं तो पांच हदार के पांच हदार का add करते हो बस, यह है moment of inertia, moment of inertia की ऐसा ही unit आ जाती है, kg, m2, और इसके dimension हम देखे हैं, तो देखो mass में है 1, length में है 2, time में है 0, और इसको कितनी भी तेज घुमाओ, कितनी भी 0 घुमाओ, इसमें alpha, omega, torque, उन सबसे किसी का फर करता है, बागी किसी चीज़ पर depend नहीं करता है, देखो सिर्फ m1, r1 square, this is it, force लगाओ कहीं भी, torque लगाओ कहीं भी, कुछ भी करो, moment of inertia system के लिए define होता है, इसके बहुत ही अच्छा example solve करते हैं, हमारे पास 2 mass है, m1 और m2, और उन दोनों के बीच का distance है d, बताओ भाई कि इस और यह इस तरीके से connected, तो हमें axis तो चाहिए ही चाहिए, axis के बिना हम moment of inertia नहीं पता कर सकते हैं, हमसे बोला किया है कि axis इनके center of mass से पास करता है, अब इनका center of mass होगा यहाँ पे गई, क्योंकि मुझे दिख रहा है M1 बड़ा है, तो center of mass M1 के ज़्यादा करीब होगा, उस से पास होता हुआ एक axis, तो अब यह इस तरीके से rotate कह सकते हैं, अब वो center of mass कहां से पता करें, center of mass पता करने के लिए मान लो, यह distance है x, इसको मैं मान लेता हूँ origin, यह वाला distance कितना बन जाएगा, d-x, center of mass की equation क्या होएगी, center of mass के हिसाब से, m1 into x is equal to m2 into d-x, यह फिर अगर आपको लगता है, m1, x1 plus m2, x2 divided by m1 plus m2, वो करना है, तो वो भी हम कर सकते हैं, उसके लिए हम एक, इसे मान लेंगे, x is equal to 0, और यहाँ से center of mass किसी x distance पे है, तो हम x की value निकाल सकते है, x is equal to m1 into m1 का distance कितना है, 0, plus m2, m2 कितनी दूरी पर है, d-दूरी पर, divided by m1 plus m2, यहाँ से x की value आजाती है, m2 d upon m1 plus m2, यहाँ से भी हमारी value same ही आएगी, x is equal to m2 times d divided by m1 plus m2, ठीक है, इसे इटा देता हूँ, x हमें पता चल गया, अब हमें इस m2 का distance भी पता कर लेते हैं, वो है d-x, तो d-x करेंगे, तो d-m2 d divided by m1 plus m2, इसका LCM लोगे, तो हमारे पास आजाएगा, m1 d upon m1 plus m2, ठीक है, moment of inertia पता करते है, moment of inertia i is equal to, r1 और r2 हमें पता है, कि इसमें x है कि में, d-x है, is equal to, m1 into r1 का square कितना है, भाहिया, बताओ, m2 d divided by m1 plus m2, इसका square, plus m2 into d-x, उसकी value कितनी है, m1 d upon m1 plus m2 का square, यहाँ पर देखो, denominator में, m1 plus m2 common है, तो उसको बाहर निकाल दो, i के value आजाती है, 1 upon m1 plus m2 का square, d-square भी common बाहर आजाएगा, तो d-square, अंदर क्या बचेगा, m1 m2 का square, plus m2 m1 का square, अब यह m1 m2, इसमें से भी common निकल जाएगा, तो इसकी value आजाएगी, m1 m2 d-square, into m2 plus m1, upon m1 plus m2 का square, यहाँ पर यह और यह cut जाएगे, और इससे हमारा moment of inertia आजाता है, m1 m2 d-square divided by m1 plus m2, बहुत ही simple था, calculations आपको थोड़ी लंबी लग सकती है, लेकिन concept तो बहुत ही आसान था, यह काफी interesting question है, इसमें हमारे पास 4 balls हैं, जो कि एक square के corners पर रखी हुए, हमारे पास एक ऐसा square है, सबकी length a है, और अब मैं अलग-अलग axis बनाऊँगा, और मुझे बताना कि उसमें moment of inertia system का क्या आने वाला है, पहला axis है यह, यह axis है मतलब यह लोग इस तरीके से rotate कर सकते हैं, अब axis से mass की distance बताओ, पहले तो यह वाला mass इतनी दूर है, कितना दूर है, यह वाला mass कितना दूर है, यह वाला भी axis से a distance दूरी पर है, इस case में हमारा moment of inertia आजाता है, यह दो नमाज तो axis पर ही है, उनकी वज़ए से कोई moment of inertia नहीं आएगा, सब को point object मान के चलना है, तो इस case में moment of inertia की value आजाती है, m into a square इसकी वज़ए से, प्लस इसकी वज़ए से हो जाएगा m into a square, यानि कि 2 m a square, हमारा moment of inertia आगया, बहुत ही simple, अब मैं axis change करता हूँ, इस case में axis ये वाली जो ball है, उससे निकल रहा है, perpendicular to the plane, तो आपके plane से ऐसे बाहर आ रहा है, इस तरीके से object पूरी इस तरीके से घूम सकते हैं, कि कुछ rod वगरा से इस तरीके से जुड़ी होगी, तो इसका rigid body है, वो अपना shape निलूज करेगी, सब इस तरीके से घूम सकते हैं, ठीक है, हम ही चाहिए moment of inertia, तो moment of inertia के लिए axis से हम distance नापते हैं, एक बॉल से पास कर रहा है, तो इसका distance हो गया 0, यह वाली का distance हो जाएगा A, यह वाली का भी distance हो जाएगा A, और यह वाली का distance कौन सा लेंगे, इसमें हम distance लेंगे, axis से distance, जो होता है, यह, और इसकी value A नहीं होगी, क्योंकि यह square है, तो इसकी value हो जाएगी A into root 2, बस, खेल खताम, moment of inertia is equal to MA square, इसकी वज़े से, plus MA square, इसकी वज़े से, plus M into, इसका square, M into A, root 2 का square, यानि की 4MA square, आगया moment of inertia, इतना आसान था, और एक सवाल करें, छेकर, इस बार हमारा axis पास हो रहा है, यह, डायगोनल से, यह, इस तरीके से, डायगोनल से, और यह, में भी, इस तरीके से, rotate करें, हमें चाहिए, distance from the axis, देखो, दो बॉल तो axis पर यह, उनका distance हो गया, 0, बचवी बॉल कॉन सी है, यह वाले, इसका distance हो जाएगा, यह, अब क्या करें, यह, पूरा distance जो होता है, यहां से लेकर, यहां तक, इसकी value कितनी थी, root 2 टाइम से, अब हमें पता करना, यह, half distance, यह distance कितना बड़ा हो जाएगा, यह हो जाएगा, root 2, a divided by 2, यानि कि, a divided by root 2, खतम, moment of inertia, i की value कितनी हो जाएगी, इस वाली बॉल की वज़े से हो जाएगी, m into distance का square, distance की value है, a divided by root 2, इसका square कर दो, प्लस इस वाली बॉल के लिए भी same आजाएगा, m into a divided by root 2 का square, यानि कि, m a square by 2, प्लस m a square by 2, यानि कि, m a square, हमारा moment of inertia, इस axis के बाउट हमें मिल गया, अलग-अलग axis पर हमें, अलग-अलग moment of inertia मिलता है, और हम देख भी चुके हैं, ऐसे हमारा moment of inertia अलग है, ऐसे हमारा moment of inertia अलग है, इसको इस तरीके से कुछ टिड़ा मिला घुमा लो, इसका moment of inertia अलग आ जाएगा, अभी तक हमने point mass के system के लिए moment of inertia समझा, लेकिन हमारी जो real life में objects होती है, वो इस तरीकी continuous mass होती है, इसमें हम बोल नहीं सकते कि, यहाँ पर पूरा mass concentrated है, यहाँ पर है, यहाँ पर है, पूरे में equally distributed mass हो सकता है, या कुछ, इनकी mass distribution density कुछ भी हो सकती है, उसके लिए moment of inertia पता करना है, तो हम कैसे करेंगे, सबसे पहले था हमें, एक axis of rotation define करना पढ़ेगा, क्योंकि rotation किदर भी हो सकता है, मानलो हमने axis of rotation बता दिया, इसके लिए, यह है axis of rotation, अब हमारे पास, इसके बहुत सारे छोटे-छोटे-छोटे-छोटे-छोटे-छोटे-छोटे-छोटे mass होंग छोटे-छोटे-छोटे-छोटे-छोटे-छोटे खूप सारे है, infinite-छोटे-छोटे-छोटे particles है, infinite-छोटी-छोटी चीज़ों को add करते हैं, तो वह होता है, integration, तो हम लिख सकते है, moment of inertia is equal to integral, mass की value कितनी है, dm, distance कितना है, उसका जो भी distance होगा, उसको बोल देता हूँ मैं, r square, बस यह है, moment of inertia, अब अलग-अलग system के लिए, मान लो हमने sphere ले लिया, sphere में dm की value कुछ होगी, उसके लिए radius की value कुछ होगी, और अगर हमारे पास rod है, या फिर disc है, तो यहाँ पर dm अलग होगा, यहाँ पर radius, इस तरीके से vary करेगा, limits अलग-अलग होगी, इस तरीके, ज उसका axis of rotation किदर है, यह रहा, यह इस तरीके से घूम रही है, या फिर ulti भी घूम सकती है, वो सकता है, इस तरीके से घूम रही हो, rotational axis, discrete mass distribution, यानि की, छोटे-छोटे-छोटे-छोटे, अलग-अलग, discrete का मतलब अलग-अलग, तो discrete mass distribution है, तो उस case में हम लिखते है, moment of inertia is equal to sum of mi ri square, बस, इसकी limits लगा ले ना, system के हिसाब से, continuous mass distribution में हम moment of inertia लिखते है, sum, छोटी-छोटी बहुता ही चीज़ों का sum बन जाता है, integration, mi की जगे बन जाएगा dm, ri की जगे बन जाएगा r square, उस dm का जो भी r है, बस, एक example देखते हैं, हमारे पास एक rod है, uniform इसका mass है, uniform mass density है, पूरे में uniformly distributed mass है, वैसा हो सकता है, कि जैसे यहाँ पर देखोगे न, rubber वाला part है, तो यह part हलका, यह part metallic है, तो metallic, तो यह part जादा heavy है, तो non uniform mass distribution भी हो सकता है, हम सिर्फ uniform mass distribution की बात करेंगे, चीक है, इसका mass है m, और इसकी length है L, कौन सी length है, यह वाली length है L, इसका हमें बता करना है moment of energy है, सबसे पहले axis चाहिए, rotation के लिए, तो यह हमारे पास axis है, इस axis पर यह इस तरीके से rotate कर सकती है, मानलो omega omega से जो भी हो, अब एक छोटा element हमें चाहिए, छोटा element ठीक है, हम axis से distance measure करते है, moment of energy के लिए, त यहाँ पर हमने dx width का एक छोटा सा element ले लिया, ठीक है, x distance पर dx width का छोटा सा element, उसका mass भी बहुत छोटा सा होगा, ठीक है, यहाँ पर हम linear mass density का use का सकते हैं, center of mass वाले chapter में जैसे हमने किया था use, linear mass density, lambda की value हो जाएगी, m divided by L, क्योंकि यह पूरा का पूरा mass, इस पूरी length L में divided है, उस छोटे से dx element का mass कितना हो जाएगा, वो हो जाता है, dm, जिसकी value हो जाएगी, length into linear density, linear density है, lambda length की value है, dx, और यह छोटा सा mass, axis से कितनी दूरी पर है, यह देखो, x distance पर है, axis से यह, तो उस छोटे से mass की वाज़े से हमारा moment of inertia, di, छोटा सा moment of inertia होगा, उसकी value कितनी हो ज integrate करना होता है, छीक है, x square, dm, dm की value है, lambda times dx, integrate कर दो, x की value कहां से कहां तक जा रही है, 0 से लेकर l तक, full length l है, देखो, 0 से लेकर l तक हमें integrate करना है, बस, आगया हमारा answer, x square, देखो, lambda तो एक constant होगा, lambda को बहार निकालो, integral 0 से लेकर l तक, x square dx, x square की value, integrate करोगे ता जाएगी, x cube by 3, limit रख दो, 0 से लेकर l तक, तो हमें मिल जाता है, lambda तो constant है, l cube by 3, lambda की value यहां से रख दो, यहां से lambda की value रख देंगे, तो इसका answer आजाता है, m by l into l cube by 3, यानि की, ml square by 3, moment of inertia of a uniform rod, is equal to, ml cube, ml square by 3, axis ध्यान रखना, axis बदलते ही, moment of inertia बदल जाता है, इसका example देखें, यह देखो, हमारे पास, mass m है, length l है, लेकिन इस बार, axis बीच में से जा रहा है, तो देखो, पहले तो समझो कि, moment of inertia कम हो जाएगा, अगर यह मेरी rod है, axis edge पे है, कुने पे है, मैं इसे घुमाने की कोशिश करता हूँ, तो कुछ mass बहुत दूर है, कुछ mass बहुत दूर है, पूरी l length की दूरी पर है, लेकिन अगर मैं इसे center से घुमाता हूँ, तो अब maximum distance ही l by 2 होगा, कोई भी mass l distance पे है ही नहीं, तो हर एक mass का axis से distance कम होगा है, तो moment of inertia कम होना चाहिए, इसको घुमाना भी आसान है, घुमा के देख लो, इस तरीके से घुमाओ, या फिर इस तरीके से घुमाओ, यह आसान पड़ेगा, इसे solve करने का integration वाला तरीका भी हो सकता है, limits इस बार 0 से l की जगे, minus l by 2 से plus l by 2 देगी, लेकिन हम वैसे नहीं solve करेंगे, हम थोड़ा दूसरी approach लगाते है, इसको आप ऐसे समझों कि यह दो अलग अलग rod है, एक rod यह है, और दूसरी rod यह है, अगर इसका mass और length m और l थी, त दोनों rod की वाज़े से कुछ-कुछ moment of inertia होगा, i1 प्लस i2, अगर हम इन दोनों को add कर देंगे, तो हमें इस system का moment of inertia मिल जाएगा, क्योंकि moment of inertia को इस तरीके से हम add कर सकते है, i1 की value कितनी है, हमने पिछली बार देखा था, m और l से हमें moment of inertia क्या मिलता था, ml square by 3, अब हमारा mass की जगे हो गया है, m by 2, length की जगे हो गया है, l by 2, तो इससे हमारा moment of inertia कितना हो जाएगा, 1 by 3 into m by 2 into l by 2 का square, इसको solve करोगे तो moment of inertia है, यानि कि i1 की value आ जाती है, ml square by 24, इसी तरीके से i2 की value भी same आएगी, एक दम identical case है, तो ml square by 24, i1 प्लस i2 दोनों को add करते हैं, तो हमारा आजाता है moment of inertia, ml square by 24, प्लस ml square by 24, is equal to ml square by 12, uniform rod का, center से अगर axis पास हो रहा है, तो moment of inertia आजाएगा, ml square by 12, इस value को अच्छे से याद करो, या value काफी important है, बहुत जगे काम आईगी, और कुछ masses देखते हैं, इस case में हमारे पास, दो mass है, उनको इस तरीके से चिपकाती है, ठीक है, एक का mass है m, एक का mass है 2m, अब मैं उसे इस तरीके से घुमा रहा हूँ, तो इसका moment of inertia कितना होगा, देखो यहाँ पर axis यह है, इस वाले का कुछ mass axis से दूरी पर है, इस वाली का दो पूरा mass axis पर है, तो इसकी वज़े से कोई moment of inertia नहीं होगा, इस case में हमारा moment of inertia आ जाएगा, i is equal to, सिर्फ इस वाली rod की वज़े से हमारे पास moment of inertia होने वाला है, इस वाली rod की वज़े से कोई moment of inertia नहीं होगा, पूरा का पूरा mass उसका axis पर ही है, यह चौड़ी दिख रही है, लेकिन उसको एकदम thin rod समझ के बैटो, i की value हो जाती है, ml square by 3, हम निकाल चुके हैं, आगे answer directly, और कुछ नहीं करना है, अब एक काम करते हैं, हम थोड़ा twist लाते हैं game में और अपना axis बदल देते हैं, यह, इस case में moment of inertia कितना होगा, formula same है, लेकिन mass हो चुका है 2m, mass इस वार बदल चुका है, इसका mass 2m है, इस case में moment of inertia की value हो जाएगी, 2m L square by 3, कुछ नहीं करना था, और एक चीज़ करते हैं, अब axis को और बदल देते हैं, अब ऐसा करते हैं कि axis को इन दोनों के perpendicular ऐसे डाल देते हैं, तो अब यह इस तरीके से गूमेंगे, अब दोनों की वज़े से moment of inertia आएगा, यहाँ पर axis हमारा इस point के थुरू pass हो रहा है, plane में से जा रहा है, ऐसे, इसकी वज़े से भी ml square by 3 आएगा, इसकी वज़े से 2 ml square by 3 आएगा, और हमारा total moment of inertia, दोनों के moment of inertia को add कर दो, और इसकी value आजाएगी, i1 प्लस i2 यानि की ml square, इन दोनों को add करोगे तो ml square यहाँ आता है, खतम, question खतम, बहुत ही आसान था कि question, सोचना बस पड़ेगा, आपको थोड़ा visualize करना पड़ेगा, कि यार यह mask घूंक कैसे रहा है, axis का हैं, और axis से कौन सा mask कितनी दूरी पर है, उसी की वज़ए से moment of inertia होता है, सीदे rot देखकर ml square by 3 मत लगा देना, इस question में हमाल पास एक triangle और हम उसे इस तरीके से rotate करा रहे हैं, तो इसका भी कुछ moment of inertia होगा, इसका moment of inertia हम कैसे calculate कर सकते हैं, जैसे हमने triangle का center of mass calculate किया था, उसी तरीके से moment of inertia calculate कर सकते हैं, इसका जो भी mass है, mass m, उसको इसके area में divide कर दे तो हमें इसकी area mass density मिल जाएगी, बिल्कुल center of mass की तरी हैं, फिर हम एक dm width का element लेंगे यहाँ पर, x distance पर वो होगा, उसकी width होगी dx, उसका हम कुछ area पता कर सकते हैं, और उसका mass पता कर सकते हैं, फिर उसको r square से multiply करके integrate कर सकते हैं, center of mass में जैसे हमने solve किया है, dm आप निकालो, और आपको integrate करना है integral x square dm, इससे हमें moment of inertia मिल जाएगा, इस case में answer पहले ही बता देता हूँ, इस case में answer आता है, mr square by 6, मैं integrate नहीं कर रहा है, आपको करना है, आपको कर सकते हैं, center of mass वाला ही formula यहाँ पर लगेगा, moment of inertia आता है, mr square by 6, और moment of inertia mass, axis से कितना दूर है, उस पर depend करता है, मानलों में इस triangle का छोटा सा part यहाँ से काट दो, और उसको ऊपर move करो, यहाँ पर लगा दो, मैंने इसको इस तरीके से move किया है, कि इसका यह वाला जो distance है, axis से distance, उसे मैंने change नहीं किया, तो क्या है system का moment of inertia उतना ही रहेगा, axis से distance change नहीं हुआ है, तो moment of inertia उतना ही रहेगा, तो अगर हमारी यह triangle है, इस triangle के सभी parts को मैं इस तरीके से rearrange करो, कि यह कुछ ऐसा triangle बन जा है, तो भी moment of inertia उतना ही रहेगा, mr square by 6, यहाँ पर r कौन सा है, r यह वाला distance है, इसको मैं और modify का सकता है, फिर छोट चोटे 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 टुकडे कर दो, उनको इस तरीके से move करो, कि axis से distance ना change हो है, यानि कि उपर या नीचे हम move कर सकते है, तो हो सकता है हमारा triangle इस बार कुछ ऐसा बन जा है, चाहिए height same आएगी, यह हमारा triangle बन जा है, इस case में भी हमारा moment of inertia आएगा mr square by 6, हमारी जो rod थी, यह पतली वाली rod एकदम, एकदम पतली, थिन मास की rod, उस rod को भी मैं इस तरीके से खीच सकता हूँ, जैसे pen है ना, इसको एकदम चप्टा का हो दो, तो यह थोड़ा thick width इसकी यहाँ पर दिखने लगी, यहाँ पर हमें हो सकता है, इस तरीके से pen दिख इसकी width आगी, हर एक particle ऐसे उपर नीचे उपर नीचे सरग गया, लेकिन axis से उसका distance नहीं change हुआ, जो भी particle axis से इतनी दू था, वो लंबा हो गया है खिंच करके, लेकिन axis से उसका distance उतना ही है, तो इस case में moment of inertia same रहेगा, distance नहीं बतला है, तो moment of inertia इस rod का आजाएगा, mr square by 3, यहाँ पर इस axis, edge पर अगर axis है तो mr square by 3 आता है, अब यहीं mr square by 3 आएगा, इस rod को ही मैं खीच करके, इतना चौड़ा अगर कर दू, इतना चौड़ा, इस case में moment of inertia गोही रहेगा, mr square by 3, इसका देखो, हर एक particle चौड़ा हो गया, अगर मैं इसका mass double कर दू, इसका mass अब है 2m, इसका radius यह है r, इस case में moment of inertia कितना हो जाएगा, इस case में moment of inertia हो जाएगा, 2m into r square by 3, क्योंकि mass double हो गया है, तो यह value आ जाती है, 2m r square by 3, अच्छा, अब मैं इसको 2 parts में तोड़ देता हूँ, यहां से इस तरीके से, तो हमें क्या चीज़ दिखाई देगी, हमें इस तरीके के 2 areas दिखाई देंगे, अब यह पूरा mass 2m था, इसका mass बचेगा सिर्फ m, इसका mass भी बचेगा सिर्फ m, इसका moment of inertia में बोल देता हूँ i1, इसका moment of inertia में बोल देता हूँ, i2, इसका i1 की value देखो यह exactly ऐसा ही तो triangle है, इसका mass था m, इसका जो यहां पर length थी, वो थी r, इसका भी mass m है, इसका भी जो length है वो है r, तो i1 की value आजाती है, mr square by 6, i2 की value मुझे पता कर ली है, और मुझे पता है i is equal to i1 plus i2, i क्या है, जब यह पूरी एक rod थी, तो उसका कुछ moment of inertia था, उसका mass 2m था, तो 2mr square by 3 था, यहां से मैं i2 की value निकाल सकता हूँ, i2 is equal to 2mr square by 3 minus mr square by 6, यानि की mr square by 2, यह हमारे पास i2 की value आगे, इसका क्या मतलब हुआ, इसका मतलब मैं समझा के बताता हूँ, first case में हमारा moment of inertia आता है, mr square by 6, second case में हमारा moment of inertia आता है mr square by 2, और third case में हमारा moment of inertia आता है mr square by 3, यहां पर तीनों के तीनों के के समें mass same था, उनकी जो width थी, वो same थी, R के बराबर दी और moment of inertia अलग अलगा रहे है देखो, सबसे ज़्यादा moment of inertia इसका है क्योंकि यहाँ पर majority of जो mass है वो axis से ज़्यादा दूरी पर है axis से दूरी पर सबसे ज़्यादा mass यहाँ पर है इसका moment of inertia सबसे कम है क्योंकि इसका mass एक्सिस से कम दूरी पर जादा है जैसे हम एक्सिस से दूर जाते हैं मास की वैल्यू कम हो जाते हैं और इसका moment of inertia इन दोरों के बीच में है क्योंकि इसका मास दूर भी उतन ही है पास भी उतन ही है कोई जादा अंतर नहीं है तो हमें देख कर समझना पड़ेगा हमेशा कि अगर मास एक्सिस से दूर है तो moment of inertia बढ़ जाता है moment of inertia of uniform ring इसका moment of inertia भी हम integration से पता कर सकते हैं कुछ एक छोटा सा dm element ले लो थीटा के हिसाब से उसकी limits रखो center of mass में जैसे हमने solve किया था वैसे कर सकते हैं लेकिन उसकी जरूरत नहीं है in fact moment of inertia के जितने भी सवाल आप करोगे ना कहीं भी integration यूज नहीं करना है हमें symmetry का use करके अपना दिमाग लगा करके moment of inertia निकालना रहता है हमारे पास दो theorem भी आएंगी parallel axis और perpendicular axis theorem उसके बारे में आगे चलके देखेंगे लेकिन यह बहुत ही special सवाल है क्यों कि इसमें mass m एक point object नहीं है वो पूरे में distributed है लेकिन यहां पर एक सोचने वाली बात है कि mass के आप कितने भी टुकडे कर लो छोटे-छोटे यह सभी टुकडे center से axis से R distance पर यह हैं कोई साभी mass देख लो सारे के सारे mass axis से R distance पर है तो बहुत सारे छोटे-छोटे-छोटे-छोटे-छोटे-डियN ہے है लेकिन सबका जो axis से distance है वो constant है इसी लिए इस case में हमारा moment of inertia आ जाता है i is equal to mr square कैसे आता है इसके छोटे-छोटे टुकड़े कर लो m1 r square plus m2 r square plus ऐसे infinite mass आ जाएंगे हमारे पार तो r क्योंकि common है तो सबका r square बाहर आ जाएगा हमारे पास बचेगा m1 plus m2 plus infinite छोटे-छोटे टुकड़े और यह infinite छोटे-छोटे टुकड़े मिलकर के total mass m बन जाता है तो हमारा moment of inertia आ जाता है mr square और यहां पर एक और खास बात लिखा हुआ uniform ring यानि कि ring में uniformly mass distributed अगर वो uniform नहीं भी होगा तो भी हमें mr square ही मिलेगा क्योंकि r constant है सब में r बाहर हो जाएगा अब m1 बढ़ाओ m2 बढ़ाओ m3 बढ़ाओ सब मिलकर के total mass m बन रहे हैं तो हमारा moment of inertia mr square ही आएगा यह है हमारी ring uniform हो या नहों अब हमारे पास एक uniform disc आ जाती है तो इस disc में इस disc में mass अलग-अलग distance में कुछ mass arc distance पे भी है कुछ mass थोड़ा अंदर होगा कुछ mass इदर होगा कुछ mass इदर होगा कुछ mass इदर होगा तो हमें integration का use तो कर नहीं है इसका पहले हम diagram बनाते है इसका moment of inertia calculate करने के लिए हमें छोटा सा element चाहिए होगा छोटा सा element वो यह हो सकता है मानला हम इसे बहुत सारी पतली पतली रिंग जोड़ करके जैसे से बहुत सारी rings जोड़ते जाओगे तो rings जोड़ करके हमें पूरी की पूरी disk मिल सकती है line को integrate करते हैं तो area हमें मिल जाता है तो एक approach यह हो सकती है और दूसरी approach भी हो सकती है उस approach में हम इसे बहुत सारे triangles का सममाने. इस तरीके से बहुत साइ triangles हैं और उसको भी इस तरीके से integrate कर दो कि तो हमें पूरी की पूरी disk मिल जाएगी. triangle का भी हमने moment of inertia निकाला गी था तो कुछ न कुछ तरीके से triangle का भी moment of inertia निकाला जा सकते इस तरीके से हम इसे solve कर सकते हैं इसे हम solve करते है ring वाले method से, तो मान लो, हमने एक ring assume कर ली छोटी सी, ये ring r distance पर है, और इसकी जो thickness है, वो है dr, तो इसका mass कितना होगा, सबसे पहले हमें dm पता करना है, mass, इसका छोटा सा area होगा, कुछ dA, उस area से इसकी aerial mass density को multiply कर दो, aerial mass density कितनी है, sigma, sigma की value कितनी है, mass per unit area, इसका mass था, m, areas, ring का, sorry, पूरी disk का area कितना था, π, r square, ये हमारी sigma आ गई, dm हमें मिल गया, अच्छे, अगर हमारे पास एक ring है, जिसका mass है dm, तो उसका moment of inertia, di कितना हो जाएगा, उसका हो जाता है, m r square वादा है, भई, ring का formula, तो dm mass है, into r square, जो इसका moment of inertia आगए, छोटी सी ring का, dm की value है, sigma times dA, अब इस छोटी सी ring का area कितना होगा, इसको, आप ऐसा समझ सकते हो, इसको खोल दो, तो इसका circumference है, 2 pi r, into उसकी जो thickness है, dr, इस ring को अगर आप खोल दोगे, तो इस तरीके से हमें कुछ ring मिलेगी, ये है 2 pi r, radius कौन सा, ये वाला radius, 2 pi r, into इसकी thickness कितनी है, dr, तो ये है dr, तो dA की value है, 2 pi r dr, इस value को यहां रख दो, तो हमें dm मिल जाता है, dm is equal to sigma 2 pi r dr, di की value है, dm into r square, dm की value है, sigma 2 pi r dr, और फिर यहां पर r square भी है, तो ये r cube हो जाएगा, और हम फिर इसे integrate कर सकते हैं, i की value आजाती, i is equal to, ये 2 pi sigma बाहर आजाएगा, integral r cube dr, r cube dr का integral हो जाता है, r की power 4 divided by 4, r की limit कहा तक जा रही है, 0 से लेकर capital r तक, तो हमारे पास आजाता है, 2 pi sigma capital r की power 4 divided by 4, sigma की value क्या है, m upon pi r square, यहां पर replace कर दो, तो 2 pi into sigma की value है, m upon pi r square into r की power 4 divided by 4, यह हो जाएगा, 2 pi से pi cancel, और हमारा answer आजाता है, mr square by 2, काफी important result है, इसे भी यार लख लो, अगर हमारे पास एक disk है, हम उसे इस तरीके से rotate करना चाते है, तो इसका जो moment of inertia होता है, वो होता है, mr square by 2, इससे अगर हम इस तरीके से rotate करेंगे, तो कुछ और moment of inertia होगा, क्योंकि axis पर depend करता है moment of inertia, इस axis पर, इसके center के थूँ axis पर, moment of inertia है, mr square by 2, याद कर लो, रट मारो इसे, अब हमारे पास एक uniform cylinder है, तो इसका भी mass m दिया गया है, और इसका जो radius r है, वो radius r हमें पता है, इसका moment of inertia हमें पता कर दे, फिसर integration का use कर सकते हैं, लेकिन जरूरत है नहीं, देखो, इसमें हमें एक छोटा element, assume कर सकते हैं, कि एक circular disk का बना हुआ होगा, इस तरीके से, ये देखो, मेरे पास cd कम पढ़ गई, लेकिन यहाँ पर मैंने 3 cd रखी हैं, तो इस तरीके से इनकी कुछ thickness आ गई, अब इसको जोडते जाओ, बहुत सारी disk होईगी, तो हमें uniform cylinder मिल जाएगा, और इन सब का mass कुछ कम होगा, अगर इसका mass capital है, तो मान लो इसका mass m1 है, इसका mass m2 है, इसका mass m3 है, ऐसे बहुत सारे मेरे पास, छोड़े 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 मास हो जाएगी, लेकिन हर एक disk का, मेरे को moment of inertia पता है, जैसे m1 वाली disk का moment of inertia है कितना होगा, उसको बोल देता हूँ, i1 is equal to m1 r square by 2, mass 2 वाली का हो जाएगा, i2 is equal to m2 r square by 2, यह mr square by 2 हम अभी निकाल चुके है, uniform disk का mr square by 2 होता है, अगर मुझे सभी disk का मिला करके, moment of inertia पता करना है, तो उनको मैं add कर दूँगा, i is equal to i1 plus i2, प्लस जितने भी i हैं सबको add कर दो, इन सबको add करने जाओगे तो, r square by 2 common आ जाएगा, बचे का अंदर m1 plus m2 plus, दुनिया भर की चीज़ है, is equal to, यह सारे mass मिल करके, हमारा final mass m बन जाता है, तो इसका भी answer रहाता है, mr square by 2, moment of inertia ही आ गया, अगर हम disk को इस तरीके से move करते हैं, तो axis से दूरी नहीं change होती है, इसलिए हमें integration की ज़रूरत नहीं पड़ती है, वो common आउट हो जाता है, यह देखो, r square by 2 common बाहर निकलाया था, hollow sphere, बहुत important है, hollow sphere कहां मिलता है, देखो हम सब hollow sphere से रोज खेलते हैं, कोई भी ball होती है, कोई को काट के देख लेना, यह hollow sphere की तरह है, इस तरीके से, ball को घुमाओ या ऐसी तो rotate कहती है, ठीक है, इसका moment of inertia पता करना है, पहली बात, इसमें हम छोटा element कहलेंगे, छोटा element मानलों मैं, छोटी छोटी कि इसको बहुत सारी ring का मिला हुआ, बना सकता हूँ, यह बहुत सारी छोटी छोटी ring से मिलकर के, यह sphere बना हुआ है, कैसे बना हुआ यह देखो, यह एक sphere जैसी चीज़ है, और यह छोटी छोटी ring, अगर बहुत जादा rings की density बड़ा दूँगा, तो ring मिला करके हम एक hollow sphere बना सकते हैं, अब हर एक ring का mass भी अलग है, और उनका radius भी अलग है, यहाँ वाली ring का radius इतना बड़ा होगा, यहाँ वाली ring का radius इतना है, यहाँ वाली ring का radius कम है, उपर वाली ring का radius कम है, तो अब axis से distance भी बदल रहा है, और उनका mass भी कम होगा, उपर वाली रिंग का मास कुछ कम होगा उपर वाली dm कम होगी यहां वाली dm ज्यादा होगी तो हमें integration का use तो करने ही पड़ेगा लेकिन इसका derivation मैं कर नहीं रहा हूँ इसका मैं बता देता हूँ पहले हम mass density पता करते हैं हम पता करेंगे sigma क्या है mass per unit area mass divided by area sphere है sphere का area होता है 4 by r square हमें sigma मिल जाएगा फर हम एक ring पकड़ेंगे छोटी सी जिसका dA हम पता करेंगे dA की value हो जाती है कुछ भी value होगी छोटी सी ring है उसका निकाल ले न फिर हम उससे dm निकालेंगे फिर हमें पता है कि dA की value हो जाती है dA is equal to dm times r square और limit लगा देंगे integrate कर देंगे हमें answer मिल जाएगा मैं directly आपको answer बता रहा हूँ hollow sphere का moment of inertia आ जाता है 2 by 3 m r square इसे याद कर लो ये भी बहुत important result है hollow sphere अगर हमारा solid sphere होता solid sphere के case में हम इसे बहुत सारे छोटे छोटे हम मानते हैं हमारे पास बहुत सारे छोटे छोटे hollow sphere अगर रहेंगे हाँ अच्छे से नहीं बनाया है हमारे पास अगर बहुत सारे छोटे छोटे hollow sphere रहेंगे तो उनको जोड करके हम एक बड़ा solid अंदर से भरा हुआ sphere बना सकते हैं हम अब हर एक element को analyze करें अगर हम इस element की बात करें तो इसका radius भी अलग है उसका क्योंकि वो सर के लिए छोटा है तो उसका mass भी अलग होगा बाहर वाले किसी का radius अलग होगा उसका area बड़ा होगा तो इसका mass भी ज़ादा होगा तो यहां भी हमें integration का use करना ही पड़ेगा उसे हम avoid नहीं कर सकते हैं integrate करोगे center of mass जैसे हमने निकाला था उसी तरीके सा आप निकाल सकते हो हमें करना इस बार integral dm into r square center of mass से हम क्या करते थे r dm integral divided by integral dm तो यह divide नहीं करना है हमें और r की जगे r square करते हैं और answer हम निकाल सकते हैं इसका भी answer में directly बता देता हूँ solid sphere का moment of inertia हो जाता है 2 by 5 m r square हमने सब के moment of inertia निकाल ले लेकिन थोड़ा feel लेते हैं और इनको compare करते हैं compare करेंगे था हमें पता चलेगा अच्छा चल क्या रहा है ठीक है नहीं तो हमेशा confusion नहीं जाएच है solid sphere का moment of inertia जादा होता है या hollow sphere का जादा होता है पहले पता करते हैं रोड center से जाएगी या edge से जाएगी अगर हमारे पास कोई rod है उससे मैं center से घुमाने की कोशिश करता हूँ तो मैं असानी से घुमा सकता हूँ क्योंकि मास जादा दूर नहीं है लेकिन अगर edge से घुमाता हूँ तो मास अब बहुत दूर है इसलिए center वाला moment of inertia कम होना चाहिए edge से moment of inertia लोगे तो वो ज्यादा होना चाहिए center पे हमारा moment of inertia कितना होता है mr square by 12 edge पे हमारा moment of inertia होता है mr square by 3 results भी हम देख सकते है ring versus disc अगर हमारे पास ring होती है तो ring में पूरा mass edge पे होता है पूरा mass axis से जितना दूर हो सकता है उतना दूर है इसलिए हमें ring में मिलता है mr square disc में थोड़ा mass edge पे थोड़ा mass यहाँ है, थोड़ा mass अंदर है थोड़ा mass अंदर है, थोड़ा mass तो axis के इतना पास है कि उसका हम है, moment of inertia ही नहीं मले, इसलिए इसका moment of inertia, mr square से तो कम ही होगा, और disc का moment of inertia आ जाता है, mr square by 2 तो हम यहाँ पर याद रख सकते हैं कि disc का कम होता है, mr square by 2 होता है, ring का ज्यादा होता है, mr square ही होता है, और actually ring का mass, moment of inertia सबसे जादा है, mr square mr square से जादा तो कैसे हो सकता है ring versus sphere, अच्छा ring में तो हमने देखा कि पूरा का पूरा mass r distance पे, जितना दूर हो सकता होत्ता दूर है, लेकिन sphere में कुछ mass यहाँ होगा, कुछ mass यहाँ होगा, कुछ mass हमारा maximum mass axis के पास में होता है, इस area में इसलिए solid sphere का जो moment of inertia आता है, वो आ जाता है 2 by 5 mr square उसकी जगे अगर हमारे पास hollow sphere हैगा, तो hollow sphere में देखो यहाँ अंदर, इस area में mass ही नहीं होता इस area में mass ही नहीं होता, mass होता है पूरा का पूरा edge पे, तो इस बार mass axis से थोड़ा ज्यादा दूर है तो solid sphere से थोड़ा ज्यादा ही moment of inertia है, इसका आना चाहिए, तो answer भी आ जाता है, 2 by 3 mr square, देखो, hollow sphere का moment of inertia, solid sphere से थोड़ा ज्यादा है, hollow sphere versus disk, यह बहुत important है, मैं आपको करके दिखाना चाहता हूँ demonstration हमारा hollow sphere hollow अंदर से खाली है इसका कुछ moment of inertia होगा है, इस axis को ठीक है hollow sphere का moment of inertia होता है 2 by 3 mr square ध्यान देना, बहुत ही tricky question हमारी disk का moment of inertia कितना होता है mr square by 2 correct, इन दोनों में बड़ा कौन है, इन दोनों में ये वाली value ज्यादा बड़ी है ये है 0.66 mr square ये value है 0.5 mr square तो hollow sphere का moment of inertia ज्यादा क्यों आया hollow sphere में देखना, यहाँ पर majority of mass axis से ज्यादा दूर है disk में वो नहीं होता है, disk में थोड़ा कम mass axis से दूर होता है एक बात बताओ इसे समझने के लिए अगर मेरे पास ये hollow sphere है और मैं इसको इस तरीके से पिछका दूँ अगर मैंने इसे इस तरीके से पिछकाया तो सभी mass ऊपर या नीचे move हुआ है, कोई भी mass इदर उदर move नहीं हुआ है axis से किसी भी mass का distance change नहीं हुआ है, तो moment of inertia change नहीं होना चाहिए तो पहले इसका moment of inertia था 2 by 3 mr square, अब ये बन गई एक disc इसका moment of inertia mr square by 2 कैसे हो गया सोचो, एक बार सोचो moment of inertia के लिए mass का axis से distance नहीं बदलना चाहिए हमने distance नहीं बदला हमने सिर्फ उपर नीचे में change किया axis जो था, axis से mass नहीं बदला इसका moment of inertia 2 by 3 mr square है अभी जो हमें disc दिख रही है ये uniform disc नहीं है इसमें center से आप जितना ज़्यादा दूर जाओगे, उतना ज़्यादा mass है, यहाँ पर देखो 1, 2, 3, 4, 5, 6, इतना पूरी ring, ये सारा area almost radius पर ही है और जब मैं इसे पिचका देता हूँ, तो यहाँ पर density काफी ज़्यादा है mass की यहाँ पर mass density इस area में काफी ज़्यादा है इस area में, इस area में mass density कम है तो जब मैं sphere को ऐसे पिचका रहा हूँ तो इस case में जो मुझे disc मिल रही है वो ऐसी uniform density वाली disc नहीं मिल रही है उस case में मुझे mr square by 2 नहीं मेरेगा, उस case में मुझे 2 by 3 mr square पे ही रहना पड़ेगा नहीं समझ में आया तो इसको rewind करो दुबारा देखो, अगर आपके पास इस तरह की कोई object है, चाइना लाइम बोलते हैं शाहर उसको, तो try करके देखो और अपने दोस्तों से भी पूछो, पता चल जाएगा किसका moment of inertia है, कितना strong है अब हम पढ़ेंगे perpendicular axis theorem और parallel axis theorem integration वाजी सवाल moment of inertia में आते नहीं है, moment of inertia actually सबसे कठे निसलिए लगता है, क्योंकि लोगों को access समझ में नहीं होता है, distance समझ में नहीं आता, मैंने पूरी कोशिश करी कि हम इसको detail में समझे, हमने सभी moment of inertia को compare भी किया है और मैं लेने जा रहा हूँ, छोटा सब ले आपको लेना तो आप भी लेलो, नहीं तो मिलते है थोड़ी देर में, यह सब काम करेंगे अभी तो इतने सारे demonstration बच रहे हैं, हम देखेंगे कि अगर मैं इसे rotate करता हूँ इस axis पर, या फिर मैं इसका axis चेंज कर देता हूँ तो किस case में moment of inertia ज्यादा है perpendicular axis theorem calculus का use करके हम किसी भी solid object का moment of inertia पता कर सकते, लेकिन हमारे questions calculus वाले नहीं आते हैं से पूछा जाता है, दो theorems का use करके, किसी भी object के moment of inertia को पता करना, और वो दो theorems है, perpendicular axis theorem और parallel axis theorem, यहां पर देखो axis लिखा है, AXES axis singular होता है, अगर हमारे पास एक axis है, तो हम axis लिखते हैं अगर एक से ज़्यादा axis है, तो हम AXES, axes लिखते हैं इन में से एक theorem, planar objects के लिए है जैसे कि, CD एक planar object है और दूसी theorem, इस तरह की 3D या किसी भी object के लिए है, कौन सी वाली होगी देखो, एक है perpendicular axis theorem तो perpendicular इसमें बहुत सारे हो जाते हैं, इधर भी perpendicular, इधर भी perpendicular, लेकिन इसमें सिर्फ एक ही perpendicular direction है तो इससे हम याद रख सकते हैं कि perpendicular axis theorem, planar flat bodies के लिए होती है देखते हैं इन में है क्या पहले देखते हैं perpendicular axis theorem मानलो हमारे पास कोई plane object है इस तरह की, एकदम two dimensional object है इसका moment of inertia हमें इस z axis के about पता करना है अच्छा एक बात बताओ, ये जो x axis है, उसके about जो moment of inertia होगा, उसे हम लिख देते हैं i x, i x सी value क्या होगी मानलो यहाँ पर कोई भी mass है उस mass का axis से क्या distance है, तो हम लिख सकते हैं i x, i x हो जाता है mass into इसका x axis से distance की value हो जाती है, उसका y coordinate तो m y square उसकी value आ सकती है इस तरीके से सभी छोटे-छोटे masses को add कर देगे, तो हमें x axis के about moment of inertia मिल जाएगा इस object का y axis के about भी कुछ moment of inertia होगा, उसे हम लिख देते i y उसमें इस छोटे mass जो dm हमने लिए है, उसका ये वाला distance हमें आपना होगा, जो कि उसका x coordinate हो जाता है तो हम लिख देंगे, i y is equal to m x square इस छोटे से mass का जो भी x coordinate है, उसके square से multiply करो, इस तरीके के बहुत सारे छोटे-छोटे mass होंगे, सबको add कर दो हमें y axis के about moment of inertia मिल जाएगा अब हम पता करने चाहते है i z, इस z axis के about जो भी moment of inertia है i z i z में, इसी छोटे mass के लिए हमें ये वाला distance ये वाला distance पता करना होगा अब उस distance की value क्या है वो distance है, mass into x square plus y square, क्योंकि यह हमें पता चलता है, पाइथागोरस थियोरम से अच्छे, इसी को मैं लिख सकता हूँ i z is equal to m x square plus m y square यानि कि i z i y plus i x तो हर एक mass के लिए अगर ये equation सही है तो इतने जितने भी छोटे-छोटे-छोटे-छोटे-छोटे-छोटे-छोटे-छोटे mass है सब के लिए equation सही होनी जाए इसका मतलब हमारे पास किसी भी plane object में दो perpendicular axes पर moment of inertia अगर हमें पता है तो हम उन दोनों के perpendicular वाले axes पर moment of inertia आप पता का सकते है ये वाली जो calculations है ये three dimensional bodies के लिए काम नहीं करती है क्योंकि वहाँ पर उपर z में भी कुछ हमारे पास mass होता है और ये x square प्लस y square प्लस z square वो सब गरबर हो जाती है इसलिए ये वाली एक्सिस theorem सिर्फ planar objects के लिए इसका एक example करें हमारे पास एक डिस्क है जिसका कि इस axis के about moment of inertia ये वाला moment of inertia हमें पता है उसकी value होती है mr square by 2 लेकिन हम बत्ता करना चाहते है इस वाले axis के about moment of inertia क्या होगा यानिकि ये डिस्क इस बार इस तरीके से घूमेगे अच्छा इसकी value मैं bowl देता हूँ i y क्योंकि हमारे पास symmetry है तो ये वाला moment of inertia भी same होना चाहिए जो कि है i x तो मैं लेक सकता हूँ i x is equal to i y क्योंकि symmetry है इसके about घुमाओ या इसके about घुमाओ moment of inertia same आना चाहिए अच्छा अब perpendicular axis theorem से मैं लिख सकता हूँ कि i z is equal to i x plus i y i z is equal to i x plus i y क्योंकि ये दोनों बराबर है तो मैं लिख सकता हूँ is equal to 2 i x i z is equal to अब i z की value मुझे पता है ये वाला moment of inertia मुझे पता ही होता है m r square by 2 तो इसकी value हो जाती है m r square by 2 यहां से i x की value आ जाती है i x is equal to m r square by 4 देखो बड़ी असानी से हमने बिना integration का use के इस disk का इस axis के about moment of inertia पता कर लिया इस axis के about हमारा moment of inertia था m r square by 2 और यहां पर देखो इसके जितने भी circle के elements हैं इस axis से r radius में है काफी सारी जो edge है पूरी की पूरी r radius पर है axis से distance लेकिन अगर मैं axis बदल देता हूँ इसे इस तरीके से घुमाता हूँ तो यह वाला जो छोटा समास होगा यहां पर वो पहले axis से r radius की दूरी पर था लेकिन अब axis के बहुत करीब आ गया कुछ पार्ट अभी भी axis से r radius की दूरी पर है कुछ पार्ट axis के करीब आ गया तो moment of inertia कम होना चाहिए और हम देखते भी हैं कि पहले moment of inertia था iz is equal to mr square by 2 और अब हमारा moment of inertia हो गया है mr square by 4 direct 50% moment of inertia कम हो गया है इस question में हमारे पास एक rectangular planar object और हमसे पूछा गया है कि इसके center से pass होने वाले perpendicular axis मतलब अगर यह plane है तो perpendicular axis के about इसका moment of inertia कितना होगा यह हम बड़ी आसानी से पता कर सकते हैं अच्छ देखो इसका mass है m हम ix पता कर सकते हैं ix कैसे पता करेंगे यह rod की तरह हो जाएगा x-axis के about अगर हम इसे rotate करेंगे तो देखो हर एक mass कुछ distance पर है अब इसको हम अगर इस तरीके से पिचका दें तो यह distance change नहीं होगा यह distance उतना ही रहने वाला है तो हम इस एक rod की तरह assume कर सकते हैं तो ix की value हो जाती है यह rod है जो center से axis पास हो रहा है वहाँ पर moment of inertia होता है m2 by 12 तो इस case में जो length है rod की length है इस case में a तो हमारा moment of inertia about x axis हा जाता है m a2 by 12 इसी तरीके से हम y-axis के about भी moment of inertia आप पता कर सकते हैं object इस तरीके से घुमेगी देखो हर एक mass इस y-axis से कुछ distance पर है अब इस object को मैं इस तरीके से पतला कर दूँगा तो भी distance बदलने वाला नहीं है तो इसे हम assume कर सकते हैं कि इस तरह की पतली सी object के बराबर होगा जो कि एक rod है उसका moment of inertia हो जाता है ml square by 12 और यहां पर length है b तो i y के value आ जाती है mb square by 12 अब perpendicular axis theorem से हमें पता है कि किनी भी दो perpendicular axis के about जो moment of inertia है उन्हें add करते हो तो हमें तीसरे perpendicular axis के about moment of inertia पता चल जाता है तो हम लिख सकते हैं iz is equal to i x plus i y और इसकी value आ जाती है m a square by 12 plus b square by 12 यह फिर लिख सकते है m by 12 a square plus b square इतना simple था moment of inertia center से pass होते हो axis के about पता करना और एक example देखते है इस question में हमारे पास एक solid slab है कुछ इस तरह की slab समझ लो अब यह तो solid नहीं है hollow है लेकिन इसका moment of inertia पता करना है यह planar object नहीं है तो इसका moment inertia हम कैसे पता करें क्योंकि एक three dimensional object है इसका moment of inertia हम perpendicular axis theorem के जरीए नहीं पता कर सकते हैं लेकिन हम एक और चीज़ कर सकते हैं देखो यह जो slab है बहुत सारे छोटे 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 इस तरीके के इसको आप पतली पतली layers में divide कर दो तो पतली पतली layers में अगर आप divide करोगे तो यह बहुत सारी पतली-पतली sheets का बहुत सारी sheets की गड़े हैं हर एक sheet का हम moment of inertia जानते हैं अभी पिछले example में हमने निकाला था अगर इसकी यह वाली side है A और अगर इसकी यह वाली side है B तो हर एक पतली object का हर एक पतली object का जिसका mass है मान लो dm तो उसका moment of inertia di हो जाएगा चोटा सो moment of inertia 1 by 12 dm into a square plus b square अब ऐसी बहुत सारी पतली-पतली mass को आप add कर दोगे तो क्योंकि उनका axis से distance change नहीं हो रहा है अगर height बढ़ाओगे भी या कम कर दोगे तो भी किसी भी point का axis से distance नहीं change हो रहा है तो moment of inertia पे कोई असर नहीं पड़ेगा यह बहुत ही अच्छा सवाल है बहुत ही अच्छा सवाल है यहां पर देखो हमारे पास एक रिंग है जो हाफ कटी हुए और हमें उसका moment of inertia पता करना है उसके through pass होने वाले इस axis के about अब ज़रूरी नहीं है कि यह इस axis के about हो हम इस axis के about भी पता करेंगा और देखना वह सेम इसलिए question बहुत important है इसे ध्यान से समझते हैं पहले हम assume कर लेते हैं कि हमारी disc पूरी है यह ring sorry हमारी पूरी ring है अगर उपर वाले half portion का mass m था और इसका भी mass m था तो अगर हमारे पास पूरी ring होती तो उसका mass कितना हो जाता 2m अच्छा यह एक रिंग है तो रिंग के perpendicular जो center स पास होने वाला axis है उसके about moment of energy हमें पता है उसकी value कितनी होती है mr square क्योंकि पूरा का पूरा mass r distance पे है तो हम लिख सकते हैं इस वाली ring के लिए iz is equal to mr square यहां पर mass की value अगर उपर वाला part m था नीचे वाला part m था तो यह 2m हो जाएगा क्योंकि इस पूरी object का mass 2m है और formula है mr square m की जाएगे 2m रगतो तो हमारे पास iz आ जाता है अगर iz आ गया तो iz is equal to इन दो perpendicular axis के about moment of energy अब क्योंकि ये दूनो moment of inertia symmetry के current same है मानलो इसे मैं ix बोल देता हूं इसे iy बोल देता हूं तो ix की value iy के बराबर होगी और यहां से में मिल जाता है iz is equal to ix plus iy तो ix की value आ जाती है सिर्फ mr square इस रिंग का मास 2m है इस रिंग का मास सिर्फ m नहीं है अच्छे मानलो ये ix के about ring इस तरीके से घोम रहे है अब अगर मैं symmetry का इस्तेमाल करते हुए इस half portion को यहां से उड़ा दो तो रिंग का मास 2m से बन जाएगा सिर्फ m क्योंकि मैंने symmetric इसे काटा है तो यहाँ पर moment of inertia भी exactly half हो जाएगा और यह जो 2m है 2m की जेगे हमें मिल गया m 2m से हमें moment of inertia मिला था mr square तो m से हमें moment of inertia मिलेगा mr square by 2 अगर मैंने रिंग को exactly बीच में से काटा है तो हमें moment of inertia मिलता है mr square by 2 क्योंकि यह बचवी रिंग का mass अब सिर्फ m बचा हुआ है अच्छे और एक चीज़ देखो अगर मैं इसको symmetry के बज़ाए यहां से काटता इस तरीके से काटता 50% मैंने यहां से काट दिया तो moment of inertia कितना होता तब भी moment of inertia था mr square by 2 कैसे देखो यहां पर हमारे पास मानलो यह वाला mass इस axis से distance पर extra आया है लेकिन यहां पर जो mass इसके बदले मैंने गायब किया है उसका distance भी same था तो एक mass मैंने यहां से उड़ा दिया लेकिन इस तरफ उतने ही distance पर उतना ही mass रख दिया तो moment of inertia same रहने वाला है क्योंकि उसमें तो हम axis से distance देखते हैं अगर मैं यहां से और mass गायब कर दूँ लेकिन यहां पर और mass add कर दूँ तो मैं same distance पर mass गायब कर रहा हूँ और same distance पर mass add कर रहा हूँ तो इस बात से फर्क नहीं पड़ता moment of inertia को यानि मैं ring को इस तरीके से भी काट दूँ और अगर यह center से पास होती हो जा रहे है तो हमारा जो ix होगा उसकी value अभी भी आएगी mr square by 2 इसको आप दुबारा खुझ से solve करके देखो हमारे पास इस axis के about या फिर इस axis के about या फिर इस axis के about सभी axis के about moment of energy आजाता है mr square by 2 लेकि हाफ रिंग का मास है m इसे दो बारा आप रिवाइंड करके देख सकते हो अब हम देखेंगे parallel axis theorem तो parallel axis theorem 3D object से लिए 3D objects के लिए तो वो 2D objects के लिए भी हो जाती है क्योंकि 3 dimensional हो सकती है मानलो इसका third dimension में value सब 0 है तो parallel axis theorem हर एक object के लिए applicable है इसमें क्या होता है कि हमारे पास हमेशा हर body का center of mass होता है उस center of mass से पास होता हो मानलो कुछ access है जैसे किए अगर हमें इस axis के about moment of inertia पता है और हम किसी दूसरे axis के about moment of inertia पता करना चाहते है तो हम moment of inertia about center of mass plus इसका जो भीी मास है mr square आड़ कर देते हैं तो हमें नए access के about moment of inertia मिल जाता है पहले इसका proof देखते हैं मानलो हमारे पास कोई भी solid three dimensional object अभी हम top view देख रहे हैं यह है हमारे पास उसका center of mass इसको मैं लिख देता हूँ इसके perpendicular axis पर जैसे मानलो यह इस तरीके से रखी हुए मैंसे इस तरीके से घुमा रहा हूँ तो अभी आपके लिए screen से बाहर निकलते हुए access पर इस rotation पर हमारे पास कुछ moment of inertia होगा उससे मैं बोल देता हूँ icm यह नहीं center of mass से पास होने वाले axis पर moment of inertia है इसका moment of inertia हमने कैसे calculate किया होगा उसमें हमने किसी भी particle का मानलो बहुत सारे ऐसे ऐसे particles होंगे मानलो हर एक particle का axis से distance हमने नापा होगा और उसका square करके add कर दिया होगा तो इससे में moment of inertia मिला होगा अब हम चाहते है कि यार इससे दूर यहां पर कहीं एक दूसरा axis है यह भी parallel है इस axis के यानि यह वाला axis भी बाहर की तरफ निकला हुआ तो इसके about कि अपमें ऐसे same parallel axis के about moment of inertia पता करना चाहता हूं ऐसा नहीं होगा कि इसके इस वाले moment of inertia को में पता करना चाहूंगा तो जो दो axis है वो parallel होने चाहिए यह parallel axis theorem है ओके इससे अगर हमें moment of inertia पता करना है तो इस बार हमें दूसरा distance देखना होगा वो distance है यह वाला distance सभी particles के लिए इस नए axis से में distance पता करूँगा उसका square करूँगा मास से multiply करके add कर दूँगा तो मुझे नया moment of inertia मिल जाएगा अब देखो यह ट्रिग्नोमेट्री का use यहां पर एक इस तरीके से लाइन खिशो यहां पर एक perpendicular drop कर दो तो यह मैं आपास perpendicular हागया पहले इस particle का center of mass से distance था small r मुझे अब इस particle का इस नए axis से distance जाएगे जो है capital r और मानलो यह जो दो parallel axes है उनके बीच का distance है x यह हमारे पास एक right triangle है मैं इसकी value मानलो a बोल देता हूँ इसकी value b बोल देता हूँ तो हमारा जो r है r की value क्या हो जाएगी देखो r is equal to a square plus b square क्योंकि एक right angle triangle है capital r को मैं क्या बोल सकता हूँ capital r is equal to x plus b का square plus a square i cm या फिर center of mass के about moment of energy या उसको हम लिख सकते है summation of mi into r square या फिर यही बन जाता है summation mi into a square plus b square ठीक है i जो हमें पता करना है इसकी value हो जाती है summation mi into capital r का square capital r का square यह देखो एक right angle triangle है इस right angle triangle में हम लिख सकते है summation of mi into x plus b का square plus a का square क्योंकि right angle triangle है इस से में value मिलती है i is equal to summation of mi into x square plus b square plus 2xb plus a square इसी को हम लिख सकते है i is equal to summation of mi a square plus b square को पहले लिख देते है a square plus b square plus summation of mi into x square अब x square वाली term आगे plus summation of mi into 2xb अब यहाँ पर x एक constant value है यह जो भी है x vary नहीं हो रहा है तो यहाँ पर x हम बाहर निकाल सकते हैं और यह जो value है यह है moment of inertia यहाँ से हमें पता था और x को यहाँ से भी बाहर निकाल दो तो हम लिख सकते हैं i जो हमें पता करना है is equal to यह वाली value है i cm is equal to i cm plus यहाँ पर x square को हम बाहर ले आएंगे तो हमें बचेगा summation of mi यह छोटे-छोटे सभी mass का sum जो होता है तो उसकी value हो जाती है total mass जो भी इस object का mass है इससे हमें मिल जाता है m x square plus अब यह वाली term बचती है इस वाली term का क्या करें यहाँ पर भी x वाली terms को बाहर निकाल दोगे तो हमें मिल जाता है 2x summation of mi into b अब यह sum of mi into b क्या है हर एक mass का अब यह वाला distance यह वाला distance इस point से जो भी distance है इस direction में उसको add करोगे multiply करने के बाद इससे हमें मिलता क्या है इससे तो हमें center of mass मिल जाता है center of mass की तो definition ही वही है तो यह जो value हमें मिलने वाली की center of mass मिलने वाली है यानि कि हमारे पास उसकी value 0 आ जाएगी अगर हम सभी particles का इस तरीके से distance से multiply करके add कर देंगे तो हमें center of mass मिल जाएगा और क्योंकि center of mass से पास हो रहा था उस distance की value आ जाएगी 0 तो इसकी value 0 आ जाती है और हमें मिल जाता है i is equal to icm plus mx square तो अगर हमारे पास center of mass से पास होने वाला moment of energy है और हमने axis को parallelly shift कर दिया है तो हम नया moment of energy इस equation से निकाल सकते हैं यहाँ पर x ये वाला distance है इसके कुछ examples देखते हैं हमें इस axis के about moment of inertia पता करना है इसी के parallel center of mass से पास होता हो axis कौन सा है वो है ये वाला axis क्या इस axis के about इसे icm हम बोल देंगे क्या उसका moment of inertia हमें पता है क्योंकि एक regular cylinder है तो इसका i center of mass हो जाता है disk के बराबर जो हो जाता है mr square by 2 तो इस axis के about जो moment of inertia हमें पता करना है उसकी value है मानलो capital है तो i की value हो जाएगी i is equal to i center of mass plus mh square h यहाँ पर radius के बराबर ही होगा जो भी इसका radius है तो i की value हो जाती है i center of mass याने की mr square by 2 plus mr square याने की 3 by 2 mr square यह आ गई i की value इस तरीके से हम parallel axis और perpendicular axis फिरम का use करते है और इसके example देखते है मानलो हमें इस axis के above moment of inertia पता करना है तो वो हम कैसे पता कर सकते है अगर हमें center of mass से pass होते होगे कोई parallel axis पर moment of inertia मिल जाए तो हम इसकी value निकाल सकते है parallel axis theorem से यानि हमें इस axis पर moment of inertia पता करना है अब इस axis पर moment of inertia पता करने के लिए हम perpendicular axis theorem लगा सकते है मानलो हम moment of inertia की value होती है ix तो इसके perpendicular symmetry है तो इसकी value भी ix के बराबर होगी आप disk को ऐसे गुमाओ या ऐसे गुमाओ moment of inertia सेम होगा और इन दोनों moment of inertia को add कर दूंगा तो मुझे इस axis के about moment of inertia मिल जाएगा और इस axis के about moment of inertia की value कितनी है क्योंकि एक disk है तो हमें पता है इस axis के about moment of inertia होता है mr square by 2 तो इसके about moment of inertia है mr square by 2 हम लिख सकते है mr square by 2 is equal to ix plus ix perpendicular axis theorem से तो हमें ix की value मिल जाए ix is equal to mr square by 4 अब यहां से बाकी सारे axis उड़ा देते हैं और हमारे पास ये distance इसकी value है radius के बराबर तो हम लिख सकते हैं i जो हमें इस axis के about पता करना है i is equal to ix plus mr square क्योंकि यह center of mass से पास होने वाला एक axis है और हम यहां पर parallel axis theorem यूज कर रहे हैं तो ix की value है mr square by 4 plus mr square इससे हमारा answer आजाता है 5 by 4 mr square इसका i आगया हमारे पास 5 by 4 mr square अच्छा क्या मैं इस axis के about इस disk के perpendicular इस axis के about moment of inertia पता कर सकता हूँ इसी के parallel एक center of mass से पास होने वाला moment of energy हमें चाहिए तो यह है इसके parallel जो इस axis पर moment of inertia होता उसकी value होती है mr square by 2 यह वाला distance फिर से है r के बराबर तो इस axis पर मैं इसे बोल देता हूँ i2 i2 की value हो जाएगी center of mass से पास होने वाला axis के about है mr square by 2 plus हमने r radius से shift कर दिया है तो mr square यह आगया parallel axis theorem इसकी value हो जाती है 3 by 2 mr square पहले हमारे पास आया था 5 by 4 mr square यहां पर आया 3 by 2 इसकी value मैं लिख सकता हूँ 1.5 mr square और इसकी value हो जाएगी 1.25 mr square हमें यह moment of inertia पता था हमने parallel axis theorem का use करके इस axis के about पता कर लिया हमें यह moment of inertia पता था हमने यह वाला moment of inertia पता कर लिया अब एक बहुत ही जबलदस सवाज है अगर मैं यह moment of inertia देखूं तो इसकी value कितनी है 1.5 mr square अगर मैं ऐसे घुमा देता हूँ तो moment of inertia की value कितनी है 1.25 mr square moment of inertia कम हो गया moment of inertia तब कम होता है जब किसी भी mass का axis से distance change हो जाता है अब देखो मुझे बताओ यह वाला जो point है वो तो अभी पॉइंट है जिसका distance axis से बदल रहा है moment of inertia में अंतर क्यों आ रहा है इसका जवाब है कि अगर आप इस point का distance देखोगे यह जो topmost point है यह अभी axis से सिर्फ r radius की दूरी पर है लेकिन जब हम इसे इस तरीके से घुमा देते हैं तो अब यह axis से रूट टू आर की distance पर है इस point को देखो यह point अभी axis से आर radius की दूरी पर है लेकिन अगर मैं axis बदल देता हूं तो अब वही point axis से टू आर moment of energy अब इसे हम approach कैसे करेंगे मानलो हमें इस axis के about moment of energy पता है जिसकी value होती है ml square by 3 हमें इस distance पता है l by 4 तो moment of inertia parallel axis theorem से निकाल सकते हैं i is equal to ml square by 3 plus mass into distance कितना shift के हमने axis को l by 4 इसका square आगया parallel axis theorem से answer और यहीं होगा एक गलती यहां पर जो हम moment of inertia लेते हैं वो center of mass से पास होने वाले axis के through होता है तो हम इस वाले axis के about moment of inertia लेकर उसमें यह add नहीं करेंगे हमें चाहिए center of mass से pass होने वाला axis वह axis कौन सा है इसका center of mass देखो यहां होगा और इसके about moment of inertia होता है ml square by 12 हमें यह वाला moment of inertia यहां पर use कर रहा है तो ml square by 3 की जगे ml square by 12 होगा अब यह parallel axis theorem होई तो इससे हमें value मिल जाती है ml square by 12 plus ml square by 16 इसको add करोगे तो क्या हता है ml square 7 divided by 48 यह हमारा answer आगया हमेशा ध्यान रखना कि center of mass से पास होना जी axis तब जागर के parallel axis theorem use होगी इस question में हमें इस axis के about moment of inertia पता करना है ठीक है इसकी value हम बोल देते हैं इसकी value i है हमें i पता करना है parallel axis theorem के लिए हमें इसी axis के parallel एक axis जीए जो की center of mass से पास करें तो वो axis कौन सा हो जाता है यह वाला axis इसको मैं बोल देता हूं मान लो i x अगर मुझे i x पता है तो मैं i की value पता कर सकता हूं क्या मुझे i x पता है नहीं अच्छा यह एक actually square है जिसका mass m है इसकी side है a ठीक है यह हमारी disk हो गई sorry यह हमारा square हो गया i x की value मुझे नहीं पता लेकिन perpendicular axis theorem का use करके मैं i x की value पता कर सकता हूं क्योंकि यहां पर symmetry है तो अगर वो i x है तो इस वाले axis के about भी यह जो diagonal है यह भी diagonal है यह भी diagonal है तो इसके about भी i x हमें मिलेगा क्योंकि symmetry है और अगर हमारे पास i x i x पता है तो यह जो perpendicular axis उन दोनों के 20 से पास हो रहा है उस पे हमें मिल जाता है i x plus i x यानि की 2 i x अच्छा किसी square के लिए moment of inertia हम कैसे पता का सकते हैं अभी हमने पता किया था moment of inertia for a rectangle is m a square by 12 plus b square by 12 क्योंकि यह square है तो a और b दोनों सेम हो जाएंगे और हमें answer मिल जाएगा m a square by 6 हमारा यह वाला moment of inertia आ गया इस axis के about इसकी value आ गई है 2 i x के बराबर यानि i x की value आ जाती है m a square by 12 i x की value हमें मिल गई यहां से हमने shift किया है इस direction में यह center of mass के पास हो रहा था तो यह shift हो आए कितना अगर यह वाली length a है तो यह square है तो यह वाली length आ जाती है जो हमने shift किया है a by root 2 या फिर आप देख सकते हो a into cos 45 degree a by root 2 तो i की value आ जाती है i is equal to i x plus m distance क्या है a by root 2 a by root 2 का square सभी values रख देंगे तो i की value आ जाती है ma square by 12 plus ma square by 2 याने की 7 ma square by 12 यह हमारा moment of inertia आ गया इस वाले axis के above तो इन दोनों theorems का यह किस तरीके से करना यह हमें पता होना चाहिए यह भी एक बहुत अच्छा question है हमारे पास 3 pipe थे mass और length l के तीनों को जोड़के हमने एक t जैसा बनाया total mass 3m हो गया और इस वाली rod के center point से pass होने वाले axis के about हमें moment of inertia चाहिए आई इसे हम कैसे पता कर सकते हैं देखो इसको करने के लिए हम दो rods assume करेंगे एक हमारे पास rod है यह तो उस rod की वज़े से तो उसके center से पास हो रहा है तो हमें उन दोनों rod की वज़े से भी जो moment of inertia आता है वो पता चल जाएगा चीक है इसे solve कोने की कोशिश करते हैं हम rods को नाम दे देते हैं यह वाली rod है one यह वाली rod है two यह वाली rod है three पहले हम two or three rod की वज़े से moment of inertia पता करेंगे two and three की वज़े से अच्छे two or three को एक लंबी rod मान लो तो उसकी length हो जाती है two l उसका mass हो जाता है two m और यह वाला जो हमारा axis है इसको मैं बोल देता हूँ i two three i two three की value हम बड़ी आसानी से पता का सकते हैं एक rod है जिसके center से axis जा रहा है तो i two three की value आ जाती है i two three is equal to ml square by 12 हमारा answer आना चाहिए लेकिन इस तवर mass की value भी two m है तो यह जाता है two m और length की value भी two l है देखो इस तरफ l और इस तरफ है तो two l है यहाँ पर हम लिख देंगे two l इसका square divided by 12 तो i two three की value आ जाती है two by three ml square अब rod two three की वजए से हम इस axis के about moment of inertia पता कर सकते हैं क्योंकि यह वाला axis center of mass से पास हो रहा है था और दोनों axis parallel है तो हम parallel axis theorem use कर सकते हैं तो यहाँ पर i में जो इनका rod two और three का contribution होगा उसकी value हो जाती है center of mass के about जो moment of energy है two by three ml square plus कितना हमने shift किया है इन दोनों का mass मिला कर किया है 2m कितना shift किया है l by two तो l by two का square इससे value हो जाती है two by three plus one by two ml square यह rod two और rod three की वजए से इस i में contribution है अब हम rod one की वजए से जो moment of energy बनता है वो देखते हैं rod one के तो center से यह axis pass हो रहा है तो rod one की वजए से moment of energy हमें contribution आ जाता है उसकी value हो जाती है ml square by 12 अब हमारे इस axis के about इन तीनों rod की वजए से जो भी moment of energy है वो this plus this यह हो जाएगा तो हमारा final answer जो आएगा i इनको i1 i2 कुछ भी बोल दो i is equal to 2 by 3 plus 1 by 2 plus 1 by 12 ml square यह हमारा answer आगे इसकी value हो जाती है 15 by 12 ml square यह हमारा answer है यह भी एक बहुत अच्छा question है हमें इस axis के about इस axis के about moment of energy है पता करना है इसे हम पता कैसे कर सकते हैं यहां पर कोई perpendicular axis theorem या parallel axis theorem का use नहीं होने वाला है यहां पर दूसरा concept यूज होगा देखो हमें एक disk का moment of inertia पता है लेकिन यहां पर एक hollow disk है बीच में डूसरी disk गायब है तो क्या मैं इसको कुछ ऐसा assume कर सकता हो कि मानलो मेरे पास एक solid disk थी और दूसरी एक उतने ही negative mass density वाली disk थी इन दोनों को अगर मैं add कर दूँगा तो मुझे कुछ एक इस तरह की hollow disk मिल जाएगी नेगेटिव मास exist नहीं करता है लेकिन center of mass में भी हमने ऐसे questions किये हुए है अगर इसका mass है M और इसका area है A तो इसकी कुछ density होगी जिसे हम aerial mass density या फिर सिग्मा बोल देंगे तो इसकी mass density भी सिग्मा होगी इसकी mass density माइनस सिग्मा होगी और इन दूनों disk को अगर ह इस axis के about moment of inertia को हम पता कर सकते हैं तो यह भी बड़ा असान हो गया इस disk का mass हो जाएगा इसका area multiplied by इसकी mass density तो mass density into area इसका radius है r2 तो pi r2 square यह हो गया इस वाली disk का mass similarly यह बीच वाली disk का mass हो जाएगा इसका negative mass होगा तो यह आजाता है minus sigma pi r1 square अच्छा इस वाली disk का moment of inertia कितना हो जाता है mr square by 2 तो sigma pi r2 square यह इसका mass है into r2 square divided by 2 यह इस वाली disk का moment of inertia आगया दूसरी disk का moment of inertia इसी तरीके से आजाएगा इसका mass है minus sigma pi r1 square mr square by 2 का formula लगा दो तो वो जाता है r1 square by 2 इन दोनो moment of inertia को add कर देंगे तो हमें हमारी इस disk का moment of inertia मिल जाएगा उसकी value कितनी आती है देखो यहां से इसकी value आ जाती है sigma pi r2 की power 4 minus r1 की power 4 divided by 2 बस अब हमें sigma की value पता करनी है sigma की value क्या है mass divided by इसका area ये वाली disk का इस disk का area कितना है इस disk का area pi r2 square minus pi r1 square ये है disk का area mass divided by this area हमें पता करना है ये है sigma और ये लोग answer आपेगा इस sigma की value को यहां रख देंगे तो इससे हमारा answer आ जाता है i is equal to m pi से pi cancel हो जाएगा sigma की value हमने रखी है m by 2 r2 की power 4 minus r1 की power 4 divided by r2 का square minus r1 का square ये हमारा answer आ गया अगर इसे हम factorize कर दें तो ये लिख सकते है m by 2 r2 का square minus r1 का square r2 का square plus r1 का square और नीचे में था हमारे पास r2 की power 2 minus r1 की power 2 और ये दोनों कट जाएंगे हमारा final जो answer बच जाता है वो कुछ ऐसा बच जाएगा r2 square plus r1 square ये हमारा final answer ये आ जाता है ये आ गई हमारी i की value अब हम चाहें तो मान लो इस axis के about ऐसे वाले rotation में i naught ये भी पता कर सकते हैं अगर ये है i naught तो क्योंकि symmetry के हमारे पास तो इस के about भी होना चाहिए i naught perpendicular axis theorem से हम लिख सकते है i naught plus i naught is equal to i i की value कितनी है m r2 square plus r1 square तो यहां से हमारे i naught की value आ जाती है i naught is equal to m by 4 r2 का square plus r1 का square इस question में हमारी जो rod है वो थोड़ा टेड़ी है मतलब पहले हम rod को इस तरीके से घुमाते थे या फिर इस edge पर पकड़के घुमाते थे अब की बार rod कुछ ऐसी टेड़ी है और कुछ इस तरीके का rotation उसका हो रहे है इसका हमे moment of inertia पता करना है उसे हम कैसे पता कर सकते हैं जरा सा मास है तो हमें यह वाले distance उसका square करके add करना है इस वाले मास में भी यह वाले distance add करना है अच्छे अगर यह rod है इसको मैं इस तरीके से ऐसे पिछकाऊं कि axis से किसी का भी distance change ना हो तो हमें कुछ इस तरह की rod मिल जाएगी अगर यह वाली length थी L तो हमारी यह वाली length कितनी आ जाएगी वो हो जाएगी L cos theta क्योंकि यह वाला angle था theta तो इसको आप effectively ऐसा समझ सकते हो हमारे पास ऐसी rod की वज़े एक इस तरह की rod है जिसकी length थोड़ी छोटी होगी और वो length है L cos theta तो हमारा moment of inertia आ जाता है I is equal to mass into length square by 12 य length की value है L cos theta तो moment of inertia की value आ जाएगी I is equal to M into L square cos square theta divided by 12 यह हमारे पास moment of inertia आ जाता है इस question में हम moment of inertia कैसे पता करेंगे यहां पर हमारे पास total mass है M तो हम एक काम करते हैं इसको तीन छोटी-छोटी rod में divide कर लेते हैं तीनों का mass हो जाता है M by 3 M by 3 M by 3 M by 3 rods को हम नाम दे देते हैं rod number 1, rod number 2 और rod number 3 अच्छा है rod number 3 का contribution क्या होगा देखो rod number 3 का हर एक particle इस axis से कितना दूर है एक fixed distance दूर है और अगर यह length थी L तो वो length भी हम बता सकते हैं यह वाली length हो जाएगी L cos 30 degree यह होगा 30 degree तो I 3 rod 3 की वज़े से जो moment of inertia में contribution है उसकी value हो जाती है पूरा का पूरा mass जो है M by 3 into distance का square distance है L cos 30 degree का square यानि M by 3 L square cos square 30 degree cos 30 होता है root 3 by 2 तो इसकी value हो जाती है M L square 3 by 4 into 3 यानि की M L square by 4 यहाँ पर यह जो L है यह वाली length नहीं है L यह वाली length है अब rod 1 और rod 2 की वज़े से जो भी contribution होगा वो same होगा क्योंकि हमारे पास symmetry है अच्छे यह जो rod 1 है उसके सभी masses को मैं थोड़ा-थोड़ा तोड़ के मीचे गिरा दों इस axis पर ले आओ मानलो इस वाले mass को मैं तोड़के यहाँ पर ले आए तो इस mass का देखो axis से distance change नहीं हुआ है तो हम इस rod को assume कर सकते हैं कि वो rod अगर यहाँ इस तरीके से भी होती तो भी same moment of energy आता क्योंकि यहाँ से कोई भी particle इदर आ रहा है basically हमने उसको इस तरीके से pitch का दिया है इसकी rod की length थी L लेकिन इस वाली rod की length कित्ती हो जाएगी L cos 30 degree क्योंकि यह वाला angle 30 degree है i1 यानि कि moment of inertia में rod number 1 का contribution अच्छा इसकी value हो जाती है ml square by 3 यहाँ यहाँ पर mass क्या है rod number 1 का mass है m by 3 length क्या है length है L cos 30 degree तो वो भी हम change करेंगे यहाँ पर आ जाता है L cos square 30 degree इसकी value हो जाती है ml square by 3 into 3 into cos square 30 आ जाता है 3 by 4 यह cut गया और answer जाता है ml square by 12 यह था rod number 1 का contribution symmetry के साब से rod number 2 का भी contribution उत्ते ही होगा तो यही value आ जाती है i2 की भी i2 is equal to i1 is equal to इतना हमें चाहिए इन तीनों rod की वज़े से हमारा total moment of inertia इस axis पर कितना होता है उसकी value आ जाती है i is equal to i1 plus i2 plus i3 यानि की ml square by 4 plus 2 into ml square by 12 और इसकी value आ जाती है 5 ml square by 12 यह आ गया हमारा answer इस सवाल को एक बार faces समझते हैं हमारे पास total mass था m तो हमने उसे तीनों rod में बराबर हिस्से में बाट दिया m by 3 m by 3 m by 3 अब यह वाली जो rod है यह वाली जो rod है उसका पूरा का पूरा mass इस distance पर है यह वाला distance किता है अगर यह distance l था तो यह angle है 30 degree और इसकी value लाती है l cos 30 degree और हमने i3 यानि की rod number 3 के कारण moment of inertia हमें contribution निकाल लिया फिर हमें rod number 1 और rod number 2 के कारण contribution निकालना था symmetry से हम देख सकते हैं दोनों के कारण बराबर contribution आएगा और उसको हम assume कर सकते हैं कि हमारे पास एक rod है जिसकी length है l cos 30 degree इस तरीके से और उसका mass भी हो जाता है m by 3 तो उससे हमने i2 और i1 निकाल लिया तीनों को हमने add कर दिया तो हम radius of gyration इसको gyration बolते gyration नहीं बोलेंगे radius of gyration gyroscope होता है लगी है तो वहीं से term हम आई है ya puis यहां से gyroscope आय है हम बोलते है gyration radius of gyration क्या होता है हमारे पास जितने भी moment of inertia आते है कुछ इस तरीके क्या हते है mr square या फिर mr square by 2 या फिर mr square by 12 इस takray के moment of inertia आते है अब radius of gyration के हिसाब से हम एक radius define करते हैं उसको बोल देते हैं mk² हमारा moment of inertia हमेशा होना चाहिए इस case में भी हम बोल देंगे mk² है इस case में भी हम बोल देंगे mk² है हमेशा बोल देंगे moment of inertia की value mk² है तो यहाँ से हमें पता चलता देखो m से m cancel और हम लेख सकते हैं k is equal to r divided by root 12 या फिर k is equal to r divided by 2 root 3 यह radius of gyration हा गया किस case में इस case में इस case में radius of gyration अलव होगा इस case में radius of gyration अलव होगा जैसे इस case में radius of gyration k की value आजाती है exactly r के बराबर यहाँ पर k की value आजाती है k is equal to r divided by root 2 मान लो हमारे पास एक sphere है उसका mass है m radius है r उसका moment of inertia क्या होता है 2 by 5 m r square ये कौन सा sphere हुआ ये solid sphere हुआ hollow sphere का 2 by 3 होता है तो इस moment of inertia को भी हम बोलतेंगे कि इसकी value m k square है यहां m से m cancel आगे और हमारे k की value आजाती है k is equal to r into root 2 by 5 ये radius of gyration for solid sphere आगे बस एक हमने ऐसा concept बना दिया कि ये 2 by 3, 4 by अजीब अजीब सी जो terms आती है हमें ये याद ना रखना पड़े हम directly question मी दे देता है कि एक pulley है उसका moment of inertia पता करो अगर उसका radius of gyration इतना है बहुत ही simple concept है कभी future में घाम आएगा इस question में हमारे पास एक mass दिया गया है और उसका moment of inertia दिया गया है अभी कुछ भी object हो सकते है disk हो सकते है या फिर कोई भी चीज हो सकती है मानलो ऐसी आजीब सी टेडी मिडी सी और इस axis के about हम उसे घुमा रहे है moment of inertia इतना आता है हमसे पुछागा है radius of gyration क्या है तो हमें बताए i is equal to m k square i की value कितनी है 20 mass की value है 5 k square यहां से k की value आजाती है k square is equal to 4 k is equal to 2 meter units के हिसाब से meter में आएगा तो radius of gyration आगया 2 meter होगा गई यहां से radius बनाओ 2 meter ऐसे कुछ आएगा उसका use क्या है बाद में आप देख हुए इसका use क्या है इस तरीके से radius of gyration बस define कर दिया है center of mass हम जानते हैं क्या होता है अगर हमारा पास कोई भी rigid object है तो हम ऐसा assume कर सकते हैं कि एक point होगा जहांपे इसका पूरा का पूरा mass concentrated होगा वही हो जाता है center of mass तो अब यह newton's second log होता है to be net external force है तो मैं उसे f net लिख देता हूँ total external forces is equal to mass into acceleration of center of mass तो a cm इसका क्या मतलब होगा मानलो हमारे पास दो rod हैं जो हवा में तैर नहीं है इस तरीके से और एक case में मैं center से इस तरीके से force लगाता हूँ दूसरे case में मैं इस edge पर force लगाता हूँ force की value सेम है f इस case में पहले वाले case में इस body सिर्फ इस तरफ चले आएगी body इस तरीके से rotate नहीं करेगी और इसका जो भी acceleration आएगा वो हम इस equation से पता लगा सकते हैं दूसरे case में body में देखो इस तरीके से घूमने की एक tendency है body इस तरीके से घूमते हुए जाएगी लेकिन इसके भी center of mass का कुछ acceleration होगा इधर a cm और वो a cm हम इस equation से पता कर सकते हैं यही बस हमें ध्यान देना है मानलो हमारे पास एक पईया है वो पईया इस तरीके से घूमता हुआ जा रहे है अब पईया घूमता हो जा रहे है तो यहाँ पर velocity of center of mass जिसे मैं VCM लिख दूँगा वो हमेशे constant होती है मानलो हमारी काज चल रही है तो पईया का center of mass constant velocity से जा रहा होता है अब आप नीचे वाले point पर पईया को देखोगे तो वो रुका हुआ है उपर वाले point पर पईया कुछ ज़्यादा तेजी से जा रहा है इस वाले particle की velocity हो सकता है कुछ इस direction में हो इस वाले की कुछ इस direction में हो लेकिन center of mass की velocity constant होती है center of gravity भौधी अजीब सा concept है इसकी definition देखो इसमें लिखा हुआ है कि point where the total gravitational torque on the body is zero अब इसका मतलब क्या हो gravitational torque क्या होता है इस rod को देखो इसमें बहुत सारे छोटे-छोटे इस तरीके के particles है तो ये वाले particle पर नीचे की तरफ gravity लग रही होगी इधर भी नीचे gravity लग रही होगी सभी point पर इस तरीके से नीचे gravity लग रही है तो हम assume कर सकते हैं कि ये जितने भी छोटे-छोटे forces लग रहे हैं वो सब इखटा होगर के नीचे एक force लगा रहे है total F is equal to mg और ये किस point पर लगता है center of mass पर तो अकसर अब center of mass पर देखो center of mass के about center of mass के about कोई torque नहीं लग रहे है ये rod घुमते वए नहीं जाती है ऐसा इसलिए हो पाए है क्योंकि जो gravitational force है वो सभी जगे constant लग रहे है अब मान लो ऐसा assume करो कि हम किसी ऐसे planet पर चले गा है जहांपर gravity सिर्फ एक area में लग रही है यहाँ पर नीचे की तरफ gravitational force है बाकी जगे पर नहीं है तो rod की कुछ parts पर नीचे की तरफ force लगना शुरू हो जाएगा mg mg उनका जितना भी mass है उसके साब से force लग रहे है ये बाकी जो area इसमें कोई force नहीं लग रहे है ऐसे कि इसमें क्या होगा ना तो इसको समझें कैसे ये देखो इसमें हर एक part का कुछ mass है लेकिन सबकी वज़े से नीचे बराबर force लग रहा है तो इस पर कोई torque नहीं है इसको मैं ऐसे ऐसे move करूँ ये घूमता नहीं है देखो ये fix है क्योंकि center of mass की about force लग रहा है हम घूमा सकते इस पार क्या हो रहा है जब मैं ऐसे force लगा रहा हूँ ना तो सिर्फ इस part में नीचे की तरह force लगता है तो ये घूमने की इस पर tendency आ जाती है इस case में अगर मुझे घूमने से से बचाना है तो मुझे जू इसका center of gravity होता तो वहाँ पर मैं इस तरीके से hinge बना देता तो शायद ये नहीं घूमता तो बस center of gravity का इतना से concept है हमारे case में जब-जब uniform gravity होगी तो center of gravity और center of mass exactly same होता है कुछ नहीं होता है difference इसका खाली technical term है जान लो equilibrium equilibrium क्या होता है equilibrium की definition है कि linear and angular momentum must be constant इसका क्या मतलब हो देखो linear momentum तो हम जानते है अगर यह ball उदल जा रही है तो जाती ही जाने चाहिए यानि इसका कोई acceleration नहीं है यानि इसके उपर force net zero है same चीज होती है angular उसमें अगर हमारे पास कुछ angular momentum है यह कुछ घूम रही है तो यह घूमती ही रहनी चाहिए इसका मतलब यह घूम रही थी तो घूमती ही रहनी चाहिए रुकनी नीचे और अगर रुकी ही थी तो रुकी ही रहनी चाहिए गूमनी नीचे यह बस यह है equilibrium तो अब मानलों मैं दो case बताता हूँ आपको इस case में हमने इसके उपर दो forces लगा दिये दोनों forces symmetric है नीचे जाएगी तो रॉट सीधे ऐसे नीचे आती जाएगी इसमें घूमने की tendency नहीं है अब यह घूमे की नहीं है लेकिन सीधे नीचे आ रही है तो इसके उपर नीचे की तरफ कुछ acceleration आ जाएगा कुछ acceleration आ गया दूसरा case देखो यहां पर हमने force उपर लगाया है और एक force नीचे लगा दिया है इस बार इस body की उपर net force 0 है एक force उपर है एक force नीचे है दोनों force cancel out हो जाने चाहिए लेकिन क्योंकि अलग अलग जगह पर लगाया है इस बार यह इस तरीके से घूमने की कोशिश करेगी तो ना ही यह equilibrium में है ना ही यह equilibrium में अगर हमें कुछ equilibrium चाहिए होता तो हम मान लो ऐसा कर सकते थे इस case में एक force आप नीचे यहाँ पर लगा दो F और एक force आप यहाँ पर लगा दो F इन दोनों forces को उटा दो इस case में total net force भी zero हो जाता है और कोई torque भी नहीं आ रहा तो यह body equilibrium में हो सकती है equilibrium का एक example देखते हैं मान लो हमारे पास एक rod इस तरीके से लटके हुई है अब इसके उपर नीचे की तरफ force लगा रहा होगा gravity का तो यह देखो वो लगेगा center of mass पर उसकी value कितनी हो जाती है mg और इसके उपर दो tension forces भी लगेंगे उपर की तरफ मान लो यह है T1 और यह है T2 हमें पता है कि अगर यह rod equilibrium में है तो इसके उपर net forces और net torque 0 होगा net forces का थो हम बढ़ी आसानी से equation लिख सकते हैं हम क्या लिख देंगे उपर की तरफ वाले forces कौन से है T1 प्लस T2 is equal to कौन सी value हो जाएगी mg यह अगर है हमारी force balance की equation अब हमें torque भी 0 करना है torque लगता है किसी point के अब तो कौन से point के अब टल जीरो ना जी हर एक point के अब तार्क जीरो ना जी आप इस point के अब टलो या इस point के अवा टलो या फिर इस point के अबच अप लूज सभी torque values 0 नइ चाहे नगितel do घुमने की tendency आजाएगी घुमना शुरू करतेगी ठीक है तो पहले हम इस point के हिसाब से torque की value zero कर देते हैं अगर यह पूरी length थी L तो यह वाली length कितनी हो जाती है L by 2 इस point को बोल देते हैं point A, इस point को बोल देते है point B, इस point को बोल देते है point C point A के लिए torque की values लिखते हैं, mg की वज़े से नीचे की तरफ torque लगेगा, मन लोग से हम positive बोल देते हैं torque की value कितनी हो जाएगी, force into distance, कितनी दूरी पे लग रहा है, force की value है mg, कितनी दूरी पे लग रहा है, L by 2 पे, mg into L by 2 T2 की वज़े से इस पर, उल्टे direction में torque लगेगा, T2 उस rod को इस तरीके से घुमाने की कोशिश करेगी तो T2 की वज़े से देखो torque, अगर ये positive direction था, ये negative direction हो जाता है, तो हम लिखेंगे यह आपर minus T2 यानि की force, और कितनी दूरी पर लग रहा है, वो है L दूरी पर, तो ये हमारा answer आज़ाता है, net torque इसकी value होनी चाहिए, 0 यहाँ पर L से L कट जाता है, और हमारे force यानि T2 की value हो जाती है, T2 is equal to mg divided by 2 अब हम point B के about torque को 0 करते है, point B के about equation लिखते हैं, point B के हिसाफ से T1 इस direction में घुमाना चाहेगा, मान लो इस direction को हम positive मान ले, तो torque की value हो जाती है, T1 into distance कितना है, L by 2, क्योंकि ये L by 2 दूरी पर लग रहा है, और T2 की वज़े C rod इस तरफ घुमना चाहेगी, तो वो negative direction हो जाता ह है, इसलिए हम लिख देंगे, T2 into distance कितना है, L by 2, is equal to 0, net torque 0 होना चाहे, यहां समय क्या मिल जाता है, T1 is equal to T2, C point, C point के हिसाफ से torque देखते है, C point के हिसाफ से T1 इस direction में घुमाना चाहता है, मान लो इसे हम positive बोल देते हैं, तो T1 की वज़े से torque आ जाता है, T1 into distance L, Mg अब इ into L by 2, क्योंकि distance L by 2 है, इसकी value भी 0 होनी चाहे है, यहां से हमें value मिल जाती है, T1 is equal to Mg by 2, तो T2 is equal to Mg by 2, T1 is equal to Mg by 2, T1 is equal to T2, और यह force balance है, तो हमारे पास equation आ ही गई है, इस तरीके से हमें equilibrium check करना होता है, बहुत ही आसान है, अब एक काम करते हैं, इस रस्सी को यहां से आते हैं, और रस्सी को लगा जाते हैं, यहां पर, तो क्या है यह वाला distance L by 4 हो गया, और यह वाला distance भी L by 4 हो गया, अब हमें फिर से equilibrium condition चेक करनी है, इस बार यहां पर है T1, अच्छा सोच के बता हो मुझे, T1 की value क्या होगे इस बार, क्या T1 पिछली बार से जादा होगा कि attention थोड़ी जादा होगी, यह center of mass के करीब आ गई है रस्सी, T1 और T2 देखकर हमें पता चलता है कि इस बार बराबर नहीं आने चाहिए, लेकिन हम calculations करेंगे, ओके, पहले हम force balance कर देते हैं, उपर की तरफ forces लग रहे है, T1 प्लस T2, नीचे की तरफ लग रहा है Mg, तो हमा अरे torque की value 0 होनी चाहिए, क्योंकि यह equilibrium है, तो मानलो अगर हमसे T2 की value पूछी होती, तो मैं 0.1 about torque balance करता है, मुझे directly T2 की value मिल जाती, कैसे, देखो, 0.1 about अगर मैं torque balance करूं, तो Mg से नीचे घुमाने की कोशिश करेगा, मानलो वो direction positive है, तो Mg और कितनी दूरी पर लग रहा है, Mg लग रहा है, L by 4 distance पर, is equal to, इसकी वज़े से जित्ता भी और इस direction में होगा, उसकी value हो जाती है, T2 into, कितनी दूरी पर लग रहा है, L by 4 plus L by 2, यानि 3 L by 4, L से L कट गया, और 4 से 4 कट गया, T2 की value हो जाती है, T2 is equal to Mg by 3, directly हमारा answer आ गया, T2 हमें पता चल गया, मानलो ह हम से T1 पूछा होता, उस case में हम point C के about torque balance कर देते, point C के about मानलो, Mg से नीचे घुमाने की कोशिश कर रहा है, तो उसकी वज़े से torque कर आता है, Mg into L by 2 is equal to, T1 उसे उल्टे direction में घुमाने की कोशिश कर रहा है, T1 into, उसका distance कितना है, 3 L by 4, यहान से L से L कट जाता है, और हमार T1 by 3, देखो T1 is equal to 2Mg by 3, T2 is equal to Mg by 3, दोनों को जोड़ दोगे तो हमें यह equation पहले ही मिली हुग है, T1 plus T2 is equal to Mg, अगर मैं रसी को एकदम यहाँ पर लिया हूँ, तो यह हो जाता है T1, इस case में क्या होगा, T1 plus T2 is equal to Mg, लेकिन अगर मैं point C के about torque balance करूं, point C के about torque balance करते दे हो, Mg की वज़े से यह इस तरह घूमना चाहेगी, Mg into L by 2, क्योंकि यह वाला distance है L by 2, तो यह आगे हमारा Mg की वज़े से torque, और T1 की वज़े से ultra direction में torque होगा, उसकी value सेम होनी चाहिए, तो T1 into L by 2, यहाँ समय क्या मिलता है, L by 2 से L by 2 cancel हो जाता है, हमें मिल जाता है T1 is equal to M Mg, अब T1 की value Mg हो गई, तो T1 plus T2 मिलकर के Mg थे, यानि कि T2 is equal to 0, अच्छे अगर मैं यह point है B, point B के about torque balance करता हो, point B के about torque balance करते है, point B से हमारे पास A की force है, सिर्फ T2 का force लग रहा है, T2 की वज़े से force लग रहा है, और torque आ जागा T2 into L by 2 is equal to, अब net torque 0 होना चाहिए, तो इ है, और एक काम करते हैं, हम रसी को और इदर move कर देते हैं, अब हम देखते हैं कि कभी भी हम torque को balance नहीं करा पाएंगे, कोई भी torque 0 नहीं होने वाला, किसी भी point के about देख लो, एक point के about मैं देखने की कोशिश करता हो, मानलो center of mass के about करते हैं, तो उससे मैं पता चलता है, T1 into L by 4, plus, देखो T1 भी दर घुमाने की कोशिश करेगा, T2 भी दर घुमाने की कोशिश करेगा, plus T2 into L by 2 is equal to 0, यहां से हम देख सकते हैं कि T1 by 2 plus T2 is equal to 0, या फिर हम लेख सकते हैं कि T1 is equal to minus 2 T2, अब एक बात बताओ, क्या tension negative हो सकती है, tension negative नहीं हो सकती, Tension या तो 0 हो जाएगी, negative कैसे होगी, इसका मतलब यह equilibrium में आई नहीं सकती, यह rod इस तरीके से equilibrium में नहीं रह सकती, अगर यहां पर हम रसी की जाएगे कोई solid object लगा दे, मानलो ऐसे pen अटका दिया, तो ज़रूर यह tension negative हो सकती है, tension किया इसको खीचने वाला force था, negative मतलब इस case में हमारे पास इस direction में T2 आजाएगी, net force इस direction में आजाएगा, तब जरूर यह equilibrium में आ सकती है, इस question में हमने बंदर को फांसी पे लटका दिया है, अच्छे यह अगर length L है तो यह है L by 3, और यह वाली length है 2 L by 3, ठीक है, हमसे पुछा किया कि इसमें इस वाली rod में normal reaction कितनी होगी, और यह वाला angle है 37 degrees, ठीक है इसे परदा करने की कोशिश करते हैं, मानल लो इसमें normal reaction लग रही थी N, हमें इस rod का free body diagram बनाना है, यह है हमारी rod इस तरीके से, अब इस rod पे नीचे की तरफ force लग रहा है, एकदम edge पे, mg, जो हमारे बंदर का mg है, इस rod के उपर इस direction में एक force लग रहा होगा, normal reaction का, इसके angle कितने देखो, उपर की तरफ angle हो जाएगा, 37 degree, तो normal reaction का एक component इस तरफ आजाएगा, और एक component उपर की तरफ आएगा, हमें सिर्फ उपर के direction वाले component की वज़े से, इस point पर torque मिलेगा इस तरीके से, ठीक है, तो उपर वाला component कितना हो जाता है, n cos 37, यानि की, n into 4 by 5, इस point के about, अब हम torque balance कर देंगे, तो mg इस तरफ घुमाने की कोशिश करेगा, और यह normal reaction इस तरफ घुमाने की कोशिश करेगा, mg into distance है, l, should be equal to, उपर की तरफ हमारा पास force कितना है, n into 4 by 5, यह है force का perpendicular direction वाले component, into इसका distance कितना है, 2l by 3, 2l by 3, n is equal to 15 by 8 mg, यह हमारी normal reaction की value हो गई, इस beam में कुछ normal reaction होना चाहिए, अब इस beam की उपर आप net force देखोगे, तो वो भी 0 होना चाहिए, तो इस hinge पर कुछ reaction लगेगा, एक reaction इस direction में आगा, जो कि इस वाले force के बराबर होगा, और एक उपर नीचे वाले direction में भी कुछ force आ सकता है, क्योंकि हमारे पास net force अभी भी उपर नीचे वाले direction में 0 नहीं है, तो वो भी आप calculate कर सकते हो, calculate करके देखो, यह question भी काफी आसान है, थोड़ा lengthy है, लेकिन काफी आसान है, इसे मैं नहीं solve करूँगा, खाली बताते हम किस तरीके से solve किया जाएगा, हमारे पास एक थुद का कुछ weight लग रहा है force, w is equal to mg, उसके उपर एक और हमने object रख दी, जो कि नीचे की तरफ w1 force लगा रही है, तो हम किसी भी point पर torque balance कर सकते हैं, मान लो हम इस point पर ही torque balance करना चाहें, तो कर सकते हैं, p की वज़े से नीचे की तरफ torque आएगा, g की वज़े से भी नीचे क distance कर देना, और आपको answer मिल जाएगा, दूसरी equation मिलेगी हमें force balance है, उपर की तरफ क्या क्या forces लग रहा है, एक लग रहा है r1, दूसरा लग रहा है r2, और नीचे की तरफ forces क्या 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 लग रहे है, w plus w1, यह force balance equation है गई, एक torque balance वाल equation लगाओ, और question solve हो जाएग, हमारे पास एक half ring है, और हमें बताना है कि equilibrium में है, तो string में tension कितनी होगी, अब इस सवाल बहुत ही आसान है, लेकिन यहाँ पर एक concept use हो गया है, center of mass का, देखो, यहाँ पर एक यह hinge है, तो hinge में भी कुछ force लग सकता, उपर की तरफ, इस direction में, इस direction में, tension कुछ force लगाएगी, वो इस direction में होगा, यहाँ पर इस direction में tension है T, और इसकी उपर gravity की वज़े से भी नीचे की तरफ force लगेगा, इसका center of mass इदर कहीं होगा, उसकी वज़े से, नीचे की तरफ force लगेगा mg, हमें hinge reactions, पता नहीं करने है कि hinge ने कितना force लगाए, तो हमें काम क distance पता होना चाहिए, यह वाला distance हमें center of mass से पता चलता है, अगर हमारे पास कोई भी ऐसी ring है, तो ring का center of mass कुछ उपर यहाँ पर होता है, वो distance कितना होता है, 2R upon pi, तो यहाँ पर यह वाला distance हो जाता है, 2R upon pi, tension की वज़े से कुछ इस direction में force लगेगा, तो हम कौन से tension लेंगे, यह है tension T, और distance यह वाला distance, जिसकी value हो जाती है 2R, तो tension into 2R is equal to, नीचे की तरह force लग रहा है mg, लेकिन किस distance पे लग रहा है, तो force into distance, distance होता है, यह perpendicular distance हम लेते हैं, यह वाला distance हमें चाहिए, और यही वाला distance ह 2R upon pi, यह वाला distance नीच होगा, क्योंकि हमें perpendicular distance लेना होता है, यह distance लेने की गलती मत करना हमें, perpendicular distance, यह वाला distance लेना होता है, यहां से मारा answer आ गए, यह ऐसे हो जाएगा, और T is equal to mg divided by pi, mg से कमी tension होगी, यहां पर याने की, बहुत आसान था, अगर हम इस hinge की reaction forces पता करना है, तो हम वो भी पता कर सकते है, देखो अगर यह हमारी body है, तो body के उपर इस direction में forces balance होने चाहिए, इस direction में forces balance होने चाहिए, x direction में जो forces लगेगा, hinge ने मानलो कुछ, इस direction में force लगा दिया, rx और इस direction में force लगा दिया, ry, तो हम देख सकते, ry is equal to mg, क्योंकि उपर नीचे में forces बराबर होने चाहिए, और हम देख सकते, rx is equal to tension t के बराबर, tension t की value याई है, mg divided by pi, तो यह हमारी hinge reactions भी बड़ी आसानी से निकल आई, यह हमारी कुछ real life examples हैं कि torque हम कैसे balance करते हैं, मानलो यहाँ पर नीचे की तरफ force लग रहा है, mg, तो हम मानलो इस वाले point के अबाव, torque balance कर mg को हम multiply करेंगे, इस distance है, क्योंकि यह है हमारा perpendicular distance, और mg को हम multiply करेंगे, इस distance है, यह है हमारा perpendicular distance, देखो mg से इस तरफ घुमाने की कोशिश करेगा, tension t से इस तरफ घुमाने की कोशिश करेगा, और हम इस तरीके से tension t calculate कर सकते हैं, यहाँ पर देखो force लग रहा है, नीचे की त कर रहे हैं तो mg इस तरफ घुमाने की कोशिश करेगा टेंशन का यह component ऊपर की तरफ घुमाने की कोशिश करेगा लेकिन यहां पर पीछे की तरफ भी फोर्स लग रहा है जो हम काउंटर वेट्स बोलते हैं जो पीछे की तरफ फोर्स लगा रहा है तो इसकी वज़े से भी कुछ नीचे की तरफ टॉर्क आ जाएगा वह भी हमें इस तरफ टेंशन लगेगी तो यह आर्म इस तरफ घुमने की इसमें टेंडेंसी आ जाएगी इसी तरीके से यहां पर यह जो पिस्टन है अगर यह उपर यह तरफ फोर्स लगाएगा तो यह वाला देखो कहां पर इस जगह पर हिंज है तो यह इस तरफ घुमने की आहम कोशिश करेगा इस तरीके से यह हमारा जैसी भी मशीन इस तरीके से काम करती है यह क्वेश्चन है इसमें बताना है कि इनमे एकिलीवरियम में हो सकती है यहां पर डेखो रड के उपर नीचे की टरफ फोर्स लग रहा बात्तर फोर्स और नेट फोर्स भी 0 होने चीह यहाँ पर कुछ normal reaction इस तरफ लगेगी, हो सकता है mg और normal reaction आपस में एक दूसरे को balance कर भी रहे, लेकिन इस tension को balance करने के लिए कोई force नहीं है, तो इसका center of mass इस तरफ move करना ही है, और हम देखेंगे कि यह इस तरीके से घुमती है, इस case में भी देखो उपर की तरफ कुछ force लग पर हो सकते हैं, लेकिन फिर भी हमारे पास एक net force इस direction में बचता है, इसलिए यह भी equilibrium में नहीं है, यहाँ पर भी same case से देखो उपर की तरफ normal reaction लगी, यह नीचे की तरफ mg लगेगा, इस direction में हमारे पास tension की वज़े से एक उपर component, एक इधर component, इस बार net force इस direction में आ गया, तो यहाँ पर भी equilibrium नहीं है, इस case में देखो, उपर की तरफ force लग रहा है normal reaction, नीचे की तरफ force लग रहा है mg, और उपर की तरफ लग रहा है tension T, अब यह तीनों मिल करके 0 हो सकते हैं, क्योंकि इस बार कोई भी x direction में हमारे पास force है ही नहीं, तो यह वाला equilibrium में आ सकता है, औ टॉपल क्या होता है, मानलो हमारे पास कोई डबा है और यह मानलो हमारे डबा रखा हूँ, इसके उपर मैं force लगाता हूँ ऐसे, तो यह आगे से रख रहा है, क्योंकि force लगेगा तो अधर acceleration में हो, पर मानलो friction बहुत जादा है, जैसे इस case में अब देखना friction बहुत जादा है, तो friction मैं जितना इदर force लगाँगा, उतना ही friction पीछे की तरह भी लग जाएगा, मैं force लगाता हूँ, तो friction आगे नहीं जाना देता है, लेकिन यह इस तरीके से मुड़ जाता है, और इसी को हम बोलता है, टॉपल, तो टॉपल में एक rotation होता है, यह रोटेट कर रहा है, क इस case में अगर मैं यहां से force लगाँगा, तो इस axis के about, यह एक axis होगा, देखो इदर कहीं जा रहा होगा, पीछे, इस axis के about यह इस तरीके से topple हो जाता है, टॉपल को थोड़ा detail में समझते हैं, हर एक object पहिमान लो, इस solid object है, तो इसके center of mass पर नीचे की तरह force लग रहा होग Mg, और equilibrium में है, तो इसके उपर center में ही, उपर की तरह force लग रहा होगा, normal reaction N, अब किसी भी point के about देख लो, net force भी 0 है, net torque भी 0 है, मैंने अब force लगाना शुरू किया, मैं side में एक force लगाता हूँ, यहां पर इस तरीके से force F, अब x direction में friction उसको रोखने की कोशिश करेगा, तो हमाई पास नीचे की तरफ वाजाता है, friction का force F, अगर हमें बूला गया कि काफी friction है, sufficient friction है, तो हम जानते है F का magnitude और friction का magnitude दोनों बराबर हो जाएगे, तब ही तो box आगे move नहीं करेगा, अब किसी भी point के about मैं देख सकता हूँ, कि force की वजए से, कुछ इस direction में torque है, तो यह box इस तरफ move करने की कोशिश करेगा, अब इस case में क्या होगा, अगर normal reaction यहाँ नहीं होता, normal reaction माल लो इस जगे लग रहा होता, तो इस normal reaction की वज़े से कुछ torque होता, इस mg की वज़े से कुछ torque होता, और इन तीनो torque की वज़े से हमें देखना है कि क्या net torque 0 हो पा रहा है या नही अगर net torque 0 नहीं है तो box topple हो जाएगा और घूम जाएगा, यही calculations करते हैं, इस question में नीचे की तरफ लग रहा है mg, देखो mg shift नहीं हो सकता, लेकिन मैं अगर उपर यहाँ पर force F लगाता हूँ, तो पीछे की तरफ लग जाता है friction का force F, और normal reaction shift हो जाता है, इसे हम बोलते है shifting of normal reaction, मान लो पहले normal reaction अगर यहाँ लगता था, तो इस बार normal reaction यहाँ कहीं लगेगा, n, n की value mg होगी, क्योंकि उपर नीचे वाले direction में forces तो बराबर होने चाहिए, वो change नहीं हो सकती, लेकिन वो कहाँ लग रही है, वो change हो जाता है, मान लो यह जितना shift होई है, इस distance को हम बोल की A है, अगर यह body topple नहीं हो रही है, इसका मतलब यह equilibrium में हो, net torque 0 है, अब किस point के about, हर एक point के about torque 0 है, हम कौन से point के about torque calculate करें, हमें एक ऐसा point लेना चाहिए, जिससे काफी सारे forces पास हो रहे हो, तो हमारी calculations काफी आसान हो जाती, मान लो मैं इस point के about torque 0 कराता हूँ, ठीक है, इ उसे मैं मान लो positive direction बोल देता हूँ, तो force की वज़े से torque है, F into distance, perpendicular distance देखना में, तो यह देखो, actually perpendicular distance है, यह perpendicular, F into A, mg की वज़े से भी कुछ positive direction में torque है, तो plus mg into mg कित्ती दूरी पे लग रहा है, अब देखो, mg का perpendicular distance देखना में, तो यह है perpendicular distance A by 2, mg into A by 2, और normal reaction भी लग रहा है normal reaction की वज़े से negative torque है, तो is equal to normal reaction का distance कितना है, normal reaction यहां से A by 2 plus X, A by 2 plus X, यह आगया हमारा top balance equation, इससे हमें X की value पता चल जाएगे, रहे को, n की value कितनी है, n की value है, mg, आगया हमारी equation solve कर लिया, हम किसी और point के हिसाब से भी calculations कर सकते थे, है, अगर हम इस point के about torque देखना चाहे है, तो force F की वज़े से इस direction में torque है, normal reaction की वज़े से भी इस direction में torque है, और mg की वज़े से ultimate direction में torque है, तो force की वज़े से जो torque है, force into distance, distance कौन सा perpendicular distance, तो देख Québec force इस direction में लग रहा है, लग रहा है, perpendicular distance ये वाला है ये वाला distance perpendicular distance है तो force into perpendicular distance is A plus इसी direction में normal reaction की वज़े से ये force है sorry torque है normal reaction कितनी दूर है perpendicular distance इस पर ये वाला हो जाता है ये वाला distance N into A by 2 minus X क्योंकि ये वाला distance हो जाता है A by 2 minus X is equal to Mg की वज़े से ultra direction में torque है is equal to Mg किती दूरी पर लग रहा है A by 2 से यहां भी normal reaction की value तो होगी Mg के बराबर ही तो अब आप इससे solve करोगे आपको फिर से X की same value मिलने वाली है और इस तरीके से हम X की value calculate कर सकते है हम देखते हैं कि ये shift हो जाती है normal reaction shift हो जाती है अच्छा एक बात बताओ normal reaction maximum कितना shift हो सकती है ये normal reaction maximum इस edge तक आ सकते है normal reaction हो सकता है यहां पर ही लगने लग जाओ उपर की तरफ normal reaction उस case में X की value हो जाती है A by 2 तो हम पता भी कर सकते हैं कि maximum force में कितना लगा सकता हूँ कि box topple ना हो हम किसी भी point के about torque calculate कर सकते हैं लेकिन हमें अपनी calculations आसान बनानी है तो हम एक ऐसा point ढूंडेंगे जिसके about maximum forces का torque 0 हो रहा है torque 0 कैसे होता है देखो इस point के about हम देखें normal reaction भी इसी point से जा रहा है friction का force ये भी देखो इसी से जा रहा है तो friction का force और normal reaction की वज़े से कोई torque नहीं आने वाला अब सिर्फ capital F की वज़े से इस direction में torque आएगा इस direction में mg की वज़े से torque आएगा तो हम लिख सकते हैं F into A जो की perpendicular distance है ये वाला is equal to mg into mg का perpendicular distance क्या है ये A by 2 into A by 2 तो force की maximum value जो हम लगा सकते हैं वो आ जाती है force is equal to mg by 2 उससे अधा force लगा दिया तो ये box topple हो जाएगा यहाँ पर देखो हमारी पास एक block है जिसे हमने दीवार पर सटा रखा है और कुछ force लगा है अच्छा इसके उपर मैं इस direction एक force लग रहा हूँ करने के लिए जो normal reaction लगेगी normal reaction की value कित्ती होगी इस direction में हमने force लगा है F तो इस direction में उतनी ही normal reaction होगी अब normal reaction कहीं भी लग सकती है हो सकता है normal reaction यहाँ पर लग जाए या हो सकता है normal reaction यहाँ पर लग जाए torque balance कराने के लिए हम देखें ये भी normal reaction थोड़ा shift होती है मानलो ये shift है x amount से हमें ये x की value पता करनी है अब हमें torque balance करने है forces तो balance हो गए n की value 2mg हो जाएगी है force के बराबर हो जाएगी तो forces balance हो गए हम torque किसी भी point पर बराबर कर सकते हैं लेकिन कौन सा point ले हैं एक ऐसा point धूंते हैं जिससे हमारी calculations आसान हो जाए और वो calculations हम कैसे आसान कर सकते हैं force यहां लग रहा है तो इस line पे कोई भी point होगा उस पे torque की value force की वज़े से 0 होगी friction इस line पे लग रहा है तो इस line पे हम कोई भी point लेंगे तो friction की वज़े से torque की value 0 होगी यानि इस जगे पे अगर मैं अपना point ले लू इसके about में torque की calculations करूँ तो मुझे सबसे आदा आसानी होगी इस point के about हम torque calculate कर लेते हैं यहां पर लग रहा है हमारे पास normal reaction N Mg की वज़े से ये box इस तरफ घूमने की कोशिश करेगा नॉर्मल रियक्शन की वज़े से ये box इस तरफ घूमने की कोशिश करेगा तो हम लिख देंगे torque की value देखो mg कितनी दूर है अगर ये box है A इसकी width है सारी तो ये है A पर mg into A by 2 वे ये A by 2 है into normal reaction नीचे कितना shift हुआ है x से तो is equal to normal reaction into x normal reaction की value कितनी है normal reaction इस force के बराबर है force की value कितनी है हमें दी गई है 2 mg तो लिख देते है mg into A by 2 is equal to 2 mg into x mg से mg कट के है और हमारे x की value आ जाती है A by 4 ये है हमारा answer आ गया अगर हम यहाँ पर force की value f ही रहने दे तो हम देखते हैं x की value आ जाती है x is equal to mg a upon 2f यानि अगर मैं force की value बढ़ाता जाऊंगा कि x की value छोटी होती ही जाएगी force की value बढ़ाता जाऊंगा तो देखो normal reaction बढ़ता भी जाएगा और axis के करीब भी आता जाएगा normal reaction इस तरीके से shift होता जाएगा इस question में हमारे पास एक box है जो इस तरीके से inclined plane पर रखा हूँ है और मैं बूला गया कि friction sufficient है यानि यह ऐसे सरकता नहीं है यहाँ पर friction की कमी आते हैं सरक जाता है बालो मैं इसे यहाँ पर रख दो इसका मतलब friction sufficient होगे अब यह सरके नहीं कितना भी force लगा लो लेकिन अगर मैं angle बढ़ाता जाओंगो तो यह देखो ऐसे टॉपल कर जाता है हमें वहीं बताने कि maximum angle कितना है इसको solve करने के दो तरीके purely हम geometry से भी देख सकते है geometry के हिसाब से यह जो mg है ना mg के नीचे कुछ ना कुछ point होना जाए अगर mg के नीचे कोई point ने है तो यह इस तरफ इस तरीके से गिर जाता है ऐसी हमें feeling आती है लेकिन यह feeling हमें आ क्यों रही है क्योंकि यह torque के concept से ही जूड़ी होगी है तो हम किसी भी point के हिसाब से पहले तो सबसे पहले forces बना लो देखो नीचे की तरफ लग रहा है mg अभी नीचे की तरफ सरकना चाहता है तो इसके उपर इस direction में friction का भी force लग रहा होगा इसके उपर कुछ normal reaction भी लग रही होगी कहां गई normal reaction normal reaction shift हो सकती है तो मानलो normal reaction का में direction इस तरीके से बना देता हूँ जिस वक्त यह box ऐसे topple होने वाला वा उस वक्त इस point के about यह topple होगा तो हम एक काम करते हैं कि इस point के about सारे torque जीरो करते है अच्छा जिस जब यह topple होने ही वाला है इस direction में यह topple होगा तो normal reaction की वज़े से भी इस direction में torque है तो normal reaction चाहेगा कि यह box topple ना हो तो normal reaction एकदम इदर सरकता हो आजाएगा और normal reaction एकदम यहीं लग रहा होगा अब हमारे पास फिर से देखो बहुत सारे points है हम किसी भी point के about torque जीरो कर सकते है लेकिन friction का force भी ऐसे है normal reaction भी यहाँ से निकल गिया तो इस point के about हमाई normal reaction और friction force की वज़े से कोई torque नहीं मिलने वाला तो इसी point के about हम torque जीरो कर लेते है इस mg के दो component होगे एक component इस तरफ होगा जो होता है mg sin theta और एक component इस direction में होगा जो होता है mg cos theta उनका perpendicular distance भी हमें पता है यह normal reaction को तो हटा ही दो mg cos theta लग रहा है इस perpendicular distance पे यहाँ पर उसकी वज़े से कुछ ऐसे torque हम calculate करें और mg sin theta के लिए हमारे पास यह वाला perpendicular distance है देखो यह perpendicular हो गया हम equation लिख सकते है mg sin theta उसकी वज़े से जो torque इस direction में आएगा उसके लिए distance है यह पूरी length 2m theta तो वो हो जाता है सिर्फ 1 meter is equal to opposite direction वाला जो torque है वो कितना है mg cos theta into वो कितनी दूरी पे लग रहा है यह वाली दूरी है 1 by 2 यहां से यह cut हो जाता है और हमारे पास आजाता है tan theta is equal to 1 by 2 आगे हमारा answer बड़ी जल्दी अगर हम उस method से solve करते कि यह mg है mg के ठीक नीचे यह वाला point होना चाहिए तो देखो यह angle theta है तो यह वाला angle भी theta हो जाता है यहां से directly दिखता है हमें tan theta is equal to यह वाली length यह वाली length कितनी है 1 by 2 divided by यह वाली length यह वाली length कितनी है 1 तो tan theta की value directly आजाती है 1 by 2 इस तरीके से हम solve कर सकते है यह भी काफी interesting सवाल है जब हम cycle पर turn करते हैं तो हमें इस तरफ centripetal force चाहिए होता है और वो force कौन लगाता है friction कहां लगता है हमारे पईयों में तो हम cycle मोड़ते होक्त हमें टेड़ी करनी ही पड़ती है क्यों क्योंकि हमें torque balance करना पड़ेगा अच्छा जिस वक्त हम मोड़ते हैं क्या हम equilibrium में होते हैं हम equilibrium में नहीं होते हैं हमारे उपर पुछ acceleration होता है इस तरफ हम माजा रहे होते हैं, टेड़े होते हैं, मोड़ रहे होते हैं लेकिन अगर हम एक ऐसा reference frame देखें जो non-inertial होगा, वो circular motion वाला जो reference frame होगा उस reference frame में हम move नहीं कर रहे होते हैं उस reference frame में हमारे उपर इस direction में centrifugal force लग रहा होते हैं तो मान लो यह हमारी cycle है, इस तरीके से टेड़ी है यह हमारा helmet है या फिर और हमारे उपर नीचे की तरफ force लग रहा होगा कुछ यहाँ पर mg और हमारे उपर friction का force इस तरफ लगता है इस direction में friction का force F हमारे उपर इस direction में एक centrifugal force लगता है m v square by r तो हमें यहाँ पर forces भी balance करने होते हैं और torque भी balance करना होते हैं यहाँ पर देखो ऊपर की तरफ कुछ लग रही होगी normal reaction हम लिख सकते हैं n is equal to mg friction force की अगर हमें value calculate नहीं करनी है तो हम कहाँ पर torque balance करेंगे हम इस point पर torque balance कर लेते m v square by r की वज़े से इस डिरिक्षिन में torque होगा और mg की वज़े से इस डिरिक्षिन में torque होगा अगर हमें यह theta पता करना है और यह height मान vier Flint है कुछ इस length की value है a तो यह वाला जो distance है यह वाला distance आ जाता है a cos theta और यह वाला जो distance है यह वाला distance यह आ जाता है a sin theta हम लिख सकते हैं कि mg into a sin theta is equal to mv square by r into a cos theta यह a से a cancel हो जाता है हमें m से m cancel हो जाता है tan theta is equal to v square upon rg तो जितनी ज्यादा हमारी velocity होगी उतना ज्यादा हमें cycle को टेड़ा करना पड़ेगा नहीं तो हम फिर गिर जाएंगे torque balance नहीं होगा इस तरीके से पलट सकते हैं अच्छा और एक चीज़ देखो जब हम bike को start करके भी stunt मालने की कोशिश करते हैं तो उस वक्त क्या होता है पीछे वाले पईए में power आते हैं पीछे वाले पईए में इस direction में friction का force लगता है हमारी उपर इस direction में लगता है नीचे की तरफ mg का force friction का force अब हम इस से टॉर्क ज्यादा होगा हमारी cycle यह bicycle यह bike है ऐसे आगे से उठ जाई friction का force कैसे जादा हो सकता है friction का force होता है friction is equal to mu times normal reaction और mg का torque कैसे हम कम कर सकते हैं अगर हम यह distance कम करते हैं अगर हम यह distance friction force भी जादा मिलने लग जाता है जो भी possible maximum limit है वो बढ़ जाते हैं इसलिए हमें जब गाड़ी उचकान ही होदी तो हमें पीछे सरकना ही पड़ता है पीछे नहीं सरकेंगे तो यह तो बहुत जादा सब में लिवस है लिवस होता है क्या है बेसिकली मानलो मुझे कोई धकन खोलना है और मैं उसको ऐसे नहीं खोल पा रहा हूं तो मैं उसके बीच में यह जो क्रोबार होता है या ऐसी कोई पेचकर डालके इस तरीके से उठाता हूं तो अब यहां पर मैं यहां फोर्स लगा रहा हूं उसकी वज़य से यह देखो इसे बोल देंगे फलक्रम और यह हो जाता है लोड तो मुझे कम फोर्स लगा करके भी उधर ज्यादा फोर्स लग ज करता हूं यहां पर मैं इधर फोर्स लगाता हूं capital F इस पॉइंट के अबाउट इस पॉइंट के अबाउट टॉर्क हम बैलेंस कर सकते हैं सारे टॉर्क बराबर होने जी तो यहां पर कुछ दूसरा हमें फोर्स मिलता है मानलो उसे बोल देते हैं F2 अब किसी भी एक सिंग हो जाती है L1 ये वाली distance हो जाती है L2, हम लिख सकते है F into L1 is equal to F2 into L2, तो F2 की value आ जाती है F into L1 by L2, अब L1 और L2 का ratio हमें दिखाई दे रहा है, L1 बड़ी है, तो इससे पता चल जादा है कि F2 जो आगे की तरफ force लगा, वो जादा लगा होगा बस यह है mechanical advantage, इसके बहुत सारे examples है, सबसे अच्छा example seesaw वाला game होता है अगर दोनों बच्चों का वजन बराबर है, तो दोनों यहां से same distance पर बैठते है, मान लोग किसी student का वजन जादा है, तो उसकी वज़े से torque ज्यादा लगेगा अब torque balance करना है हमें इस point पे तो उसके लिए हम क्या करेंगे, उसका वजन तो कम नहीं कर सकते, उसका force mg कम नहीं कर सकते, लेकिन उसका distance हम कम कर सकते हैं, तो उस case में हम उसे थोड़ा आगे बिठाएंगे, तो थोड़ा इधर shift हो जाएगा, तो फिर से torque balance हो जाएगा और फिर से दोनों आसानी से खेल सकते हैं, तो जिसका वजन जादा है, वो पूरे time नीचे रह जाएगा यहाँ पर आप इस point के about torque balance कर सकते हैं, मालों यहाँ पर force लग रहा था mg, और मैं उतना हूँ भारी वजन उठा नहीं सकते हैं तो मैं यहाँ पर जो force लगाता हूँ उसकी value कम होती है उठाने के लिए मुझे कम force लगाना पड़ता है क्यों? क्योंकि आप यह distance एक हो यह वाला distance अगर d1 है यह वाला distance अगर d2 है तो force जो मैंने लगाया into d2 is equal to जो उसका वजन है mg into d1 तो मैंने जो force लगाया f is equal to mg into d1 upon d2 यहाँ पर हम देख सकते हैं d1 छोटा है d2 बड़ा है यानि कि मुझे कम force लगाना पड़ा फिर भी मैंने उस सामान को उठा लिया तो ऐसी बहुत सारे हमारे पास examples हैं देखो अपने चारों तरफ आपको कहां-कहां levers देखाई के रहे हैं किसी भी liver के लिए हम बोल सकते हैं जहां पर हम force लगाते हैं जो हम लोग force लगाते हैं वो होता है effort हमने कितना effort मारा तो उसे हम बोल देते हैं e फिर कोई ऐसा point होता है जिसके about हम mechanical advantage ले रहते हो हैं इसको हम बोल देते हैं Fulcrum उसे हम बोल देते हैं F और हम किस चीज को उपर उठाना जाते हैं यहाँ पर वो heavy वाली चीज रखिये माने वो हो जाती है load तो देखो यहाँ पर हमें एक combination देख रहा है L, F, E इसे लिख दिया मैंने L, F, E यह एक तरह का liver हो गया इस case में देखो इस case में सबसे पहले आ रहा है हमारे पास Fulcrum फिर आ रहा है हमारे पास load और फिर आ रहा है हमारे पास effort तो यह दूसरे तरह का liver हो गया F, L, E इस तरीके से अलग-अलग तरह के आप livers देख सकते हैं coupled कौन सा वाला कपल हम इस वाले कपल की बात नहीं करेंगे हम जो torque वाला कपल होता उसकी बात करते हैं ठीक है couple में अब pair of equal and opposite forces तो equal भी होने चाहिए और opposite भी होने चाहिए but different line of action is known as couple अब यहाँ पर equal and opposite क्यों अगर equal and opposite हुए तो net force zero हो जाएगा यानि किसी भी couple में net force zero लग रहा होता है और इसलिए वो उसका center of mass move नहीं करता है जैसे यह screw है यहाँ पर अगर मैं पेचकर सलगा गया ऐसे घुमाऊंगा तो एक तरफ force लगता है F दूसी तरफ भी force लगता है F तो net force zero हो गया है इसलिए वो screw वहाँ से एधर करेंड इस F की वज़े से उधर टॉर्क है इस F की वज़े से एधर टॉर्क है तो वो इस तरीके से घुमने की कोशिश करता है वो घुम भी जाता है इस तरीके से हम screw खुलते है यहाँ पर भी देखो एक force इदर लगाते है कि मैं खुद लगा नहीं पाता, अब मुझे कुछ वो लिवर वाले यूज़ करना पड़ता है कुछ mechanical advantage यूज़ करने पड़ती यह देखो, यहाँ पर काफी लंबा arm है, अब मैं यहाँ पर जितनी दूरी पर force लगाऊंगा, उतना कम force लगाना पड़ेगा, और मेरा काम हो जाएगा, तो यहाँ पर F, जो भी force है into यह वाला distance है, distance x torque की value वो हो जाएगी तो यह equal and opposite forces तो नहीं हुए यहाँ पर तो सिर्फ एक ही force लगा है मैंने दूसरा force यहाँ पर कुछ reactions की वज़े से F मिल रहा होगा, इसलिए तो यह bolt नीचे नहीं जा रहा है, तो यह bolt sorry, nut है क्या है वो जो भी चीज़ है वो नीचे चली आती, उसके उपर net force तो 0 है, तो equal and opposite forces लग रहे है line of action अलग-अलग होनी चीए, तो line of action भी अलग है, एक line of action यहाँ पर है, दूसरी line of action यहाँ पर है तो net, इसके उपर couple ही लग ज़िए maximum हम real life में जितने भी talk लगा रहे होते हैं, सब majority couple ही देखते हैं मज़े दो couple में हमें लगता है कि forces, जैसे इसे मुझे घुमाना है, तो एक force मैं यहाँ लगाऊंगा दूसरा force मैं यहाँ लगाऊंगा, तब ही ऐसे घुमेगा लेकिन अगर मैं दोनों forces यहाँ लगाऊंगा एक नीचे एक ऊपर, तो भी यह घुम जाएगा देखो, घुमा के देख लो अपना pen low से यहाँ से पकड़ो और ऐसे घुमाने की कोशिश करो, आप ऐसे घुमा सकते हो तो ज़रूरी निए कि दोनों forces वो hinge के एक इदर लगाना है यह इदर लगाना है, आप कहीं भी लगा सकते है और actually body के उपर net torque 0 भी हो जाता है मानले कि यह हमारी कोई भी body है इसके उपर मैंने दो forces लगा है एक इस तरफ लगा दिया, दूसरा इस तरफ लगा दिया force की value है F और उन दोनों के बीच में जो line of action है उसके बीच का distance है D तो इस point के about torque देख लो या इस point के about torque देख लो जो भी torque की value आती है torque की value है जाती है F into D यहाँ पर D distance से line of action के बीच का force हमारा जो magnitude है वो है और torque आ जाता है और इसके एक देखो एक बहुत अच्छा game भी बना है उसमें क्याता है यह इनसान है उसके हाथ में कुछ तो ऐसे रहता है और वो इस तरीके से यह torque लगाता रहता है यहाँ पर ही torque लगाता रहता है लेकर उसका result हमें यहाँ मिलता है अब torque आप यहाँ पर दो forces लगाते हो एक तरफ से उपर उठाते हो दूसरी तरफ से नीचे गिराते हो यहाँ पर वो फसा हुआ है तो hinge होगे basically हमारे पास torque इस तरफ आगया यह घूम जाता है और इस तरीके से ऊपर चला जाता है और ऐसा गेम बना हुआ है चल रही है चीज़े है फाइनली हम आ गया है डाइनमिक्स में अब हमने काइनमेटिक से जागे डाइनमिक्स पढ़िए घूमने के rotation की कारण क्या होता है हमने torque के बारे में पढ़ लिया हमने moment of inertia के बारे में पढ़ लिया हमने angular acceleration के बारे में पढ़ लिया और यह हमारी equation मन गई torque is equal to i alpha यह उसी equation की तरह है देखो f is equal to mass times acceleration सेम चीज़े है यहां पर हमने देखा था कि force is equal to dp by dt पी क्या था linear moment उसी तरीके से यहां भी होता है torque is equal to dl by dt एल क्या होगा angular momentum टॉर्क अगर वेक्टर है angular momentum वेक्टर है तो यह सभी same equations है और एक और चीज़ हमने देखी थी power होती है power is equal to force into velocity और यहां पर भी हम देखते हैं कि power हो जाती है torque into omega derivations इनके कोई नहीं पूछने वाला लेकिन फिर भी अगर आपको लगता है था आप एक काम करो torque को लिख दो torque क्या होता है force into distance और omega क्या होती है हमारी velocity divided by radius r बस आगया है इनकी values रखो इस तरीकित आप सारे derivations कर सकते हैं जरूरत है नहीं लेकिन अब हम कुछ questions करते हैं हमारे पास एक fly wheel है fly wheel क्या होता है यह भी पता चलेगा basically उसकी वज़े से कुछ घूमने की इसमें देखो tendency आ रही है तो हमें बताना है कितनी इसकी angular acceleration होता है यह सब देखो एक distance पर लग रहा है यह हमारे पास कुछ perpendicular distance है और वो distance की value है आर आर जो इसका radius है तो हमारे पास torque आ जाता है इस direction में torque की value कितनी है 25 newton into distance radius की value कितनी है 20 centimeter यानि कि 0.2 meter तो इसका torque आ जाता है 5 newton meter अब torque is equal to i alpha alpha हमें पता करना है i moment of inertia moment of inertia निकालो भी disk का moment of inertia इस axis के about हो जाता है i is equal to mr square by 2 mass की value है 20 kg radius है 0.2 उसका square divided by 2 इसकी value आ जाती है 0.4 kg meter square i की value आ गए torque पता है हमें alpha की value मिल जाएगी alpha is equal to torque upon moment of inertia torque की value आ जाती 5 divided by 0.4 और इससे हमारा alpha आ जाता है यार यह कितना है 50 upon 4 यानि की 12.5 radian per second square units का ध्यान अतना radian per second square अब question का second part उसमें बोला है कि यह force लग रहा था तो यह रसी यहां से value है 25 newton displacement 2 यानि की 50 joule का work हो गया यह work कहां जाएगा यह इसकी कुछ rotational kinetic energy में बदल जाएगा जिसकी value हम पढ़ने वाले है कि वो जाती है half i omega square तो इससे आप omega की value ही पता का सकते हो कि इसकी दो मीटर खिचने के बाद इसकी angular velocity कितनी होई इस question में हमारे पास constant force नहीं हमें mass लटका के दे दिया और उस mass की कुछ वज़े से नीचे की तरफ उसके उपर force लग रहा होगा mg अब फिर से देखो यह रसी इस तरीके से खुलता जाएगा पुली हमारा और block थोड़ा नीचे accelerate करना शुरू करतेगा हमें यही सब चीज़े पता करते हैं ठीक है तो हमारे पास दो equations बनेंगी पहली equation तो देखो यहां पर कुछ इस रसी में होगी tension T इसके उपर हम equation लिख सकते है mg-t is equal to ma इस पुली के उपर हम equation लिख सकते है torque is equal to i alpha और बस हमें यही करना है ठीक है तो पहले हम block के उपर force लगाते है equation लिखते है mg-t is equal to ma equation number 1 दूसरी equation के आ जाएगी हमारे पास tension into tension कित्ती दूरी पे लग रही है वो है radius r t into r is equal to i times alpha यह इस direction में alpha से angular acceleration इसका आ जाएगा हमारे पास दो equation आ गई अब ही हमारे पास variables कितने है एक है t है a है और alpha है तीन variable दो equation यह solve नहीं हो सकता हमें एक और equation चाहिए अब यहाँ पर ध्यान से देखो अगर इस रसी का नीचे की तरफ acceleration है a और इसका angular acceleration है alpha क्या हम यहाँ पर लिख सकते है a is equal to alpha r यह है no slip condition अगर रसी slip नहीं हो रहे है तो हमारे को यह equation मिलती है और यह हो जाती है equation number 3 इससे हम बड़ी आसानी से solve का सकते हैं देखो equation number 2 बन जाती है t is equal to i alpha upon r यहाँ से alpha की value put कर दो तो tension की value आजाती है tension t is equal to i into a upon r square और यह value को यहाँ पर रख देंगे तो हमें मिल जाता है mg minus i a upon r square is equal to ma यह फिर मैं लिख सकता हूँ mg is equal to mass plus i upon r square times acceleration हमारा acceleration आगे कि कुछ जाना पहचाना सा लग रहा है यह format कुछ जाना पहचाना लग रहा है जब हम इस तरीके का question करते थे थे ना यहाँ पर एक ideal pulley है हमारे पास एक mass यहाँ पर m लटका हुआ है इधर एक दूसरा mass m है यहाँ पर हम क्या करते थे यहाँ पर हम देखते थे कि हमारा driving force driving force कौन सा है वो है mg mg की वज़े से लेकिन दो blocks accelerate हो रहे हम directly लिख दे थे mg is equal to m plus capital m into acceleration तुरंट लिखते थे यहाँ पर भी वैसे ही कुछ है यहाँ पर दूसरा block बस accelerate होने की बज़े अंगुलर accelerate हो रहे है और उसको एक equivalent mass है कुछ equivalent mass क्या है आई upon r square इसको आप याद भीगा सकते हैं इसके हम बहुत सारे भी जो हमने shortcut ढूंडा था उसकी वज़े से इसको कैसे solve करते हैं वो solve करके बता देता हूं हमारे पास driving force क्या है इसको देखो हम खोलके बनाएंगे अगर तो कुछ इस तरीके का डाइवाम बनता है यह M1 है यह M2 है M1 पर इस तरफ force लग रहा है M1 जी इस पर force लग रहा है M2 जी और यह एक रसी से बंदे हो हैं बीच में पुली है तो पुली का एक equivalent mass होगा कुछ वो हो जाता है i upon r square बस अब यह पूरे के पूरे system को देख लो पूरे के पूरे system का minus M2G is equal to M1 plus M2 plus I upon r square times A कि मैंने equation तुरंत लिख दे अब हम इसको solve करते हैं अपने regular तरीके से और देखना answer यही आने वाला है अगर हम इसका इस तरफ acceleration assume करें A तो इसका acceleration उपर की तरफ हो जाता है A और यहाँ पर हमारे पास कुछ angular acceleration आता है alpha पहरे block M1 के लिए हम free body diagram बनाते हैं उसके लिए हो जाता है M1G minus T1 यहाँ पर होगी tension T1 इस पार यहाँ पर tension अलग होगी दोनों में same tension नहीं हो सकती अगर दोनों में same tension हो जाएगी तो इसके उपर कोई net torque नहीं बचेगा तो इसका कोई net acceleration नहीं आने वाला तो यह समझना लेकते हैं T2 minus M2G is equal to M2 time से तीसरी equation हम लेखेंगे इस pulley के लिए उस pulley के लिए देखो T1 की वज़े से इस direction में torque है T2 की वज़े से ultra torque है तो हम लेखेंगे T1 into R minus T2 into R is equal to I alpha यहाँ से R को आप common ले लोगा आप लिख सकते हो T1 minus T2 is equal to I alpha upon R हमारे पास एक equation यह है दूसरी equation यह है तीसरी equation यह है हमें एक और equation चाहिए वो चौती equation आती है यहाँ पर no slip condition रसी पुली के उपर slip नहीं कर रही है इसका मतलब A is equal to R alpha यह आ गई हमारी चौती equation अब देखो यहाँ पर T1 negative में है यहाँ पर T1 positive में है यहाँ पर T2 positive में है यह 1,2,3 को add कर दो तो हमें कुछ equation मिल जाएगी बहुत ही simple सी वह जाती है M1G minus M2G is equal to M1A plus M2A plus I alpha upon R अब ही alpha की value यहाँ से रख दो इसमें तो हमारी equation क्या जाती है M1G minus M2G is equal to M1A plus M2A plus IA upon R square यह देखो same equation आ गई जो हमने पहले लिखी हुई थी यह वही equation है तो अब आप इस concept को अगर समझ जाओगे कि एक equivalent mass आ जाता है rotation वादा तो आप तुरूंत एक single line में किसी भी इस तरीके question को solve कर पाओगे नहीं तो थोड़ी दिक्कत हो सकती है इस question में हमारा पास दो pulley है और दो mass है हमें बताना है इनका acceleration किता है इसका answer पिछली वाली trick से हम एक single line में निकाल सकते हैं लेकिन पहले में आपको लंबा तरीका बताता हूं कि इसे actually solve कैसे किया जाता है उससे पहले यह समना जरूरी है कि इन सभी string के segment में अलग-अलग tension होगी जैसे यहाँ पर tension है T1 तो यहाँ पर tension होगी T2 और यहाँ पर tension होगी T3 ऐसा क्यों यार ऐसा इसलिए है क्योंकि अगर tension सेम होगी तो किसी भी pulley पर net torque 0 हो जाएग और फिर वो घूमेगा नहीं तो वो पुली पर हम देख सकते हैं रसी का acceleration A है इसका acceleration alpha 2 है यहाँ भी रसी का acceleration A है इसका angular acceleration alpha 3 है हम no slip condition क्या जानते हैं A is equal to r alpha अगर acceleration रसीयों का सेम है लेकिन पुली का radius अलग-अलग है तो इन दोनों पुली का angular acceleration अलग होगा यानि alpha 2 अलग होगा, alpha 3 अलग होगा हम अब हम free body diagrams बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले M1 के लिए यहाँ पर इसका acceleration उपर की दरफ है A M1 के लिए free body diagram बनाऊंगा तो लिख सकता हूँ T1 minus M1G is equal to M1A M4 के लिए free body diagram बनाऊ M4G minus T3 is equal to M4A अब इस पुली को देखो इस पर T2 की वज़े से कुछ इस direction में target T1 कुछ उल्टे direction में लग रहे हैं तो हम लिख सकते हैं T2 minus T1 into distance कितना है R2 is equal to I2 into alpha2 I2 इसका जो भी moment of inertia है अभी calculate कर लेंगे अब इस वाले पुली के लिए देखो इस दूसरे पुली के लिए मैं लेख सकता हूँ T3 इस तरफ लग रही है T2 इस तरफ लग रही है T3 minus T2 into R3 is equal to I3 into alpha3 क्योंकि रस्तिया slip नहीं हो रही है तो मैं लेख सकता हूँ A is equal to R2 alpha2 is equal to R3 alpha3 अब देखो यह alpha3 की value यहां से आप रख दोगे इसमें alpha2 की value यहां पर रख दोगे और R2 को नीचे लेआओगे R3 को इधर लेआओगे तो इससे हमें क्या मिल जाता है इससे हमें पता है कौन सी equation मिलेगी इससे हमें मिलेगी T2 minus T1 is equal to I2 upon R2 square into A और T3 minus T2 is equal to I3 A upon R3 का square यह फिर से हमें कुछ वैसी दिखाई दे रही है देखो यह हमारे पास कुछ equivalent mass आ गया इसको फिर से वैसे system खोलो यहाँ पर M1 था यहाँ पर M2 है यहाँ पर M3 है यहाँ पर M4 है M4 के उपर इस तरफ लग रहा है M4 जी इसके उपर इस तरफ लग रहा है M1 जी और इनके कुछ यह हमने equivalent mass रखे हुए है और इस system का net acceleration इस तरफ है A तो इसके उपर मैं one line में equation लिख सकता हूँ अचा है इन सबको add करोगे तो भी same equation आने वाली है लिखों वो one line वाली equation हो जाएगी driving force वो है M4 जी माइनस M1 जी is equal to system का mass system का mass क्या है M1 है पुली का equivalent mass क्या होगा पुली का equivalent mass हो जाता है उसका moment of inertia divided by उसका radius उसका radius है divided by R2 का square प्लस इसका अच्छा यह R2 हो जाएगा प्लस इस वाली पुली का equivalent mass क्या होगा इसका equivalent mass उसका moment of inertia I3 divided by R3 का square प्लस हमारे पास M4 है M4 इन चारों में लगा दो acceleration one line पूरा पूरा question solve अब क्योंकि इस पुली हमारे cylinder होते हैं या disk होते हैं तो कोई भी i लिख सकता आप i is equal to mr square by 2 यह वाले formula से आप i2 i3 calculate करो तुरंट answer आ जाएगा यह काफी अच्छा example इससे काफी सारे हमारे doubts clear होगे देखो हमारे पास एक mass M और length L की rod है हमें बताना है कि इस rod के center of mass का क्या acceleration है और इसका क्या acceleration है यह हिंज पर लगा हुआ यह इस तरीके से घूम सकती है अब देखो अगर हमारे पास कोई rod होती है मैं उसे सीधे छोड़ देता तो सीधे नीचे आगा लेकिन यहाप पर hinge लगे हुए तो इसके center of mass का नीचे की तरफ acceleration G से कम होगा calculate करके देखते है इस hinge ने जो भी force लगा हम उसकी calculations में नहीं पढ़ना चाहते है तो हमें एक काम करते हैं इस hinge के about ही torque वगरा calculate करते हैं तो इस hinge की reaction का कोई component उसमें add नहीं होगा ठीक है mg force लगता है नीचे center of mass के about तो mg की वज़े से कुछ नीचे की तरफ torque होगा torque कितना हो जाएगा torque is equal to mg into length length कितनी है L by 2 यह आगया हमारा torque moment of inertia rod का moment of inertia हो जाता है ml square by 3 तो torque is equal to i alpha torque की value है mg into L by 2 i की value है ml square by 3 इस axis के about ml square by 12 होती है into alpha यहां से देखो m से m cancel हो गया L से एक L चला गया हमारे पास alpha की value आ जाती है alpha is equal to 3 by 2 g by L बहुत ही simple था acceleration of center of mass अब देखो इसका angular acceleration हमें पता चल क्या है alpha तो इस point का कुछ acceleration होगा इस point का कुछ acceleration होगा हम दोनों पता का सकते हैं पहले a center of mass is equal to alpha times length कितनी दूरी पर center of mass वो है L by 2 distance वे तो इसकी value आ जाती है 3 by 2 g by L into L by 2 तो इसकी value आ जाती है 3 by 4 g हमने बोला था center of mass का acceleration g से कम आएगा और उसकी value भी आ गई देखो 0.75 g अब इस point का यह जो tip है इसको point बोल देता हूं मैं point B acceleration of B उसकी value क्या होगी alpha times length alpha और length कितनी है वो L दूरी पर है तो alpha into L alpha की value आ जाती है 3 by 2 g by L into L यानि इसकी value आ जाती है 3 by 2 g या फिर हम बोल सकते है 1.5 g तो अगर यह lot सीधे नीचे गिर थी तो यह point सिर्फ g के acceleration से नीच आता है इस पर हमने hinge पे लगाया है तो वो g 1.5 g से नीचे आ रहा है वो ज्यादा तेजी से नीचे आ रहा है बस यह यह अगर हमसे कोई पूछे कि इस hinge ने कितना force लगाया होगा तो देखो इसके center of mass का अभी net acceleration नीचे की तरफ है और उसके उपर नीचे की तरफ force कितना लग रहा है mg उसके उपर उपर की तरफ कुछ force लग रहा होगा r y मैं बोल देता हूँ क्योंकि यह y direction है यह हमारा x direction है r y लग रहा है उपर और नीचे की तरफ acceleration है 0.75 g तो यहां से हमारे पास value आ जाती है mg minus r y is equal to mass m into acceleration की value है 0.75 g बस खदम reaction की value आ जाती है 0.25 mg यह हमारा answer आ गया हिंज ने इतना force लगा है अभी हमने assume किया था कि यह rest पर थी और rest से इस तरफ start हुई है मालो इसकी कुछ initial omega थी यह यहां से आ रही थी तो नीचे आते आते जब इस point पर होगी इसकी कुछ omega होगी angular velocity होगी तो उस case में यह देखो इस तरीके से घूम रही है तो इसके उपर कुछ इस direction में centripetal acceleration भी हो equal to m omega square r, mass हमें पता ही है omega square हमें जो भी omega उस वक्त दी है वो हम रखेंगे और radius r की value क्या रखेंगे देखो center of mass, center of mass का distance कितनी दूरी पर है l by 2 पर, तो r की जगे हम रख देंगे l by 2 और हमारी x component of reaction भी आ जाएगा, बहुत ही simple है, इस तरीके से हम question solve करते है kinetic energy, अब कोई भी object है उसका कुछ mass है और उसकी कुछ velocity है तो उसकी कुछ kinetic energy हो जाती है, मानलो हमारे पास दो bodies हैं और वो एक massless rod से जुड़ी हुई है, तो इनका center of mass center में ही आ जाएगा rod के और उसकी velocity है मानलो v cm, और ये कुछ इस तरीके से omega से भी घूम रही है, तो इन दो particles की velocity क्या हो जाएगी, इसकी velocity हो जाएगी v center of mass प्लस एक omega cross r वो वाला component भी आएगा, तो इस तरीके से net velocity इसकी इस तरफ होगी, similarly इसकी velocity होगी v cm प्लस omega cross r इस तरफ तो इसकी net velocity कुछ इस direction में हो सकती है, अब दोनों की velocity एक की जादा speed, एक की कम है, ये बदलता रहता है, लिख सकते हैं, k1, अगर ये particle number 1 है, ये particle number 2 है, तो उसकी velocity आजाएगी, half m v1 square, k2 की value आजाएगी, half m v2 square, v1 अभी कम देख रहा है, v2 जादा देख रहा है, लेकिन vector form में उनके square करोगे, angle theta 1, theta 2 लोगे, तो ले देखर के velocity जो हमारी derive हो जाती है, उसका मैं formula directly लिख देता क्योंकि हमसे कभी कोई derivation वैसे भी पूछनी वाला, kinetic energy हो सकती है, मतलब हो ही जाती है, half m vcm का square, plus half i omega square, यहाँ पर i cm है, center of mass के वो, ये हमारी kinetic energy आगी, इसको सोचने का एक तरीका ये हो सकता है, मानलो हमारी ये object है, तो इसमें कुछ kinetic energy, rotation के कारण आती है, इसमें कुछ kinetic energy, अगर मैं इसको velocity देता हूं, उसके कारण आती है, तो दोनों के कारण मिलके जो kinetic energy आ जाती है, वो ये वाली kinetic energy, अगर मैं इसको घुमा भी रहा हूं, इसको move भी करा रहा हूं, तो हमें ये formula से kinetic energy मिलती है, यहाँ पर हमारी पास एक पईया है, जो इस तरफ जा रहा है, velocity, उ is equal to half mvcm, center of mass की velocity का square, plus half i, center of mass से पास होने वाले axis के about, into omega square, ये kinetic energy आ गए, अब सबसे important बार, ये जो velocity of center of mass ये relative होती है, reference frame पर depend करती है, इसका example, मारलो हम जमीन से देखते हैं, काहल जा रही है, इस तरफ तो पहिएगी भी इस तरफ कुछ velocity होती है, तो उसका half mvcm square 0 नहीं लेकिन अगर हम गाड़ी के अंदर बैठ गए, तो गाड़ी के अंदर बैठ हैं, हम जा रहे हैं, हमारे reference frame में पहिया थोड़ी move कर रहा है, बहिया तो वही है, खाली घूम रहा है, तो वहाँ पर velocity of center of mass, उस case में हमें 0 दिखाई देगी, तो हमें ये वाली energy दिखाई नहीं देगी, हम, तो kinetic energy असल में है कौन सी, kinetic energy हमेशा ही relative होती है, तो इस चीज़ की चिंता मत करोगी kinetic energy असली वाली कौन सी है, असली kinetic energy कुछ नहीं होती, सब relative है, लेकिन सारी kinetic energy conserve होती है, तो आप किसी भी reference frame में देखो, आप चलती हुए गाड़ी के reference frame से देखो, या फिर रुक में से बदल दिया, तब तत पूरी दुनिया बदल जाती है, और एक important चीज़ हमें देखनी पड़ेगी है, अगर यहाँ पर कोई slipping नहीं हो रही है, पहिया slip नहीं कर रहा है, तो हम बोल सकते है, V center of mass is equal to r omega, अब इस value को देखना, यहाँ पर हम रख देते हैं, तो इससे k की value आजाती है, half mr omega का square plus half ic omega square, यानि कि half mr square omega square plus half ic, यानि center of mass plus omega square, यानि कि half mr square plus ic into omega square, यह formula को जाना पहचाना लग रहा है, इसका मतलब ic क्या है, इस center of mass के through pass होने वाला axis, यह वाला, और r कौन सा है, यह वाला radius, तो हमने जो यह ic plus mr square किया, parallel axis theorem के हिसाब से, यह इस point के about moment of energy है, यानि actually यह ऐसे गाड़ी चलती भी जा रही थी, लेकिन हम नीचे वाले point, नीचे वाले point के हिसाब से moment of energy है देखेंगे और उस point के हिसाब से भी पईया कुछ इस omega से घुम रहा होगा, हमने वहाँ पर apply कर दिया, यानि अगर हमारे पास कोई hinged object है, इसको समझो temporarily एक छोटी से, बहुत ही छोटी से time के लिए hinged था, ऐसे जब पईया घुमता है, तो किसी ना किसी time पर जमीन पर touch होता है, उस पर है, ऐसे थोड़ा सा घुमता है, हम बोल सकते हैं, यहाँ पर hinged है, तो जब hinged हमारा case होता है, उस case में हम लिख सकते हैं, कि half I hinged into omega square, तो वो hinge के बाउट जो भी उसका moment of energy है, multiplied by omega square कर दो, हमें velocity of center of mass और वो सब की calculation में फिर नहीं घुसना पड़ेगा, हमारी calculations आसान नहीं, answer same आएगा, इसका question solve करते हैं, सब clear हो जाएगा, question वही है, simple सा, हमारे पास एक rot है, उसको हमने इस तरीके से छोड़ दिया, तो इसकी कुछ gravitational potential कम हुआ है, उसकी वज़ा से इसकी कुछ kinetic energy आ जाएगा, work energy power theorem का भी यहाँ पर use हो जाएगा, ठीक है, इसको solve करने के दो तरीके ह velocity of center of mass पता करूँ, और इस center of mass के about कुछ इसकी omega होगी उस time पर, उन दोनों को add करके energy equation लिखू, या फिर मैं hinge के about calculation कर दूँ और यह velocity of center of mass वगेरा, उस सब के चक्कर में ही ना पड़, तो हम दोनों तरीके से निकालेंगे और देखेंगे कि answer same आता है, अच्छा अगर इसकी यहां पर omega angular velocity है, तो यहां पर भी angular velocity omega होगी, यह किसी भी rotating particle में होता है, angular velocity हमेशा same होती है, हमेशा same होती है, try करके देख लेना, करके देख लो या मतलब, अगर आप किसी घूमती object पर बैट होगे तो आप एक ही angular velocity से घूम रहे होगे, किसी भी जगह से देखो, ठीक है, प प्लस half i, center of mass के about, into omega square, यहां से हमारी value कुछ आएगी, और हम देख सकते हैं कि velocity of center of mass, इसकी velocity तो इस तरफ 0 है, यह तो hinge है, यह रुका हुआ है, तो हम यह भी देख सकते हैं कि velocity of center of mass is equal to l by 2 times omega, यह अगर हमारी पूरी distance l थी, तो वो l by 2 की दूरी पर है, हमारा center of mass, यहां से यह देखो, इस value को मैं यहां पर रख दूँगा, तो मुझे मिलती है, value half m, l by 2, omega square, plus half i, center of mass, center of mass के about, इसका moment of inertia कितना आ जाएगा, वो आजाता है, ml square by 12 times omega square, यहां से half m, omega square, common ले लो, और हमें अंदर क्या चीज़े बचेंगी, l square upon 4, plus l square upon 12, यानि कि half m, omega square, into 1 by 3, यह आ गई, kinetic energy, velocity of center of mass, उस वाले तरीके से, अब हप, hinge वाले method से देखते हैं, देखो, hinge वाले method से क्या होगा, हमारे पास hinge के about, कुछ, moment of inertia होगा, और हम लिख सकते हैं, ke is equal to half, hinge के about, moment of inertia क्या है, ml square by 3, into omega square, सीदे-सीदे हमारा answer आ गया, और देखो, यह same है, exactly same answer हा रहा है, इसकी value कितनी होनी चीए, इसकी value होगी mgh, center of mass कितना नीचा है, वा है, mg into l by 2, इसको equate कर दो, mg into l by 2, m से m cancel हो जाएगा, 1L से l cancel हो जाएगा, divided by 2 से divided by 2 cancel हाजाएगा, हमारी omega की value आ जाती है, under root of 3g by l, हमारी angular velocity आ गया है, अच्छा हम इस tip के point की velocity भी पता कर सकते हैं, और center of mass की भी velocity भी पता कर सकते हैं, velocity of center of mass is equal to l by 2 into omega, omega की value कितनी है, 3g by l, तो इससे हमारा answer आ जाता है, under root 3 by 4gl, अगर हम velocity of point b, जो की tip है, उसकी velocity पता करना चाहें था, हम लिखेंगे l into omega, omega की value कितनी है, यह under root of 3gl, अगर हम इस तरीके से pendulum लेते हैं, mass m का, और उसको l by 2 height से नीचे गिराते हैं, तो उसकी इस direction में कुछ velocity होती है, वो velocity कितनी होती है, वो होती है, under root 2gh, height यहाँ पर इस case में है, l by 2, तो वो value आती है, root g l, सिर्फ l by 2 से गिराया उसको, है ठीक है, क्योंकि यहाँ पर भी center of mass कितना नीचे है, l by 2, यहाँ पर भी center of mass कितना नीचे है, l by 2, इस case में हमारी velocity क कितनी आ रही है अगर हमारे पास रॉड होती है तो हमारी वेलासिटी कितनी आ रही है अंडरूट 3x4Gल या फिर अंडरूट ऑफ 0.75GL तो अगर हमारी रॉड है इस केस में हमारे सेंटर आफ मास की वेलासिटी कम आई है क्योंकि थोड़ी kinetic energy उस rod को घुमाने में भी खल्च हो गई है, और एक example देखते हैं, हमारे पास एक disk है, जिसका mass है M, उसका है radius R, अब यह इस तरीके से उपर थी, उसको हमने छोड़ दिया, तो थोड़ी दिर में वो नीचे आई है, हमें बताना है कि इसकी omega कितनी होगी, य kinetic energy is equal to half i hinge के about into omega square, hinge के about हमें moment of inertia पता करना है, center के about हमें moment of inertia पता है, कितना होता है, mr square by 2, लगाओ parallel axis theorem, तो यहाँ पर आ जाएंगे हम, और वह हमने r radius से सरका है, तो हमारा i hinge की value आ जाती है, i center of mass plus mr square, i center of mass की value होती है, mr square by 2 plus mr square हमारे पास add करना है, तो इससे value आ जाती है, 3 by 2 mr square, इस hinge की किसी भी edge पर हमारे moment of energy आ गया है, इस तरीकी के rotation में, और रहे, इस value को हमें यहाँ पर रख देना है, kinetic energy की value आ जाती है, 3 by 4 mr square omega square, इसकी value किस चीज़ के बराबर होने ची़, देखो हमारा center of mass कितना नीच आ है, हमारा center of mass इतना नीच आ है, इसकी value है, 2 r, तो gravitational potential energy में कितना change आ है, उसकी value हो जाती है, 2 mg r, यहाँ से हमें कुछ values मिल जाएंगी, r से r कट जाएगा, हमारे omega की value आ जाती है, 8 g divided by 3 r under, omega की value आ गए, velocity of center of mass भी हम पता कर सकते है, वो क्या हो जाएगी, r times omega, देखो यह r distance पर है हमारा center of mass, इसकी मानलों इस direction में कुछ velocity है, vc, तो यह पता करते है, omega से इसमें multiply कर देंगा, और हमारे पास answer आ जाएगा, 8 by 3 g r, अगर इस disk की जगे, अगर हम एक pendulum लेते हैं, यहाँ पर pendulum है, और उसको इस तरीके से नीचे ग जाता हूँ, उस case में हमारी velocity जो आती है, वो आती है, root 2 g h, कितनी height मीचा है, 2 r, 22 r, यानि कि under root 4 g r हमें मिलने वाली थे velocity, इस बार हमें सिर्फ 8 by 3 g r की velocity मिली है, क्योंकि कुछ kinetic energy हमारी इस rotation में भी तो खर्च हो गई, तो इस तरीके से work energy theorem भी हम लगा सकते हैं, फाइनली हम physics में उस point पर पहुंचे, जो हम एक real life situation को analyze कर रहे होंगा, अभी तक हम point, math और यह सब दुनिया और की idealistic चीज़े कर रहे हो, हमारे पास मानलो कोई circle है, तो इस तरीके से जब वो roll होता है, एक तो हो सकता है, यह वो सिर्फ इस तरीके से, translational motion कर रहा हो, यहाँ और मानलो friction नहीं है, तो इस तरीके से move कर सकता है, दूसरा guess हो सकता है कि सिर्फ वो rotation कर रहा हो, अपनी जगे पर rotation कर रहा हो, तो यह pure rotation है, और तीसरा guess हो सकता है pure rolling का, यहाँ पर यह roll भी हो रहा है, और translate भी हो रहा है, अगर हमारे पास pure rolling है, यानि कि यहाँ पर कोई slipping नही हो रहा है, तो energy का loss भी नहीं होगा, friction हो सकता है लग रहा हो, हो सकता है नहीं लग रहा हो, लेकिन friction के कारण कुछ movement नहीं हो रहा है, friction जिस point पर लग रहा था, वो point सिर्फ ऊपर आता है, वो point ऐसे नहीं कि इधर move करता है, वो point सिर्फ इधर जाता है, देखना चाहते हो, मैं उसका movement हुआ था अब एक experiment करने का time है तो मैंने ये जुगार बना है इसमें हम pure ruling में किसी point की tragedy देखना चाहते तो इसलिए इसमें मैंने एक छोड़ DC light लगाई है बल्ब अगरा connect करके, बैटरी गनेट करके यहाँ बैटरी की वज़े से heavy हो गया था ताकि वज़न बैलेंस हो जाए नहीं तो यह पईया ऐसे ही रह जाता था और यह light इतनी dim है कि दिखनी रही है तो मुझे lights off करनी पड़ेंगी देखो अब यह थोड़ा मैं ही नहीं देख रहा अब यह थोड़ा जादा देख रही है और अब मैं इसको यहां पर इस तरीके से घुमाऊंगा और long exposure की टेकनीक से हमें इसकी trajectory पता चल जाएगी light कहां से गुज़री है पूरी की पूरी trace हो जाएगी यह हमारा trajectory वाला experiment है यह photo Richard Megna ने लिया है और उसमें यह हमारा floor है floor के उपर center of mask को आप देख सकते हूँ pure translation कर रहा है इस तरीके से सीथे जा रहा है और जो edge पर point है वो इस तरीके से cycloid trajectory में जाते है मैंने जो experiment किया था उसमें पहिया दिखी नहीं था क्योंकि मैंने अच्छी तरीके से experiment ने किया photography और सीखनी पड़ेगी सीखते हैं इसको आप try का सकते हैं अगर आपके पास यह photography equipment वगेरा नहीं है तो आप एक काम का सकते हैं ऐसी कोई भी नहीं कर रहा है जब उस पर friction लग रहा है तो friction का work done zero होगा इस case में कोई energy loss नहीं होता है और ideally हम इसे डुरकाद है तो यह जाते ही जाना चाहिए जाते ही जाते ही जाते ही जाते ही कभी इसकी energy loss होना नहीं चाहिए पर लाइफ में रुक जाता है जानी कि infinite distance सक जाएगा क्यों कि भली वह वाला friction काम नहीं कर रहा है इस पर air drag तो लगी रहा है पीछे की तरफ और दूसरी चीज़ कोई भी surface एकदम perfectly hard नहीं होती है थोड़ा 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 energy उसको दबाने में खल्च होती जाती है या फिर खुद थोड़ा थोड़ा दबती है और उसकी energy खल्च होती है important चीज़ देखते है अगर कोई object pure rotation कर रही है तो उसके velocity of center of mass देखो zero होती है उसके top point की velocity इस तरफ होती है bottom point की velocity इस तरफ होती है अगर कोई object pure translation कर रही है तो सभी point की same velocity होती है exactly same velocity और इन दोनों को add कर तो हमे topmost point होता है उसकी double velocity हो जाती है center of mass से ऐसा key होता है इसकी कुछ omega है center of mass की velocity हो जाएगी r times omega और topmost point की velocity हो जाएगी 2r times omega तो वो double हो जाती है और ये आप करके भी देख सकते है इस तरीखे से इसलिए इसको थोड़ा-थोड़ा इस तरीखे से move करो तो जैंटर vos mass से वह गहीं ज प्लस ट्रांसलेट करती है तो उसका एक instantaneous axis of rotation होता है इसका क्या मतलब है किसी भी instant पर किसी ना किसी point पर उस object की velocity zero हो जाती है हो सकता है वो point body के अंदर हो या body के बाहर भी हो सकता है उसमें इसकी calculation मैं आपको बताता हूँ हमारे पास velocity होती है velocity of center of mass कुछ एक omega भी होगी अब देखो यहाँ पर velocity of center of mass इस तरफ है omega इस तरफ है तो नीचे वाले point की इस तरफ velocity कितनी हो जाएगी वो हो जाएगी velocity of center of mass minus omega cross r और इसकी value zero करने के लिए हमें सिर्फ radius की value change करनी है radius की value बढ़ाते जाओ तो ये expression बढ़ते जाएगा कभी ना कभी तो इसकी value zero हो नहीं है यानि हमेशा एक instantaneous axis of rotation होता है ज़रूरी नहीं कि वो body में हो हो सकता है body के बाहर हो उसका example हम देखेंगे प्यॉर rolling के case में हम जानते है V center of mass is equal to r omega तो वहाँ पर ये r capital R बन जाता है ये वाला radius उस case में हम देखते है कि ये जो point है ये instantaneous axis of rotation बन जाता है आप इसको इस तरीके से समझो इस तरीके से वो घूम रहा होता है तो किसी भी instant पे नीचे वाले point के about वो hinge आप ऐसा सोच सकते हो इसको visualize करने का एक तो जिस point की velocity 0 होगी उसकी photo अच्छी आएगी वो ज्यादा देर तक महीं था और कोई moving fast moving point होता है तो इसकी photo blur हो जाती motion blur इसको बोलते है तो आएसे आप photo खीचोंगे देखो यहाँ पर हमने photo कीची नीचे वाले point पर जो spokes रेटार के वो शार्प देख रहे हैं मैं देख रहे हैं उपर वाले point पर वो इतनी तेज मूफ कर रहे थे वो blur हो गया उनकी photo ही नहीं किच पाई तो इससे पता चलता है कि यहाँ पर नीचे instantaneous access of rotation है अगर आप यह experiment करोगे तो थोड़ा शाम को photo हीचना अंधिरे में क्योंकि दिन में इतनी जादा light होती है सबी जगे आपको clearly spoke दिख जाएंगे हमाई shutter speed इतनी जादा fast हो जाती है वहाँ पर आप इसको analyze sorry इसको visualize नहीं कर पाऊगे और एक दो तो जब आप इसको घुमाते हो इसका lens है यह भी घूम रहा है इस lens के center के थ्रू एक access pass होगा यह हमेशा उसी access पर घूमेगा अब आप इसको टेडा कर दोगे तो वह access उपर हो सकता है पर कही ना कहीं तो वह access जाएगा उस access पर जो भी चीज़े होंगी ना वो blur नहीं हो बाकी सब कुछ इस तरीके से rotate करते हों हमें नजर आ रहे हैं यहां पर इस camera का instantaneous access of rotation इस 8 से pass करता है उस keyboard का को instantaneous access of rotation नहीं है तब यह रुका हुआ है rest पर है इसकी कुछ omega है इस तरफ omega हर एक point की velocity इसके instantaneous access के perpendicular होगी यह देखो perpendicular है और radius से multiply तो omega को आपको magnitude मिल जाएगा direction मिला हुआ है magnitude मिल गया तो आपको basically सारी velocities मिल गए यह कोई से भी point की देख लो आप velocity instantaneous access से pass होने वाली line के perpendicular है और इसका magnitude हो जात देखो यह वह एक्जामपल है जब instantaneous access of rotation body के बाहर होता है इस case में क्या हुआ सामने से बहुत तेश ट्रेन आ रही थी photographer खड़ा था उसने इस तरीके से camera घुमा दिया train नहीं हुम रही थी train सीधी चल रही थी अब हम देखते हैं यहाँ पर actually हुआ क्यों सिर्फ हमें train का एक ही पार्ट शाप दिखाई दे रहा है बाकी सब कुछ blood दिखाई दे रहा है इसको भी आप try जरूर करना मान लो हमारी train इस तरफ आ रही थी बहुत तेज उसकी velocity है हमारे photographer भाई साब यहाँ पर खड़े थे औ इसके बाद आप velocity को दो components में तोड़े इसकी मान लो इधर कुछ velocity थी उसका कुछ एक component इधर होगा और उसका एक component इधर होगा correct हमें एक radial velocity मिल गई और एक perpendicular velocity मिल गई motion blur होता है perpendicular velocity की वज़े से अगर इधर जाती होगी है तो उसकी वज़े से motion blur होगा यह कुछ तो distance होगा radius r कुछ तो इसकी value रही होगी 50 meter 100 meter इस velocity की भी कुछ तो value रही होगी और इस omega की भी कुछ तो value रही होगी अगर हमारे पास we इसको मैं भी perpendicular भूल देता हूँ अगर हमारे पास we perpendicular is equal to omega r हो गया तो उस rotating camera को रोटेटिंग camera को static दिखाई देने वाला है उसको सिफ अपने पास आते वह दिखाई देगा तो पास आते वह चीज की तो blur नहीं होती फोटो क्योंकि वह सेमी लाइन में आ रहा है तो अगर मेरे को red value दिख रहती है पूरे time शाफ फोटो आ जाती है लेकिन अगर वह इस त जरूरी नहीं है तो किसे लगाया हमारा तो क्या होगा अगर आपने मालो ठीक तरीके से omega नहीं लगाए उस case में आप यहां पर देखो हम किसी और radius पर देखता है यहां पर हमारे पास कुछ velocity अलग होगी इस बार उसका perpendicular component कुछ और होगा इस बार हमारे पास radius r2 होगा अगर v2 perpendicular is equal to omega r2 हो गया तो उस case में हमें पीछे वाले डिबबे की must sharp photo में लेगी उस case में injured blood देखेगा यह वाला डिबबा शार्प देखगा ट्राइ जरूर करना कोई भी चलती गाड़ या ना ऐसे photo ले लो गूमते होगा आपको देख जाएगा क्या हो रहा है कभी सामने वाला पार्ट फोकस में आता है कभी पीछे वाला पार्ट फोकस में आता है बागी सब तो blur होई जाता है इस case में train का instantaneous axis of rotation का होगा वो हमारे camera पर नहीं है train की velocity है इस direction में तो velocity के perpendicular होता है actually instantaneous axis of rotation और क्योंकि उसका कुछ radius of curvature नहीं है तो वो infinite distance पर होगा इदर गहीं infinite distance पर हां मतलब वो body के बाहर है instantaneous axis of rotation अभी body के बाहर है इस question में हमारे पास कोई body है और वो rotate कर लिया तो इसके अलग-अलग points के अलग-अलग velocity होगी है और हमें बता दिया कि यह V1 है और यह V2 है बताओ इसका instantaneous axis of rotation कहां है तो हम कैसे पता लगा सकते है instantaneous axis of rotation के ही perpendicular होती है सारी ही सारी velocities तो म इस line पर कहीं होगा दूसरी velocity यहां पर है तो इसके भी perpendicular line पर होना ची instantaneous axis of rotation तो यहां कहीं होगा और इन दोनों line पे सिर्फ एक ही point है तो instantaneous axis of rotation यह मिलिया हमसे पूझा जा इस तीसरे point की velocity बताओ तो वो भी हम बता सकते है इस instantaneous axis of rotation से इसे join करो हमारे पास कुछ omega होगी और इस इसकी velocity यह जाएगी यह है वी 3 अगर point यहां है तो वह velocity हम इस तरीके से निकाल सकते है यह जाता है वी 4 यह perpendicular होगा हां और instantaneous axis of rotation इसका भी फोटो खीच के देखना इसको लो इसको ऐसे गुमाओ इसको center के about मत गुमाओ कुछ अजीव सब ऐसे गुमाते रहो इसको फोटो खी आएगी यहां पर आपके हाथ के जो यह है ना रिस्ट यह instantaneous axis of rotation है इसकी फोटो शार पाएगी बागी किसी की फोटो शार नहीं आने वाली और फिर एक बार इसको ऐसे घुमाके भी छोड़ देना उसमें आपको देखेगा कि center के about यह घुम रही है तो center की शार फोटाएगी कि बागी सब blur आएगा इस question में हमें दी गई है velocity इसकी है 5 meter per second इस point की velocity नीचे है 5 meter per second हमसे पूचा है center of mass की velocity बताओ कैसे बता करेंगे बहुत आसान है हम पहले इसको एक rigid body आई है तो इसकी कुछ omega होगी यह कुछ घूम रही है को यह नीचे जाएगा ना यह point तो rod ऐसे flat हो जाएगी थोड़ी दिर बाद तो basically rod इस तरीके से घूम तो रही है अब अगर यह घूम रही है तो इसका कुछ instantaneous axis of rotation रहा होगा वो instantaneous axis of rotation पता करते हैं इसके perpendicular किसी line पे होगा वो यह velocity भी perpendicular ही होगी तो यह आगया हमारा instantaneous axis of rotation अब इस body के सभी point की हम velocity पता कर सकते हैं मानलो इस point की velocity पता करने हैं यह radius पता करो omega हमें पता चली जाएगी इस से multiply कर दो तो हमें यह instantaneous velocity पता चल गएगी अगर हमें center of mass की velocity पता करने है तो हमें यह line च यहां पर symmetry है दो तो हम इस omega से इसे multiply करेंगे और हमें velocity of center of mass मिल जाएगी तो मान लो इस rod की length ती L तो यह वाली length किती है L into 1 by root 2 और यह वाली length फिर आ जाती है L by 2 omega की value किती हो जाएगी omega की value हो जाती है 5 upon distance distance की value किती है L by root 2 यानि की 5 root 2 by L अब velocity of center of mass वो हो जाएगी distance कितना है यह वाला distance है L by 2 into omega omega की value किती है 5 root 2 upon L यहां से हमारा answer आ जाता है 5 root 2 by 2 meter per second यह 5 meter per second की यह 5 root 2 by 2 meter per second है इसकी velocity का magnitude देख लो कम आ रहा है इस question में हमें point of contact इस point की velocity पता करनी है तो यह हम कैसे पता करें instantaneous access of rotation का use करना है यह थो हमें समझ आ रहा है क्योंकि अभी-अभी हमने वो topic पढ़ा है आचा देखो एक बात समझो कि यहां पर जो sliding हो रही है न तो यह जो भी point है उसकी velocity का direction क्या हो सकता है वो कभी भी ऊपर तो जाएगा नहीं उसकी velocity या तो इस direction में होगी या फिर इस direction में होगी तो जिस भी direction में जितनी भी velocity है axis of rotation instantaneous axis of rotation इसके perpendicular यानी कि इधर कहीं आ जाएगा दूसरी हमें velocity यहां पर दी गई है वो है 5 meter per second तो इसके भी perpendicular direction में हमें instantaneous axis of rotation मिलेगा यहां कहीं यह आगया हमारा instantaneous axis of rotation अब यह angle 45 degree था मान लो यह वाली length है L तो यह वाली length हो जाती है L root 2 और यह वाली length भी हो जाती है L omega देखो इसकी इस तरफ कुछ omega है omega की value कि इत्ती है omega is equal to velocity perpendicular upon length perpendicular velocity perpendicular की value है 5 meter per second length की value है L by root 2 तो यहां पर L by root 2 यह हमारी omega आ गई हमें पता करना है इस point of contact की velocity यह वाली velocity हमें पता करनी है तो velocity of point of contact is equal to इसका distance कितना है इसका distance है L omega into L omega की value है 5 upon L root 2 into L और हमारे point की velocity आ जाती है 5 upon root 2 meter per second बहुत ही simple question था कि बॉल से हम सबने खेला है और कुछ चीज़ें जैसे मैं इसको घुमा सकता हूं और मैं इसे घुमाता हूं तो मैं देखता हूं थोड़ी दिर में translation करने लगती है और अगर मैं इसे सिर्फ translate करता हूं तो मैं देखता हूं थोड़ी दिर वाई रोल करना स्टार्ट कर देती है ऐसा क्यों होता है इसके उपर basically कुछ friction लग रहा है friction का काम है relative motion को रोकना तो जब मैं इसे सिर्फ घसी ट्रम तो यह देखो यह point और जमीन नीचे आपस में relative motion कर रहे है friction बोलता है तुम relative motion मत करो और friction उसे रोक देता है तो कुछ ऐसा रोकता है कि इसकी कुछ omega आ जाती है और यह इस तरीके से घूमने लगता है अब इसकी कुछ velocity है इसकी कुछ omega है तो v minus r omega तो इस नीचे वाले point की instantaneous velocity zero हो जाती है इसका मतलब friction के हिसाब से relative motion रुग गया है और घूमनी रहा भी तो इसके सभी point की speed हो जाएगी यू सभी point की speed हो जाएगी यू अगर इस floor पर friction नहीं है तो कुछ नहीं होगा यह ऐसे यू से जाता जाएगा सरकता हुआ चला जाएगा लेकिन अगर friction है तो friction देखेगा यहाँ पर relative motion हो रहा है यह यू से जा रहा है friction जमी relative motion रुक चुका है तो हम देखते हैं कि नीचे वाले point की velocity 0 होनी चाहिए यानि V minus omega r is equal to 0 यानि V is equal to r omega यह प्यूर रोलिंग की condition है इसको याद कर लो यह प्यूर रोलिंग की condition है याद करने लाग वैसे formula है नहीं बहुत ही छूटा है हम अब friction की value कितनी होती है friction होता है F is equal to mu times normal reaction which is equal to mu times mg जितनी देता के बॉल घिसट रही दे जितनी देता काने टेक friction लगाऊगा उसकी value भी constant है तो मान लो इसको time t लगता है pure translation से pure rolling तक जाने में इसको कुछ time लगा होगा obviously उसका time है t हमें time t पता करना है इसे हम पता भी कर सकते है इस पहिये के उपर friction का force पीछे की तरफ लग रहा होगा उसी की वज़े से तो यह इस तरफ घूमना शुरू हुआ है उस पीछे की तरफ लगने वाले friction force की वज़े से कुछ torque लगा होगा torque भी constant होगा क्योंकि friction constant है यह जो distance है वो distance constant है तो torque भी constant हो जाता है torque की value हो जाते है torque is equal to friction यानि की mu mg times r torque की value हमें मिल गई इसका कुछ moment of inertia होगा center of mass के आप तो हम लिख सकते है alpha is equal to torque upon moment of inertia हमारे पास एक constant alpha यानि की angular acceleration आगे अब initially तो यह घूम नहीं रहा था इसकी omega थी zero बाद में इसकी कुछ final omega हो चुकी है तो यहां पर हम वो equation लगा सकते है omega is equal to alpha t यह जो भी time interval था उतनी दिर में हमें एक equation यह मिल इसी तरीके से अब इस body को आप translational motion देखो इस body के उपर net force पीछे की तरफ है friction का उसकी वाज़े से के उपर net पीछे की तरफ कुछ acceleration रहोगा तो वो acceleration भी हम पता का सकते है acceleration a is equal to पीछे की तरफ force कितना है mu mg इतना force है divided by mass तो friction की sorry acceleration की value आ गई mu times g इस acceleration ने t time में इसकी velocity में कुछ change कर दिया है तो v is equal to u plus 80 अभी v भी इदर है u भी इदर है तो acceleration पीछे की तरफ है उसको हम negative लेंगे u minus mu g times t ये हमारे पास दूसरी equation आगी और एक तीसरी equation हमें और मिलती है वो यहाँ पर आती है pure rolling condition से basically वो यही है तो v is equal to r omega ये तीन equation है इन तीन equation का use करके हम time t की value पता कर सकते हैं और बस हमारा answer आ गया यहां से omega की value इस equation में रखतेंगे तो हमें मिलता है omega यानि की v upon r is equal to alpha times t और v upon r is equal to alpha times t यहां से हमें मिलता है v is equal to alpha t times r और v की value यहां पर रख दो तो हमें मिलता है alpha t r is equal to u minus mu g t और यहां से t की value आप निकाल सकते हो t is equal to u divided by alpha r plus mu g alpha की value कितनी है यहां से हमें पता चल सकती है और यह सभी values तो हमें constant है अगर मान लो यह पहिया है उसे हमें एक ring समझ ले तो i की value कितनी हो जाती है mr square torque की value यहां पर लिखिए है mu m g r i की value हो जाती है mr square तो यह r से r cancel और हमारी value हो जाती है alpha is equal to mu g upon r इस value को हम यहां पर रख देंगे तो time t की value हो जाती है u upon two times mu g बहुत ही सही answer आगे है तो इस case में अगर हमारी ring है तो हमारा answer आजाता है time t is equal to u upon 2 mu g अगर ring की जाए हमारे पास कुछ ऐसा hollow sphere होता तो क्या होता उस case में i की value change जाती moment of inertia उस case में mr square नहीं हो था उस case में moment of inertia हो जाता 2 by 3 mr square तो फिर calculations इतनी simple नहीं आती थोड़ी अलग value आती लेकिन solve करना बहुत आसान है equation समझना बहुत आसान है और एक case देखते है इस case में क्या हो है पहले हमारी ball को हमने कुछ initially omega देती थी omega initial उसकी कोई velocity नहीं है फिर धीरे धीरे उसके उपर friction लगेगा friction इसके motion को रोखने की कोशिश करेगा इस बार friction आगे की तरफ लगेगा देखो इस पहिए का जो सबसे नीचे का देखो कि आप ऐसे system net force इस तरफ हो गया तो वह इस तरफ accelerate करना शुरू कर देगी और इससे हमें कुछ values मिलती है यहाँ पर हमारी कुछ final velocity V हो जाती है इसकी omega कम हो जाएगी ओमेगा final हो जाएगी और हम लिखेंगे no slip हो जागो इस टाइम कोई slipping नहीं हो रही है तो हम no slip condition भी लिखतेंगे V is equal to r omega final टॉर्क की value इस बार फिर से वही होगी टॉर्क हो जाएगा friction टाइम्स इस आर फ्रिक्शन की value है mu mg into r alpha की value हो जाएगी mu mg into r upon moment of energy क्योंकि torque is equal to i alpha हमें बताए तो हमारे पास alpha की value आ गई alpha की value आ गई हम लिख सकते हैं omega final is equal to omega initial minus alpha t क्योंकि इस बार omega initial इस direction में alpha इस पर torque इस तरफ है तो alpha भी इस तरफ रहा होगा तो दोनों का direction अलग है इसलिए हमको minus लगाना पड़ेगा और हम सारी calculations magnitude में कर रहे हैं अगर vector form में कर रहे होते हैं तो हम plus ही लिख देते हैं यहां पर इस body के ऊपर net force इस direction में लग रहा है mu mg उसकी वज़े से उसका कुछ इस direction में acceleration होगा उसकी value कितनी आ जाती है mu times g उसका acceleration आ जाता है time t में time t में velocity 0 से लेकर के v तक आ गई है तो हम लेख सकते हैं v is equal to mu g times t एक equation हमारे पास यह रखी है दूसरी equation हमारे पास यह रखी है तीसरी equation हमारे पास यह रखी है इन तीनों से आप solve कर सकते हो यह भी है कुछ equation चौत ही मानलो और आपको time t मिल जाएगा इसी question को solve करने का एक बहुत आसान तरीका है उसमें हम momentum और angular momentum दोनों को concept कराते हैं basically concept ने कराते हैं उसके equation लिखते हैं देखो f into delta t क्या होता है change in momentum या फिर delta p अब इस system की उपर x direction में कुछ friction की वज़ए से force लगा था हां इसकी initially कुछ omega थी इसके उपर कुछ इस तरब force लग mg कितनी देर तक force लगा मानलों उसको हम बोल देते हैं delta t उसकी वज़ए से इसका कुछ इस direction में momentum आ गया initially momentum कितना था 0 बाद में इसका momentum कितना हो गया m into v तो mass into v दूसरी equation हम लिखेंगे angular of momentum वाली अब क्या होता है इसके उपर देको इदर कुछ force लग रहा है तो उसके वज़ए से कुछ torque होगा तो angular momentum भी change होगा तो हम यह तो center के about angular momentum वाली equations लेकिन उससे भी एक बहुत आसान तरीका है मैं इस point के about इस point के about यह तो circle में भी नहीं है उसक इस point के about अगर मैं देखूंगा तो इसका angular momentum हो जाता है आई ओमेगा इनिशल तो यह था आई ओमेगा इनिशल फाइनली इसकी ओमेगा कुछ और हो जाती है ओमेगा टू और इसकी कुछ velocity आ जाती है इस तरफ हुवी center of mass final momentum बराबर होगा क्यों क्योंकि इस बाद जो torque लग रहा है जो force जो torque लगा रहा है वो center से ही pass हो रहा है तो इसकी वज़े से angular momentum में कोई change होना नहीं चाहिए तो इसकी value हो जाती है i omega 2 जो final omega आने वाली है plus इसकी velocity के कारण देखो velocity इस direction में तो mass times velocity into ये वाला distance ये भी angular momentum में add हो जाएगा ये value omega क्योंकि कम होगी है तो ये value तो कम होगी i omega initial से लेकिन कुछ mass की velocity आगए इसकी वज़े से angular momentum आ जाएगा वो हो जाता है m v center of mass times r अच्छे ये final velocity है एक हमें no slip condition वा लगाने पड़ेगी यहाँ पर कोई slipping नहीं हो रही है तो उसके लिए हम लिख सकते हैं omega final is equal to v divided by r vc जो भी ये vc final है इस value को हम यहाँ पर रख देंगे तो इससे मैं मिलता है i omega initial is equal to i into vc divided by r plus m vc into r अब ये वाली जो values हैं यहाँ से आप vc की value निगाल सकते हैं उस vc की value को यहाँ पर रख दोगे तो आपको तुरंट delta t मिल जाएगा rolling on an incline अब incline पर क्या होता है मान लो मैं generally चीज़े रखता हूं तो इस तरीके से रखते हैं तो वो सीधे ऐसे नीचे सरकने जीए लेकिन क्यूंकि friction होता है यहाँ पर तो यह ऐसे घूमने लग जाते हैं और बस वह है rolling on an incline यहाँ पर देखो इसके उपर हम बहुत सारी equations ल लग रहा होगा कुछ mg sin theta इस तरफ इसके उपर नीचे की तरफ लग रहा होगा mg cos theta उपर की तरफ normal reaction लग रहे होगी उसकी वी value उतनी होगी और इस तरफ कुछ friction लग रहा होगा हमें बुला जाते हैं कि friction sufficient है मतलब friction की कमी नहीं पड़ रही है तो कभी भी यहाँ पर slipping नहीं होगी कभी यह पाया slip नहीं करेगा अब इसके उपर हम torque की equation लिख सकते हैं इसके उपर linear momentum वाली equation लिख सकते हैं बहुत सारी equation लिख सकते हैं पहले हम equation लिखते हैं torque की देखो इसके उपर इस direction में कुछ force लग रहा है उसकी विज़े से इसके उपर कुछ torque आएगा force की value of friction into radius r is equal to i alpha अब friction की value जरूरी नहीं कि पूरी की पूरी mute times n लग जाए हमें नहीं पता friction कितना लग रहा है ओके दूसरी चीज़ है इसके उपर कुछ net force होगा इस direction में देखो लग रहा है mg sin theta उपर की तरफ लग रहा है friction का f तो हम लिख सकते हैं mg sin theta minus friction is equal to mass times acceleration इसका mass है mass m into acceleration a तीसरी equation हमें लिखनी पड़ेगी no slip यहाँ पर कोई slipping नहीं हो रही है तो हम लिख सकते हैं a is equal to r alpha यह तीन equation है इन्हें solve करोगे तो आपको answer मिल जाएगा लेकिन आपको एक तरीका बताता हूं जिससे एक line में हम इसको solve करेंगे one line में हम use करेंगे instantaneous axis of rotation वाली trick अब देखो हम हमारे पास यहाँ पर friction का force था normal reaction भी यहीं से लग रही थी हम चाहते हैं कि इस axis के about यह पहिया का instantaneous axis of rotation भी है इसके about torque calculate कर लो और इसके about moment of energy बता कर लो तो यह पहिया यहाँ पर इस तरीके से उस instant पर घूम रहा हुगा इसके उपर torque कितना लग रहा है देखो इसके उपर net forces जो लग रहे हैं वो है mg sin theta multiplied है और बाकी जितने भी forces है friction है normal reaction है सब इसी point से जा रहे है तो उन सब की वज़े से तो torque 0 हो जाएगा तो हम torque की value लिख सकते हैं torque is equal to mg sin theta into radius r इसकी value कितनी होनी चाहिए i alpha लेकिन यह i है कौन सा i है इस instantaneous axis of rotation के अब हो तो इस i की value कितनी हो जाएगी i is equal to i center of mass plus mr square parallel axis theorem ठीक है i center of mass क्योंकि यह ring है तो उसका होता है mr square तो इस case में हमारे पास i की value हो जाते है mr square plus mr square यानि की 2 mr square इस i की value का आप यहाँ पर रख दो तो हमें मिल जाता है mg sin theta times r is equal to 2 mr square alpha r से एक r कट गया m से m कट गया हमारे पास आ रहता है alpha is equal to sorry r alpha is equal to g sin theta by 2 r alpha है क्या चीज़ यह है acceleration तो इस case में हमारे acceleration की value तुरंत आ गई r alpha sorry g sin theta by 2 बहुत ही simple था इससे हमें पता चलेगा कि friction की value कितनी है देखो maximum friction कितना लग सकता है उसकी value तो यह होती है mu times mg अब mu की value 500 है तो friction तो कुछ भी लग सकता है लेकिन friction उतना ही लगता है जितने की जरूरत है अब अगर एक बार हमारे पास acceleration आ गया तो हम क्या करेंगे हम करेंगे force is equal to mass times acceleration हम इस direction में net forces देखेंगे देखो नीचे की तरफ लग रहा होगा mg sin theta ऊपर की तरफ लग रहा है हमारे पास friction force हम लिख देंगे mg sin theta minus friction का force f is equal to mass times acceleration mass है acceleration की value आई चुकिए g sin theta by 2 तो यहां से हमें friction की value मिल जाती है friction f is equal to mg sin theta by 2 तो coefficient of friction कितना भी हो friction लगता है सिर्फ इतना इसको एक बार फिर से देखते हैं हमने कैसे किया हमने instantaneous axis of rotation के about moment of inertia निकाला moment of inertia की value क्या जाती है mr square plus mr square यानि की 2mr square अब friction भी यही से जा रहा है normal reaction भी यही से लगती है हमारे पास इस point के about सारे force इसी points जा रहे हैं सिर्फ एक force है जो torque लगाता है वो है mg sin theta उसकी वज़े से torque होगा इस direction में torque के value के तिया जाती है torque is equal to force यानि mg sin theta times distance जो है radius r which is equal to i alpha i की value है 2mr square times alpha और यहां से हमारे पास answer आ जाता है सीधे alpha यानि की r alpha is equal to g sin theta divided by 2 इतना simple था इसे solve करना यह question बहुत ही common है और इसमें एक chocolate problem चुपई है मतलब वो कोई मुझे बताएगा तो यार मैं चॉकलेट देना जाओंगा मतलब दूंगा कैसे पर पता नहीं चलो इससे समझते हैं हमारे पास एक inclined plane है हमारे पास बहुत सारी objects है कोई empty shell है या फिर कोई sphere है कोई solid sphere है और हम सबको ऐसे उपर रखके छोड़ देते हैं फिर सब क्यूपर नीचे की तरफ कुछ force लग रहा होगा g sin theta तो सब लोड़कना शुरू करेंगे हमें बोला गया sufficient friction है तो यहां पर pure rolling हमें assume करनी है अब pure rolling है हम कर सकते हैं कि in q पर torque पता करें in q पर angular acceleration पता करें velocity पता करें फिर हम ये distance assume करेंगे क्योंकि angle theta पता होगा फिर हम पता करेंगे कितिनी दिर में वह वहां पहुंचे हैं ल नीचे जाकर कि speed जिसकी ज्यादा थी वह पहले पहुंचा होगा तो हम यही काम करते हैं हम energy theorem लगाते हैं जब भी कोई object उपर से नीचे जाती है तो gravity के कारण उसकी potential energy कम होती है और उसकी कुछ kinetic energy बढ़ जाती है इस case में हम देखते हैं कि जो change in kinetic energy है वो हो जाता है MGH which is change in kinetic energy अब initially उपर सब rest पर थे बाद में उनकी कुछ kinetic energy आ गई kinetic energy कितनी होगी देखो यह block है तो यह घूम तो रानी है इसकी पूरी की पूरी translational kinetic energy होगी तो वो हो जाती है half M v square यहां पर velocity है center of mass की बाकी सभी के लिए मानलों यह sphere है तो यह rotate भी कर रहा है और क्योंकि वहां rolling हो र by R no slip condition ठीक है तो किसी भी इसके लिए इसके लिए इसके लिए इसके लिए इन में से किसी के भी लिए मैं kinetic energy का formula जब लिखूंगा तो वो हो जाएगा half M vc का square जो कि उसकी translational kinetic energy है plus half i center of mass के about times omega square ओमेगा की value यहां से हम अगर use करें तो kinetic energy में change आता है half M vc square plus half ic into v square c upon R का square इसकी value होनी चाहिए mgh के बराबर यहां सब जगे हम M से divide कर देंगे तो यहां पर नीचे M आ जाएगा और हमारे पास vc square की value आ जाएगी vc square is equal to 2gh नीचे में आ जाएगा 1 plus ic upon mr square अब देखो हमने radius of gyration पढ़ा था radius of gyration के साफ से क्या होता है ic is equal to mk square हम ऐसा radius of gyration बोलते हैं इस moment of inertia की value में रख दूँगा तो मुझे vc अच्छा यह vc square नहीं होगा vc की value आ जाती है vc is equal to under root of 2g capital edge divided by 1 plus k square by r square यह देखो बहुत ही interesting result इसको मैं दुबारा लिखता हूं ताकि हम अच्छे से analyze कर पाएं यह हमारी velocity of center of mask का formula आ गया और इसमें देखो mask का कोई role नहीं है तो मैं heavy ball लड़का हूं या फिर बहुत ही healthy ball लड़का हूं mask का इसमें फर्क नहीं पड़ रहा ठीक है अब देखो यह k square by r square होता गया है मानलो हम एक ring की बात करते हैं हमारे पास सबसे पहला option है ring के लिए moment of inertia होता है m r square और radius of gyration define है कि moment of inertia को equate कर दो m k square से तो यहां से हमें k square by r square की value मिलती है जो आ जाती है 1 यह सिर्फ ring के लिए है तो मैं इसकी value यहां पर लिख देता हूं 1 अब हम disk की बात करते है disk का moment of inertia i होता है m r square by 2 तो इस case में k square by r square की value हो जाती है k square by r square की value हो जाती है 1 by 2 तो disk के लिए यह वाली value है 0.5 empty can empty can क्या होता है मतलब इस तरीके से आप उसको hollow cylinder समझो लेकिन उसका कुछ mass end पर लगा होता है यहां पर तो अगर मानलो हमारे पास इस तरह का hollow cylinder है और वो side से भी मतलब उसमें metal लगी होती है can जो coldering वगरा पीते हो उसमें तो अगर सिर्फ hollow cylinder होता तो हमारे जो mr square वाला ratio आता वो यहां पर सिर्फ 1 आ जाता लेकिन क्योंकि यहां पर थोड़ा थोड़ा mass चिपका हुआ है तो value 1 से थोड़ी कम हो जाती है मानलो से 0.95 हम बोल देते है solid cylinder solid cylinder disk जैसे ही है तो disk में जो हमें value मिली थी वह ही मिल जाएगी 0.5 hollow cylinder hollow cylinder ring की तरह होता है तो हमें value मिल जाएगी 1 solid sphere solid sphere का moment of inertia होता है 2 by 5 mr square जिसकी value हो जाएगी m k square के बराबर यानि k square by r square की value आगए 2 by 5 या फिर 0.4 तो इसको लिखते हो 0.4 hollow sphere hollow sphere के लिए moment of inertia हो जाता है 2 by 3 तो हमारा k square by r square उसकी value आजाएगी 2 by 3 या फिर हम उसे लिख सकते है 0.67 box box की बात थोड़ी देर बात करेंगे अब देखो यहाँ पर इस formula में velocity of center of mass ज्यादा होने के लिए k square by r square सबसे कम होना जाए k square by r square सबसे कम किस के लिए यहाँ पर सबसे कम है सबसे कम है solid sphere के लिए तो solid sphere सबसे पहले नीचे पहुंचना जाए अच्छे सबसे ज़्यादा किस के लिए है सबसे ज़्यादा है ring के लिए या फिर hollow cylinder के लिए तो यह दोनों सबसे ज़्यादा लेट पहुंचेंगे इस तरीके से हम बता सकते हैं कि कौन सी geometry पहले नीचे पहुंचेगी अगर हमारे पास कुछ hollow sphere है और हमारे पास एक ring है तो हम जानते है कि ring बाद में नीचे पहुंचेगी hollow sphere पहले नीचे पहुंचेगा इसकी जगे कोई solid sphere होगा तो वो और ज़्यादा जल्दी नीचे सकते हो अब मुझे बताओ इसके साथ scene क्या है chocolate problem देखो अगर friction है तो यह सब तो roll करके नीचे आ जाएंगे लेकिन यह block रुख जाएगा block के उपर उपर की तरफ friction force होगा block वहीं रह जाएगा block नीचे नहीं आएगा अगर friction नहीं है अगर friction नहीं है तो कोई भी roll नहीं करेगा सब एक साथ नीचे slide कर जाएगे तो यह assume करना की block सबसे पहले नीचे आजाएगा गलत है और हर एक बुक में यही बता आ जाता है कि हाँ यह हमारा ब्लॉक सबसे पहले नीचे आ रहा है अगर फ्रिक्शन नहीं अजूम किया है तो इस क्वेश्चिन को एक लाइन में सॉल्ट करने की ट्रिक बताता हूँ हमने जो इक्वेलेंट मास वाला कॉनसर्प समझा था उसमें हमारे पाँ जब कोई पुली होता था तो हम क्या करते थे उस पुली का मास मान लेते थे उसका एक इक्वेलेंट मास मान दे थे मास is equal to क्या होता था आए डिवाइड बाइ आर स्कूरे ठीये वही concept यहाँ पे भी लगाओ अब energy में change कितना हुआ है MGH MGH is equal to half mv square is equal to half mass कौन सा होगा जो उसका mass है plus equivalent mass जो है I upon r square into v square एक line में हमें velocity पता चल गए कि नीचे जाने के बाद velocity कितनी होने वाली है अब जिसका I ज्यादा है I upon r square का ratio ज्यादा है हुआ तो इसकी velocity कम होगी तो इससे पता भी चल जादा है कि हमाई जो ring है वो सबसे जादा दीरे नीचे जाएगी और इस तरीके से आप इसे solve कर सकते हो तो इसमें हमें पता है क्या चीज़ देखनी है हमारे पास जो भी energy में change आया है potential energy में वो दो जगें distribute हो रही है हमारी potential energy एक translational उसमें जा रही है और दूसरी rotational form में चली जा रही है तो MGH तो हमारी fixed value थी मानलो 10 J, 50 J उसका एक पार्ट चले जाता है half MVC square में और दूसरा पार्ट जाता है half I omega square में अभी तक हम इन दोनों के ratio को change नहीं कर पा रहे थे मतलब जा रही है नीचे कुछ certain ratios में जाना है तो वो जा ही रहा था अगर हम इसके ratio को बदलना चाहें हम चाहें कि नहीं यार हमारी पूरी की पूरी kinetic energy या फिर maximum amount of kinetic energy rotational motion में जाए तो वो हम कैसे कर सकते हैं उसको करने का बहुत आसान तरीका है यह रहा वो होता है यो-यो पहला सवाल तो उठता ही है कि हम ऐसा चाहते कि नहीं है कि rotational motion में हम energy को डाले rotational energy बहुत दे तक store रहती है अगर इस तरह भूमेगा तो बहुत दे तक घूमता रहता है मेरा यो-यो खराब हो गया पर यह बहुत दे तक फिर घूमता रहता है तो rotational energy stored रहती है और यह इस तरीके से नीचे घूमता रहता है फिर हम इसको ऐसे जटका देते हैं तो यह रस्सी उसमें फस जा दे गई हैं और यह क्योंकि टू आर ओमेगा हो जाता है यहाँ पर भी सेम चीज है लेकिन रस्सी इस बार अंदर वाली रिंग में लेप्टी होई है तो यह radius छोटा हो गया radius छोटा हो गया तो वी उतनी रहेगी लेकिन ओमेगा बढ़ जाएगा तो हमारे पास ज्यादा rotational energy आजाएगी हमारे पास same MGH amount में same gravitational potential energy खर्च करके हम ज्यादा ratio में rotational energy लगा सकते हैं ओके इसको हम solve करेंगे one single line में कैसे करेंगे equivalent mass के concept से छीक है इसका rotation तो इस axis के about है तो इसका moment of inertia I is equal to mass times capital R का square यहाँ पर capital R ये वाला है small r ये है और हमारा जो V is equal to R alpha होता है V is equal to r omega वो क्योंकि रस्सी अंदर वाले radius पर बंदी हुए है तो हमारा equivalent mass M dash उसकी value आ जाती है उसकी value के तिया जाती है I divided by R square small r का square क्योंकि रस्सी small r पर लिप्टी होई है हमारा V is equal to small r omega है I की value थी M into capital R का square divided by R square यह हमारा equivalent mass आ गया work energy theorem लगाते है change in potential energy is equal to MGH is equal to kinetic energy हमारे दो masses के आ रहे है is equal to half M plus M dash times Vc square खतम एक line में answer आ गया solve करके देख लेना एकदम सही answer है इस question को हम solve करेंगे साथ में हम एक trick भी जीखेंगे है कि कैसे इस question में मनलो हमें इसका acceleration A पता करना है एक single line में इसका acceleration A हम कैसे पता कर सकते है ठीक है मनलो इसका acceleration नीचे की तरफ A है यहाँ पर tension T है यह वाला pulley massless है यह वाला block भी massless है तो यहाँ भी tension T होगी और हम कुछ equations लिखते हैं सबसे पहले तो इस body का इस block का free body diagram बनाते है तो यहाँ से हमें equation मिलती है mg-t is equal to mass times acceleration अब इस रसी का इस तरफ भी acceleration A होगा लेकिन इस pulley का इस तरफ acceleration A नहीं होगा क्यों क्योंकि pulley इस तरीके से alpha से घूम भी रही होगी अगर हम इस pulley का इस तरीके से diagram बना करके देखें तो यहाँ पर रसी इस तरफ खिच रही है A acceleration से इसका कुछ इस तरफ alpha का angular acceleration भी आ रखा है उसकी वज़े से इसके center of mass का कुछ कम acceleration होगा मानलों वो है अगर A2 तो मैं लिख सकता हूँ A2 plus R alpha is equal to A यह हमारी no slip condition आ गए मतलब रसी इस पुली पर सरक नहीं रही है तो यह condition होगी सही ठीक है अब हम इस पुली के उपर इस पुली के उपर force is equal to mass times acceleration कर देते हैं इस पुली के उपर इस तरफ force कितना लग रहा है force लग रहा है tension T is equal to mass times acceleration अब इस पुली का mass है M इसका acceleration कितना है इसका acceleration यहां से हमें पता चलता है A2 A2 is equal to A minus R alpha तो यहां हम लिख देंगे A minus R alpha साथ में इस पुली के उपर यहां पर लग रही है tension T तो इसके उपर अगर हम torque वाली equation लिखे तो हम लिख सकते है T into R जो की torque है is equal to I times alpha अब देखो हम एक काम करना चाहते है इस वाले block को तो पता नहीं है इस वाले block को नहीं पता कि उपर यहां पर क्या system रखा हुआ है इस block के लिए यह वाली जो पूरी चीज है इसको हम एक कुछ equivalent mass से replace कर सकते है और हमें वह ही equivalent mass निकालना है तो हमारा काम हो जाए वैसे अगर आप इन equations को solve करोगे तो आप वैसे भी acceleration निकाल सकते है लेकिन हमें एक trick develop करना चाहते है यहां से alpha की value हमें मिल जाती है इस value का आप यहां पर रख दो तो हमें मिल जाता है tension T is equal to mass times acceleration minus m r alpha alpha की value यहां से आजाती है t r upon i यानि की t is equal to mass into acceleration minus mass into r square upon i times t इसको इस तरफ लेकिया होगे तो हमें मिलता है t is equal to m a upon 1 plus m r square divided by i या फिर हम लिख सकते हैं tension T is equal to mass multiplied by 1 upon 1 plus m r square divided by i times acceleration देखो यही वाली equation मैंने यहां पर लिखती है अब इस question को समझने की कोशिश करो मानलो हमारे पास यहां पर एक block होता हमें नहीं पता उसके अंदर क्या system है हमें पता ही नहीं है उसके अंदर क्या system हमारी equation यहां पर आ रही है कि भाई इसके उपर tension T लग रहा है हम इसका acceleration A देखते हैं तो हमने इस block का कुछ equivalent mass निकाल दिया जो कि यह है m into 1 upon 1 plus m r square by i बस यही हमें equivalent mass निकालना था तो हमारी equation आ जाती है driving force यानि कि mg is equal to अब mg से 2 mass का acceleration हो रहा है दो mass कौन कौन से हैं एक mass यह वाला mass है दूसरा mass यह equivalent mass है तो mg is equal to acceleration into 2 mass एक mass था m और दूसरा mass ही है यानि कि m into 1 upon 1 plus m r square divided by i और इससे हमारा answer रहा था देखो i की value कितनी है i is equal to m r square by 2 क्योंकि एक disk है यह cylinder है तो उसका moment of inertia है अतना होता है यह value यहां रखोगे तो हमारा m से m से m cancel out हो जाएगा और हमें मैं लेगा g is equal to a into 1 plus 1 upon 1 plus 2 यानि कि यह 3 हो जाएगा 3 है तो 4 हो जाएगा और acceleration की value हो जाती है 3 by 4 g लेकिन यह equivalent mass का formula याद कैसे रखा जाए यह याद रखना थोड़ा मुश्किल हो रहा है तो अब मैं इसकी trick बताता हूँ किसे याद कैसे रखा जाएगा देखो यह रसी इधर आएगी तो यह दो कारणों से रसी इधर आ सकती या तो पुली इस तरफ आगे चलना शुरू हो जाए या फिर पुली इस तरफ घूमना शुरू हो जाए हमारे पास दो तरफ की case हो गया तो पुली चलेगा या फिर घूमेगा अगर पुली चलता है सिर्फ चलता है उसका घूमना हमने block कर दिया यह पर block कर दिया तो हमारे पास equivalent mass कितना हो जाता है इसको फिर आप पूरा mass m ही समझो यह तो mass आ रहा है यह घूमना तो इसमें ही नहीं तो हमारे पास equivalent mass होता है m जो की normal case हम Newton's laws of motion में हमने पढ़ा था अगर हमने इस block को यहाँ पर बांद दिया अब यह mass सिर्फ rotate कर सकता है सिर्फ rotate कर सकता है इस case में हमारे equivalent mass कितना आता है वो आ जाता है यह हमने थोड़ी देर पहले देखा था अब यह mass होता क्या है mass होता है resistance to move तो move करने में इस रस्सी को आगे निकालने के लिए जितना भी resistance है वह होता है mass अब पहले हमारे पास सिर्फ एक तरीका था बाद में हमारे पास दूसरा तरीका था लेकिन अगर हमारे पास दोनों तरीके हैं तो हमारी रस्सी और ज्यादा जल्दी निकलेगी दोनों तरफ से निकलेगी तो basically mass कम हो गया है effective mass कम हो गया resistance कम हो गया आप इसको ऐसा समझों कि हमारे पास अगर parallel में दो resistor थे एक resistance था हमारे पास एक resistance था हमारे पास mass m का दूसरी बार हमारे पास resistance था i upon mr square का और जब हमारे पास दोनों हैं तो हम इसको equivalent circuit जैसा को समझ सकते हैं आप और हम बोल सकते हैं 1 upon m effective is equal to 1 upon m जो की सिर्फ translational motion की वज़े से आता प्लस 1 upon वो वाला mass जो सिर्फ rotational की वज़े से आता उसकी value होती है i upon mr square तो इससे आप m effective निकालोगे तो हमें ये वाली चीज़ मिलेगी अब इसका फायदा क्या है देखो अगर हमें ये concept समझ में आ गया ना तो हम इसकी equation one line में लिख सकते हैं मैं इसकी equation अब one line में लिखता हूँ मेरे पास driving force क्या है मेरे पास driving force है mg उसकी वज़े से दो mass का acceleration होना है दो mass का acceleration होना है कौन-कौन से mass है एक तो ये mass खुद है m दूसरा mass यहां पर है जो है m effective m effective की value कैसे बता करूँगा m effective की value है 1 upon m effective is equal to 1 upon capital ये small m जो सिर्फ translational वाला है plus 1 upon i divided by mr square जो की सिर्फ rotational वाला mass होता है ये देखो इससे आप solve करो और मैं बता रहा हूँ आप solve करके देखना अगर ये disk नहीं होती इसकी जगे हम hollow sphere या solid sphere लेते तो हमारे answers क्याते हैं वो भी आप check कर सकते हो इतना simple था और इसको अब मैं कितना भी complicate कर लो मेरे चीज़े बहुत आसान हो जाएंगे देखो दिखाता हूँ किस तरीके से question को complicate किया जा सकता है मान लो ये है M1 R1 का ये है M2 R2 का और ये है M अब हमें बताना है कि इसका नीचे की तरफ acceleration एक कितना हो बहुत ही simple एक line में solve करेंगे driving force कितना है mg is equal to mass times acceleration mass कौन कौन से है तीन mass को इसे move करना है पहला mass है M वो खुद दूसरा mass इसकी वज़े से होगा effective mass हम निकालना जानते हैं तो दूसरा mass हो जाता है I divided by M R2 square M2 R2 square I2 I2 हम पता कर सकते हैं जो भी value होगी plus तीसरा mass M equivalent जो इसकी वज़े से होगा अब यहां पी rotate भी कर रही है और move भी कर सकते हैं तो इसका M equivalent हम क्यासे निकालेंगे 1 upon M equivalent is equal to 1 upon translational वाला mass वो है M plus 1 upon rotational वाला mass वो होता है I divided by M R2 अगर यह I1 है तो M1 R1 का square खतम आगे answer निकाल लो चलेंगे इस question में हमारे पास एक ball है जिसके उपर इस तरफ force लगा दिया हमने capital F और यह नीचे रखे है sufficient friction है हमें बताना इसका acceleration कितना होगा इसके उपर पीछे की तरफ कुछ force लग रहा होगा friction का नीचे की तरफ लग रहा होगा Mg उपर की तरफ लग रही होगी normal reaction लेकिन इतना सब करने की दरूरत नहीं है हमारे पास दो तीन equation हो सकती है जैसे पहली equation की इसका कुछ acceleration आएगा दूसरा इसके उपर कुछ start लग रहा है तो इसका कुछ alpha होगा और तीसरी equation हमें मिल जाएगी A is equal to R alpha क्योंकि यहाँ पे slipping नहीं हो रही है no slip condition है तो इन तीन equation से आप question solve कर सकते हैं लेकिन हम इसे जल्दी solve करना चाते है तो जल्दी solve कैसे करेंगे देखो इसके उपर forces लग रहे हैं यहाँ पर लग रहा था capital F नीचे की तरफ लग रहा था mg और इस direction में लग रहा था small f friction का अब हमें torque देखना है instantaneous axis of rotation के अबाओ ऐसा हम क्यों करेंगे क्योंकि देखो mg भी यहीं से पास हो रहा है normal reaction भी यहीं से पास हो रहा होगा यह friction का force भी यहीं से पास हो रहा है तो हमारे पास सिर्फ एक force बसता है जो इसको टॉर्क लगा रहा है तो टॉर्क इस इक्वल टू आई अलफा आई कौन सा है बस वो ध्यान रखना है आई है इस instantaneous point of rotation के अबाओ अब वो आई हम कैसे पता ल r distance से नीचे shift कर देंगे तो हमारे पास i अगर यह point p है तो ip की value आजाती है icm प्लस mr square यानि कि 2 by 5 mr square प्लस mr square यानि कि 7 by 5 mr square इस value को यहाँ पे रख दो torque की value है f into 2r यहाँ से 2r distance पे लगा है 2r f into 2r is equal to i की value है 7 by 5 mr square times alpha अगर हमें इसका acceleration पता करना था तो acceleration की value कितनी आजाती है a is equal to r alpha तो यहाँ से हम r alpha पता कर सकते है r से 1r कट जाएगा और हमारा alpha जो बच जाएगा वो आ जाता है 10 f by 7m is equal to alpha एक line में हमारा answer आ गया हमें ना friction की value calculate करनी पड़ी ना normal reaction की calculate करनी पड़ी और अगर आपको चाहिए कि आप friction की value पता करें तो हम वो कैसे पता करेंगे देखो यह हमारी free body है इसके उपर इस टरफ लग रहा था force f इस टरफ लग रहा था friction का force f आप बता सकते हो f minus small f is equal to mass times acceleration acceleration की value हमने यहाँ से निकाल लिए value रखो friction की value तुरहन पेल जाएगी instantaneous axis of rotation बड़े गाम की चीज़ यह भी बहुत अच्छा question है यहाँ पर हमारे पास एक mass m लटका हुआ है 2m mass का एक cylinder है उस पर रसी लिप्ट हुई है तो इस पर नीचे की तरफ इदर tension T लगेगी T लगेगी तो यह कुछ इस तरीके से घूमेगा रसी खुलती जाएगी और इसका acceleration हमें पता करना है तो इसको हम step by step solve कोईते हैं नहीं तो इसमें काफी जादा गलतियां होने के chances होते हैं देखो पहले इस वाले mass का मैं free body diagram बनाऊँगा इस पर नीचे की तरफ force लग रहा है mg तो मैं लिख सकता हूँ mg minus T is equal to ma यहां तक सब से ही अब आते हैं इस वाले block पर देखो sufficient friction है तो इसमें इस तरफ कुछ friction का force भी लग रहा होगा तभी तो वो roll होगा अगर friction का force नहीं होता तो वो घूमता जरूर पर pure rolling हो ऐसा जरूरी नहीं है तो यहां पर हमें लिखना पड़ेगा tension T minus friction का force F is equal to mass इसका mass कितना है इसका mass है 2m times acceleration a और यहीं होगा एक गलती देखो acceleration इस वाले point का है a तो इस वाले point का हो जाएगा a by 2 यह बहुत बढ़ी गलती सब कर देते हैं मैंने भी बहुत करे थी तो a by 2 हमें यहां लिखना पड़ेगा इसको solve कर गए तो फिर से आ जाती है value m a तीसरी equation क्या होगी torque वाली अब देखो यहां पर friction Fb से इधर घुमाना चाहता है tension Tb से इधर घुमाना चाहती है तो दोनों की वज़े से torque positive लग रहा है मतलब दोनों घुमाने की same direction में tendency है तो हम लिख सकते है torque tension के कारण torque है T into R plus friction के कारण है torque F into R is equal to उसके center के about moment of inertia कितना है m r square by 2 लेकिन mass double है तो इस बार 2 m r square by 2 times alpha acceleration कितना है इसका angular acceleration देखो इसका यह है हमारे पाद center of mass का acceleration है a by 2 इसका acceleration है a और यह है radius r तो हम लिख सकते हैं a is equal to a by 2 plus r alpha तो यहां से हमारे alpha की value आ जाती है a divided by 2r तो हम alpha की value भी गलत निकाल लेते हैं आपर इसलिए यह समयना जरूरी है alpha की value आ जाती है a divided by 2r इसको r को divide कर दो यहां पर लेयाओ तो यह 2r square हो जाता है 2 से 2 cancel out हो जाता है r square से r square cancel आ जाता है और हमारे पास value आती है m a by 2 t minus f की value हमें पता चल गई t plus f की value हमें पता चल गई अगर इन दोनों equations को मैं add कर दूं तो मुझे मिल जाएगा 2t is equal to m a plus m a by 2 यानि की 3 m a by 2 यानि की t is equal to 3 m a divided by 4 इस equation को आप यहां पर रख दोगे तो इससे हमें मिल जाएगी क्या value mg is equal to m a plus 3 m a by 4 m से m से m cancel और हमारे a की value आजाती है a is equal to 4 g upon 4 plus 3 7 हमारा answer आगे अब इसी question को solve करेंगे एक single line में इसके लिए हम use करेंगे instantaneous axis of rotation का देखो यहां पर हमारा instantaneous axis of rotation है इसके about के कुछ इस तरीके से घूमेगा इसका कुछ alpha होगा यहां पर इस topmost point का acceleration है इस direction में a यह वाला जो distance है यह है two times r तो हम निकाल सकते है alpha is equal to a divided by 2r ठीक है इस axis के about moment of inertia कितना होगा इस axis को अगर मैं p बोल दूँ तो मैं बोल सकता हूँ ip is equal to mr square by 2 जो की center के about होता है plus mr square क्योंकि हमने r distance axis को shift किया है और इस बार हमारा पूरा का पूरा mass m के लिएक है 2m था तो इसे 2 से multiply भी करना पड़ेगा और ip की value आ जाते है हमारे mr square plus 2 mr square यानि कि 3m r square अब हमें इस instantaneous axis पर equation लिखने है torque is equal to i alpha torque की value कितनी है यहां पर लग रहा है tension t किस distance पर लग रहा है 2r पर तो t into 2r is equal to i i की value कितनी है 3m r square into alpha alpha की value कितनी है a divided by 2r r से यह r cancel r से यह r cancel और t की value आ जाती है सीधे सीधे 3a by 4m इस value को यहां पर रख दो तो हमें मिलता है mg minus t is equal to ma mg is equal to ma into 1 plus t की value कितनी थी 3 by 4 यहां से हमारा answer आ जाता है a is equal to g multiplied by 4 upon 4 plus 3 7 instantaneous axis of rotation से बड़ी जल्दी हमारा answer आ गया इस question में हमारे पास एक sphere है जिसका mass है m और वो इस 4m mass के block के उपर रखा हुआ acceleration इसका acceleration as है a sphere है और नीचे वाले block का acceleration है इस तरफ a और इसका इस तरफ है angular acceleration alpha तो हम लिख सकते हैं a is equal to as plus r times alpha सबसे पहले हम नीचे वाले block के लिए equation लिखते हैं नीचे वाले block पर इस तरफ force लग रहा है f पीछे की तरफ friction का force लग रहा है उसके उपर और उसके वज़े से उसका mass है 4 times m times acceleration a अब यह जो sphere है हमारा उसके उपर हम torque वाले equation लिखते हैं उसके उपर कौन सा force लग रहा है उसके उपर force लग रहा है f कितने distance पर लग रहा है r distance पर यह हो गया torque is equal to i alpha i इसका moment of inertia है कितना होता है यह है solid sphere तो इसका moment of inertia हो जाएगा 2 by 5 m r square times alpha alpha की value देखो हमें चलो alpha assuming कर लेते हैं times alpha और एक equation मिल जाती हमें sphere के उपर इस direction में net force है friction का और इस direction में उसका कुछ acceleration है तो f is equal to sphere का mass है small m times उसका acceleration acceleration of sphere हमें यहां से मिलाएगा acceleration of sphere की value है a minus r alpha यहां पर r alpha है तो इस equation से हम r alpha की value पता कर सकते हैं और इससे हमें मिलती है r alpha की value है 5f divided by 2m इस value को हम इस equation में रखेंगे हैं में मिलता है f is equal to ma minus mr alpha mr alpha की value हो जाती है 5 divided by 2f इसको आप solve करेंगे 5 by 2 को इस तरफ ले आओगे तो यह आ जाता है 7 by 2f is equal to ma यानि f is equal to 2ma divided by 7 इस value को हम यहां पर रखेंगे इससे हमें values मिल जाएगी कुछ answer मिल जाएगा f is equal to 4ma plus 2ma divided by 7 which is equal to 7 into 428 plus 2 30ma divided by 7 यह है capital f यानि a की value हा जाती है a is equal to 7 capital f divided by 30m हमारा answer आ गया अंगिलर मुमेंटम होता है moment of momentum अब यह मुमेंट क्यों होता है मानलो हमारे पास कोई object है इस तरफ मुव कर गये तो इसका कुछ momentum होगा इस तरफ लेकिन मेरे से कितनी दूर है उससे मैं multiply कर दूंगा वह हो मानलो हमारे पास कोई object है यह वाली एक object है वह इस direction में move कर रहे है तो इसका कुछ momentum होगा इस direction में जो है vector p1 अब इसका angular momentum अलग-अलग point से देखने पर अलग-अलग आएगा क्यों क्योंकि हमारा जो distance होता है वो बदल जाता है मानलो मैंसे ओ point से देख रहा हूं तो हमें यह है vector r यानि कि position vector उस वक्ट वो particle कहां पर है cross उसका momentum तो यह भी हमारी torque की तरही आजाता है इसकी value भी हो जाती है rp sin theta थीटा कौन सा angle है थीटा इंदू vectors की बीच में देखो यह हमारा r vector है यह हमारा position vector है r cross p में theta की value यह हो जाएगी इससे हमारा rp sin theta value हमें calculate होकर के मिल जाती है अगर मानलो यहाँ पर यह जो particle आ रहा इसका mass था 1 kg उसकी velocity थी 2 meter per second तो उसका momentum हो जाता है mass times velocity यानि की 2 kg meter per second यह तो हुआ linear momentum लेकिन इस point के बाउट इसका कुछ angular momentum भी होगा और उसका direction क्या होता है यह जिस तरीके से हमारी देखो यहां से ऐसा देखेंगे तो ऐसा लगता है कि इस तरीके से rotation कर रहा है तो right hand rule से ह मैं पता चलेगा angular momentum का direction ऊपर की तरफ यहां पर frame से बाहर निकला होगा और उसका magnitude हो जाएगा मानलो यह वाली length है 2 meter लेकिन हम 2 meter से multiply नहीं करेंगे हम देखेंगे perpendicular distance तो यह तो यह वाला हमारे पास perpendicular distance आ जाता है तो हमारे पास angular momentum इस case में particle 1 का उसकी value आ जाती है 2 kg meter per second times यह जो length है इसकी value है 1 meter into 1 meter तो हमारा angular momentum आ जाता है 2 kg meter square per second और यह एक vector quantity है इसी तरीके से हम P2 का भी angular momentum पता कर सकते हैं मानलो P2 particle इस तरफ जा रहा है उसका momentum है कुछ 5 kg meter per second और इस बार हमें perpendicular distance यहां से मिलेगा यह वाला तो यह perpendicular distance है मानलो इसकी value है 2 meter तो उस case में हमारे L2 की value आ जाती है L2 की value हो जाती है 5 into 2 यानिकि 10 kg meter square per second बस यही होता है angular momentum अच्छा यहां पर इस direction में हमारे पास घूमने का sense था यहां पर उल्टे direction में चीज घूम रही है तो इन दोनों जो हमारे angular momentum है उनका direction opposite होगा अगर यह positive है तो यह वाला फिर negative हो जाए अंगिलर momentum में हमारे पास तीन चीज़े हैं मास velocity और radius किस दूरी पर हो है या फिर आर perpendicular अब देखो यह सारी चीज़े डिपेंड करती है मास चलो मान लेते हैं constant है velocity reference frame पर डिपेंड करती है reference frame घूमने लगए तो velocity हमें कुछ और दिखाई करता है ओ से इस P1 का distance कुछ और होगा मालनों मैं यहां पर दूसरा point लेता हो तो मेरे पास perpendicular distance कुछ और आ जाएगा उस case मेरे पास perpendicular distance यह वाला आ जाएगा तो angular momentum भी reference frame पर depend करता है साथ में किस point से हम देख रहे हैं उस पर भी depend करता है अगर मैं इस point के about angular momentum देखूं तो जाता है जीरो तो इस point के about इन दोनों particle का angular momentum जीरो आ जाता है angular momentum ऐसा लगता है कि कुछ rotation वाली टर्म है यह rotation वाली टर्म जरूर है लेकिन ऐसा नहीं कि सिर्फ rotating objects का ही angular momentum होता है यह particles जो हमाए थे यह देखो linear motion कर रहे थे एक straight line में जाने थे फिर भी इनका कुछ angular momentum हमें इस point के about मिला तो confused मत हो ना straight line में चलने वाले particles का भी कुछ angular momentum होता है अगर हमारे पास कोई rotating body है तो हर rotating body का भी कुछ angular momentum होता है क्यों देखो इसके खूच सारे छोटे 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 particles हैं हर एक particle की कुछ ना कुछ velocity होती है जो है आर उमेगा से हमें पता चल जाती है साथ में हम देखते हैं कि उनका कुछ छोटा-छोटा mass भी है तो उनका कुछ छोटा-छोटा momentum होता है और सभी momentum का अगर आप center of mass से distance देखोगे तो कुछ distance भी है तो हर एक particle का कुछ थोड़ा-थोड़ा angular momentum आ जाता है लेकिन अगर हम इस पूरी body का angular momentum पता करना चाहें center के about क्योंकि angular momentum हमेशा किसी point के about होता है तो center के about angular momentum की value आ जाती है l is equal to i omega i इस axis के about moment of inertia है अचा angular momentum एक vector quantity है उसका magnitude तो हम i omega से पता कर लेंगे लेकिन उसका direction हमें right-hand rule से पता चलेगा मानली object इस तरीके से घुम रही है इस तरीके से घुम रही है तो यह जो vector हमें दिखाई दे रहा है यह दरसल इसका angular momentum vector है जितना इसका magnitude है उतना जादा angular momentum है और इसका direction हम देख सकते हैं right-hand rule से हमें पता चल जाता है अगर हम इस object को उल्टा घुमा देंगे तो magnitude नीचे की इस तरफ इस बार हमें vector form में दिखाना पड़ेगा ट्रांसलेशनल मोशन में हमारे पास होता था linear momentum पी रोटेशनल मोशन में हमारे पास angular momentum हो जाता है ट्रांसलेशनल मोशन में हम लिखते थे force is equal to dp by dt इसी तरीके से rotational motion में हम लिख देते हैं torque is equal to dl by dt बहुत ही simple है इस में मत तब कुछ कर नहीं नहीं है कभी equation आएगे तो हम यूज कर लेगे याद रखना तो बहुत आसान है अगर हमारे पास कोई object है जो rotate करती है तो उसका angular momentum हमें इस से पता चलता है अगर कोई object है जो सिर्फ translation motion कर दिये जै into distance r कितनी दूरी पर है actually r cross mv होता है वो r cross mv लेकिन अगर दोनों ही motion हो रही है यह इस तरीके से move भी कर रही है और घूमते हुए move कर रही है तो इसका angular momentum पता करने के लिए हम इन दोनों values को add कर देंगे यह l is equal to i omega इसमें हमें reference frame का फर्क नहीं पड़ता क्योंकि reference frame की velocity about है लेकिन यहाँ पर हमारे पास r है जो कि एक point से न आपा जाता है distance और हमारे पास एक velocity है जो कि reference frame पर dependent है तो हमें सोचना पड़ेगा हम किस point के about angular momentum calculate करना चाते हैं मानलो हम इस point के about angular momentum calculate करना चाते हैं तो हमारे पास total angular momentum की value आ जाएगी पहले लिख दो l is equal to i omega यह यहाँ से इस तरीके से घूमता हुआ हमें दिखाई दे रहा है प्लस यह velocity का कुछ perpendicular distance होगा यहाँ पर तो हम लिख देंगे plus mvcm times r यह है हमारे पास r perpendicular distance तो इस point के about हमारे पास angular momentum आ गया मानलो हमारे पास कोई दूसरा point है यहाँ पर point भी अब इस point के about इसी rotating rod का हमें rotating और घूमती फि तो उसे हम कैसे पता करेंगे उसकी लिए हम लिख देंगे lb is equal to पहले तो rotating वाला angular momentum लिख दो उसकी value आ जाती है i omega प्लस अब हमें चाहिए perpendicular distance तो यहाँ पर हमारे पास इस velocity के perpendicular distance आ जाता है यह इसको मैं बोलता है तो मानलो rb प्लस mass into velocity of center of mass times rb यह आ गया हमारा angular momentum इस point B के अब अब यहाँ पर एक छोटी सी हमने गलती कर दिये देखो अगर हम point B से बैट करके देख रहे हैं तो point B से हमें omega इस तरफ तो घूमते वे दिख रही है लेकिन इस velocity of center of mass के कारण हमें ऐसा लगेगा रोल इस तरफ घूम रही है तो यह उल्टा direction हो गया तो हम यह सब्सक्राइब में एड़ करना पड़ेगा और हमारा answer यह आ जाता है आई omega माइनस मास इंडू velocity टाइम परपेंडिकुलर डिस्टेंस अगर हमारे पास कोई solid object है जो किसी point के about hinged है जैसे इस point के about hinged है और omega से घूम रही है उस case में angular momentum हम बड़ी आसानी से लिख सकते हैं hinge के about अगर हम hinge के about angular momentum लिखते हैं तो उसकी value हा जाती है l is equal to सिर्फ i omega यहाँ पर i कौन सा है i है hinge के about अगर आप चाहो तो इसी point के about आप angular momentum velocity of center of mass के हिसाब से भी calculate कर सकते हो उस case में हमारा angular momentum क्या आजाएगा i center of mass times omega plus mass into velocity of center of mass times r perpendicular अगर यह rod है तो हमारे पास यह rod का r आ जाता है और यह भी r हो जाता है हम जानते हैं क्योंकि यह hinged है तो हम लेख सकते हैं vc is equal to r omega तो यहाँ से हमारे पास value आती है ic omega plus mr square omega तो यह value आ जाती है ic plus mr square omega और ic plus mr square यह value है actually i hinge times omega तो parallel axis theorem के हिसाब से हमारे पास यह वाला formula आ जाता है इसे आप याद रख सकते हो जब भी कोई हमारे पास hinged object है तो हम उस hinge के about angular momentum डिरेक्ली निकाल सकते है एक question solve करते हैं हमारे पास एक rod है जो इस तरीके से move करते हुए जा रही है उसकी कुछ omega है उसकी कुछ velocity है अब हम angular momentum पता करेंगे अलग-अलग points के about पहले तो एक point ले लेते हैं जो इसके center of mass की velocity है वहीं से जा रहा है इस point के about अगर हमें angular momentum पता करना है तो देखो angular momentum इसे मैं बोल देता हूं point number one l1 is equal to icm times omega plus mass into velocity of center of mass into radius perpendicular इस case में radius इस perpendicular इस velocity का perpendicular distance वो है 0 तो यह वाली term 0 आ जाएगे हमारे पास सिर्फ angular momentum बचेगा icm जिसकी value है 10 और omega की value है 2 तो हमारे पास answer आ जाता है kg m2 per second यह आ गया हमारे पास angular momentum हमें एक और point ले सकते हैं मानलो मैंने यहां पर ले लिया P2 इस point के बाउट angular momentum मुझे पता करना है तो पहले तो P2 के लिए मैं लिकूंगा L2 is equal to i center of mass times omega plus mass into velocity of center of mass times radius perpendicular अब i center of mass times omega उसकी value तो 20 आ गई थी जो हमने यहां पर देखी थी plus mass into velocity of center of mass into radius perpendicular perpendicular distance कौन सा होगा देखो यह velocity हमारी इस direction में थी तो यह हमारा perpendicular distance आ जाता है मानलो इसकी value है 10 meter यहां से हमारे पास answer आ जाएगा mass की value है 10 kg velocity of center of mass है 5 meter per second और यह perpendicular distance आर perpendicular इसकी value है 10 meter तो यहां पर 10 लिख देंगे और हमारा answer आ जाएगा total 500 plus 20 यानिकी 520 kg meter square per second यह हमारा answer है अच्छा एक बात बदाओ यहां पर हमें कुछ term दिख रही है meter square per second meter square per second meter square क्या होता है यह तो area होता है तो area per second इस तरह की हमें कुछ feeling आ रही है इसको समझने की कोशिश करते हैं इस point के about अगर मैं angular momentum calculate करूंगा तो angular momentum की value आ जाती है mvr और इसकी कुछ unit होगी kg meter square per second इस meter square का मतलब इसने कुछ area per second वाली यहां पर term है तो एक second बात मानलो यह particle यहां पर आ जाता है इस एक second में इस particle ने कुछ area cover किया है वो area है यह वाला इस point से ऐसा हमें दिखाई देगा किसी और point से देखोगे तो वो area अलग हो जाता है अच्छा तो मानलो यहां पर एक दूसरा point है उस point से हमें area कौन सा देखाई देगा मानलो हम यहां से बैट कर देख रहे थे तो हमें ऐसा लगेगा इस point ने यह वाला area cover किया है अब एक सेकिंड बाद यह particle फिर से किसी तीसरी जगहे पर पहुंच जाएगा मानलो वो यहां पर आचुका है इस case में भी जो area swept होगा वो same होना चाहिए यानि कि यह वाला जो area बनेगा यह वाला जो area है इस area की value यह yellow वाले area के बराबर होनी चाहिए यही है angular momentum और अगर हम उपर वाले जो दूसरे point से देख रहे थे यह मानलो point 2 है यह point 1 है point 2 से भी जो पहले बार area उसने देखा था उतना ही area इस बार वो calculate करेगा तो इस बार वो यह वाला area आ जाता है यही है area जो swept होता है उसका मतलग और यह value सेम क्यों आ रही है देखो यह area एक triangle बन रहा है triangle का area कितना होता है half base into height अब base मानलो यह वाला base है और height यह fix ती यह क्यों यह perpendicular distance है base यह वाली value हो जाती है velocity into time t तो यह तो सभी उसमे time intervals में same होगा यह वाली lens सभी time intervals में same आने वाली है height इन triangles की सबकी same है जो perpendicular distance है इसलिए जो भी area swept होता है वो area same आ जाता है translational motion में हमारे पास कुछ mass होता है उसकी वाज़े से कुछ momentum होता है अगर momentum ज्यादा है तो उसका momentum बदलने के लिए हमें ज्यादा force लगाना पड़ता है अगर momentum कम है तो हम कम force ही momentum को change कर सकते है ऐसा ही कुछ rotational motion में होता है हमारे पास angular momentum या तो कम हो सकता है या फिर हो सकता है बहुत ज्यादा angular momentum अगर ज्यादा angular momentum है तो इस पर मैं छोटे छोटे टॉर्क लगाऊंगा उससे फर्क नहीं पड़ेगा काफी ज्यादा टॉर्क लगाऊंगा तभी जाकर यह रुकेगा तो हम क्या सकते हैं कि omega को stabilize करने के लिए यानि उसमें अगर हमें के changes कम चाहिए तो हम angular momentum बढ़ा दे और इसी का यूज होता है flywheel बनाने के लिए अभी flywheel क्या होता है आपने flywheel बहुत जगे देखा होगा सबसे आदा common है हमारी cars के engine में एक flywheel होता है किसी भी generator में एक flywheel होता है flywheel मतलब एक बहुत बढ़ा पहिया जिसका moment of inertia जादा रहे इसलिए mass को देखो radius से access से दूरी पर जाता है ताकि हमारा moment of inertia बढ़ जाए अगर वो कुछ omega से घूम रहा है तो उसका कुछ काफी ज्यादा angular momentum होगा अब इसके अंदर छोटे-छोटे piston होते हैं जो इसको घुमाने के लिए पुश करते हैं और उसके उपर कुछ टॉर्क लगता है अब जब engine होता है उसमें पू फिर एक छोटे से टाइम पर हमें पुश मिलता है अगर हम टाइम वाइस ग्राफ बनाए तो हम ऐसे देखेंगे हमें जो पावर आउटपुट मिलता है कुछ ऐसे मिलता है एकदम से पावर आउटपुट मिला फिर एकदम से पावर आउटपुट मिला फिर एकदम से पाव फ्लाइवील लगा दे वह फ्लाइवील ऐसे घूमता रहता है घूमता रहता है कि उसका एंगुलर मोमेंटम काफी ज्यादा होता है और उसमें इस पाउर की वज़ए से पर राइट मारते हैं फिल लफ मारते पर राइट मारते कई भार हम रुख भी जाते हैं लेकिन इसका मोमेंट ओफ इनर्शिया जादा होता है इसकी ओमेगा काफी जादा होती है तो एक स्मूद अल्ट चलता रहता है नहीं तो साइकल चलाना बड़ा मुश्किल हो जाएगा यहां पर जेनरेटर में भी हमारे पास एक फ्लाइवील है यह फ्लाइवील है जो इस तरीके से रोटेट करता है ईएक कोई स्टीम एंजिन है और यहां पर इस तरीके का फ्लाइवील है बहुत बड़ा लाई प्लाइविल का बस यह концept है लीनियर मोमेंटम की तरह एंगुलर मोमेंटम भी कंजर्व रहता है क्यों मुझसे मत पूछना पस कंजर्व रहता है इसका एक्जामपल देखना चाहते हो देखो मान लोगर यह ऐसा है इसको मैं छोड़ दूंगा तो यह नीचे गिल जाएगा लेकिन अगर मैं इसे घुमा अब इसका कुछ एंगुलर मोमेंटम है उपर की तरफ तो अब यह नीचे नहीं गिरेगा यह उपर ही एंगुलर मोमेंटम कंजर्व रहने की कोशिश करें यह एंगुलर मोमेंटम है वह अपना डिरेक्शन नहीं बदलना जाएगा टाइम के साथ एनलजी खतम होती हमारा लट्टू लट्टू को आप घुमा के शोड़तो बहुत देर तक वह भूमता रहता है इसको मैं रोक दूंगा तो यह तुरन नीचे गिल जाता है और अगर इसको मैं घुमा रहा हूं इस तरीके से और मैं किसी स्टूल पर बैट जाओं जो स्टूल इस तरीके से हम को हमारे सिस्टेमं का कुछ एंग्ईलर मंघ्यों मो मेंटम हों अब अगर मैं इसका डरेक्शन बदल को आप कर हमारे सिस्टमगा मोम मेंटम बढल गया है लेकिन हमारे उपर कोई n сильत पर नहीं था यह तो इंटर्न पोस्ता तो इसकी रज़ए से मेरी दूसरे डिरेक्श हेलिकॉप्टर में यहाँ पर उपर एक बड़ा सा पंखा लगा रहता है, अब उसका इंजन पार लगाता है कि पंखे तुम इस तरफ घूमो, इस तरफ घूमो, इस तरीके से उस पर टॉर्क लगता है, पर यह तो हवा में है पूरा का पूरा हेलिकॉप्टर, तो पंखे भी उस हेलिकॉप्टर के उपर टॉर्क लगा देता है कि हेलिकॉप्टर तुम उल्टे डिरेक्शन में घूमो, तुम हमें घूमाओगे तो हम तुमें घूमा देंगे, अब हेलिकॉप्टर को तो सामने जाना है, हेलिकॉप्टर खुल घूमने लग जाएगा तो गड़ दूसरा छोटा पंखा लगा जाता है वो इस direction में constant force लगाता रहता है इस force की वज़े से यह देखो यहां पर हमारे पास एक distance होता है force into distance talk बन जाता है और हेलीकॉप्टर की ऊपर net talk आ जाता है अब काल जंप करेगी जिस वड़क और ने जंप करना शुरू किया तो वो ऐसे तो वो ऐसे ही नीचे गे जढ़ना साहूं लेकर लेकिन कई बार क्या होता है कि जह्म हम ऐसे उड़ते रहते तो आगे का पहिया इस तरीक वेन्द से चाहता है तो कर व 7 निकशे चाहिटेश की कोसिश 말 है जमीन से पहले नीचे आ जाता है तो कार इस तरिखे से एक एंगलर वेलोसिटी के साथ निकलती है अब माह aloo लंबी जंप मारी है तो हमारी कार इस तरीके से घुमते हुए जा सकती ऐसे के इसमें पता नहीं उल्टी लैंड कर जाएगी तो दिक्कत हो जाएगी तो ड्राइवर क्या करता है जिस वात कि हवा में आप उस टाइम पहिये में कुछ विलॉसिटी दे सकते हो इंजन के तो पह है कि हम हवा में कार को थोड़ा कंट्रोल जरूर कर सकते हैं हम चाहें तो कार सीधी लैंड करवा सकते हैं यहाँ पर एंग्लर मोमेंटम का यूज होता है मानलो हमने एक ऐसा सिस्टम मनाया है कि इसके उपर हम खड़े हो करके इस तरीके से फ्रीली घूम सकते हैं चाहिए घूमनी पारा है तो अगर हम इस पर फ्रीली घूम रहे हैं तो हमारी कुछ मुमेंट ऑफ इनेर्षि हो गे है इस एक्सस के अपाउट च्शस फॉतिशन के अपाउट और हमारी कुछ एंगेलर विल सिटि हो तो हमारा एंग collagen मोवेंट मं कुछ हो गय कि ए और वह चैये हैं महां लो और मोमेंटम की वेल्यय कِ इतुंद ऑगे यह is equal to i omega अब घूमते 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 मुझे अगर अपनी angular velocity कम करनी है तो मैं क्या करूँगा अपने हाथ पैरों को इस तरीके से खोल दूँगा तो अब जो मेरा mass है body का मेरा mass axis से दूर हो गया है axis से दूर हो गया है इसका मतलब मेरा घूमते चीज पर खड़ो जाओ और अचानक से अपने हाथ पैर को इस तरीके से खोल दोगे तो आपका angular velocity कम हो जाएगी और फिर उसके बाद आप फिर से अपने हाथ पैर को वापस करीब लियाओगे body के तो moment of inertia फिर से कम हो जाएगा तो आपकी angular velocity फिर से बढ़ जाएगी इसका use भी कौन करता है इसका use करते हैं divers जब divers उपर से नीचे इस तरीके से कूथते हैं तो उन्हें पानी के अंदर ऐसे सीधा ही नीचे जाना होता है अगर पानी के अंदर ऐसे जाएंगे तो बहुत जादा उनको चोट लग सकते है अब वो इतनी उपर से कूथा है वो calculate तो नहीं कर सकते कि हम इस तरीके से गिरने वाले हैं तो रस्ते भर देखते जाते हैं जैसे ही उन्हें लगता है कि अच्छा अब हम गिरने वाले हमें ओमेगा कुछ फिक्स वैल्यू पर आकर के बहुत कम कर देनी चाहिए ताकि हमारा एंगल फिक्स हो जाए हम किस एंगल से गिर रहे हैं उस टाइम पर अपनी बॉड़ी को पूरा खोल देते हैं लंबा स्ट्रेच कर देते हैं तो अचानक से उनका मोमेंट ऑफ इनर्शी अब बढ़ जाता है इसलिए उनकी रूटेशनल वेलासिटी बहुत कम हो जाती है और वो कंट्रोल कर पाते हैं उनको कैसे भी कुदा दो लेकिन वो नीचे ऐसे ही सीधा करेंगे ऐसा नहीं कभी ऐसे चपाक नीचे कर जाए आप में पैर एकदम पास है तो अइंगुलर स्पीड काफी पेज है और लुप in कि फिर पर हंटब कर लो रिख स्थैसुघ हो गई Satच एक और सका इघ्जامपल सोलर सिस्टमा क्यों है पहले तो इसका मतलब क्यों सोलर सिस्टमा शन है औरब और सबी प्लानेट इस तरीके से चक्कार कट रहें तो यह सब फ्लैट है फ्लैट है मतलब सभी प्लेन में है लगभग एक प्लेन में है एकाथ हो सकता है ऐसे टेड़ा जा रहा हो थोड़ा पर आल्मोस हब देखो कि सब एक ही प्लेन में ऐसा क्यों हुआ स्टार्टिंग में जब हमारा सूलर सिस्टम बना होगा तो सब जगे खुब सारे खुब सारे पार्टिकल रहे होंगे लेकिन ऐसे पार्टिकल अभी कुछ एक सॉलिट स्फियर की तरह समझो हो सकता है उसकी कुछ इनिशिल ओमेगा रही हो और वो इस तरीके से घूम रहा अब फॉर पॉइंट फाइब बिलियन यह हो गया है उत्रहे टाइम में बहुत सारे पार्टिकल आपस में टकरा होंगे औ अगर इसे आप ऐसे सिस्टम देखो यह सिस्टम तो हवा में लटका हुआ घूम रहा था तो इसका कुछ अंगुलर मोमेंटम रहा होगा और वो सिस्टम का अंगुलर मोमेंटम रहेगा तो अब हमारे पास सिर्फ गिंती के 8-10 बड़े-बड़े पार्टिकल बचे लेकिन वो सब इस तरीके से घूम रहे हैं कि सिस्टम का इस एक्सिस के अबाउट आज भी अंगुलर मोमेंटम कंजर्व है और इसी लिए हमारा सोलर सिस्टम अल्मोस्ट फ्लैट है एक क्वेश्टिन साल्व करते हैं हमारे पास एक मास है जिसकी वैल्यू है 100 ग्राम और उसकी कुछ विलासिटी है 5 मीटर पर सेकेंड और रोटेट कर और यह लेंथ जो है ना यह लेंथ है 50 सेंटी मीटर और यह सिस्टम कैसा होगा देखो मैं आपको डिमांस्टेटी करके दिखाता हूँ कुछ इस तरीके का सिस्टम है तो रसी से बंदा हुआ और यह इस तरीके से घुन अशूसका कुछ मास है चाहिसी अब मैं चाहूं तो नीचे से से रसी को इस तरीके से सी सकता हूं अम में देखो अंगलर विलोसिटी बढ़ गई अपनी आप तो ऐसे क्यों हुआ इसको solve करते हैं हमारे पास यहां पर इसका कुछ angular momentum होगा इस पार्टिकल को और अगर मैं रसी को नीचे खीच दूंगा तो यह देखोई radius चेंज हो जाएगा ठीच च्छोटा हों लेकिन इस पार्टिकल की ओपर कोई टॉर्कम लगा pleasures कि अब जो भी फोर्स लगा हमेशा सिंटर की तरफ लगा तो हमने जब यह फोर्स लगाया नीचे की तरफ रसी को की शाब उसके वैसे कोई टॉर्क नहीं लगा वस्पार्टिकल क्योंपर तो अंग 1 kg into velocity है 5 और radius है 0.5 meter इसकी value आ जाती है 0.25 kg meter square पर सेक्ड इसकी value होनी चाहिए final angular momentum के बरापर L final हमने रसी को खीचा है इस तरीके से खीचा है अब रसी सिर्फ 25 cm की बची 25 cm तो L final की value आ जाती है MVR perpendicular अब इस बार हमारी velocity हमें पता करनी है mass की value है 0.1 velocity हमें पता करनी है radius की value अब हो गए 0.25 meter यहां से हम पता करेंगे इसकी value तो velocity हमें directly मिल जाएगे velocity is equal to 10 meter per second तो MVR की value constant है अगर हमने radius को half कर दिया तो velocity डबल हो जाएगी तभी यह value constant रह पाई यह try करना बहुत आसान है एक pen लो रसी लो और कोई भी mass बांदो उसको इस तरीके से घुमाओ और नीचे खीज़ दोगे तो इसकी angular velocity काफी जादा बढ़ जाती है और जैसे जैसे यह center के पास आता है इतनी जादा बढ़ जाती कि वो करने लगता है मैं उसे control नहीं कर पाता हूं और इसकी अगर मैं रसी धीली छोड़ दूंगा तो angular velocity कम हो जानी चाहिए देखना आचानक से कम हो जाएगी बचिया पर कम होई थी यह पार्टिकल घूम रहा था अब मैं रसी को पास लाता जा रहा हूं तो इसकी kinetic energy क्यों बढ कर रहा है वह कौन है देखो मैंने यहां पर नीचे की तरफ कुछ force लगाया था एफ रसी का displacement भी नीचे की तरफ हुआ है मानलो उसकी value हो जाती है एस तो जब मैंने रसी खीची तो मैंने work क्या work done is equal to f.s और यह work done इसकी kinetic energy को बढ़ा देगा kinetic energy को इस तरह से बढ़ाएगा क और energy equation भी violate ना हो एंगुलर momentum को देखने की कोशिश करते है हमारे पास यह particle है point object मानो इसको और यह इस तरीके से घूम रही है आइडियली तो यह इस तरीके से घूमती रहनी चाहिए लेकिन friction के कारण यह रुख जा रही है तो उस पर consider मत करना अच्छ जब यह इस तरीके से घूम रही है इसकी velocity का direction क्या है velocity पूरे समय बदल रही है मानलो यह हमारी velocity तो यह मैंने लगा दी velocity जो की radius के perpendicular होगी देखो हमारी velocity पूरे समय डिरेक्शन बदल रही है अब मैं center point के about be angular momentum consider कर सकता हूं यहां के about be किसी भी point से मैं angular momentum नाप सकता हूं सबसे पहले इसी point के about angular momentum अपने की कोशिश करते है angular momentum का formula क्या होता है l is equal to r cross p radius कौन सा होगा यहां पर radius हो जाएगा यह वाला radius इधर से जो इस point से हम नाप रहे हैं वहां से position vector इस particle का momentum vector कौन सा है जिस direction में velocity है उसी direction में momentum vector होता है मानलो कि mass की value 1 kg है तो exactly यही हमारा momentum vector हो जाता है r cross p तो right hand rule से r cross p उधर है तो r cross p हमें कुछ ऐसा उपर की तरफ angular momentum मिलेगा इस point से नाप पा है तो हमारा angular momentum यहीं पर आ जाएगा कुछ इस जगे तक जिसका magnitude mvr के बराबर होगा और उसका direction उपर की तरफ है right hand rule से अब अगर यह घूमने के बाद थोड़ी दिर बाद यहां आ गया इस जगे पर हमारा angular momentum क्या होगा r cross p तो फिर से हमें यही angular momentum मिल जाता है अगर यह particle घूमके यहां आ गया इस बाद एक वो radius इधर है momentum इधर है right hand rule से r cross p फिर से हमें angular momentum ऊपर की तरफ मिलता है तो अगर यह particle है तो अगर यह particle इस तरीके से circular motion कर रहा है तो इसका r cross p यानि angular momentum हमेशा ऊपर की तरफ है और उसकी value न magnitude बदल रहा है न direction बदल रहा है वो conserved है ऐसा क्यों है वो conserved क्यों है क्योंकि इस particle के उपर कोई torque नहीं है torque होता है torque is equal to dl by dt अब इसके उपर torque होगा तभी इसका angular momentum बदलेगा इसकी उपर forces कौन कौन से लग रहे है अगर यह circle में इस तरीके से घूम रहा है तो इसके उपर एक ही net force है जो है centripetal force centripetal force देको center स से पास होता है उसकी तो definition है centripetal force की center की तरफ जाला force अगर मैं center वाले point के about angular momentum ले रहा हूं तो उस force का direction भी center की तरफ है तो उसकी वज़े से torque 0 हो जाएगा अगर perpendicular कोई force होता तब बात अलग थी अब एक twist लाते हैं अब center की वज़े मैं इस point के about angular momentum पता करना चाला हूँ यह यह हमें radius vector भी मिल जाएगा इस point के हिसाब से radius vector अब यह है हमारे पास velocity vector या फिर momentum vector यह है right hand rule से r cross p करते है और इस तरफ है cross p तो हमारा angle कुछ इस तरीके का है हमारा angular momentum vector कुछ ऐसा बन जाएगा इस तरीके का यह देखो इसके भी perpendicular है velocity के भी perpendicular है अब थोड़ी देर बाद यह particle अगर इधर move करेगा तो हमारा angular momentum कुछ ऐसा होना चाहिए यहाँ पर देखो radius इस तरफ r r cross p और यह हमारे पास उस direction में angular momentum का vector आगए यहाँ पर आएगा तो angular momentum vector यह है अगर यह particle यहाँ आ जाता है तो angular momentum vector यह है यह हमारा angular momentum vector कुछ इस तरीके से घूमना चाहिए अच्छे तो vector है ना तो इसको मैं हवा में move कर सकता हूँ तो मैं इसको यहाँ पर लगा देता हूँ किया लो कि हमारा angular momentum vector पूरे समय चेंज हो रहा है यह velocity के भी perpendicular है यह हमारे radius vector के भी perpendicular है यह दोनों के perpendicular है और यह पूरे समय बदल रहा है इस बार angular momentum conserve नहीं angular momentum का magnitude भली conserve है लेकिन उसका direction पूरे समय बदल रहा है ऐसा क्यों हुआ इसका direction बदल रहा है नहीं जरूर इसके उपर कुछ torque लग रहा हुआ तो इस point के about अगर मैं देखना चाहूं torque कितना है तो मुझे पता चल जाएगा देखो इसके उपर net force है centripetal force इस direction में उस force का कुछ torque आ जाता है अब torque इस direction में force लग रहा है यह perpendicular distance है तो torque की value का होती है r cross f radius r cross f टॉर्क लग रहा है उस direction में यह torque का direction आ गया torque का direction इस तरफ है angular momentum इस तरफ है तो angular momentum को torque अपनी तरफ घुमाना चाहेगा यह वैसे हिचह देखोillas गुलर मॉमेंटम इस तरफ है टॉर्क इस तरफ है विल्पी इस तरफ होती है बाजिश सिर्फ बदल तो विल्पी मैंग नहीं बदल कि इसають एग्णीट इसी तरीके से चुलक मुमेंटम आ अब तो इस तरफ है एक्छि आप अलग अलएक पो ना अ वाउटह्तैा अ एंगुलर मोमेंटम का एक question solve करते हैं हमारे पास एक डिस्क है या फिस circular platform है उसके उपर एक इंसान खड़ा है जिसका मास है एम इस डिस्क का moment of energy है इस axis के about है capital आप यह इंसान क्या करता है अचानक से कूद जाता है इस direction में perpendicular direction में कूद जाता है तो परपेंडिगुलर मतलब इस radius के परपेंडिगुलर अब वह इस direction में कूदा है तो हमें पता करना है कि यह omega से घूमने लगेगी इस तरह तो वह omega की value क्या है इसे हम कैसे solve करें यह वैसे ही होगा हम जब question करते थे कि एक block move कर रहा है उसके पस इंसान जान खूद के है वहां पर लिनियर मोशन होता था था तो हम linear momentum गजरव कराते थे यहां पर हमें कुछ rotational momentum यानि की angular momentum ओंडर कराना है अब angular momentum conserve होगा लेकिन किस point के about किस point के about angular momentum conserve होगा उस point के about कोई torque नहीं लगाए तो यहां पर ऐसा एक ही पॉइंट है जिसके अबाउट टॉर्क नहीं लगा है वो है हिंज क्योंकि जब वो इंसान कूदा होगा तो इस हिंज ने भी कुछ फोर्स लगा होंगा ऐसा हो सकता है अगर मैं किसी और पॉइंट के अबाउट एंगुलर मोमेंटम देखूंगा तो इस अच्छा स्टार्टिंग में डिस्क भी रुके हुई थी इंसान भी रुका हुआ था कोई मोशन ही नहीं था तो एंगुलर मोमेंटम इनिशल की वैल्यू आ जाती है जीरो फिर वो इंसान कूद गया तो अब इंसान का मानलो इस डिरेक्शन पर कुछ अंगलर मोमेंटम आत इसका है तो अगर आप इस प्लैटट्वां से कूते हो यू वेलासिटी से लेकिन प्लैटफार मयोशन पर उदर चला जाता है कुछ सप्लासिटी से तो आपकी let विलासिटी कुछ कम होगी इंसान की जब इनसान यहां से कूदा होगा तो प्लैटफार्म के उस ड डिरेक्श में u velocity से तो उसकी actual velocity होगी v is equal to u minus r omega बस अब हमें angular momentum equate कर देना है initial angular momentum zero था angular momentum final अब देखो यह disc इस direction में घूम रहे हैं तो मानलों उस direction को हम positive बोल देते हैं इनसान इस direction में कूदा है उस direction को हम negative मानेंगे एक की वज़े से positive angular momentum आएगा दूसरे की वज़े से negative आएगा तो डिस्क वाले को हम positive मान लेते हैं डिस्क का angular momentum इस hinge के about इस axis के about वो आ जाता है i omega प्लस प्लस नहीं लिखेंगे minus लिखेंगे क्योंकि अब negative direction में हमारे पास angular momentum आ रहा है minus इस इनसान का angular momentum कितना हुआ mass into velocity velocity है u minus r omega into perpendicular distance यहाँ पर perpendicular distance है यह वाला वो वाला distance हो जाता है r इसकी value initial angular momentum के बराबर यानि की 0 होनी चाहिए यहाँ से हमें मिलता है i omega is equal to mu minus mr square omega इसको इस तरफ ले आएंगे तो हमें मिल जाती है omega is equal to mu divided by i plus mr square यह हमारी इस disk की final omega आ गई अच्छे एक बात बताओ इस system का momentum के साथ क्या हो initially इनसान इसके उपर खड़ा हुआ था और यह disk रुक हुए था दोनों रुक हुए थे दोनों की velocity 0 थी सरत रहे तो initial linear momentum 0 था फिर इनसान इस तरफ कूद गया और यह disk इस तरीके से घूमने लग गई डिस्क घूम जरूर रहे लेकिन इसका center of mass move नहीं कर रहा है इसका center of mass वहीं पर है लेकिन इनसान इस तरफ कूद गया इनसान की इस तरफ कुछ velocity है तो इस तरफ momentum भी होगा तो अब नेट momentum 0 नहीं है यह कैसे हुआ देखो जिस वक इनसान कूदा होगा न तो इस हिंज ने इस system के उपर इंसान प्लस डिस्क को अगर हम system मान ले उसके उपर कुछ net impulse force यह जो भी फोर्स लगा है उसकी वज़े से हमारा linear momentum बदल गया है तो यहां पर हम linear momentum conserve करते तो बड़ी मुश्किल है angular momentum torque 0 होगा क्योंकि हिंज ने जो भी फोर्स लगा है वो center पर लगा है तो center के about torque 0 आ जाता है उसकी वज़े से और हम angular momentum को conserve करा पाते हैं कॉंसेप्स को थोड़ा और polish up करते हैं हमारे पास similar question है इस पार पहले से यह disc इस तरफ घूम रही थी omega 1 से और इसके उपर एक इंसान खड़ा होता है यहां पर जो डिस्क के साथ साथ ही घूम रहा था और घूमते गूमते अचानक से इस इंसान में lift पहले घूम रही थी omega 1 से तो हमें दिख भी रहा है कि उसकी omega थोड़ी बढ़ जाएगी और वो बड़ी हुई omega क्या है यही हमें पता करना है तो क्या करेंगे इस इस case में भी angular momentum conserve कराना होगा किस axis के about यह हमारे पास एक हिंज है इस axis के about क्यों क्योंकि हिंज ने कुछ forces लगाया होंगे जिसकी calculation में हम गुसना नहीं चाहते है ठीक है एल initial यानि initial angular momentum क्या होगा उसकी value हो जाती है i जो भी इस disc का in moment of energy है i times omega 1 क्योंकि इस direction में हम positive ले रहे है प्लस उस वग इंसान भी disc के साथ ऐसे घूम रहा होगा तो इंसान के लिए हो जाएगा mass into velocity उस इंसान की velocity कितनी होगी omega 1 times r into distance perpendicular distance कौन सा है यह वाला उसकी value भी है r तो हमारे पास initial angular momentum की value हो जाती है i omega 1 plus mr square omega 1 अब समझने की कोशिश करते हैं इस platform पे क्या हो रहा होगा मान लो हमारे पास यह platform था initially इस platform की इस तरफ velocity थी omega 1 r इस platform के उपर इंसान खड़ा था उसकी भी velocity थी इस तरफ omega 1 r फिर platform चलने लगा है इस तरफ बात में omega 2 times r से अब इंसान इस तरफ चल रहा है relative velocity u से हम calculation करते हैं काम करते हैं हम इसी तरफ इंसान की velocity देखते हैं platform की velocity इस direction में कितनी है omega 2 times r और इंसान उल्टे direction में जा रहा है कितनी velocity से u से तो minus कर देंगे u तो same direction में हमें velocity इंसान की अगर मिलती है तो वो होती है omega 2 minus सान इन velocities को हम यहां पर रख देंगे और हमारा final angular momentum हम calculate कर सकते हैं l final is equal to i omega 2 जो की disk का है plus plus इसलिए करने क्योंकि हमने same direction में calculations कर रहे हैं भी same direction में हमने velocity पता करिए अगर हम उल्टा पता करते है u minus r omega 2 करते था हम यहां पर minus लगाते हैं लेकिन हम same direction में calculations कर रहे हैं तो यहां पर आ जाएगा mass into velocity velocity है omega 2 r minus u times radius r अब initial angular momentum और final angular momentum को equate कर दो इससे में मिल जाता है i plus mr square omega 1 is equal to i omega 2 plus mr square omega 2 minus mr यहां से में value मिल जाती है omega 2 is equal to i plus mr square omega 1 plus mr divided by i plus mr square कि यह हमारा answer आँगया omega 2 की value हमें यहां से पता चल गए अब हम उस category of questions पर आगा है जो कि सबसे आदर difficult पाने जाते है rotational dynamics में लेकिन हम देखेंगे कि यह बहुत ही आसान है हमारे पास एक rod है जिसका mass है m और length है और दूसरी ball है जिसका m by 2 mass है और इसकी कुछ initial velocity इस तरफ यह हो और इनके बीच में कुछ collision होगा यह आके उससे टकराएगी बोला गया perfectly inelastic collision है तो यहां आकर टकराके इस rod से चिपक जाएगी अब तो rod से चिपकेगी तो rod उपर hinge पे लगए तो rod कुछ इस तरफ omega से घूमने की कोशिश करेगी और हमें वही omega पता करनी है हमारी अप्रोच क्या होनी चाहिए यहां पर हम इस point के about देखो जब ball इसे hit करेगी तो इस पे कुछ इस तरफ फोर्स लग रहा होगा कुछ impulse से फोर् अब अगर यह हमारा system है तो इस system के उपर external force सिर्फ यहीं पे लग रहे हैं तो हमें इस point के about angular momentum conserve कराना चाहिए क्यों क्योंकि उस external force का कोई भी torque हमें calculate नहीं करना पड़ेगा उसके about torque 0 हो जाता है हम इस axis पर इस point के about angular momentum conserve करतेंगे हमारा initial angular momentum क्या था initial angular momentum L initial is equal to mass of ball into velocity of ball into ये वाला distance ball का जो perpendicular distance है तो इसकी value हो जाती है m by 2 हो जाता है mass velocity है u into radius की value है L यह आगया हमारा initial angular momentum अब final angular momentum के लिए ball की भी कुछ इस जगे पर velocity होगी इस तरफ अगर हमने ये value मानी है omega तो हमारे ball की भी velocity इस तरफ हो जाती है L omega angular momentum final में हमें angular momentum of ball plus angular momentum of rod करना पड़ेगा angular momentum of ball उसकी value क्या हो जाती है mass यानि M by 2 into उसकी velocity है L omega into उसका distance perpendicular distance अभी भी है L तो ये आ जाता है प्लस angular momentum of rod अब rod इस hinge के about है तो हम hinge के about moment of inertia पता करेंगे और i omega कर देंगे हमारा U L by 2 is equal to final angular momentum हमारा कितना आ जाता है M L square omega यहां पर आ जाता है 1 by 2 plus 1 by 3 इन दोनों को add कर लोगे तो यह वाली time हमें मिल जाती है M से M cancel हो गया है L से के L cancel आ गया और हमारे पास value मिल जाती है U by 2 is equal to L omega 1 by 2 plus 1 by 3 की value हो जाती है 3 plus 2 5 by 6 6 से यह cut जाएगा 3 आ जाएगा और हम देख सकते हैं omega की value हो जाती है 3 U divided by 5 L इस तरीके से हम ऐसे questions को solve पा सकते हैं बड़ा असान था इसको एक बार फिर से देखते हैं हमने कैसे किया हमारे पास कुछ इस ball की वजए से initial angular momentum था उस angular momentum की value थी mass into velocity into यह वाला distance जो है L हमने hinge के about angular momentum conserve किया क्यों क्यों क्योंकि hinge पे कुछ impulsive forces लग रहे होंगे जिसकी हम value calculate नहीं करना चाहते हैं तो हम उसकी value calculate नहीं करेंगे इसलिए हम यहीं पर angular momentum conserve कराएंगे फिर ball जाकर कि इस rod से चिपक गई तो उस ball की कुछ final velocity होगी जो L omega से मिल जाती है और इसकी कुछ angular velocity omega आ जाएगी हमने फिर final angular momentum calculate किया ball का आ जाता है mass into velocity into यह वाला distance L और फिर broad का आ जाता है I about hinge times omega दोनों को equate कर दो answer आ जाता है omega is equal to 3U by 5L हम hinge की reaction भी पता कर सकते हैं hinge की reaction हम कैसे पता कर सकते हैं देखो hinge ने कुछ impulse लगाई होगी impulsive force लगाऊगा initial हमारे पास system का कुछ momentum है इस तरफ m by 2 times U momentum initial is equal to m by 2 into U फिर इसका कुछ final momentum है final momentum यहाँ पर हमारे पास इस तरफ कुछ velocity थी ball की velocity हो जाती है m by 2 into L omega प्लस अब इस rod का center of mass भी इस तरफ move कर रहा है उस rod का mass है m उस rod के center of mass की velocity है L by 2 times omega यह हमारा momentum final आ जाता है और जो impulse लगी होगी यहाँ पर मानलो इस तरफ impulse लगी है उसको मैं भूल देता हूँ F hinge तो हम लिख सकते हैं F hinge is equal to P initial minus P final यहां से आप hinge की reaction भी calculate कर सकते है और वो एक impulsive reaction आई इस question में यह मैं तीसरी बार record कर रहा हूं question पहली बार tablet की battery घतम हो गई थी तो यह dead हो गया था और जो मैंने video record किया था record हो नहीं पाया recover हो नहीं पाया वह फाइल लॉस्ट होगी बीच में बंद होगी थी दूसरी बार मैंने है एक मास है जिसके मास एम है विलासिटी यू है इस तरह वो जा रहा है यू विलासिटी से और एक rod है जिसका मास है 3m और उसकी length है L हमें बोला गया है कि इनके बीच में elastic collision होता है और बताओगी इनकी final speeds क्या होंगी तो बड़ा आसान है हम इस hinge के about angular acceleration angular momentum को conserve करा देंगे ठीक है और elastic collision का मतलब क्या हुआ Elastic collision का मतलब है velocity of approach is equal to velocity of separation तो पहले तो हमें कुछ चीज़े अस्यूम करनी पड़ेंगी मान लो impact के बाद इसकी velocity इस तरफ बचती है वी और इसकी कुछ omega आ जाती है रोड इस तरह से घूमेंगी तो कुछ omega आ जाएगी तो इस point की velocity इस तरफ कितनी होगी वो है L into omega velocity of approach कितनी थी देको rod रुके हुई थी और हमारी ball इस तरफ आ रही थी तो हमारी velocity of approach की value आ जाती है सिर्फ u velocity of separation कितनी हो जाती है रोड आगे जा रही है एल ओमेगा से और पीछे पीछे बॉल आ रही है वी से तो हम लिख देंगे एल ओमेगा माइनस हुई यह आ गई equation number one अब हमें करना है इस हिंच के about angular momentum concern ठीक है initial angular momentum इस ball का कुछ angular momentum होगा इसका देखो कुछ कुछ मास है इसकी कुछ velocity और इसका कुछ perpendicular distance भी है तो इनिशियल एंगुलर momentum हो जाता है m u into l final angular momentum कितना होगा अब बॉल की velocity बदल के हो जोगी है m into v times l यह बॉल का angular momentum प्लस हमारी रॉड भी कुछ इस तरफ घूम रही होगी और रॉड का moment of energy कितना होता है आई हो जाता है ml square by 3 लेकिन यहां पर मास खुद है 3m तो यहां पर हम लिख देंगे plus ml square by 3 उसकी जगे 3 ml square by 3 omega से multiply कर दो यह से और आ गही रॉड का angular momentum angular momentum वाली equation आ गही है हमारे पास दो equations है यहां से देखो m से m से m कट गया L से यह L से यह L कट गया 3 से यह 3 कट गया हमें मिलता है U is equal to V plus L omega यहां परता है U is equal to L omega minus V उसकी value यहां पर रख दो तो हमें मिलता है L omega minus V is equal to V plus L omega L omega से L omega cancel 2 V is equal to 0 यानि की V की value आ जाती है 0 impact के बाद ball रुख जाएगी ball रुख जाएगी अच्छे ball रुख जाएगी लेकिन हम omega पता कर सकते हैं इसी value में omega पता कर लेते हैं omega is equal to V की value 0 है तो omega is equal to U by L इस तरीके से हम एक question को solve करते हैं और एक question देखे हमारे पास एक ball है जो इस तरफ आ रही है U velocity से उसका mass है M हमारे पास एक rod है जिसका mass है capital M और उसकी length है L हमसे बोला गया है कि यह L by 4 पर जागे hit करते है यह जो टकराएगी यह है L by 4 और हमको दिया गया coefficient of restitution की value E है इसका मतलब velocity of separation is equal to E times velocity of approach अब हमें बताना है कि क्या value है capital M की कि यह वाली wall rest पर आ जाए ठीक है तो एक बात बताओ मेरे को variables क्या क्या है इस बार कोई hinge नहीं है यहाँ पर हमारे पास कोई hinge नहीं है तो इसका linear momentum भी conserve होगा angular momentum भी conserve होगा और coefficient of restitution वाली equation तो हम लेकी चुके है question में बोला है कि impact के बाद इसकी velocity zero हो जाती है और linear momentum conserve होना है तो इसकी कुछ velocity इस तरफ आएगी जिसे मैं बोल देता हूँ V साथ में यहाँ पर देखो इस जगे पर टक्कर मारी है तो हमारी rod कुछ इस तरीगे से घूमना चाहेगी तो इसकी एक omega assume कर लेते हैं हमारे पास दो variable आगए V and omega अगर यह rod V से जा रही है और omega से घूम रही है तो इस point की velocity इस तरफ क्या हो जाएगी इस point की velocity हो जाएगी V plus omega into distance distance है L by 4 यह आ गई हमारे इस point की velocity अच्छा है यह object रुख चुकी है यह object उस तरफ जा रही है इसका मतलब यही है हमारी velocity of separation इस velocity of separation velocity of separation की value होनी चाहिए e times velocity of approach velocity of approach क्या है जब rod रुक्य होई थी तो ball u से आ रही थी तो हमारी velocity of approach हो जाती है सिर्फ u यह है हमारे पास एक equation दूसरी equation आएगी linear momentum conservation से linear momentum conservation से हमें मिल जाता है m into u is equal to finally तो इसकी velocity 0 है तो हमें मिल जाता है capital M into v यह हमारी दूसरी equation है तीसरी equation आ जाएगी angular momentum conservation से हम दो point पर करके देखेंगे angular momentum conserve वैसे तो कोई भी system के उपर hinge नहीं है तो net इसके उपर forces talk सब external 0 है यानि angular momentum किसी भी point से center of mass पे ले लो यहां से नापो यहां से नापो यहां से नापो कहीं से भी नापो सभी जगे से angular momentum conserve रहने वाला है लेकिन हम ऐसे point से करेंगे जिससे हमारी calculations आसान हो तो एक obvious point आ जाता है center of mass वाला दूसरा point यह वाला जाता है हां बोलते बोलते ठक जाते हैं ऐस पहले हम center of mass के वाउट अंगिलर momentum conserve कराते हैं हमारी जिकोब initial angular momentum क्या होगा यह बॉल के कारण जिसका perpendicular distance है L by 4 तो कुछ initial angular momentum होगा वह value हो जाती है mass into initial velocity into distance यानि L by 4 इसकी value होनी चाहिए final angular momentum के बरावर अब यह ball तो रुक गई तो इसके कारण तो कोई angular momentum होने नहीं वाला हमारी यह velocity rod इस तरफ velocity से जा रही है लेकिन यह velocity center of mass वाले points से पास हो रही है तो उसका भी जो perpendicular distance होगा वह 0 आ जाएगा इसलिए तो हम center of mass के out angular momentum conserve कराते हैं ताकि हमारी calculations आसान हो जाएगा तो velocity के कारण कोई angular momentum नहीं आएगा तो वह वाला part 0 आ जाता है प्लस इसका कुछ एक rotation है उसके कारण angular momentum होगा उसकी value हो जाती है i times omega i की value क्या है ml square by 12 omega की value कितनी है वो हमें पता करनी है तो यह equation number हमारी 3 आ गई इस equation में एक L से एक L कट जाता है यह 3 आ जाता है और हमें मिल जाता है L omega is equal to 3 m u divided by capital M अब इन सभी values को हम equation number 1 में रखतेंगे equation number 1 में हमें पता है v v की value रखो equation number 2 से v की value आ जाती है m u upon capital M plus omega l by 4 omega l की हमने अभी value यहां पर calculate कर लिए omega l by 4 की value आ जाती है 3 m u upon 4 capital M is equal to e times u u से u से u cancel हो जाता है हम capital M by small m को दूसरी तरफ ले जाएंगे तो हमें मिलता है 1 plus 3 by 4 is equal to capital M e upon small m इससे हमें मिल जाता है capital M is equal to 7 m upon 4 e यह आ गया हमारा answer अगर rod का mass 7 m upon 4 e है तो हमारी ball यहां पर impact के बाद rest पर आ जाएगे अब हम यही सवाल दुबारा solve करेंगे इस point के about angular momentum conserve करा के ऐसा हम क्यों कर रहें क्योंकि इस पर initial angular momentum 0 आ जाएगा तो जब initial angular momentum 0 है तो हमारी calculations थोड़ी आसान हो जाती है देखते हैं कैसे होती है equation number 1 और equation number 2 सेम रहने वाली है सिर्फ angular momentum की equation बदलने वाली है इस point के about initial angular momentum क्या है देखो यह जो velocity u है वो उसी point से pass हो रही है तो हमारे पास कोई perpendicular distance आने ही नहीं वाला इस case में initial angular momentum li की value आ जाती है 0 फिर हमारे पास impact के बाद कुछ final angular momentum होगा और यही सप्टेट tricky part है यही मैं आपको बताना चाहता हूं देखो velocity v इस तरफ है तो इस वाले points से अगर हम देखेंगे तो velocity v के कारण angular momentum का कुछ ऐसा direction होगा omega उल्टे direction में है तो उसके कारण कुछ उल्टे में हमारे पास angular momentum होगा angular momentum टोटल 0 है लेकिन दो component तो है उसके तो वही हमें देखना था इसलिए मैंने एक्जामपल आपको इस तरीके से solve करवा रहा हूंग है final angular momentum में अगर हम center of mass की इस तरफ velocity देखें तो वह वाला component हो जाता है L final is equal to mass है capital M उसकी velocity है V और उसका distance इस point से है L by 4 minus अगर हमने उस direction को positively है तो दूसरा direction अपने आप negative हो जाता है minus I omega I की value कितनी है M L square by 12 times omega is equal to 0 यहां से हमें मिल जाता है this is equal to this M से M कट जाता है L से L कट जाता है यह हो जाता है 3 और हमें मिल जाता है sorry यहां 3 होएगा L omega is equal to 3 times V यह हमें value मिल गई तीसरी equation के अगर यह 3 से V की value को मैं यहां पे रख दूं तो उससे मेरे को यह वाली equation देखो क्या मिलती है value V plus 3 V by 4 is equal to EU यानि कि 7 V by 4 is equal to EU और यहां से V की value रख दो तो इससे मिल जाता है 7M U upon 4 capital M is equal to EU U से U cancel और हमारे capital M की value जाती है capital M is equal to 7M upon 4E exact same answer जो भी हमने थोड़ी देर पहले solve किया था तो बस यही मैं बताना चाहता था एक angular momentum का direction इधर था दूसरे angular momentum का direction इधर था और दोनों आपस में cancel out होंगे तभी system का net angular momentum 0 आएगा और एक सवाल करते हैं यह भी बहुत अच्छा concept है इस ball की उपर देखो अगर मैं कहीं से force लगांगा उपर से लगा रहा हूँ बहुत friction है तो यह roll कर रहे है प्यूर rolling हो रही है आपर लेकिन अगर मैं इसे थोड़ा smooth surface पर रख दूँ और नीचे से force लगां तो यह थोड़ा लेकिन फिर भी कोई एक ऐसी height की value तो आई सकती है जब इसका ऐसा हमें दिखाई दे pure rolling हो रहे है दिखाई दे का मतलब क्या है देखो अगर इसकी कुछ इस तरफ velocity आती है v और इसकी इस तरफ कुछ omega आती है omega अगर किस्मत से ऐसा हो गया कि v is equal to r omega friction हो या ना हो हमें ऐसा द दिखाई जरूरी देगा कि pure rolling हो रही है दिखाई देगा क्या pure rolling होई रही होगी अब अगर friction है ही नहीं तो omega की कुछ भी value हो सकती है omega 0 होगा तब भी वो ball भी velocity से जाती जाए हो सकता है omega उल्टी आ जाए कुछ भी हो सकता है लेकिन अगर pure rolling की condition तो वही है v is equal to r omega या फिर acceleration is equal to r alpha यह हमारे pure rolling की conditions है तो हमें काम करते हैं इसके उपर कुछ force लगाते हैं पहले तो force लगाया जाए इस तरफ यह लग गया force F कहां पर लगाएंगे हम force F लगाते हैं इस तरीके से कि इसका center से जो distance है वो distance है h ओके अब इसे solve कैसे करें यह force हम धीरे धीरे वो time के साथ वाला भी लगा सकते हैं फर impulse से force भी लगा सकते हैं जैसे हम snooker खेलते हैं एक impulse से force लगा देते हैं तो इसे approach करने का एक बहुत ही आसान तरीका है हम instantaneous axis of rotation का use करेंगे हमने माना है कि pure rolling है तो हमारे पास एक equation आजाते है a is equal to r alpha अब देखो इस point के about moment of inertia पहले पदा करते हैं हमें अगर यह क्या ही है hollow ball होती है इसके अंदर मास तो होता नहीं है तो इसका center of mass के about moment of inertia कितना होता है इसका icm होता है 2 by 3 m r square अब वो तो center of mass के about है हमें चाहिए नीचे वाले point के about तो इसको हमें कर देना पड़ेगा i is equal to ic plus m r square parallel axis theorem तो i की value हो जाती है 2 by 3 plus 1 m r square या फिर 5 by 3 m r square हमारे पास इस point के about moment of inertia आगया i is equal to 5 by 3 m r square अब देखो हमें दू equations लिखने है एक हो जाएगी f is equal to m a दूसरी हो जाएगी torque is equal to i alpha तो पहले लिख देते हैं f is equal to m a हमने मारा friction है ही नहीं friction के हमें जरुरत ही नहीं friction का use ही नहीं करना तो friction नहीं है इसका मतलब f is equal to mass times acceleration दूसरी equation आजाएगी torque is equal to i times alpha torque कितना है यह force की वज़े से कुछ torque होगा इस तरफ और torque यानि force लग रहा है कितने distance पे h plus r torque की value हो जाती है f into h plus r is equal to i की value है 5 by 3 m r square into alpha alpha की value हम यहां से वैसे लिख सकते है alpha is equal to a by r अच्छा force की value यहां से लगा दो force की value अगर हम यहां से लिख देंगे तो यह हो जाएगा mass times acceleration देखो m से m कट गया a से a कट गया r से a कट गया और हमारे पास value आ जाती है h plus r is equal to 5 by 3 r यानि की h is equal to 5 by 3 minus 1 2 by 3 r हमारे पास condition आ गई अगर हमने इस ball को center से 2 by 3 r पे मारा है तो friction नहीं भी होगा तो इसकी कुछ omega आएगी और कुछ velocity आएगी वो इस तरह से होंगी कि हमें pure rolling दिखाई देने वाली है बहुत ही interesting सवाल था है एक बहुत ही real life problem में discuss करना चाता हूं मालो हमारे बास कोई भी rigid body है और उसको मैंने इस तरीके से पकड़ा हुआ है अभी यह equilibrium में ठीक है इसका center of mass मेरे हाथ के ठीक नीचे है इस पर कोई torque नहीं लगा लेकिन अगर मैं इसे इस तरफ move करने की कोशिश करूँगा तो देखने इसमें थोड़ा rotation होगा थोड़ा इसमें angular acceleration आ जाएगा यह इस तरीके से rotate करने लग जाती है वैसे यहां पर मुझे फर्क नहीं पड़ इधर करूँगा तो यहां इधर rotate कर रहा है इधर कर रहा हूंगी इस तरीके से rotate कर रहा है इस पर torque लगते रहते है आपने देखा होगा train में या बस में जो handles लटके होते हैं वो इस तरीके से ऐसे नाशते हैं सारे के सारे एक साथ नाशते हैं सब पे एक साथ torque लगता है सब तो पकड़ना होता है, तो पकड़ा हुआ है कैमरे को, अब मैं फिल्म बना रहा हूँ, मेरे को आगे जाना है, मैं आगे जाना चाहता हूँ, शॉट ऐसे ही रहना चाहिए, तो मैंने कैमरे को मानलो, यहां से पकड़ा हुआ है, थोड़ा सा, थोड़ा सा यहां से पकड़ा कर दो मैं जाएं और हो सकताख्य वाला फोर्स तोड़ा जाए जीवाला वार्फ थोड़ा कम रह जाए इस वार्वर्स की वाजहे से यहां पर देखो कुछ प्रिबेन्टिकुलर डिस्टैंस और इस वाले फोर्स की वschaftus थोड़ा उल्टे डेक्शन में जनरेट हो जाए और कोई गैरेंटी नहीं है मतलब चलो 100 परसेंट गैरेंटी है कि ये ट्वर्क्स बैलेंस नहीं होंगे तो जब मैं क्यामरा आगे लेके जा रहा हूं तो थोड़ा साथ उसमें अंगुलर एक्सेलरेशन हो थोड़ा ऊपर नीचे हिल जाएगा इसका इलाज क्या है मत मतलब इस इंजान को इदर उदर करते हो कोई फरक नहीं पड़ता लेकिन फिल्म साब बना रहे हो तो आपको एकदम स्टेडी शॉट चाहिए और वो चाहिए मतलब चाहिए इससे बचने के लिए अगर हमारे पास कोई ऐसा तरीका हो कि हम इसको सेंटर आफ मास से पकड़ पाएं तो फिर मैं से आगे पीछे करूंगा तो इसके उपर नेट टॉर्क नहीं लगने वाला कि जो भी फोर्स इस पर लगने वाले वह सेंटर आफ मास से पास हो रहे हैं उनका परपेंडिकुलर डिस्टेंस जीरो हो गया तो कोई टॉर्क नहीं आएगा इसका solution मनाया जा जाओं तो इसके उपर टॉर्क नहीं लगते हैं और इस तरीके से रोटेट नहीं लगते हैं लेकिन अभी इस direction में हमने balance नहीं किया है, हमारे पास 3 axis होते हैं, तो इस तरीके से पहले मैं इसे पकड़ लूँ, फिर अब ये एक नया system है, इसको मैं इसे पकड़ लूँ, दूसरे axis पे और फिर ये पूरा इस system बन जागो, इसे मैं पकड़ लू तीसरे axis पे, तो हमारे तीनो axis पे, free हो जाते हैं, कोई top लगता नहीं है, उसी से बनता है हमारा 3 axis stabilizer देखाते, ये है 3 axis stabilizer, इसमें हमारे पास 3 axis होते हैं, पहला axis ये है दूसरा axis ये है और तीसरा axis ये है अब मेरे पास heavy camera जो है उससे तो मैं shoot ही कर रहा हूँ, तो मेरे को एक बच्चे जैसा camera यहां पर लगाना पड़ा और इसका वज़न इतना गम है, कि इसको मैं balance नहीं कर पा रहा हूँ पर इन में क्या होता है आजकल motors होते हैं, यहां पर motor है यहां पर motor है, यहां पर motor है, तीनों motor अपना-पना कुछ कुछ टॉर्क लगाती है, क्यों, क्योंकि अगर हमने ऐसा system डिजाइन भी कर लिया ना कि center of mass से access पास हो रहा है, पर यह मुझ इंसान को camera put करने के बाद उसको fine tune करके set करना पड़ेगा जल्द बाजी में वो set हो नहीं पाता precisely, 100% accurately तो मैं कर भी नहीं सकता कभी तो वहीं पर यह motors उस जो भी difference हो इसको compensate करती है, अब देखो मैं ऐसे कितना भी दाउदर करो यह move यह rotate नहीं होने वादा, सिर्फ यह आगे अब पीछे जाएगा जो मैं इसको बता रहा हो वही करेगा तो यह controlled motion हो जाता है और इसमें motors लगी है तो उसको use करके मैं इसको ऊपर नीचे भी rotate कर सकता हूँ अगर मुझे करना है तो यह देखो यह देखो यह चलो वापे चलो वापे चलो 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 और मैं चाहूं तो इसको बोल दूँ किया तुम ऐसे stable हो जाओ अभी ऐसे ही रहेगा देखो तो यह होता है 3-axis stabilization और इसमें एक gyro sensor भी होता है उससे पता चल जाता है हम कितना तेज भाग रहे हैं किती तेज कूद रहे हैं इसमें कुछ computer होगा ना चोटा है उसको पता चल जाता है वो calculations करता है उसके एसाब से फिर compensate करते रहेता और 3-axis stabilization यह होता है अच्छा वैसे आजकल हमें इतना बड़ा यह stabilizer लेकर घूमने की जरुवत नहीं पड़ती है इसकी जगे हमारे पास चोटा वाला stabilizer है यह इतना बड़ा stabilizer यह full HD capture करता और यह छोटा सा pocket size stabilizer इसमें भी 3-axis gimbal है यह 4K शूट करता है high speed shoot करता है इससे better shoot करता है तो technology देखो कितना advanced होते है यह एक-दो साल पेले यह मिलता था आज यह मिलता है हो सकता है साल पर बाद कुछ ऐसा आजा है जो हमाय नाखून के अंदर fit हो जाया कभी नहीं होगा वैसे मजा करों इससे छोटा होएगा तो फिर operate करने में दिक्कत होईगी कि बटम कौन दवाएगा है वो नाखून के अंदर गुजगुज करके एनिवे यह होते हैं थ्री आक्से स्टेबिलाइजेशन देख लो कभी आप लोग भी यूज़ करोगे या फिर नहीं करोगे तो भी पता तो होना ही चीज़ा हमें पता करना है कि टाइम दो सेकंड के बाद या 4 second के बाद इसकी angular speed कितनी होगी अब इसे कैसे approach किया जाए पहला काम तो हम यह कर सकते हैं कि यह इसके उपर कुछ force लग रहा है तो इसके उपर कुछ torque लग रहा होगा इसके उपर पीछे की तरफ लग रहा होगा friction का force f अगर friction force नहीं होगा तो शायद यह कुछ अ r omega and a is equal to r alpha तो आप इसे solve कर सकते हो लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ एक छोटा simple तरीका वो simple तरीका क्या बोलता है हमें बता है कि dl by dt is equal to torque अब यहां से मैं लिख सकता हूँ dl is equal to tau dt इंटीग्रेट कर दो इंटीग्रेट कर दो इस तरफ आ जाता है हमारे पास dl का इंटीग्रेट के हो जाएगा l final minus l initial is equal to integral torque dt यही हम यूज करना चाहते हैं यही इस question का purpose है इसको आप ऐसे समझो कि कोई force जब बहुत देर तक लगता रहता है तो वह impulse की तरह बन जाता है यह हमने linear translational motion वाले questions में ऐसे solve किया है अब उसी का angular analog है ठीक है तो हमारे पास initial angular momentum कितना है मान लोगी सब rest पे दे तो सब कुल velocity 0 थी तो initial angular momentum 0 हा जाता है l final final angular momentum is equal to integral torque into dt अभी torque की value कैसे बता चली ही देखो torque अलग-अलग point पर अलग-अलग हो सकता है हमारे पास force लग रहा है F हमें नहीं पता friction force कितना लग रहा है मान लो यहां पर इस तरफ friction का force भी लग रहा होगा हमें काम करते हैं इस point के about इस point के about angular momentum conserve करा लेते हैं इस point के about इस friction का net torque 0 हो जाता है इसका कोई torque नहीं आएगा और इस capital F की वज़े से कुछ एक torque होगा तो वो torque हमें पता चल जाता है torque is equal to force into distance कौन से distance यहां से distance अभी यह पूरा का पूरा एक सिस्टम है तो वो distance की value आ जाती है अगर एक radius small r है दूसरा radius capital r है तो यह आ गई torque की value force की value है four times t into r plus r तो यह हा गई हमारी torque की value इसको इस formula में रखके integrate कर दोगे तो हमें मिलता है l final is equal to four r plus capital r integral t dt मालो हमें पहले 2 second के लिए पूछा गया है तो 0 से लेकर 2 तक अब t dt का integral क्या हो जाता है t square by 2 t की जागे 2 रख दोते से answer आ जाता है 4 into r plus r 2 square by 2 तो यह cut जाएगा और हमें मिल जाएगा 8 into r plus r यह हमारा final angular momentum होना चाहिए इस point के बाउट अभी हमने इस point के बाउट calculations की है अब इस point के बाउट final angular momentum हम कैसे calculate करेंगे वो अपने आप में एक टेड़ी खी रहे है दो second बाद scene क्या होगा देखो इसकी इस तरफ कुछ velocity आ जाएगी v और इसकी कुछ इस तरफ omega आ जाएगी तो अगर मैं यहां से बैठकर देखूंगा तो मुझे एक mass दिखाई देगा जो इस तरफ जा रहा है v velocity से उसके कारण कुछ angular momentum होगा जो की हो जाता है l is equal to लिख द to distance distance कितना है यह वाला distance इस पर हम देखेंगे जो center of mass का distance है जिसकी value है capital R plus अब इसका rotation भी हो रहा है तो rotation के कारण भी कुछ angular momentum होगा जिसकी value हो जाती है i times omega अच्छा मुझे एक बात बताओ हमें angular momentum के direction भी देखने पड़ेगे force के कारण force के कारण इस point से देखना है पूरी tendency इस तरफ घूमने की होगी force इस तरफ angular momentum बढ़ा रहा है ठीक है velocity इसकी इस तरफ जारी है नहीं वो भी इसी direction में angular momentum बढ़ा रहा है और omega भी इसी direction में लग तो सारे के सारे direction सेम है सारे के सारे direction सेम है बस एक example लेके दिखा रहा हूँ अगर हम इस point के about देखते तो force की वज़े से देखो कुछ ऐसा torque लग रहा होता उस time हमारे पास ये वाला distance होता velocity की वज़े से भी कुछ इस तरफ angular momentum आता लेकिन omega इस तरफ है तो उस time हमारा एक direction negative ह हो जाता है इसलिए हमने इस point को चुना दूसरे point को नहीं चुना यह बताओ मुझे moment of inertia center of mass वाला होगा या फिर instantaneous axis of rotation वाला होगा यह होगा center of mass वाला क्यूं क्यूंकि हमने center of mass के about velocity का already कुछ angular momentum ले लिया है अब सिर्फ हमें एक rotating body का angular momentum consider करना है अगर हम इस point के about calculate कर दे तो फ the moment of inertia into omega जो भी omega उस्टाइम होते हैं और यहां से हम एक और चीज़ लिख सकते हैं क्यूंकि pure rolling है तो हम लिख सकते हैं omega is equal to v upon r l की value कितनी हो जाती है m v r plus ic अगर यह disc है तो m capital R square by 2 omega की value है v upon r तो यहां r से एक r cancel हो जाता है l की value आजाती है 3 by 2 m v r अगर आप instantaneous axis of rotation से भी solve करते हैं तो exactly same answer आता इसकी value हो जानी चाहिए final angular momentum के बराबर जिसकी value हो जाती है 8 into r plus capital R आगे हमारा answer हमें क्या पता करना था अगर हमें velocity पता करनी थी तो कर लो यहां से पता velocity की value आजाती है 2 into 16 by 3 r plus r upon small r capital R sorry divided by m हमारा answer आगे एक और बहुत ही random सा example है यह बिल्कुल भी practical मैंने आज तक अपनी real life में ऐसा कोई case दिखा नहीं है और शायद कभी देखूंगा भी नहीं जितने भी साल में जिन्दा रहने वाला हूं इसमें हमारे पास एक rod है जिसका mass नहीं है बिल्कुल massless है और इसके उपर एक रिंग रखे वी थी और रिंग रखे तो इस तरीके से घुमाएगी रट घूमेगी नीचे आएगी अच्छा फ्रिक्शन भी नहीं है तो यह घूमेगी तो यह घूमती रहेगी जैसे यह नीचे आएगा तो इसकी कुछ ओमेगा बढ़ती जाएगी इसकी कुछ विलॉसिटी ऐसे बढ़ती जाएगी अब हमसे पूछा गया है कि बताओ जब यह नीचे गिर जाएगी तो इसकी विलॉसिटी कितनी है अंगुलर विलॉसिटी पहले तो समझ में ही नहीं आता है इसको सॉल्व करें जैसे इसमें approach क इसके ऊपर यह कोई force लगा ही नहीं सकती क्योंकि अगर ini इसकी उपर force लगाया तो यह इसकी उपर force लगाएगी I sn Saulos लगा में इंटूए और यहां से आएग तो एक टाIEम बाद ring आ जाएगी इस वाली position पे इस position पे ring की कुछ velocity होगी इस direction में V वो V हम कैसे पता कर सकते हैं देखो इस ring ने कुछ height नीचे आई है यह है height मान लो h तो हम लिख सकते हैं V is equal to under root 2gh अब इस velocity के दो component आप break कर सकते हो एक component इस direction में होगा एक component इस direction में होगा और यह जो perpendicular component ऐसे में लिख देता हूँ V perpendicular divided by इसका radius वही इसकी omega हो जाएगी फालतु का सवाल है दुबार आपर solve कर लेते हैं मान लो मान लो इस rod की length थी L और यह थी L by 4 पर तो यह वाली भी हो जाती है L by 4 अगर यह L by 4 है और यह L by 2 है यानि कि यह वाला angle हो गया हमारा 60 degree तो h की value आजाती है h is equal to l by 2 into sin 60 degree यानि कि l root 3 by 4 height की value आगई अगर rod की length दे रखी है 2 meter तो हमारे पास height h की value आजाती h is equal to root 3 divided by 2 meter इस value को यहां रख दोगे तो हमें velocity की value आजाएगी velocity is equal to under root 2 into g की value है 10 into height की value है root 3 by 2 meter तो यह 2 से 2 cancel हो जाता है और हमें answer क्या मिलता है under root of 10 root 3 meter per second यह velocity है अब इस velocity का perpendicular component वो perpendicular component क्या हो देखो यह angle 60 degree है तो यह वाला angle भी हो जाता है 60 degree क्या से आया है यह तो यार आपको समझना पड़े गा वो angle 60 degree है तो हमारे पास यह वाला angle भी आजाता है 60 degree और यह angle 60 degree आजाता है तो यह वाला angle होता है 90 minus 60 यानि की 30 degree और यह 30 degree होता है तो यह वाला angle फिर से 60 degree हो जाता है ठीक है समझ में आगया मैं इस सारी चीदे वापर सठा रहा हूँ हमें चाहिए यह वी परपेंडिकुलर जिसकी value आजाती है वी कॉस 60 degree कॉस 60 degree की value कितनी होती है 1 by 2 तो इसको 1 by 2 से divide कर दो यानि की under root of 10 root 3 divided by 2 अब omega की value कितनी है omega is equal to वी परपेंडिकुलर upon l by 2 length है 2 meter तो l by 2 की value हो जाती है 1 यानि की यही हमारी omega भी है अगर यही हमारी omega है तो इस 2 को अगर मैं इस root के अंदर ले जाऊं क्यों कर रहा हूं मुझे नहीं पता तो answer आजाता है 5 root 3 by 2 का under root यही है हमारी omega और यही है हमारा answer तो बड़ा ही अजीब तरे का सवाल था रियल लाइफ में तो कभी दिखता नहीं है कभी दिख जाए तो मुझे मत बता रहा पावर पावर क्या होती है linear translational motion में हमने दिखा तब पावर होती है rate of work done rate of work done क्या होता है work done होता है f.s तो d by dt of f.s हमें मिल जाती है पावर हमारे rotational अच्छा इसकी value के तिया जाती है f times हुई rotational motion में हमारी power के value हो जाती है power is equal to torque into omega कितनी तेजी से कोई चीज घूम रही है अच्छा आपने देखा होगा कि हमारी car में कुछ gears होते है तो car में जब हम gear बदलते हैं तो उससे हमारी omega change हो जाती है engine की तो कुछ power fix है और engine का वो जो axis घूम रहा है उसकी omega भी मानलो fix है लेकिन हमारे पहिये की जो omega है उसको हम कम कर देते है तो पहिये की omega कम हो जाती है यानि की torque बढ़ जाता है इसलिए जब हम first gear में गाड़ी चलाते है तो हमारे omega बहुत कम होती है लेकिन torque बहुत ज़्यादा होता है और गाड़ी accelerated कर पाती है initially हमें काफी ज़्यादा acceleration की जब जब जबरत पड़ती है तब हम first gear में इसलिए चलाते है यहाँ पर भी देखो मानलो ये motor है इस axis पर इस axis पर ये बहुत तेज घूम रही होगी इसकी omega मानलो हो जाती है 1000 RPM लेकिन हमने फिर कुछ gear लगा दिया ये gear इस तरीके से होगा उसके कुछ ratio होता है तो इसकी omega बसती है सिर्फ 10 RPM अब omega की value कम हुई है लेकिन हम जानते हैं कि power constant होती है power loss यहाँ पर नहीं हुआएगी इसमें तो omega की value कम हुई है तो torque की value बढ़ जाएगी अगर यहाँ पर torque था T तो यहाँ पर torque हो जाता है 100 times T तो जादा torque हमें जब चाहिए होता है इस तरह के gears या फिर car में जो gear use करते हैं वो सारी चीज़े use करते हैं इसका example solve करते हैं वैसे तो बहुत ही simple concept है जादा कुछ इसमें करने का है नहीं मान लो यहाँ पर एक मैंने इसमें पहिया लगा दिया वो हमारा pulley है और उस pulley से हमने एक रसी लटका ही है और रसी पर हमने एक mass m लटका दिया है और इसकी power है P और हमें बताना है कि maximum इसकी velocity उपर कितनी होगी किस velocity से यह block उपर आने बार है बहुत ही simple question है इसके उपर mg लग रहा होगा नीचे की तरफ mass into gravity और उपर की तरफ इसकी constant velocity है भी तो gravitational power कितनी है power gravitational force नीचे की तरफ है उपर की तरफ velocity है तो वो हो जाती है minus mg into v इतनी ही power motor लगा रही होगी तभी जाकर कि तो constant velocity से उपर आ रहा है नहीं तो वो वापस नीचे नहीं चला जाएगा तो power of motor is equal to mg v तो यहां से velocity पता चल जाती है velocity is equal to power of motor divided by mg लेकिन इसे हम rotational में क्या गाम है rotational वाले question ही नहीं हुआ अब यहां पर torque कितना लग रहा है माल लो इसका कुछ radius होगा r तो torque की value है r radius पर नीचे की तरफ force है mg तो torque की value हो जाती है mg into r omega की value कितनी है अगर यह v velocity से उपर आ रहा है v velocity से उपर आ रहा है तो omega की value आ जाती है v by r हो गया यहां से solve कर लो तो हमें फिर से velocity की value हा जाती है power upon mg तो अब की बार हमने same सवाग rotational dynamics में solve कर दिया बहुत ही simple था और अब आते हैं सबसे ज़्यादा खतरना question पर actually हो हमारे syllabus के भी भार है पर फिर भी देखो मजा आया था यह है gyroscopic precession gyroscope क्या होता है precession क्या होता है और एक extra term में आपको बता देता हूँ newtation वो क्या होता है आज सब समझ लेंगे लेकिन उससे पहले इसको करके देखते है यह सब लोग दिखाते हैं यह वाला demonstration चोटा सा ब्रेक लिया जाए पहले यह देखते हैं कि gyroscope होता क्या है वैसे yes यह वोई ट्राइपोड है जिस पर मैं भी हैंड थीन अभी थोड़ी दर पहले शूट कर रहा था आपको देखना यह video मैंने कैसे बनाया तो link description में है मैंने वो एक video और बनाया है कि मैं videos कैसे बनाता हूँ अच्छा gyroscope क्या होता है जब कोई भी चीज को आप इस तरीके से जोगो से घुमा दो तो वो gyroscope हो जाता है gyroscope एक precession क्या होता है पहले तो precession का मतलब समझो अगर मैं इसे यहाँ पर इस तरीके से छोड़ दूँ तो इसका center of mass नीचे है तो यह इस तरीके से देखो गिर जाता है यह इस तरीके से नीचे गिर जाता है लेकिन अगर मैं इसको इस तरीके से घुमा करके छोड़ दूआ तो यह इस तरीके से rotate करने लग जाता है यह जो rotation है इसे ही बोलते precession अभी पहले इस तरह पॉइंट कर रहा था इस तरह पॉइंट कर रहा था इसका डिरेक्शन बदलता जा रहा है यही होता है प्रिसेशन और क्योंकि यह जायरोस्कोप का हो रहा है तो यह जायरोस्कोपिक प्रिसेशन हो जाता है समझने की कोशिश करते हैं कि ऐसा होता है क्यों है जब मैं इस तरीके से पकड़ता हूं तो अगर यह नहीं घूम रहा है तो इसके उपर फोर्स लग रहा है कुछ सेंटर अफ मास से नीचे की तरफ तो इस पर टॉर्क नीचे की तरफ लग रहा होगा कुछ देखो यह है पॉमा देता हूं तो यह घूम रहा है इसका कुछ angular momentum है इस डेक्शन में मानख लो हूं आ या और मुमेंटम है यह इसका angular momentum है, इसके उपर torque कितना लग रहा होगा, अगर मैं यहां से इसको पकड़ूँगा, तो देखो, यह है distance, और इसके उपर नीचे की तरफ लग रहा है force mg, इस तरीके से घूमने की कोशिश कर रहा है, यानि torque कैसे, torque उस तरफ है, torque उधर है, angular momentum इधर है, दोनों perpendicular हो ग torque perpendicular है, उसके वयर से हमें इस तरीके का precession मिलता है, यह तरीके से घूमने लग जाता है, तो science के साफ से तो बहुती common सी चीज है, लेकिन देखने में थोड़ी अजीब लगती है, तो मज़ा आता है, and we are all set, rolling rolling rolling, सारे mic वाइक सब्सक्राइब, ठीक है, gyroscopic precession की कुछ calculations करते है मान लो हमारे पास यह है radius arm R, वैसे gyroscopic precession हमारे syllabus के बाहर का है, पर फिर भी इसकी calculation समझ लो, अगर हमारे पास एक इस तरीके का gyroscopic है, इसके उपर नीचे की तरफ force लग रहा है mg, यह देखो, यह नीचे की तरफ mg force लग रहा है, यह है हमारा position vector, यह center से कुछ दूरी पर है, इसकी वज़े से इस पर r cross f torque लगा देखो, r cross f, तो इस तरफ यह हमारा torque vector है, और torque की value कितनी हो जाएगी, torque की value हो जाती है, torque is equal to mg है हमारा force, किस distance पर है, यह वाला distance है, r, torque की value हो गई, अगर हमारा gyroscope घूम रहा है, तो उसका कुछ angular momentum होगा, उस angular momentum की value कितनी होगी, वो हो जाता है, i omega, और जब हम इसको रसी पर लटका देते हैं, तो यह कुछ इस तरीके से घूमने लगता है, तो वो भी एक तरीके की angular velocity है, उपर की direction में, इस तरीके से घूम रहा था, तो अगर मैं right hand rule से देखूंगा, तो कुछ इस तरीके से घूम रहा था, उपर की तरफ हमा बोल देते हैं, यह है हमारा angular momentum का vector, इसके उपर कुछ torque vector लग रहा है इस direction में, उसकी वज़े से थोड़ी देर बाद हमारा angular momentum बदल करेके यह हो जाएगा, मानलो इसको बदलने में time लगा है dt, ठीक है, तो उसकी वज़े से change in angular momentum dl की value हो जाएगी, मानलो यह वाला angle है d5, उस यह वाली length थी L, और into theta d5, यहाँ पर dt से divide कर देंगे, तो dl by dt upon d5 by dt, dl by dt क्या है, angular momentum के change होने की rate, वो किसके बराबर होती है, torque के बराबर, तो यहाँ पर मैं लिख दूँगा, dl by dt is equal to mgr, is equal to L, L था हमारा angular momentum, L की value थी I, into d5 by dt, d5 by dt की rate of change of angle of precession, यह जो इस तरीके से घुम रहा था न, वो angular velocity वो, उसको मैं omega लेखता हूं, तो यह है omega, और हमारे पास formula आगया, omega is equal to mgr upon i omega, out of syllabus, यार रखने की ज़रुवत नहीं है, फिर भी याद करना बहुत असान है, तो करी लो, अच्छे, अब देखते है, और इसको मैं इस तरीके से रखूँगा, तो यह ideally तो ऐसे static रहना चाहिए, लेकिन अब देखो यह थोड़ा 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 ऐसे आसे वाइबरेट करते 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 घुम रहा है, तो यह वाइबरेट क्यों कर रहा है, क्योंकि यह perfectly symmetric नहीं है, यह ठी इस तरीके से घुमना चाहिए होता, तो ऐसे नहीं घुमता, वो कुछ ऐसे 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 देखो एक वेवी फॉर्म में घुम रहा है, और यह जो वेव बनती है, इसी को बोलते है nutation, यह तो दू-दू तक आप से कोई पूछने वाला नहीं है, पर फिल भी समझ दो, nutation क् मेरे पास यह power bank है, इसे मैंने कुछ colors की marking करी है, यह color green है, यह color orange है, अगर मैं इस तरीके से घुमा दूँगा, तो भी green नीचे है, या फिर आपकी तरफ green है, अभी भी आपकी तरफ green है, इसे मैं ऐसे कितना भी घुमाता रहूँ, हमेशा आपकी तरफ green आता है, unless मैं इसे इस तरीके से घुमाँगा, तो आपकी तरफ हमेशा green आना चाहिए, चलो इसे घुमाते है, देखो आपकी तरफ orange आ गया, यह पलट गया, अब फिर आपकी तरफ green आ गया, फिर पलट गया, तो यह जितनी बार इसको घुमाँगा ना, यहां पर देखो colors बदलते जा रहे है यह colors बदल क्यों रहे हैं, और इसका नाम badminton racket theorem क्यों है, colors बदलते क्यों है, उसका reason तो मैं आपको बताता हूँ, लेकिन इसका नाम badminton racket theorem इसलिए क्योंकि इसे generally badminton racket पे करके explain किया जाता है, मैं यहां पर जगे छोड़ी है, तो badminton racket का use नहीं कर सकता हूँ, इसलिए मैं power bank का use कर रहा हूँ, तो अपने लिए power bank theorem बन जाती है, अच्छे यह होता क्यों है, हमारी पास जब भी कोई object घूमती है, मानलो इसे मैंने इस तरीके से घुमाया, तो इसका कुछ moment of inertia होगा, इसकी कुछ omega है, तो इसका कुछ angular momentum होगा, जिसका vector इधर होगा, और जब यह घू से अपना axis flip कर लेती है, axis इस तरीके से flip करती है कि angular momentum अभी भी vector वही है, क्योंकि यह तक isolated system, इसकी उपर torque 0 है, तो angular momentum हमेशा वैसे ही रहने वाला है, अभी vibrate करते करते हैं थोड़ा से हो गई, तो फिर यह ultra direction में vibrate हो जाती है, और angular momentum हमें फिर भी इस तरफ मिलता है, तो जो इसकी बार क्यों घूमती है, ऐसे 50 बार भी घूम सकती थी, flip ही तो मार रही है, तो यह actually बहुत बार flip मारेगी, लेकिन इसका जो time interval है, मैं इसे तुरंत पकड़ लेता हूं, तो कई बार ऐसा होता है कि एक भी flip नहीं मारती है, कई बार ऐसा हो सकता है कि दो बार flip मार जाए, अगर आप ऐसी चीज़ को space में घूमता हुआ छोड़ दो, तो आप देखोगे कि हर regular interval में, वो flip माती जाती है, माती जाती है, माती जाती है, वो पूरे time flip माती रहेगी, जब तक हम किसी तरीके से उसकी kinetic energy को dissipate ना गल दे, kinetic energy dissipate करने से एक और बहुत ही interesting phenomenon हम देख सकते है, ह हमारे पास kinetic energy होती है, k is equal to half i omega square, इसको मैं लिख सकता हूँ, half i omega times omega, अब ये i omega तो किसी भी isolator system के लिए constant हो जाएगा, और half constant थाई सही, तो इसकी value लिख सकते हैं, some constant times omega, kinetic energy ये होती है, अब जब ये घूमता है, और अपना axis बदलता है, तो इसकी omega थोड़ी कम होती है, लेक internal forces में potential energy बन करके store हो जाती है, लेकिन energy खतम नहीं होई है, अभी भी इसमें कहीं है, तो फिर उसे वापस release करते हैं, और फिर से इसकी omega बढ़ जाती है, इस तरीके से kinetic energy फिर से restore हो जाती है, आप ऐसा समझा, अपने आप ये spring बन के दब गया, फिर उसमें वापस energy explore कर दी, जैसे कि हमारा कच्चा अंडा, कच्चे अंडे के अंदर थोड़ा सा fluid होता है, बाहर से तो ये देखने में लगता है, अंदर इसमें fluid है, तो आप इसे घुमाओगे, तो अंदर fluid अलग तरीके से घुमेगा, कुछ viscous flow वहाँ पे होएगा, और इसमें energy dissipate होईगी, में भी fluid गरम हो जाएगा, वहीं हमारा पास दूसी तरफ एक solid अंडा, solid अंडे में वो viscous flows नहीं होता है, तो उसमें भी kinetic energy ऐसे अचानक से dissipate नहीं हो सकती, इसलिए अगर मैं solid, boiled अंडे को घुमाओगा, तो बहुत देर तक घुमता है, लेकिन अगर मैं कच्चे अंडे को घुम की बाते कर रहे थे, अब solid अंडे का हम से, पर यह experiment घर पर try करके ज़रूर देखना, अचा अभी भी घूम रहा है, घूम तो रहा है, लेकिन हमारा boiled अंडा घूम रहा है, लेकिन कच्चे अंडा नहीं घुमेगा, और अब मैं risk नहीं लोगा, क्योंकि यह फट गया, तो isolated system है, इसका I omega, यानि angular momentum तो constant रहने वाला है, उसका मन कर रहा है कि omega को मैं कम करूँ, यानि उसको moment of inertia बढ़ाना पड़ेगा, तो अगर मैं इसको इस axis पर rotate करता हूँ, तो इससे वो axis को इस तरह से बदलेगी, कि उसका moment of inertia बढ़ जाए, moment of inertia maximize हो जाए, अगर वो maximize हो गया, त अर्थ भी कुछ अंडे की तरह है, हमारी अर्थ के अंदर भी कुछ molten fluids है, और वो बहुत दो से घूमी रही है, पता नहीं कितने, साड़े चार billion सालों से, तो हमारी अर्थ भी चाहेगी, कि एक ऐसे axis पर घूमे, कि उसका moment of inertia maximize हो जाए, तो वो अर्थ हो भी चुका है, अच अच्छा बरानी पर हो, पर अर्थ अर्थ उस axis पर rotate कर रही है, जहां पर maximum उसका moment of energy है, उसमें कोई unstability का scope ही नहीं है, वो जितनी kinetic energy इस concept के थूरू loss कर सकती थी, उसने अर्थ कर दिया है, तो हमें ये tension लेने की ज़रूरत नहीं है, अच्छा, अगर अर्थ solid होती है, इस तरीके से घूमी रही है, तो थोड़ी थोड़ी देर में अर्थ पी अपना axis flip कर जाती, इसका क्या मतलू हुआ, जहां अभी north pole है, उसकी जगे अचानक से south pole आ जाता है, और जहां पर south pole है, वहां पर अचानक से north pole आ जाता है, फिर कुछ solid बाद अर्थ फिर से flip कर जाती फिर कुछ सालों बाद अर्थ फिर से flip कर जाती, और ये तो हम जानते भी है कि earth में जो magnetic pools है, वो flip करते रहते हैं कुछ time बाद, तो क्या earth भी अपने आपको flip कर लेगी कभी, मुश्किल आज़ा हो ना, क्योंकि अर्थ एक solid object नहीं है, तो आगे चलते हैं, ये सब out of syllabus बाते बहुत हो गई, अब काम की चीज़ देखते हैं, कि अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो subscribe करो, subscribe इसलिए करो, क्योंकि crash app पे सभी वीडियो one shot होते हैं, मैं 5-6 कितावे पढ़ता हूं, 5-6 YouTube channels देखता हूं, सबका जो भी content उठा करके एक वीडियो में डाल देता हू सब्सक्राइब करेंगे हैं, बैटके NCIT को हलके में मत लेना, उसमें बहुत अच्छे-च्छे questions होते हैं, और मेरा नाम विकरांत किरार है, मैंने IT खड़क पर से mechanical engineering करी थी, आजकल मैं physics पढ़ा रहूं, लेकिन पहले मैं graphic designing भी करता था, तो ये मैंनी बनाया, अचली ये जो अभी ये वाला वीडियो तो खतम हो गया, लेकिन इसकी behind the scene के लिए हमें थोड़ा टाइम में वापिस जाना पड़ी, आज चलते हैं, चलते हैं, चलते हैं दो बैल की लगबग दो बज गई है, और इस वीडियो में हम देखते हैं कि crash up का एक वीडियो किस तरीके से बनता है